अलो फ्रेंट्स, वेलकम टो UPSC वाला UPSC वाला के इस नई सेरिज में जिसमें की सबी वीडियोस के आपको सबी लक्चर्स के मैराथोन सेशन दिये जा रहे है आज मैं आपसे बात करूँगी पॉलिटी के एक ऐसे इंपोर्टेंट टॉपिक की जहां से UPSC, PTN मेंज में कुशन पूछता है कहते हैं भारत का जो समविधान ने उसे बनने में दो वर्ष 11 माय और 18 दिन लगे थे 26 जनवरी 1950 को जब हमारा समविधान लागू हुआ उसकी प्रस्ट भूमी शुरू हो गई थी 1600 से 1200 में जब East India Company का भारत में आगमन हुआ उसके बाद महराणी एलिजाबेट प्रथम के द्वारा East India Company को भारत से व्यापार करने का एक अधिकार दिया गया लेकिन जल्दी ही East India Company का व्यापार और भारत पर साशन को रेगूलेटिंग करने की ज़रूरत महसूस हुई भारत के समविधान की एतिहासिक प्रस्ट भूमी एक ऐसा विशय है जो की PTN मेंस के लिए बहुत जरूरी है भारत का समविधान दो वर्ष 11 माह 18 दिन में बन कर तयार हुआ था लेकिन इसकी प्रस्ट भूमी इसके पहले कई अधेनियमों ने तयार की थी सामनता है इस समविधानिक प्रस्ट भूमी को हम दो भागों में बाट कर पड़ते हैं ऐसे में इन एतिहासिक प्रस्ट भूमीों को समझना की 1773 का regulating act क्यों जरूरी था कौन से इसमें changes थे जो की बहुत important थे 1773 के बाद और भी कितने regulating act आई जनों ने भारत पर साशन करने के तरीके और कई राजनितिक पधतियों को बदलाव और 1858 के बाद जब भारत का साशन सीधे British Crown ने अपने नियंतर्ण में ले लिया उसके बाद से क्या बदलावाई 1909, 1919 और 1935 के भारत साशन अधिनियम ने सम्विधान में क्या योगदान दिया प्रथक निर्वाचन पधिती की शुरुवात कहां से हुई कब भारत को जो है British अधिपत्य का शेत्र कहा गया पहला Governor General कब भारत का Governor General बना और कैसे Vice Rai का पद बना भारत को स्वातंदिता कैसे मिली और भारती स्वातंदिता अधिनियम 1947 में ऐसे कौन से प्रावधान किये गए कौन सी यूजना आई जिन्नोंने हमारे सम्विधान के इतिहास के विकास में एक बहत्यपूर्ण योगदान दिया उन सभी को हम समझेगे तो चलिए शुरू करते हैं भारत के सम्विधान की इतिहासिक प्रस्ट भूमी हलो फ्रेंट्स वैलकम टू यूपियस सी वादा तो आज हम बात करने वाले हैं भारतिय सम्विधान की इतिहासिक प्रस्ट भूमी बिटिश साशन के दोरान ऐसे कई अधिनियम पारित हुए जिनोंने भारतिय सम्विधान में कई विशेश प्राबधानों को जगा दी भारतिय सम्विधान में कई ऐसे महत्यपूर्ण राजववस्ता से संबंदित प्राभधान है जो की बिटिस साशन के द्वारा बनाए गए अधीनियमों से प्रेरित है या उन से सीधे ने लिए गए कहते हैं भारत साशन अधीनियम 1935 का सतर प्रतिशत जो भाग है उसे उठाकर भारतिय सम्विधान में जो कातेओं शामिल कर लिया गया इसके अलावा गर हम 1909 के आशय नाधीनियम की बात करें, 1919 के आशय नाधीनियम की बात करें, 1935 का एशय नाधीनियम और 1947 का भार्यतिय साशय नाधीनियम जो की स्वातंदरता अधीनियम था तो क्या है इनके मात्रपूर्ण प्राफधान और UPSC जो है पीटी मेंस में कैसे कुश्चन पूछता है वहाँ से हम इसकी शुरुवात करते हैं तो सबसे पहले देखो कि जब हम बात करेंगे भारानी एलिजाबेट के द्वारा सन 1620 में ये इस्ट इंडिया कंपनी को भारत से व्यापार करने का जो एक अधिकार है वह दे दिया गया लेकिन जल्दी ही जरूरत महसूस होने लगी कि East India Company का जो व्यापारिक एक अधिकार है और जो तरीका है उसका परेक्षन किया जाए उसको कंट्रोल किया जाए और ऐसे में इसे हम भारत के अतिहासत प्रस्ट भूमी को जो है वह दो तरीकों से दो भागों में बाट कर पड़ काउन की द्वारा बनाए गए थे East India Company के नियमन के लिए और इस इंडिया कंपनी भारत पर प्रसाशन किस तरीके से करेगी उसके प्रावधारों के इसमें वर्णन था लेकिन दूसरा जो भाग है कि 1857 की कांती के बाद अब East India Company के जो कमजोरियां थी वह पता चल गई और ऐ ऐसे में दूसरा इसका तरीका दूसरा जो हम अधिनियम पढ़ते हैं 1858 के भारत साशन अधिनियम से लेकर 1947 का जो भारतिय स्वात अंतिरता अधिनियम है उसकी चर्चा करते हैं तो ये पहला हो गया भाग इसका कि जब East India Company के माधियम से भारत पर साशन किया जा रहा था और यहां पर 1858 के बाद से जब बिटिश क्राउन ने सीधे भारत पर अपना साशन स्थापित किया और आज जो आप भारत का सम्विधान देख रहे हैं इस भारत के सम्विधान में 1703 के रेगुलेटिंग एक्ट से लेकर चाहे 1784 हो या फिर हम अगर 1813, 1833, 1853, 1858, 1861, 1892 या 1909 1909, 1935 के जब हम अधिनियम की बात करते हैं इन सभी अधिनियमों से कुछ-कुछ ऐसे प्रावधान थे जो कि हमारे सम्विधान में लिए गए 1935 का तो 70% भांग इसमें शामिल था तो इस तरीके से भारतिय सम्विधान में ऐसे कौन से महत्यपूर्ण प्रावधान है ऐसे कौन से महत्यपूर्ण घटनाए है जो की इसके पहले के जो अधिनियम बने थे उनसे लिए गए उन्हें ही हम सम्विधान के अतिहासिक प्रस्ट एक्ट में कुछ-कुछ बात है ऐसी थी जो की इस्ट इंडिया कंपणी को रेगुलेट करने के लिए थी समय के साथ सतिसमें साथ चाहे सिख्षा को लेकर हो चाहे सिविल सिवा कर लेकर हो चाहे भारत में विधान परिशदों की बात हो प्रांतियों कितने अधिकार राज् इसे हम रेगुलेरटिंग एक्ट की बात करेंगे 1773 से शुरू करेंगे पिर हम अमेंडमेंड पाक्ट की बात करेंगे 1784 की फिर हम देखेंगे चार्टर अधीनियम 1793 का फिर 1813, 333 पर ठीके ये सारे अधीनियम है अब देखो इसमें महत्यपूर्ण है कि कौन-कौन से जो points है वो जादर जो provision important है उसकी बात करेंगे फिर देखो 1858 से लेके 1947 ये ऐसे अधीनियम थे जब सीधा भारत पर ताज का साशन था यानि बिटिश क्राउन का साशन था और यहाँ पर भारत परिशद अधीनियम 1858 से जो शंकला शुरू ही 1947 पर जाकर उगी तो ये दो भागों में हम इसको बाट कर पड़ते हैं अब देखो ये मैंने सैयार करने की एतहासे कारे को पूरा करना सम्विधान सभा के लिए कठिन होता अगर हमारे पास 1935 से प्राप्त जो अनुभाव है वे नहीं होते इसमें आपको बताना था कि 1935 के भारत साशन थीनियम से हमारे सम्विधान में कौन-कौन से ऐसे प्राप्तान है जो शामिल किये गए ये आपको इसमें लिखना था ठीके तो यहाँ पर देखो क्यों का गया कि 3 साल क्यों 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 कि हमारा सम्विधान बनने में 2 वर्ष 11 माह और 18 दिन का समय लगा था ठीके जो सम्विधान सभा तो इसके बीच की जो प्रस्ट भूमी है वह हम पढ़ते हैं एक कुश्चन और दिखा देती हो जो की 2012 में पूछा गया था UPSC के द्वारा भारती सम्विधान में केद और राज्य के बीच में शक्तियों का वित्रण फिर बीच में आपको ब्लैंक छोड़ दिया किस यूजना पर आधारित था मारले मिंटो सुधार मॉंटेंग यूचेम्स वोड भारास आशन अधेनियम भारती स्वातनता अधेनियम कुश्चन ऐसे ही पूछे जाते हैं प्रोवीजन आपको दे दिया एंड देन उसके बाद आपसे पूछ लिया कि किस का ये प्राबधान है कि सधीनियम में इसको शामिल किया गया था तो इस तरीके से जो कुश्चन है बच्चों है पूछा जाता है ठीक है अब देखो तो इसे हम शुरू करेंगे एक एक करके हम सारा इसे कवर करेंगे देखो एक और कुश्चन है मैं पहले कुछ कुश्चन्स आपको दिखाती हूँ कि जैसे कि 1935 से ही कुश्चन 15 में पूछा गया और 2012 की बात करें तब भी 1935 से ही कुश्चन पूछा गया क्योंकि राज्यों और केंद्रों की बीच में अगर हम शक्ती की बात करें तो यह 1935 की जो यूश्चन है इस पर आधारित था तो देखो इस तरीके से एक्ट से जो कुश्चन से मैं पूछे गए तो कुछ पीटी के कुश्चन है एक व्यापारिक कंपनी मैं भारत से व्यापार करने के लिए आती है बिटें से इंडिया आती है और ऐसे में धीरे-धीरे कहते हैं कि रॉबर्ट क्लाइव के तंबू में एक ऐसी घटना घटी जिसने पूरे भारत पर स्थापित कर लिया ठीक है और यहां पर यहां पर यह कहा जाता है कि उस्तर जो अपना तंबू बाधाव है इतना खीचा कि पूरा भारत उसके अंदर आ गया और यहां पर बच्चों सोला सो से वो घटना क्रम शुरू हुआ था और यहां पर इस इंडिया कंपनी क्या है पहले भारत आती है व्यापार करने के लिए और धीरे-धीरे कैसे इसने अपना एक अधिकार मोनोपॉली स्थापित कर ली और कैसे-कैसे यह राशनेतिक और प्रसाशनेक शक्ती बन बैठी कब 1757 का प्लासी का युद्ध होता है 1764 का बकसर का युद्ध होता है और धीरे-धीरे कंपनी को दीवानी अधिकार भी प्राप्त हो जाते हैं कंपनी के कुछ गवर्नर जनरल ऐसे रहे जिनोंने भारत का जो विस्तारे तरह-तरह की नितिया अपनाई ठीक है और भारत पर एक तरीके से पूरा एक शत्र जो सामराज जहव हैं अंग्रे जोनल किया गया था ठीक है तो 70-73 में ये पहला ऐसा एक्ट था जब इस इंडिया कंपनी के नियमन की जो आविशकता है महसूस हुई क्योंकि कंपनी में बहुत जादा जो भस्त्रचार है वह बढ़ गया था ठीक है तो इसके देखो कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट देखेंग कुछ पॉइंट्स जैसे कि जब हम 70-73 के एक्ट की बात करेंगे 1733 का देखो रैगुलेटिंग इसको कहा गया था ठीक है रैगुलेटिंग तो रैगुलेटिंग किसको रैगुलेटिंग करना रैगुलेटिंग एक्ट तो ये इस्ट इंडिया कंपनी को ये नियमन की बात क ये East India Company के लिए था बच्चों इसका मतलब होता है नियमन करना और नियमन किसका किया जा रहा था East India Company का जो की 1600 में भारस से व्यापार करने के लिए आई हुई थी ठीके और इसके बार देखो इसके कुछ important points थे जैसे सबसे पहले तो ये वाला जो regulating act था इसमें East India Company को नियंतित करने के लिए कुछ rules बनाए गए ठीके नियंतित करने के लिए नियमित करने के लिए कुछ rules बनाए गए East India के जो कर्मचारी रिश्वत ले रहे थे उस पर प्रतीबंध लगाया गया जो भस्टाचार था उसको कम करने के जो प्रावधान है वह किये गए इनके उपहार लेने की जो शक्ती है उस पर भी नियंतित लगाया गया ठीके साथी देखो कि East India कमपनी के जो प्रशाश्निको राजनतिक कारे हैं इसको मानता दी गए पहले यी कमपनी के वाल व्यापारिक कमपनी थी हैना लेकिन प्रशाश्निक वा राजनतिक कारे उसको ब्रिटिश क्राउन के द्वारा मानता दी गई ठीक है इसके अलावा देखो थर्ड है इसमें बच्चो कि सबसे पहले तो देखो कोई ना एक ये बत बात देखो कि जैसे अगर हम बिटेन की बात करें तो बिटेन का कोई ना कोई तो ऐसा एक परसन होगा ना जिससे बिटिश गवर्मेंट सीधे कनेक्ट करें कोई उसका का नम लेकिन बाद में 73 से गवर्नर का जो पद है वो बदल कर कर दिया गवर्नर जन्रल अब ये जो गवर्नर था इसको अब क्या कहा जाने लगा गवर्नर जन्रल और यूपेसी ने यहां से क्विश्जन पूछ लिया कि गवर्नर जन्रल जो पद नाम है में किस एक्ट के जिवारा दिया गया, अठ था आपका 70 73 का रेרגुलेटिंग act ठीक है। और पहले गवेदर जन्रेल कौन थे वोरइन हैस्टिक्स, पहले गवर्नर जन्रेल कौन थे बचोब वॉर इंग्डर इन हैस्टिक्स, बहुत इंपोर्टेंट है कि जो बंगाल का गवर्णर जनरल था इसके अधीन बंबई और जो मद्रास प्रेसिडेंसी है वह कर दी बंबई और जो मद्रास प्रेसिडेंसी है ना ये बंगाल के गवर्णर जनरल के अधीन कर दी कुछ important points से देखो आगे notes कैसे बनाना ये बहें आपको बताती जा रही हूँ आगे आप सभी बाकी कुछ points ऐसे होगे जो important नहीं होगे उसके notes नहीं बनवाओंगी वो आपको खुद बनाने होगे इसके अलावा देखो उचितम नयाले की स्थापना की गई कलकत्ता में ठीक है सुप्रीम कोड उचितम नयाले की स्थापना की गई कहां पर कलकत्ता में और यहां पर जानते हो शुरू में कितने मुख्य नयायदीश थी वन प्लस थी मतलब एक मुख्य नयायदीश और पहला जो मुख्य नयायदीश थी इसके अलावा देखो कि 70-73 का जो रेगुलेटिंग एक्ट था इसमें कई कमिया थी इन कमियों को दूर करने के लिए आगे जो अधीनियम है बहलाए गए तो 70-73 का जो एक्ट था बच्चो ठीके इस रेगुलेटिंग एक्ट में कुछ कमिया थी और इन कमियों को दूर करने के लिए कई और अध 1881 में जो अधेनियम लाया गया ठीक है या देखना 1781 में पारित किया जाएगा 1781 में पारित किया जाएगा और इसको लागू किया जाता है 1784 से जिसमें regulating act की कमियों को दूर किया गया और कुछ और महत्यपूर्ण जो प्रावधान है वे जोड दिये गए और 1784 के इसलिए जो एक्ट है इसको act of settlement कहा जाता है इंग्लिश में भी लिख लो लिखना है तो act of settlement settlement कर रहे का मतलब क्या होता है कि आपने जो कमिया थी है ना उनको सुधार लिया ठीक कर लिया ठीक है तो act of settlement जो है इसको कहा गया और 81 में यह जो पारित हुआ था वही 84 में लागू हो था जिसे की 84 में आपको याद अखना बच इसको pits India Act भी कहा गया क्या कहा गया इसको pits India Act Act of settlement pits India Act तो pits India Act के नाम से आप देखो यह important है कि किसे जो है वह pits India Act का आगया तो यह सारी चीज़े अलग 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 है different different है कुछ कुछ विशेशता है ठीक है अब देखो इसको कुछ और मैं आपको important points बनाती हूं जैसे बच्चों यहां पर क्या किया कि कंपनी के राजनेतिक वा प्रसाशनेक कारियों को अलग किया कंपनी के राजनेतिक प्रसाशनेक ने व्यापारिक ठीक है कंपनी के जो राजनेतिक कारे थे और जो व्यापारिक कारे थे पहले तो यह व्यापारिक कंपनी ही थी ना तो इसके जो देखो व्यापारिक और राजनेतिक क व्यापारियों को करने के लिए यहां पर board of control थी ःंदी में भी board of control ही आएगा ठीक है बूर्ड of control थी बच्चों और जब हम व्यापारिक कारे की बात करेंगे इसके लिए एक निदेशक मंदल था इसके अलावा पिट्स इंडिया एक्ट के एक और महत्रपूर्ट बात है वच्चों कि इस एक्ट के द्वारा जो द्वैद इसाशन पर दिती है वह शुरू होती है द्वैद इसाशन जो है इसको शुरू किया गया और कुछ-कुछ जो कारे हैं उसका विभाजन किया गया साथ ही हम देखेंगे कि 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट इसले भी इम्पोर्टेन था हम कहते है कि बिटिश अधिपत्र का शेतर पहले बिटिश अधिपत्र का शेतर नहीं कहा जाता था 1784 से बिटेन के द्वारा, बिटिश कवर्मेंट के द्वारा जिन छेत्रों पर साशन किया चाता था उन्हें बिटिश अधिपत्य का छेत्र कहा गया उन्हें बिटिश अधिपत्य का छेत्र कहा गया ठीके? तो किस एक्ट से कहा गया? 1784 के पेट से इंडिया एक्ट से ठीक है तो ये कुछ ऐसी बाते थी जो कि 70, 73 और 84 जो है उसकी कुछ बाते जुड़ी हुई है केस में जो कमिया थी ठीक है इसमें प्रसाशनिक और राजनतिक कारे को मानता दी थी लेकिन जन्दी ही पता चल गया कि भई स्कीन शॉट लेलो बच्चो अगर लेना है तो ये कहोगी साथ साथ नोट्स बनाते रहो विकाज ओफ नोट्स मेकिंग जो हैबिट है कहते है कि आप एक बार लिख लो और पांच बार पढ़ लो दोनों चीज़े बराबर है बोत हासी जब आप लिखते हो ना तब आपका जो माइंड है वो जादा जादा चीज़ों का एक्टि क्योंकि आप लिख भी रहे होते हो आप आपकों से ध्यान भी दे रहे होते हो उस चीज़ पे तो यहाँ पर लिखने का अपना एक अपना ही महत्व है सो नोट्स मेकिंग एक बहुत ही अच्छी एक गुड है बच्चों अब आगे हम बात करेंगे कि 70-73 का हो गया तो इसकी कुछ विशिष्टा है मैंने आपको पहले बता दी दीखें बाकी आपको PDF में अवलेबल होगा और कुछ और important information वो आप देखते रहेंगे दिखो 1784 का एक्ट हमने देख लिया कि आखे 73 की जो कमिया थी उसको दूर करने के लिए यह जो एक्ट वै लाया गया और यहां पर जादा जो सक्षम और उत्तरदाई पूर्ण जो सरकार बनाई जाए इसके लिए बिटिश संसद ने कुछ प्राभधान जो है वै जोड़े ठीके और इस एक्ट से ही द्वैद साशन की जो शुरवात है वै होती है वाड़िजिक और जो राजनेतिक कारे हैं इ उनको सिधा बिटिश अधीपत जो शेतर है उसकी संया दी गई तो यह 1784 का एक्ट ऑफ सेटलमेंट था जिसे पिट्स इंडिया एक्ट के नाम से भी जाना जाता है चलियर चलिए आगी चलते हैं अब हम देखते हैं कि 1813 का जो चार्टर एक्ट था 1813, 1833 पताए कुछ बात में क्या होता है कुछ बात जो है वे कॉंटिन्यू कर रहती है जैसे कि आम 1813 की बात करें और 1833 की बात करें तो इन तीन हुई ही एक्ट में कुछ-कुछ ऐसे प्रावधान है जो की किवल उसमें अब्रेशन हो गया है उसमें तो इस तरह की चीजों को हमेश्या बहुत ध्य 1793 के एक्ट के बारे में, 1793 का जो चार्टर अधिनियम आया, इस अधिनियम में क्या किया गया था? कि जो इस्ट इंडिया कम्पनी का भारत पर भारत के साथ जो व्यापार ये कम्पनी करती थी है ना तो भारत पर इसकी एक तरह से मोनोपोली थी कि भाई केवल यही व्यापार कर सकता है कोई और नहीं तो East India Company जो भारत पर एक तरीके से व्यापारिक एक अधिकार था, ठीके? और इसे 20 साल के लिए बढ़ा दिया, भारत पर व्यापारिक एक अधिकार को 20 वर्शों के लिए बढ़ा दिया, 20 वर्शों के लिए बढ़ा दिया था, तरफ एक पॉइंट है इसके लिए, है ना? अब देखो इस एक पॉइंट जो है आगे कैसे continue होगा कि जब बच्चो अठारा सो तेरा का एक्ट आया ना अठारा सो तेरा का जो चार्टर अधिनियम आया इस अधिनियम में इस इंडिया कमपनी पर का जो एक अधिकार था इस पर कुछ बंदेश लगाए गए और कमपनी का व्यापारे की कधिकार यहां पर समाप्त हो गया कमपनी का व्यापारे की कधिकार समाप्त हो गया ठीक है? अब देखो लेकिन याद रिखना कि सब शित्रों से एक साथ खतम नहीं हुआ था कुछ ऐसी अभी भी कुछ ऐसी वस्तुए थी और कुछ देशों के साथ के व्यापार थे जो की जादा लाब प्रद थे है ला और इसलिए क्या ये सारे चीजों को एक साथ नहीं चीना और यहां पर आप चाची शब्द याद रख सकते हैं ठीके अब देखो ये चाची शब् है एक तो है बच्चो चाय का व्यापार और दूसरा है चीन से व्यापार ठीके तो चाय का व्यापार और चीन से व्यापार ये दोनों ऐसे व्यापार थे जिससे अग्रेजों को जादा लाब था और इसलिए इन पर अभी एक अधिकार था कंपनी को इन पर एक अधिकार अ ना उसमें ये भी समाप्त कर दिया गया बस ऐसी ही बातों को आपको एकदम correlate करके याद रखता है कि यहाँ पर व्यापारे की कदीकार जो है में 20 वर्शों के लिए बढ़ा दिया और यहाँ पर व्यापारे की कदीकार को समप्त कर दिया गया ठीके अब देखो आगे देखो कि जब हम बात करेंगे 1833 के Charter Act की बच्चों तो यहां पर जो यह चाय और चीनी का एक अधिकार था ना यह इसको समाप्त कर दिया गया ठीके यहां पर क्या कि इसको भी चाची को समाप्त नहीं कर दिया गया यह code word मैंने लिग दिया कि आपको याद अखे क्योंकि क्या होता क कि सम्टाइब्स जब हम किसी एक पॉइंट को सम्टाइब्स कुछ ऐसे याद कर लेते कुछ ट्रिक के साथ हो में लंबे समय तक याद रह जाती है ना तो याद रखना कि यह चाय और चीनी का जो व्यापार व्यापारे की अधिकार अब भी बचा हुआ था 1833 में इसको खत अंगरेजों ने क्या किया कि जो ईशाई मिशनरी है इन्हें भारत आने धर्म का प्रचार-प्रशार करने की जो सवतनतरथा है वह देदी इसाई जो इसाई मिशनरियों को ठीके धर्म प्रचार की स्वतंतिता ये सारी चीज़े जो है वह देदी कि ठीक आप लोगों को प्रबुद्द करो उनको ज्यान दो सिक्षा दो तो बिसिकली हम देखते हैं कि किस तरीके से ये जो एक्ट है भारत के एक तरीके से जो धर्म परिवर्तन है कि दूसरे धर्म के प्रती रुची जगा देना इसका काम कर रहे थे और सिक्षा की जब बात करें तो आपको क्या लगता है कि जो पस्चिमी सिक्षा थी जो पास्चात्य सिक्षा थी इस एजुकीशन को भारत में बढ़ावा दिया गया इस 1813 के च ठीक है 1833 का जो एक था बच्चो इसमें जो इस्थानिय सरकार थी इस्थानिय सरकारों को नाग्रिकों पर कर लगाने का अधिकार दिया और ना केवल कर का अधिकार वसूलने का भी और अगर कोई नहीं देता है तो उसके लिए पिनाल्टी का भी जो बात है पिनाल्टी का जो प्रावधान है वो दंड और सजा का प्रावधान भी 1813 के act से किया गया clear है इतना तो 1813 आप देखो 1833 के जो हम charter act की बात करेंगे थोड़ी सी बात यहाँ पर 1833 की हो जाए इसको connect कर ले ना 1833 के act से ठीक है clear है चलो कुछ points यहीं बता देती हूँ ताकि बच्चों आपको clear हो जाए चीजे तो बच्चों जो 1833 का act आया 1833 का charter act इस act में सबसे पहले तो यह एक अधिकार समाप्त कर दिया चाय वाचीन का व्यापार है ना यह जो एक अधिकार था इसको समाप्त कर दिया तो देखो चाय और चीन से एक अधिकार को समाप्त करने के अलावा दूसरा इसमें जो important प्राबधान है कि यहाँ पर बच्चों भारत का governor general है ना जो governor general था इसे भारत का governor general बना दिया गया और ऐसा पहला governor general जो है था वैं William Bantic था William Bantic था ठीक है पुरे ब्रिटिश भारत में विधाईका को अशिमित अधिकार जो है भारत के governor general को दिये गए तो जो governor था पहले वैं बाद में governor general हो गया और फिर वही governor general जो है वैं पूरे भारत का governor general हो गया और पूरे भारत के शित्र में इंडिया की पूरी territory में उसको जो है वैं असेमित विधाई का की जो अथिकार है वैं दिये गए उसे कानून पारित करने साशन को चलाने के लिए प्रावधान बनाने नियम बनाने ये सारे जो अधिकार है वैं उसको दे दिये गए ठीक है तो ऐसा पहला भारत का जो पहला governor general है वैं कौन था बच्चो बिटे आप देखेंगे विलियम बैंटिक था अच्छा एक बात और सुनो कि यहां पर इस इंडिया कंपली जो है एक प्रशाशनिक संस्था बन गई थी अब प्रशाशनिक कंपली बन गई थी और इसके साथ ही आपको याद रखना है कि 1833 का ही एक्ट था जिसमें सिविल सर्विसेस के लिए खुल सिविल सर्विस के एक्जाम के लिए पढ़ रहे है ना वस वही सिविल सर्विस तो पहले क्या कहा जाता था इसको आई सीएस कहा जाता था जिसको आप आज आई एस कहते हैं तो बचों सिविल सर्विस के लिए एक खुली प्रदियोगी था ठीके कि अब सभी इसमें भाग सकते हैं इसकी बात की गई लेकिन याद अठना की बिटिश जो अधिकारी हैं उनके विरोत के कारण इस प्राभधान को समात्त कर दिया गया था इसको लागू नहीं कर पाए थे 1833 के बाद से अब हम बात करेंगे एक और एक्ट की जो की आपका 1853 का एक्ट लेकर उसके पहले जो साशन है उसको जारी रखने का जो प्राभधान है वैं किया गया था ठीके साथी यहाँ पर चाए चीनी और अफीम को छोड़कर दिको अफीम जो वर्ड है यह आपको हर जगा नहीं मिलेगा जाद तर आपको चाए और चीनी को छोड़कर कंपनी का जो व्यापारे कि ए दिया गया था है ना क्योंकि वैसे भी ऑंगरीजों की जब हम बात करते है तो वहाँ पे क्या माना जाता है कि भाई अ बात को प्रेंडा नहीं देता है और अरूप के अलमारी ऊरोप के लाइबरेरी की अलमारी का एक खाना पूरे अर्भी साहित और पूरे भारत के जो साहित है लगभग बराबर है जब इस तरह की बाते की गई जब हम सिक्षा की बात करें हम साहित की बात करें धर्म की बात करें तो अंग्रेजों का जो मानना था कि हमारा जो संस्कृत हमारी जो संस्कृति है थार में वो सारे चीजे कैसी है वह व्यक्ति को आगे बनने की प्रेढ़ना नहीं देती तो इन्हें अपने धर्में का प्रच्ण प्रसार किया और इसके अलावा सिक्षा में इज़ा का तो यहां पर उन्हान तो किया गया लेकिन यहाں पर यह जो राशिय वैलोट नहीं की गई ठीक उसी तरीके से जैसे हमें civil services की आगे बात की कि उसके लिए जो एक open competition है कि सभी उसमें पाठ ले सकते हैं ये तो कहा तो गया ये प्राभधान भी किया गये लेकिन उसको समाप्त कर दिया गया ठीके चली आगे चलते हैं और हम 1833 के act की ब बढ़ा दिये गया ऐसा नहीं था कि इस इंडिया कंपीजी से कहा था कि 400 साल भारत पर साशन करो 200 वर्ष भारत पर साशन करो ऐसा नहीं था बच्चों क्या था कि 20-20 वर्ष करके भारती प्रदेशों पर बिटिश अधिपत है उसकी उसकी प्राभधार है उसको बढ़ाते रही है न? सो बंगालका जो गवघरणर जनरल है इसको भारत का गवठर जनरल बना दिया इस मामले मठठा की तरह बहुत इम्पॉर्टेंट है कि बंगालका जो गवधरणर जनरल है उसको भारत गवर्नर जनरल बना दिया गया और इसमें सभी नागरेक और सेन शक्तियां इसको नहती और साथ ही देखो विलियम बेंटिक जो है वैं पहला भारत का गवर्नर जनरल था ठीक है ये बात भी आपको याद रख ली है अच्छो देखो बच्चो आगे हम देखेंगे कि बंबई और बंबई की बात करें और मद्रास की बात करें ठीक है ये दो इंपोर्टेंट और प्रेजिडेंसिया हुआ करती थी लेकिन उनके जो अधिकार है वैं छील लिये गए और 1830 में एक तरह से केंद्री करण को बढ़ावा दिया हम आगे देखेंगे कि जब 1857 का जो प्रतम स शक्तिया चीन रहे हैं बाकी प्रेजिडेंसियों से स्थाने सरकारों को शक्तिया नहीं दे रहे ऐए 1858 के बाद अपने आप यह जो शक्तिया आए वैं देने लगेंगे अब विकेंद्री करन होगा लेकिन विकेंद्री करन ध्यान अठना 1858 के बाद वाली घटना है और क्य को सीख मिल गई थी कि हमारा बोरिय विस्तर लगबग पैक ही हो गया था आप तक लेकिन ये कहो कि बच गए तो यहां पर 1858 के बाद के जो एक्ट आया उसके बाद कुछ जो धीले मतलम विकेंद्री करन की बात करें नियमों में थोड़ा सा धेल दिया गया चलो आगे हम चल सबसे पहले ये देखो कि ये बिटिश संसत द्वारा पारित जो चार्टर अधीनियम थे उनकी शंखला में आखरी था अब यहां पे इंपोर्टेंट हो गया इसको आखरी एक्ट क्यों कहा गया क्योंकि अब जो इसके बाद की अधीनियम बने उन्हें भारत साशन अधीनि और उसकी शंखला का आखरी एक्ट कौन सा था 1853 का एक्ट लगबग 15 से 20 वर्ष के अंतराल पर यह जो एक्ट है वे आ रहे थे इसे हमने इसके पहले 1813 का देखा पर 33 का देख लिए फिर 15 का देख लिए है ना तो इस तरीके से लगबग 20 वर्ष के अंतराल पर आ रहे थे लेकिन 53 का जो एक्ट वे अंतिम था क्योंकि अब जो 1858 का एक तरह से आपातकाल में जो एक्ट आया था हम देखेगे कि सीधे पाच्छे वर्षों के बाद ही एक्ट आगया क्योंकि फ्रांती हो चुकी थी है ना तो यह जो है वे अंतिम अधिनियम था अंतिम चार्टर एक और राजनितिक व्यापारे को राजनितिक कारेों को अलग किया था इसके पहले तब किया था बस यही बाते यही शंकलाएं आपको याद अख लिए कि यह कौन सा एक्ट था याद आ रहा है और अब यहाँ पर विधाई और जो प्रसाश्टिक कारें इसको 1853 में अलग किया जब तक आप comparative study नहीं करोगे ना तब तक याद नहीं होगी चीज़ें जैसे कि मैंने आपको कुछ चेन एक बताई कि आपको 13 में या 53 में या 58 में कौन कौन से इसे important provision थे जिसमें upgrade कुछ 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 किया गया ठीक वैसे ही आपको याद आठकर कि कब व्यापारे को राजन सदस्ष के रूप में इपूर्व सदस्त का रजय को दिया घया साथ इढूर तो सीवाओं की बात करें तो यहां पर यह कहा गया कि सर्कारी सेवाओं के जो पन है आप प्रतियोगी परिक्षाओं के माध्यम से जो है भरे जाएंगे और सिविल सेवाओं में पहली बार सिविल सेवा में भारतियों को शामिल करने का जो प्रावधान है वह किया गया और इसी के लिए 1814 में भारतिय सिविल सेवा के संबद में मेकाले जो समीती है वह बनाए गई अच्छा देखो एक पॉइंट बताती हूं यहां पर देखो वच्चो अंग्रेजों की द्वारा यह कहा गया था कि चुकि जो भारती है न वे बहुत जादा भ्रस्ट है और यह इतने जादा भ्रस्ट है कि हम इने सिविल सिवा में नहीं शामिल कर सकते ठीके तो यहां पर आपको याद रखना है कि यह जो पर आपके सब्सक्राइब को अक्तार एक आप संगीज़ और यह कारण था Be क्या अए व faso को भ्रस्टियों को ब्रस्टों है क्योंकि ़यूदियों को न अधिया जैंगरेजों कई लेंगरेजों को कई सिविल सेवा में भारतियों को महत्यपूर एक जो चान से आने का वह नहीं दिया इसके पीछे कारण यही था कि एक तो आयोग समझना दूसरी बात है कि अगर यहां पर जो प्रसाश की पद है उसे इतनी इंपोर्टेंट शक्तिया उन प्रसाश की जो पद धारक तो उसको दी जाती थी तो भा अच्चू की भारतियों जो है वह घस्ट अचारी है इस वज़े से हमेले महत्यपूर्पद नहीं दे सकते तो यह 1853 का एक्ट हो गया ठीके आप देखो बच्चों अब आगे हम चलते हैं 1858 के एक्ट की सबसे पहली बात तो सुनो कि आप 1857 की जो क्रांती है वह हो चुकी है और इस क्रांती के बाद अब जरूरत क्या महसूस हुई सबसे बड़ा परिवर्तन तो बच्चों यह हुआ कि अब तक जो इस्ट इंडिया कंपनी के माध्यम से जो बिटिश सरकार भारत पर साशन कर रही थी ना इस्ट इंडिया कंपनी के माध्यम से बिटिश सरकार जो साशन कर रही थी यह खतम हो गया बीटिश क्राउन के अंतरगत आ गया तेके बीटिश क्राउन के अंतरगत जो है वह आ गया इसी के साथ देखो बच्चो इस साशन को याद अठना आपको कि साशन जो है वै कंपनी के हाथों से निकालकर सीधा बिटिश क्राउन ने ले लिया और इसे भारत के साशन को अच्छा बनाने वाला अधिनियम किया गया तो अब यहां से यूपर से question पूछ दे ऐसा कौनसा अधिनियम था जिसे कि भारत के साशन को अच्छा करने वाला अधिनियम किया आ गया 1858 का एक्ट था ठीक है यहाँ पर देखो कि बिटिश क्राउन के अधीन चला गया और अब यहाँ पर एक और इंपोर्टेंट जो चेंज है वह होगा क्या चेंज होगा बताती हो देखो अब तक बच्चो अठारा सो अठावन का याद रखना अब यहाँ पर हम चार्टर एक्ट नहीं लिखेंगे अ भारत साशन अधिलियम भारत साशन अधिलियम तो सबसे फस्तों बिटिश क्राउन वहाँ याद रखो अब बिटिश क्राउन ने प्रत्यक्ष रूप से भारत पर साशन करना शुरू किया और बच्चो इसके लिए जानते हो क्या किया वाइसराय का जो पधेव है सरजन किया और यह वाइसराय कोई अलग से नहीं था वाइसराय का मतलब था रानी का निजी प्रतिनिधी है ना जो रानी की एक तरह से आज्या से और भारत पर साशन किया करता था तो यहां पर मेन इंपोर्टन जो याद अठना है कि यह वाइसराय है जो भारत का गवर्नर जनेरल हुआ करता था इसी का नाम चेंज कर दिया, इसी को बदल दिया, ठीक है, तो भारत का गवर्नर जनरल कौन था पहला विलियम बैंटिक ठीक है, भारत का गवर्नर जनरल याद अठना आपको 1833 में विलियम बैंटिक था और पहला वाइसराई जो की 1858 में बना, ये था बच्चों, large canning ये important है, सारे नाम important है, जो जो मैं आपको बता रही हूँ इसके पहले गवर्नर और गवर्नर जनरल के नाम भी note कर लो, क्योंकि वो भी important है, ठीक है, तो देखो इसके पहले क्या था, ये तो भारत का गवर्नर जनरल हो गया, जो कि बिलियम बैंटिक था, इसके पहले केवल गवर्नर जनरल कौन था? गवर्नर जनरल वॉरेन हैस्टिंस लेकिन ये जो वॉर्न हैस्टिंस गवर्नर जनरल के पद पर आया ये पदीव आया था 70-73 में 70-73, 80-33 और 1858 ठीके इसके पहले केवल गवर्नर कौन हुआ करता था इसके पहले केवल गवर्नर जो पद था यह किस के हाथ में था तो Robirt Clive याद रहेगा आपको ये important था बच्चों याद रहेगा बिल्कुल रहेगा है न तो सबसे पहले देखो 17ulated के पहले भारत पर साशन जो करता था तो जो इंपोर्टेंट जो पदाधिकारी था जो सबसे उपर था उसे गवर्नर कहा जाता था वो रॉबर्ट क्लाइब था 70-73 मेस का जो पदनाम है वो चेंज करके गवर्नर जनरल कर दिया और वो वारेन हैस्टिंग्स था फिर 1833 में बंगाल का जो गवर्नर जनरल था उसको पूरे भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया और वो विलियम बैंटिक था और उसके बाद ये जो पदनाम है वो चेंज करके वाइसराई कर दिया गया वाइसराय का मतलब था, रानी का निजीर प्रतिनिधी, कौन सी रानी, ब्रिटेन की रानी है न, उनका निजीर प्रतिनिधी, और ये कौन था, लाट कैनिंग था, तो ये 1858 के बारे में सबसे जाधा important, अब आगे देखो कुछ और पॉइंट्स में आपको बताती हो, कि देख भी कुष्यन आ चुका है, कुष्यन बेसिकली हर जगा से आ चुका है, मैं वही पॉइंट्स ही आपको नोट करवाती हूं, बच्चों, तो देखो, यहाँ पर आपको याँ रखना है कि भारत सचिव का जो पद है, एक ये नया बना, नया सरजन हुआ, अब माली जे प्रश ये एक नया पद बना हुआ था, ठीके, और याद रखना बच्चों, कि ये जो भारत सचिव काम करता था ना, इसके पास 15 सदस्यों की एक परिशद थी, 15 सदस्यों की एक परिशद हुआ करती थी, जो कि एक सलाकारी निकाई के रूप में काम करती थी, ये सला दिया करती थ थी, एक सलाकारी परिशद हुआ करती थी, जिसके बादियम से जो भारत सचे वै, वै भारत के संबद में जो निर्डा है, वै लिया करता था, लियर, लियर है, तो ये 1858 की बाते होगी, चलो कुछ और इंपोर्टेंट बातों को बढ़ते हैं, इसके लावा देखो बच्च कहा गया, भारत राजिसचिव कहा गया, अब एक और इंपोर्टेंट पॉइंट, UPSC ने कुईशन पूछा कि जो भारत राजिसचिव है, वै भारत के संसत के लिए फिर गवर्नर जनरल की परिशत के लिए उत्तरदाई था, ये जो भारत संसत के प्रति उत्तरदाई था, बिटिश संसत के प्रति उत्तरदाई था, अच्छा एक पॉइंटर सुलो, कई ऐसे अधिकारी हुआ करते थे, जो कि भारत की तरफ से निर्णाई लेते थे, डिसिजन्स लेते थे, लेकिन वो बैठते कहा थे, बिटेन में बैठते थे, वो शायद कभी भारत ना आये लेकिन उनके लिए जो वेतन है, वे भारत के कोशिस से जाता था, ठीके, ये क्या था, जिसे कि जब हम, हम धन बहिर गवन का सिध्धान पढ़ते हैं, और तब भी हम उस थ्वेरी में इस बात को पढ़ते हैं, कि बहुत सारे ऐसे अधिकारी थे, जो कि भारत के संदर में फ एक प्रस्ट आता है, पोटफोलियो प्रणाली, पोटफोलियो, का मतलब क्या होता है, विभागी प्रणाली, विभाग बनाई गई, और इन विभागों का एक-एक प्रभारी बनाया गया, जो कि अपने संबंदित विभाग का निंड़े लिया करता था, उसके डिसिजंस ठीक है क्लियर है चलो सो यहां पर देखो बच्चों कि 1857 की क्रांती के बाद 1858 का एक तो आपातकाल में आया था कि वही क्रांती हुई और तुरंट उसके बाद हमें कुछ ऐसे सुधार करने थे कि फिर से हमारा भारत पर जो नियंटरेंड वह स्थापित हो जाए तो 1858 का एक यहां पर यह बात भी इसमें समझ में आ गई थी 1861 है ठीक है इसमें यह बात बच्चों समझ में आ गई थी कि अब जो है भारतियों का प्रातिमिधित्व देना जरूरी है अगर हमें भारतियों पर साशन करना है भारत पर साशन करना है तो हमें अब क्या चाहिए भारतियो का सहयोग चाहिए और ये सहयोग तभी करेंगे जब हम इसकी भागीदारी बढ़ा देंगे तो अब हम देखेंगे कि 1861 के बाद से भारती सदस जो है उनकी भागीदारी को जो पहले ये परिशद थी इसमें बढ़ाया गया ठीके जो ये परिशद थी बच्चो समय समापर जो सलहकारी परिशद हुआ करती थी इसमें उनकी जो उपस्तिती थी वह पहले से जाधा बढ़ा दी गई 1861 के बाद से तो यहाँ पर भारती प्रति निदियों को शामिल किया गया गैर सरकारी सदस्य की रूप में गैर सरकारी सदस्यों को पहले के बद सरकारी सदस्य ही इस परिशद में हुआ करते थे लेकिन 1861 के बाद से गैर सरकारी सदस्यों को परिशद में शामिल किया जाने लगा अब देखो अगर विभागें प्रणा लिया है तो एक तरह से विकेंद्री करण हुआ विकेंद्री करण डी सेंट्रलाइजिशन मतलब 1833 और 1853 का जो चार्टर एक्ट था बच्चों उसमें सेंट्रलाइजिशन की जो प्रवत्ती थी जो केंद्री करण की प्रवत्ती थी उसको बढ़ावा दिया गया था लेकिन अब चुकी विद्रो हो चुका है और 61 में जो अबुछ आया उसने विकेंद्री करण को प्रोच साहन दिया और देखो पहले क्या किया था कि जो बंबई और मद्रास प्रेजिडेंस्या थी उस से सारे अधिकार छे लिये थे आप उन्हें लोटा दिये गए डिकें तो बिकेंद्री करण सेंस में भी था कि मद्रास और ब इन्हें विधाई शक्तिया दे दी गई ठीक है याद रखना केंद्री करण के लिए केंद्री करण के लिए कौन से एक्ट बदनाम थे केंद्री करण की प्रवत्ति को बढ़ावा दिया था 70-73 के एक्ट ने और 70-73 के बाद 18-33 अलाकि इसके पहले भी जुक्त यह थे उन्में भी इस तरह की जो प्रवत्तिय उसको बढ़ावा दिया गया लेकिन मुख रूप सें 73 और 18-33 की बात करते है क्लियर दो और अच्छा एक और इंपोर्टन बचा आप आज देखते हैं कि रास्पति को जो है अध्यादेश जारी करने की शक्ति है वो शक्ति कहां से आई 1861 से आई तो यहाँ पर देखो बच्चों कि इसमें गवर्नर जनरल को आ मापात काल में अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई तो अध्यादेश जारी कौन कर सकता था अब 1861 हो गया ना तो गवर्नर जनरल नहीं अब वाइसराय कह देते हैं तो यहाँ पर जो वाइसराय हुआ करता था वाइसराय को यह शक्ति दी गई लेकिन याद रखना क इसके बनाई हुए जो अध्यादेश उनियम है वैं केवल और केवल 6 महा तक 6 मद तक ही लागू होंगे इसके बाद इसको पारित कराना पड़ेगा कानून बनाना पड़ेगा ठीके तो इस अधिरियम के द्वारा कानून बनाने की प्रक्रिया में भारती प्रतिदियों को शा इसके अलावा कुछ और बाते सुनो कि कैनिंग ने यहाँ पर पहली बार ये सम विभागी पधती यानि ये पोर्टफोलिय देखो सम टाइम्स आप देखेंगे कि हिंदी इंग्लिश सेम आपको मिल जाती है तो विभागी अना लिखकर आपको हिंदी में भी पोर्टफोलि है वहकी गई थी और बंबै और मदरास की जो पेसिदंचिया है उन्हें कानून बनाने का जो अधिकार है विधाई शक्तिया कुछ देदी गई और इसों विखेंदी करने वाला जो कानून है वह दिहागया साती वाइसराय को आपातकाल के समय बिना किसी जो परिषपती की का अधिनियम जो है वह क्या कहता है 1892 का अधिनियम तो देखो बच्चों यहां पर इस सबसे जादा important है कि इसमें क्या अधिकार दिया गया कि विधान परिशदों को 1892 में ये UPSC पूछ चुका है अठारा सो वानमे में बच्चों जो विधान परिशद्य बनाई गई थी विधान परिशदों को अधिकार दिया गया और अभी तक जो गैर सरकारी सदस से नियुक्त किये जा रहे थे ना मतलब जो मंत्री नहीं थे उनको जो नियुक्त किया जा रहा था गैर सरकारी सदस से इनके नियुक्ती दोनों इस्तर पर की जाने लगी मतलब प्रांत और केंड है ना जो राज थे जो प्रांत थे और जो केंड रिस्तर पर था दोनों इस्तर पर गैर सरकारी सदस्यों की ज सबसे जादा important provision तो यहां पर बिद्धान परेशद है कि उनका विश्थार करना और जादा उनको शक्तिशाली बनाना जादा उनको ऐसे जो पावर से वह दे देना ताकि वह नियम कानूनों को बना सके ठीक है तो यहां पर विद्धान परेशदों के जो विशायस की विवेच प्रशन पूछना और और बहस करने का जो अधिकार है वह दे दिया ठीक है लेकिन यादटना कि अगर किसी फिर भी वो नदिकार नहीं था कि वहला आप कर सकते हो ऐसा लेकिन आप फाइनली जो अधिकार है कि भाई जो राज सचिव था उसकी सहमति इसके लिए बहुत करते थे कि किसी को नॉमिनेट कर दिया हना कि अब यह जो व्यक्ति है यहां का सदस्य होगा तो ऐसा जो है वैकर करके गवर्नर जन्रल और वाइस राई की परिशाथि उसमें लोगों को शामिल किया तो चुनाव थोड़ी हुआ था कि लोग जो है वह चुनले तो लोग बि बात करेंगे 1909, 1919 और 1935 के अधिनियम की कुछ इसमें ऐसे में प्रोविजन थे बच्चों जो तीनों में लगबग सेम थे बस कुछ अपग्रेट अपग्रेट उसका किया गया था जैसे कि हम प्रतक निर्वाचन पध्धती की बात करते हैं तो कुछ ऐसे पॉइंट्स जो क सम्में कॉमन है जहां पर हमारे कंथीउज होने की संभावना जैठा है क्यों ना हम उनको पहले इसmaid निपटा ले हैंना क्यों न हमको पहले ही समझ ले तो हमेशा जब भी कोई चीज को परेशान करने वाली हो उसको पहले ही आपको सुल्जा लेना है कैसे उसके नोट्स बना के तो देखो 1909 1909 1935 1935 1909 ताब भारत साशर अधिरी 1919 का अधिरियम और 1935 भारत साशर अधिरियम अधिरियम ठीक है लिख लेना अपने हसाब से अब देखो तो सबसे पहले एक ऐसा important provision जो तीनों में सेम था लेकिन हमें जानना बहुत जरूरी है वो है आपका प्रथक निर्वाचन पद्धिति प्रथक निर्वाचन पद्धिति या प्रथक निर्वाचक मंडल देखो बचो ये इसका मतलब ये था कि मालो कोई मुस्लिम कम्यूटी से खड़ा हुआ है तो इसके लिए जो वोटर्स होंगे वह बाकी कम्यूटी के नहीं होंगे वह भी केवल मुस्लिम होंगे यानि जिस वर्ग का जो व्यक्ति है जिस समधाय का जो व्यक्ति है वह चुना जाएगा उसे क्या करेगे उसे वोट देने वाले उसके जो मतलता है वह केवल उसी पर्टिकुलर कम्यूटी के होगे तो यह है प्रथक निर्वाचक मंडल अब देखो 1909 में किसे किसे दिया गया यह कुशन भी UPSC के दवारा पूछा गया है तो जो जो पॉइंट्स UPSC ने पूछे वो मैं आपको इस्पैशली बता देती हूँ सबसे फस्थ देखो बच्चो कि यहाँ पर मुस्लिमों को दिया गया सबसे पहले ठीके लाभारती वर को कौन था यहाँ पर मुस्लिमों को प्रथक निर्वाचत जो मंडल है यह प्रदान किया गया 1919 का जो एक्ट था बच्चो इसमें इसका विस्तार किया गया और इसमें सिक भारतिय ईसाई इनको भी प्रथक निर्वाचन का अधीकार दिया गया अब इसका जो विस्तार है 1935 में कहाँ पर कर दिया अब महिलाओं के लिए भी ऐसा कर दिया महिला दलित एंड मजदूर 1935 की बाते याद रखना कि जब दलितों को दिया गया तो उसके बाद पर गाधी जी और पूरा समझोता आपको याद रखना है ठीक है वो यहाँ पर विस्तार नहीं दूँगी इसमें सबसे इंपॉर्टेंट का है बचो कि 1909 का जो भारा साशन अधिनियम था इसके अंतरगत प्रथक निर्वाचक मंडल या प्रथक चुनाव की जो ववस्ता है वैं मुस्लिमों के लिए की गई उसके बाद 1909 में अब यूपेसी इस्ते कुशन काफी पूछ चुके कि भ मारले मिन्टो सुधार भी कहा जाता था और वही जब आम 1919 के अधिरियम की बात करते हैं इसे कहा जाता था मौन्टेंग्यू चेंप्सपोर्ट मौन्टेंग्यू चेंप्सपोर्ट सुधार 1935 को इस संबन्द वह कुशनी कहा जाता था अच्छा ऐसा क्यों कहा गया दो लोगों के नाम लग रहे ना दो लोगों की ही नाम है मारले यहाँ पर क्या था बच्चो सचिव था और मिन्टो जो है यहाँ पर वैसराई हुआ करता था ठीक है इस समय मौन्टेंग्यू जो है इस तरीके से इन दोरों के द्वारा मिलकर जो पा जो प्रसाशन में जो सुधार किये गए उनको इसी नाम पर भी कहा जाता था तो 1919 का जो एक्ट है मारले मिन्टो सुधार के नाम से जाना जाता है यह यह बीए कुश्चन है और 1919 का जो सुधार है उसको मौन्टेंग्यू चैंस फोट कहा जाता है याद रख लोगे इतना रखना पड़ेगा है ना इंपोर्टेंट है क्योंकि अब आगे देखो कुछ और पॉइंट्स हम समझते हैं तो बच्चों यहाँ पर विधान परिशदों को 1919 में क्या किया गया एक और पॉइंट देख लो कि विधान परि परिशदों को जो इनके कारे हैं विधान परिशदों को कारें वा जो अधिकार है इसका विस्तार किया गया बजट पर बहस करने के अनुमति इसके पहले वाले एक्ट में थी यादटना अब यहाँ पर अनूपूरक प्रश्ण पूछने की आजादी थी अनूपूरक जो प्रश्ण है यह आप पूछ सकते थे इसके अलावा पहले बजट पर केवल बहस कर सकते थे लेकिन यहाँ पर बजट पर आप संकल्प जो है भैवी ला सकते थे तो यह जो दोनों अधिकार है यह आगे जाकर दिये गए 1800 1892 में दिया गया था कि विधान परिशदों को बजट पर वहस का अदिकार दिया गया लेकिन अगर बजट पर संकल्प की बात करें तो यह कहां पर था 1909 में 1909 में क्लियर साती देखो पहली बार जो वोईसराय की का जो परिशत थी उसमें कोई भारती सदसा है अब तक और भी जो बाकी जगा पर लेकर आ रहे थे गैर सरकारी सदस्यों की रूप में लेकिन अब ऑफीशली जिसको शामिल किया गया था पहले कौन थे सतेंद्र नाथ सिना यह पॉइंट भी यूपेसी ने पूछा हुआ है तो ऐसे भारती है जो की वैसराय की जो परिशत थी उसमें शामिल हुए सतेंद्र नाथ सिना थे यह नाम आपको याद रखना है चलो अब 1919 के कुछ पॉइंट देखते हैं तो यहाँ पर मॉन्टेग्यू क्या था राजिसचेफ था चैम्सपोर्ट जो है यहाँ पर वैसराय था और यहाँ पर सिक भारती इसाई अंगल भारती यूरोपियों को पतक निर्वाचन जो है व देखो ठीक 1935 के जब हम उद्देश की बात करते हैं तो इससे जुड़ा हुआ था और इसमें शब्द है पूर्ण उत्तरदाई आपको क्यों बता रहे हूं पूर्ण उत्तरदाई सरकार देखो बच्चों यूपेसी ने क्वेशन पूछा कि 1919 का जो एक्ट है उसमें पूर सब्सक्राइब कर देती हूं सेम कलर से तो आपको याद रहेगा कि दो सम्टाइम्स आपको कुछ कुछ चीजों को जोड़कर ही पढ़ना है अब देखो बच्चों केंद्रवा प्रांथ के विश्यों को अलग किया गया 1919 में यहां पर विश्यों का विभाजन किया गया खेंद्रवा प्रांथ के विश्यों को अलग किया गया चीज़के और याद रटना एक और important point कि यहां पर बच्चों प्रांथ के जो विश्यों थे है ना उन्हें भी दो भागों में बाटा और यहां से यू प्रांथ के विश्यों को दो भागों में बाटा एक तो याद रटना एक तो केंद्र और प्रांथ के विश्यों को बाट दिया दूसा था प्रांथ के ही जो विश्यों तुन्हें दो भागों में बाटा ठीक है औ कौन से जो विशय है वे आरक्षित में शामिल थे सचाइए है वित्थ है अलिस लिए जाते थे तो यहां पर जो वाइसराय थे ठीके वो रख्षित के लिए जादा सवतंतर था उनके पास पावर थे और यहां पर वो निर्ड़ की सलाव से सरकार के प्रति उत्तरदाई थे second हस्तांतित विशय पर जो वाइसराय थे वैं निर्णाय लेते थे किसकी सहायता से जो की उत्तरदाई नहीं थे ऐसे सदस्यों के सहायता से तो यहां पर UPSC ने PT में question पूछा कि किस आधार पर उत्तरदाई और अनुत्तरदाई जो सदस्यों की व्याख्या की जाती है तो यह पर यह इसी इसी बात की आधार पर है ना कि कुछ ऐसे सबस्य जो की उत्तरदाई थे और कुछ नहीं थे आरक्षित और हस्तांतित विश्यों की आधार पर यह जो आरक उत्तरदाई अनुत्तरदाई का कॉंसेप्ट रहां से जोड़ जाता है ठीक है अच्छे इसके बाद को एक और इंपोर्टेंट पॉइंट है कि बिटेन में भारत के उच्चा युक्त का जो कारीयल हैं उसकी स्थापना की अब याद रखना भारत में नहीं बिटेन में है ना तो भारत के जो चायुक्त कारीयल है इसकी स्थापना कहां पर की गई बिचेर में याद रखना अब इसका भी पालन पूशन भारत के पूझी से होगा चलो अब हम चलते हैं 1935 1935 में एक तो आपने बात समझ नहीं क्योंकि ये दोनों बात जुड़ी हुई है पहली बात जो है वैसे जुड़ी हुई है प्रथक निरवाचन से और दूसरी जो बात है इसमें उद्देश से जुड़ी हुई है ठीक है 1935 को पढ़ने से पहले कुछ और पॉइंट्स में आपको बताती हूं 1927 और 1932 का आवर्ड ठीक है आप देखो बच्चो जब हम 1900 साइमन का आयो की बात करेंगे ये 1927 में जबकि जानते हो 1929 का जो एक्ट था मॉंटिंग्यू चैम्स होड इसमें ये कहा गया था बच्चो कि एक वैधाने कायोग का गठन होगा जो भारत की रिपूर्ट 10 साल में बना मतलब वैधाने कायोग का गठन होगा जो कि 10 वर्ष में कि अंतराल पर इसका गठन क दिया जाएगा तो यहां पर भारत की एक तरह से वैधाने किस्तिती के लिए भारत की वैधाने किस्तिती के लिए एक आयोग बनाया जाएगा लेकिन यहाँ पर बच्चों 10 साल की बात हुई थी कि 10 वर्ष के अंत्राल पर ठीके लेकिन यह जो अंत्राल है 1927 में कहा पूरा हुआ 1937 आने देना चाहिए थे लेकिन 1927 में ही आ गया तो साइमन कमिशन जो है आप देखते रहना तो यहाँ पर देखो बच्चों की साइमन कमिशन जब आया तो इसका विरुद भारत में बहुत जादा हुआ और जहाँ पर पुलिस लाठी चार्ज हो रहा था तो चाहे जवाहर लाल नहरू की बात करें और भी कुछ लोग ते जो घायल हुए लेकिन लाला लाजपतराय की लाठी चार्ज में रत्ती हो जाती है और लाला लाजपतराय की द्वारा क्या कहा गया था कि मेरी ताबुत की आखरी कील जो है न तो एक तरीके से यही यही साबित होगा बिटिश गवर्मेंट के लिए तो यहां पर यह कहा कि मेरे ऊपर पड़ा हुआ जो लाठियों का एक एक वार है वे बिटिश ताबुत की आखरी कील साबित होगा तो यहां पर यह लाला लाच पत्राय वाला जो कॉंसेप्ट है यह आपको याद रखना है 1927 की बात है ठीके यहां पर देखो कि नए संबिध संबिधान की जो इस्थिती है इस्थिती का पता लगाना ठीके इसके लिए यह इंपॉर्टेंट था और इसके अलावा याद अठना है आपको कि बिटिश भारत के संगे की स्थापना की बात इसमें कहीं गई और 1927 में साम प्रदाइक जो निर्वाचन था ना यह जारी रहां साम प्रदाइक जो निर्वाचन है यह जारी रहा है सायमन कमीशन ने कहा कि बहा स्थित ब ःतिभारत की संगे की इस थाफना और सांप्रदाइक निर्वाचन ववस्ता को जारी रखने की बात कहीं तो यहां पर किस आयोग के द्वारा क्या सिपारिश किया अच्छे इंपोर्टेंट प्रावधान कि आकर साइमन कमीशन साइमन कमीशन की बार बार यह नारे क्यों लगाए गए कि साइमन गो बैक काले जंड लगाए तो उसका पता लगा भारति क्यों नहीं लगा सकते बिटेंगे जो लोगं इवेख क्यों लगाएंगी में अग्रेश थे ये कॉस儒क है कि आखिर उसका विरोध हुआ तो यहां पर यह pomic कि अद्ध्यक्षता में बना था तो इसलिए हमने इसको क्या कह दिया साइमन आयोग कह दिया साइमन कमिशन कह दिया क्लियर है आपको यह पॉइंट तो यहां पर यह बात हो गई हमारी साइमन कमिशन की अब आगे देखो अब हम आगे बात करेंगे 1932 का एक्ट 1932 का जो एक्ट है न इसको एक तरीके से सामप्रदाइक या फिर communal award भी कहा जाता है तो UPSC one-liner ऐसे भी question पूछे communal award किसको कहा गया 1932 के अधिनियम को क्योंकि इसने सामप्रदाइक ता को जो है और हवादी और बढ़ावा दिया और याद अटना कि 1932 में बिटिश पीएम जो ही रेमजी मैकडोनाल्ड थे इन्होंने अलप संख्यकों का जो प्रतिनियत है इस पर एक योज नम राई अच्छा अलप संख्यक वर्ट से याद आया कि महात्मा गाधी ने कहा था कि ये जो जो कॉंसेप्ट है अंग्रेजों का लगाया हुँ अगड़े थे और अगर अंग्रेज चले गए तो भारत से ये ववस्था भी चली जाएगी और फिर भारत में वाजन की जरूरत नहीं पड़ेगी लेकिन ऐसा सोचना शायद गाधे जी जादा नहीं समझ पाए इस बात को है ना इस बात को वो नहीं समझ पाए कि ये केवल अंग्रेजों का सोचना नहीं है अब क्योंकि हम 1930 के बाद से जब देखते है 1940 के बाद से चालिस के बाद से प्रथक पाकिस्तान की जो मांगवा बहुत जादा प्रखर हो जाती है तो हम हम जानते कि मज़ब के नाम के धर्म के नाम पर भारत का जुबटवारा है 1947 में हुआ था तो यहां पर देखो 1932 का जो सामप्रदाय का वोर्ट कम्यूनल अवोर्ट था बच्चों यह क्या था यह इसी ने इसने भी आग में घी का काम किया ठीक है और यहां पर रेंजे मेंग्डोनरल का नाम आता है और यहां पर देखो कि ना सिर्फ मुसल्मान से खिसाई यूरोपियन आंगल भारतियों के लिए अलग निर्वाचन का विस्तार किया था बलकि यहां पर यह जो सामप्रदाय एकता की बात है यहां पर देखो 1935 में तो हलाकी देही दिया गया महिला मजदूर और दलितों को लेकि 1932 में स्पेशली यह आया था कि दलितों के लिए अलग से प्रथक निर्वाचन है वे दे दिया जाए लेकिन यहां पर गादी जी ने कहा कि अगर ऐसा हो गया तो हिंदू धर्म से इतने सारे जो लोग है वे कट जाएंगे ना तो कभी उनकी सिती में सुभार होगा और हिंदू धर्म जो है वेक तरह से तूट जाएगा है ना तो यहां पर गादी जी बहुत व्यथित हुए यह बच्चों पूना की यर्वदा जेल में थे हैं ना तो कई लोगों ने समझाया बुझाया तो कॉंग्रेस नेता उन्हें किन ने स समझोता हुआ गादी जी ने अंशन शुरू कर दी जो उनका स्टाइल था और यहां पर बाद में क्या किया कि यह अलग से जो कामिनल अवोर्ड जो सांप्रदाइक निर्वाचन जो 1909 से चला आ रहा था 1919 में जिसका विस्तार किया उसको 1932 में रोम दिया गया और फिर वव लगतना है आपको कि यहां पर एक जो समझोता है उसे पूरा समझोता कहा गया और बच्चों पूरा समझोता जो है वैं किसके प्रयासों से हुआ यह आप मुझे कॉमेंट करके बता रहा मैंने बहुत सारे कॉंसेप्ट बीच में आपको बता बता के छोड़ दिये आप को गलत पढ़ लेते हैं गलत पढ़ लेते हैं इन दसेंस की भारत का जो समविधान समविधान सत्तर परसेंट है 1935 का नहीं भाया यह लाइन गलत है 1935 का जो एक्ट है उसका सेवेंटी परसेंट एजट इस उठा के हमने समविधान में रख लिया तो समविधान में वेटेस जादा है 1935 का लेकिन समविधान का 70% है ये ये गलत हो गया ठीक है इस चीज़ को ध्यान अगना ये concept कई जगा गलत आपको लिखा मिलता है थोड़ासा confusion है बच्चोस में तो यहां पर देखो भारत सरकार अधिनियम 1935 और यहां पर सबसे पहली लाइन क्या लिखिए पूर्ण उत्तरदाई सरकार वो शब्द जो हम एकदम नेगलेक्ट कर देते हैं यह कुश्चन तो नहीं पूछे जा रहे हैं यही से प्रिशन आते हैं पहली लाइन से कि भारत साशन अधिनियम 1935 की अगर हम बात करें सेकड़ अगर उनके पास भारत सरकार अधिनियम 1935 का अनुभव नहीं होते हैं और 2012 में जो कुश्चन पूछा गया था कि राज्यों और केंद्रों की बात करें तो उनके बीच में शक्तियों का जो वेत्रण है वह किसमें किया गया था नौ उन्निस पैट्टिस से संतालिस नाइट आते हैं सो वन अप दा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इस फंडामेंटल राइट मौलिक अधिकार जैसे कि मौलिक अधिकार DPSP है ना राजकी नीती के रिदेशक तत्व राष्ट्रपती यह कुछ ऐसे टॉपिक है जहां से आप हर सार लगभग किसी ना किसी तरीके से questions को देखते हैं तो आज हम बात करेंगे fundamental rights की both perspectives से important है और यह जो series जिसमें की one shot में आपको कोई भी जो subject है वे topic complete दिया जा रहा है आपकी PT की preparation के लिए especially बहुत ही जादा useful होगी बार-बार आपको videos ना change करना पड़े एक ही video में आपको one shot में सारे जो topics है वे cover हो जाए और इ ठीक है तो चलिए हम शुरू करते fundamental rights जानेंगे कि आखिर यह जो classes में देखो हम पढ़ने क्या-क्या वाले सबसे फस्त यह देख लो सबसे फस्तु देखो जिस चीज को पढ़ना है वे आखिर है क्या what is fundamental right मूलदिकार जो है वे आखिर है क्या किने मूलदिकार कहा जाता है और यह हमारे संविधार में कहां पर है तीक है आगे हम दिखेंगे दिखो हर एक topic को हर एक आपके जो rights है उसको हम connect करेंगे UPSC के PYQ से यानि जो PT और मेल्स के आपकी प्रारंभिक और मुख्य परिक्षा में जो पिछले वर्षों में पूछे गया है ना उनसे हम connect करके हु और करेंगे तो हम means answer writing भी साथ साथ सीखती जाएंगे then next देखो इसकी विशेषता है क्या है राज्य की प्रिभाशा क्या है article 13 12 देखेंगे हम ठीक है article 12 मूल अधिकारों से आसंगत विधिया कौन कौनसी है रिच के प्रकार और शेत्र क्या है संपत्तिक अधिकार क्या है इचे जो अभी मूल अधिकार वर्तमान में संविधान में है यानी समानता का अधिकार स्वातंत्रता का अधिकार सोशन के विरूद अधिकार धार्मिक 하는 यिकार सिख्षाव संस्कति का अधिकार और आपका इन सभी अधिकारों को लागू कराने वाला समवेधान एक उपचारों का अधिकार ठीक है तो ये सारे जो पर्डमेंटल राइट्स के कॉंसेप्ट है टॉपिक्स है इसे हम कवर करेंगे इस पूरे वीडियो में आपको करना क्या ह शॉट नोट्स बनाने और वीडियो को लास्ट ध्यान से देखना है लगे कि वीडियो लंबा हो रहा है तो दो पार्ट में देख लो बट सारी वीडियो को देख लो यहां से पीटी और मींस के अप्रोच आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगी चलिए तो देखो लास्ट हम हमने देखा किस तरह की कंडिशन्स थी और कैसे सम्विधान में वो सारी विशिष्टाओं को शामिल किया उसको बनाने में भूमिका थी तो हमने सम्विधाने के त्याजिस बच्चे ने नहीं देखा वो वीडियो आप यूपेसी वाला हिंदी यूटूब चैनल पर देखि सीधा साहब से पूछ दिया कि हमारे जो च्छे अधिकार उसमें से चार आपको ऑप्षिन में दे दिया और आप से पूछ लिया कि जो आसपर्शिता है वह किस में शामिल होगी क्या सोशन के विरुद्ध स्वातनिता के में सम्विधाने कुप्चारो या फिर समान्ता के अ ला करके या किसी एक particular जो राइट होस का विस्तार पूछ लिया या फिर जो अन्य तरीका है कि हाल ही में Supreme Court के द्वारा जो व्याख्या की गई थी उस व्याख्या से सीधा question पूछ लिया ठीक है अब देखो कि 2020 में question पूछा कि जब हम Right to Information 2005 की बात करेंगे सुचना की अधिकार जो चीज जुड़ी हुई है अगर वहां पर आप देखेंगे कि को हाल ही में कोई change हुआ है तो उसका प्रभाव क्या है इस तरह की जो प्रभाव है वो में पूछे जाते है क्लियार अब जिसने की आधार जब आया आधार जो संख्या है जब वो इंट्यूज हुई तो बह आपना SIM लिया हो या आपने bank account में दिया हो तो क्या वो सारी डेटेल उस व्यक्ति के पास automatically पहुच जाएंगी जिसके पास आधार संख्या है आपका तो इसमें बहुत बड़ा विबाद उठता है right to privacy का और UPSC ने कुछा कि right to privacy जो है वैं किस article में हाली में Supreme Court ने शामिल किय तो शुरू शुरू अब हम आगे बात करेंगे इसकी ठीक है चलो और देखो एक question अमेरिका और भारत इन दोनों की वीच में जस्ट जो अधिकारों का जो concept है ना उसकी बस तुला आपको करनी है और विचेशताओं का आपको विचलेशन तो ये 2021 में पूछा गया question था तो अमेरिका में जो अधिकारों की अवधारना है क्या उससे difference है क्या उसके ऐसे main features है इंडिया के क्या main features है तो भारत में जो समविधान की जो समविधान में अधिकार दियेगा उनकी विशिष्टाओं को class में हम करेंगे ठीक है निश्टा के अधिकार पर सर्वोच के आलोक में मौलिक अधिकारों के दायरों का परिक्षन कीज़े 2017 2017 में एक कुछा तो देखो अगर सुप्रीम कोड ने कुछ कोई भी जो अधिकारों की हम बात करेंगे कि कहीं भी कोई संशोधन किया अमेंड किया बच्चों वहां से प्रश्न आता है ठीक है चलो तो आब हम पिर जब हम मौलिक अधिकारों की बात करेंगे तो मौलिक जो अधिकार है वह है क्या तब से पहले तो हमारे संविधान में लिखे है ये बिलकुल सही है ना हमारे संविधान में मौलिक अधिकारों की जो बात है वह लिखी गई है मौलिक अधिकार बिसिकली ऐसे अधिकार जो कि जीवन के लिए आविशक होते हैं, मौलेक अधिकार ऐसे अधिकार जो कि जीवन के लिए आविशक होते हैं, आपकी भौतिक उन्निती, आपकी बौधिक उन्निती, आपकी आध्यात्मिक उन्निती, आपकी व्यक्तिक उन्निती, एक समाज की उन्निती के लिए जो बहु कि हमें समानता चाहिए हमें भागीदारी चाहिए हमें सुवतंतरता चाहिए हमें सभाज में आसप्रश्रता नहीं चाहिए और भी कई इस तरह की बुन्यादी मांगे जो मानी गई जो मांगी गई थी लोगों के द्वारा उन्हीं सब को बाद में हम देखते हैं कि कंपाइल क गया और हमारे सम्विधान में रखा गया बिसे के लिए बहुत सारे अधिकार हो गए थे किवल एच यह साथ अधिकार नहीं थे याद रखना कि पहले जो है जब हमारा सम्विधान लागो हुआ था तब साथ अधिक चोटी सी कहानी सुल्य मतलब सारा जो ओवर ऑल उसकी आंदोलन के दौरान लोगों ने तो बहुत सारी मांगे की थी लेकिन क्या उस वक्त भारत देश जो नवोदित स्वादंत रास्ट था इतना कैपिबल था कि सारे अधिकार उस वक्त आप सूचना के अधिकार की मांग करते उस वक्त आप करते कि नहीं आप गरीबों को कि गई उनकी गट्षकी बहुत भारी हो गई ती अर्सेमी में बाट दिया आप ग्र्ट 5000 और दूसरा था का ब्हाग comics और चीज़े वे तुरूर्ण दे दे और जो अनिवार उतिन ही नहीं है उसको थोड़ा रुक के देंगे या फिर उसको हम उप्शनल रख लेते हैं भाग तीन में जिसको शामिल किया उसको हमने मूल अधिकार कहा जो बहुत इंपॉर्टेंट थे और इसमें साथ अधिकार थे जानते हो कब जब देश हमारा मतलब जब हमारा सम्विधान लागू हुआ था हम 1950 की बात करें तब हमने इन साथ अधिकारों को उसमें शामिल किया था फिर देखो भाग चार में ऐसी अनिवा ऐसी चीज़े रख दी जो रुक्के भी राज्य जो है वह प्रदान कर सकता है और यहां पर इसको कहा गया DPSP यानि दारेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी राज के निदेशक तद्व राज के निदेशक तद्व तो आज की हमारी क्लास है इन मूल अधिकारों के बारे में क्लियर शॉट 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 नोट्स बनाते जाओ जल्दी से आप सभी बहुत हेल्प हो जाती है फ्रे जाता है अगर आप मोल अधिकार की बात करें तो आप सीदmost को बेसिक राइट के नीदेशक ऐते हैं पर्डमेंटल राइट के थे ऐसे राइव कास के लिए हो सुसाइटी में रहते हैं उसको हम क्या कहते हैं मौल अधिकार कहते हैं इसके अलावा देखो कि ये जो मौल काक् कौन से अनुच्छेद में शामिल है, तो इनको अनुच्छेद 12 से लेके 35 से लेके 35 तक में इसको शामिल किया गया, ठीक है, मूल अधिकारों को हम कहेंगे कि इसको एक तरह से मैगना काटा कहा जाता है, भारत के अधिकारों का मैगना काटा इसको कहा जाता है, साथ ही देखो कि इनका में उद्देश क्या है जिसे एक उद्देश होता है न कि जिसे हम अपनी प्रस्थावना की बात करें भारती सम्विधान की जो प्रस्थावना है वो क्या है उसको उसमें ज़लतर दार्शनिक टत्व है एक फिलोसोफी में बहुत सारे ऐसे पॉइंस है जो कि हमारे प्रस्तावदा में सीधे रूप से लिखें उद्देश क्या होगा इसका इसका उद्देश है मौलिक अधिकारों का उद्देश आए तो एक वर्ट में याद रखो राजनेतिक लोगतंत्र की स्थापना राजनेतिक लोगतंत्र की स्थापना करना हुआ था कि ऐसा ना हो फिर से कोई ऐसा आ जाए कि फिर से हमारी सारी जो सुरंताएं है वह चीले तो सत्ता के खिलाफ एक डर पैदा हो गया था जा दूद का जला हुआ चाच भी फुक पुक कर पीता है वह वाली कंडिशन हो गई थी और इसी लिए याद रखना कि मोल अधि अधिकारों को नकारात्मक क्रिव कहा जाता है राजि से बचाते हैँ ठीके मार ली जी कैसे स्टेट है और यहां पर स्टेट को एक डून त्रों सब्सक्bons लोग्रीजान है भए खीच देता है कि यहां से आप पार नहीं करोगी ठीके? तो यह Do Not Cross की जो लाइन है, यह किस के लिएखीची है? राज के लिए, तो यह राज को कुछ करने से रोकते हैं और जब आपको कुछ करने से रोका जाए, that means वो नकारात्मक हो गए, तो नकारात्मक किसके लिए है राज के लिए या फिर नागरी को के लिए राज के लिए है न के लोगों के लिए जनता के लिए बहुत अच्छी बात है किसे लिए है राज के लिए क्योंकि इसमें राज कुछ भी ऐसा नहीं कर सकता कि fundamental rights जो है उसको वॉयलेट किया जाए ठीके और बैसिकली मूल अधिकारों की जब हम बात करेंगे तो मूल अधिकारों का एक तो उद्दिष हो गया राजनायतिक लोकतंद्र की स्थापना और इसके अलावा एक और उद्दिष है कि यहाँ पर कानून की सरकार बने ना कि लोगों की जो कानू छीन खूल जाएंगे तब ऐसे में कानून की सरकार बने ना की व्यक्ति की सरकार बने ठीक है ना की व्यक्ति की सरकार बने ये प्रावधान इसमें किया जाता है लिखते जाएए साथ साथ शॉट नोट्स बनाते जाएए ठीके अब इसके अलावा देखो कि इन्हें ये जो मूल अधिकार है इन्हें सम्विधान में गरंटी दी गई है कि ये अधिकार आपसे आपके कोई नहीं चीन सकता इसकी बात यहाँ पर कही गई साथ ही देखो कि शुरुवात में 1950 के अगर हम बात करें तो उस वक्त जो अधिकार है वे कितने थे उस वक्त जो अधिकार है फ्रेंड्स आपको याद अटना है कि साथ अधिकार हुआ करते थे और उसके बास संपत्ती का जो अधिकार है उसको हटा दिया गया ठीक है तो यह कुछ ऐसे इंपोर्टेंट पॉइंट्स थे कि आखिर मूल अधिकार जो है वे है क्या अब करंट अफियर में जैसे कि हिजाब का मुद्दा उठा आपको देखो जोड़ना कैसे है अब जैसे हिजाब का मुद्दा उठा तो हम कहते हैं आगे हम सारे जो भी आगे हम सारे राइट्स पढ़ेंगे मुल अधिकार पढ़ेंगvak इस सभी को करंट अफियर से जोड़ते हुए पढ़ेंगे कि हिज़ाब का विमुद्दा अगर चल रहा है तो आप सोचेंगे कि ये तो हवारी धार्मेग सवतनतिता है लेकिन उसमें एक और एजुकेशन का पॉइंट आएगा तो आप सोचेंगे नहीं शायद धार्मेग सवतनता नहीं है ना तो इस तरीके से हम सारी बातों को समझते जाएंगे सो ईस्क्रीन श्रट लेलो इसका इसका आप नोर्स बनाते जाएं स्क्रीन फोट WiFi लोडिगे बच्चों इसका चलिए अब चलते हें आगे ठीक है अब देखो आखर इसकी विशेष्टा ही क्या है कुछ विशेष ताओं के हम चठचा कर लेकिकी विशेष्टाओं में क्या क्या शामिल है सबसे फर्स तो देखो इसकी जो एक विशेष्टा है वो हम olsun केह सकते तो सरकार के लिए नकारात्मक प्रवत्ती है इसकी और ये इसकी एक विशेष्टा हो गई तो पहली बात पहली विशेष्टा क्या हो गई कि इसकी नकारात्मक प्रवत्ती है लेकिन ये जो नकारात्मक प्रवत्ती है यह सरकार के लिए है ना की लोगों के लिए clear, first, second देखो, second हम देखेंगे कि कुछ अधिकार ऐसे हैं, जैसे कि हमने देखा कि अनुच्छे 12 से लेके 35 तक अधिकार हैं, तो इसमें कुछ अधिकार ऐसे हैं, जो केवल भारतिय नागरिकों को हैं, विदेशियों को नहीं है, जो किसको है, केवल और केवल जो भारत के नागरिक हैं, उनको है, for example, 15, आर्टिकल 15, 16, 19, 29, 29 और 30, ठीके, तो ये जो आर्टिकल है, ये जो अनुच्छेद है, ये केवल और केवल किसके लिए हैं, भारतिय नागरिकों के लिए हैं, जबकि विदेशियों को भी कुछ अधिकार दिये गए, ठीके, अच्छे ये दे विदेशियों को भी दिये गए, आप देखो, इन आर्टिकल्स को अगर हम छोड़ दे, तो कुछ आर्टिकल्स ऐसे हैं, जैसे कि हम आर्टिकल 20 है, आर्टिकल 14 है, 20 है, 21 है, 22 है, है ना, और 24, 25, इसके अलावा 27 भी होगा, एन 28 भी होगा, ठीके, तो यहाँ पर देखो, य तो दो विशेष्टा होगी, अब देखो, तीसरी विशेष्टा आखिर इसकी क्या होगी, तो तीसरी विशेष्टा है, कि यह जो है, आसिमित नहीं है, क्या मूल अधिकार आसिमित है, अलिमिटेड है, क्या, सीधा सा आंसर होगा, नो, ठीके, क्यों, क्यों आसिमित नहीं ह क्या यहाँ पर आसे नहीं है इस पर युक्त युक्त प्रतीबंद लगाया जाता है इसके अलावा देखो कि जैसे माली जी आपको वाक और अभी व्यक्ति हम देखेंगे कि आपको speech and expression की जो freedom है वे definitely है ना लेकिन आप ये सोचो कि आपकी अभी व्यक्ति की स्वतंता में या फिर photo खीचना शामिल है ना ल आप अपने स्वतंतिता या फिर आप अभी व्यक्ति की स्वतंता के नाम पर ये काम नहीं कर सकते तो इसे कहते है कि अधिकारों का ऐसा दायरा जहां से दूसरा प्रभावित होने लगे आपको अपने अधिकारों को कम कर लेना चाहिए और इसी वज़े से याद अठता कि गए असी मित किया गया ढही किया गया है क्यों इस पर युक्ति युक्त प्रतिबंद लगाया सकता है ऑन्य ना Nej उक्ति उक्त रीजनेबल रेस्टिक्शन्स जो है इस पर इंपोस किये जा सकते हैं लगाए जा सकते हैं तो यह अल्लिमिटेड नहीं है ठीक है तो यहां पर देखो तीन बाते हमने कर लिया चौथी बात हम समझते हैं फोर्थ है इसमें कि देखो यह नायोचित है इसका क्या मतलब है नायोचित है इसका क्या मतलब है कि अगर आपके अधिकारों का हनन्द हो रहा है तब आप सीधे सुप्रीम कोर्ट भी इस कंडिशन में जा सकते हैं उसको लागू करवा सकते हैं आप DPSP के लिए नहीं जा सकते हैं है जो आर्टिकल 36 से लेके आर्टिकल 51 वंतक में राज की नीती के जो निदेशक तत्व है जो पार्ट पोर में है भाग्चार में है आप उसको लागू कराने के लिए अदालत नहीं जा सकते हैं लेकिन अगर आपके जो फंडामेंटल राइट्स है जो मूल अधिकार है इसका हदन हो रहा है आप डारेक्ट कहां चल देखो उचितम नयालय जो है इसकी गरंटी देता है नायव चित इसी में समझजदो उचितम नयालय के द्वारे एक तरीके से गरंटी दे जाती है क्योंकि हमारे अधिकारों का सन्रक्षक या गार्जियन किसको कहा जाता है तो यहां पर देखो यह हो गया हमारा वन की पाइप में देखो आपको याद रखना है कि यह इस थाई नहीं है ऐसा नहीं है कि आपको जो अदिकार मिल गए उसमें कभी कटोती नहीं हो सकती याद रखना कि यह जो फर्नमेंटल राइट से जो मौलिक अधिकार है इस थाई नहीं है इसमें कटोती कौन कर सकता है संसत कर सकती थीक है अच्छ 2020 इन सद कर सकती है तो क्या शन्सत का मन होगा तो संसद अपने आप कटोती कर देगी तो उसके लिए कोई प्रॉपर एक पूरा एक प्रक्रिया एक प्रॉसेजर ही बना हुआ है जानते हैं क्योंकि अब्ध्याद सुनने इस लाइन को क्योंकि जो फंडमेंटल राइट्स हैं जो मौलिक अधिकार है फ्रेंस यह हमारे बेस परिवर्तन आसानी से नहीं किया जा सकता है इवर उन चीजों को नहीं बदला जा सकता है ना तो अगर हमारे फंडमेंटल राइट हमारे इसका पार्ट है लेकर फिर भी संसद इसमें कटोती कर सकती है कैसे कर सकती है क्योंकि इसमें लिखा हुआ है कि संसद कटोती कर सकती ह लेकिन केवल सम्विधान संशोधन के माध्यम से जैसे कि बाकी किसी राइट को जो कि लीगल है आपके है न उसके लिए आप आसानी से जो नियम है जो सारे चीज़ें वैं बना सकते हो उसके लिए सम्विधान संशोधन ने चाहिए लेकिन सम्विधान संशोधन के द्वारा तो इसलिए ये स्थाई नहीं है ये पाच भी बात हो गई अब देखो बचो छटी बात को अगर हम देखे कि आपातकाल के दौरान इनको क्या निलम्बित किया जा सकता है सस्पेंट किये जा सकते हैं क्या तो याद अखना कि इनको आपातकल जब लगेगा ना इमर्जेंसी के दौरान आपातकाल के दौरान इनको निलम्बित किया जा सकता है लेकिन आपके जो अधिकार है अनुचिद 20 और 21 को छोड़ कर 20 और 21 को आप निलम्बित नहीं कर सकते 20 और 21 को छोड़ कर आप बाकी जो अधिकार है उसको सस्पेंट कर सकते उसका निलम्बन कर सकते लेकिन याद रखना बिसिकली ऐसा नहीं कि आपकाल लग यह तो आप से घर आएंगे अधिकार छिनने के लिए यह आपकी स्वदंता जो है बच्छिन ली जाएगी समानता सारे चीज़े खत्म हो जाएंगे बस आर्टिकल जो 32 है न आगे हम देखेंगे जिस बच्चे ने वाउलेशन हुआ है तो आप उसको लागो कराने के लिए यह अबसक्ति कराने के लिए आप कहान होया सकते सुपरीम कोट नहीं जा सकते उस द दौरह न या उस धौरह न injections है दे जहीं बर्याय को आपके successive जो आपके समानता और बाकी सारे जो चीज़ है वे शुरू होती है तो आप देखो एक कुश्चन है कि अधिकार का मतलब है क्या एक अधिकार तब सम्भव है जब आप ऐसा करते हैं जो डूसरों के लिए सबान रूप से सम्भव हो क्या जो अधिकार आपके पास है क्या specifics वे कैवल आपके पास right to freedom है सामने वाले के पास right to freedom नहीं है, एक अधिकार, दूसरों के अधिकारों का सम्मान करने का दायत भी साथ में लाता है, आप स्वतंतिता हैं ना, आप स्वतंतिता प्राप्ता लेकिन कब तक, जब तक दूसरे की सीवा में आप नहीं जा रहे हैं, जैसे ही आप जो है, आप दू प्रिशोथनता नहीं दिखा सकते वहीं बात है, इस طरuth कि समाज के द्वारा उचित माना जाना जरूरी नहीं है, अच्छा ये बताओ कि अभी जो अधिकार है हमारे समाज में, यह अधिकार आप कम मानोगे, अधिकार आप तभी मानोगे जब समाज कहें कि ठीक है, यह जो च अधिकार है ठीक है एक तो ये क्या है रिजनेबल होना चाहिए ठीक है अधिकार एक तो कैसे होना चाहिए कि उचित होना चाहिए सही होना चाहिए और ये उचित ना केवल व्यक्ति गत बल्कि बाकी लोगों की राय में भी सही हो समाज की राय में भी सही हो इसके अलावा व्यक्ति सरकार से करता है, अपने लोगों से करता है, तो साइटी से करता है, समाज से करता है, तो ऐसे दावे जो की उचित हो और इन्हें समाज मानिता दे, इन्हें समाज जो है वह मानिता दे, अच्छा एक बात ये बताओ कि आप जो transgender या फिर आप तम लेंगे जो विवा है है ना इस तरह की बाते आप तुनते कि भले वो law बन गया लेकिन क्या समाज उसको शुकृति देता है नहीं देता है तो बस वो मुद्दे जो है यहीं अटक जाते हैं अगर समाज उस चीज को मानता नहीं दे रहा है तब ऐसे में क्या हैं बच्चों कि वो जो अधिकार है वैँ माने नहीं जाते adjustments तो ऐसे में ऐसे दावें जो एक व्यक्थी समाज से करें सरकार से करें और लोगों से करें सही और उचित होने चाहिए और next है कि समाज उसको माननता दे दे लेकिन समाज माननता दे दे लेकिन कहीं लिखे हुए नहीं हो तो कैसे लागू कराओगे तब तो ये किवली तरह से प्राक्टरते का धिकार होगे कि अच्छे अच्छी बाते हमने कर ली बस भई हो गया अगर इसको जब कानून स्विकृ आने के लिए जरूरी है कि कानून जो है इसकी भी स्विकृती मल जाए और सेंच्छन बाय लॉइ रिकॉगनाइज बाय सोसाइटी है ना तभी इन क्लेम्स को आप राइट्स कह सकते हैं तभी ये जो ले मैं आप उसको राइट्स कह सकते हैं तो बहुत ही जादा एक बेसक किये था बड़ बहुत जरूरी था अधिकार ठीके तो यहां पर फर्स्ट बिलकुल सही है और थर्ड जो है वगलत है कि समाज के द्वारा उचित माना जाना जरूरी नहीं है अरे बिलकुल जरूरी है समाज द्वारा उचित माना जाना जरूरी है ठीके चलो तो सही विकल्प क्या होगा नेक्स देखते हैं अब हम आते हैं इन सब के बाद कि आखिर जब हम पने समविधान की बात करते हैं तो उसमें कौन-कौन से जो हमारी फंडमेंटल राइट से वह दिये गए हैं ठीके तो देखो हमारे जो फंडमेंटल राइट से हम जानते हैं कि इसे हमने समविधान में अनुच्छित बारा से लेके अनुच्छित पैतिस तक लिखा हुआ है अनुच्छित बारा से लेके अनुच्छित पैतिस तक जो है ये लिखे गए है ठीके छे अधिकार है सबसे पहले हम शुरू करते है, right to equality, समानता का अधिकार, right to equality, समानता का अधिकार, याद अठना कि ये article आपका 14 से 18 है, इसके बाद हम आते है, right to freedom पे, समानता का अधिकार, notes बना लो, समानता का अधिकार, याद अठना कि ये आपके 19 से लेके 22 article तक है, इसके बाद right against exploitation, सोशड का अधिकार या फिर सोशड के विरुद्द अधिकार, सोशड के विरुद्द अधिकार, ठीक है, और ये अधिकार होंगे आपके article 23 और आपका article 24 अनुच्छे 23 और 24 में सोशड के विरुद्द अधिकारों की बात की गई, अब right to freedom of religion, यानि धार्मिक स्वात अंतिरता का अधिकार, ठार्मिक, स्वात अंतिरता, हिजाब का जो मुद्दा है यहां से संबंदित करके पूछा जा सकता है, मैं यहां पर लिख देती हूँ, plus current of year, पढ़ोगे इसको fans आप सभी, जब static को current से जोड़ोगे तभी तो दिमाग खुलेगा, हिजाब का मुद्दा, क्योंकि धर्मे से संबंदित बात हो गई, तो अब यहीं से जोड़ा के पूछा जाएगा ना, अब देखो इसका article है, 25 से लेके 28 तक, 25, 26, 27, 28 में धार्मिक स्वात अंतिता के अधिकारों का जो प्राबधाने में किया गया है, Then next देखो, Cultural and Educational Right, संस्कृति वा सिक्षा का अधिकार, संस्कृति वा सिक्षा का अधिकार, और याद रखेगा, यह है आपका 29 and 30, आर्टिकल, अनुच्छिद, 39 और 30 में संस्कृति और सिक्षा के संडक्षन की जो बात है, पैखी गई, अब देखो, एक अधिकार, जो इन सब अधिकारों को लागू कराने का जो अधिकार है, वो अपने आप पे एक अधिकार हो गया, देखो, वही बात है कि आपको मालीजिक कोई पूझी दे दी जाए, आपको पॉकेट मनी दे दी जाए, लेकिन आपके पास option ही ना हो, उसे खर्च करने का, उसे यूज करने का, तब आप क्या करोगे, तो यहाँ पर देखो, आपको अधिकार तो सारे दे दिये गए, कि भई, आप समान भी है, आप स्वातंतर भी है, आपका कोई सोशन भी नहीं करेगा, ठीके, आप धार्मेक रूप से भी आपनी चीजों को मान सकते हैं, प्रचार प्रसार कर सकते हैं, उसका अंताकरन कर सकत हैं, लेकिन कोई आगे आपको लागू कराने का तो कोई तंत्री ही नहीं दिया, तब ऐसे में क्या होगा, इन अधिकारों की कोई बात नहीं होगी, तो इसलिए हम समवैधानिक उप्चारों का जो अधिकार है, इसको सबसे महत्यपूर्ण अधिकार माना गया है, समवैधा पून आठिकल है कि इन सभी अधिकारों को लागू कराने का अधिकार भी अपने आप में एक मौलिक अधिकार है, आठिकल 32 के अंतरगा तो यही कारण है कि जॉक्चर अमबेचकर के द्वारा, यह जो अधिकार है, इसे भार्तिये, समवैधान का हिर्दय और आत्मा कहा गय भार्तिये, समवैधान का हिर्दय और आत्मा कहा गया, डॉक्टर अमबेचकर के द्वारा यह कुश्चन पूछा जा चुका है, जैसे किसी ने भारत की जो प्रस्तावना है, उसको आत्मा या अधिकार कह दिया, आत्मा या हिर्दय कह दिया, तो यहाँ पर डॉक्टर समवैधानिक उपचारों के दिकारों में पांच तरह की जो रिट है, वैदायर की जाती है, रिट मतलब एक कानूनी दस्ताविज, एक लीगल ओर है, वाट तूडू और नौ तूडू, मतलब क्या कर सकते है, क्या नहीं, समवैधानिक उपचारों के दिकारों के दिकार में आप यहां पर 14 से शुरू कर रही हो, आर्टिकल 14 टू 18 से आप समानता के अधिकार की बात कर रहे हो, तो आर्टिकल 12 और 13 में क्या है? आते हैं हम उस पर है, ना? तो आर्टिकल 12 और आर्टिकल जो 13 है, उसकी हम पहले बात कर लेते, फिर हम एक-एक करके सभी अधिकारों को समझेंगे, आर्टिकल 12 आप से कहता है, कि राज की क्या परिभाशा होगी? आर्टिकल 12 आप से कहता है, कि स्टेट की डेफिनेशन क्या होगी? और UPS भी कुश्चन पूछता है, कि स्टेट में क्या क्या आएगा? जब क्याते हैं कि एक राज ये करेगा या वो नहीं करेगा, तब इसमें राज का मतलब क्या होगा? इसकी जो परिभाशा है, फ्रेंड्स, ये आर्टिकल 12 में दी गई है, और अनुच्छित 12 कहता है, कि सभी कारेकारी वा विधाई अंग, कारेकारी वा विधाई अंग सरकार में आएंगे, भारत की संसद, भारत की संसद ये सरकार में आएगी, इसके अलावा राज विधान मंडल, राज और राज जो विधान मंडल है ये भी सरकार में आएगी, अच्छे ये बदाओ, क्या local government को हम इसमें रखेंगे? definitely रखेंगे तो यहाँ पर देखो, कि जब हम इस्थानिय सरकारों की बात करेंगे न local government जो bodies हैं, इस्थानिय सरकारों की बात तो यहाँ पर जो यह स्थानिय सरकार है न जैसे कि इसमें चाहे नगरपाली का हो और चाहे इसमें ग्राम पंचायत हो इन्हें भी सरकार ही कहा जाता है चाहे नगरपाली का हो या ग्राम पंचायत हो ठीके इन सबको भी सरकार कहा जाता है इसके अलावा देखो कि ऐसे सार्ज सर्वजनिक उपक्रम है वो भी सरकार में आएंगे जिसे कि क्या हम अगर LIC की बात करें यूपस से ने पूछा था अगर हम LIC की बात करें तो क्या LIC सार्वजनिक उपक्रम है या नहीं है इसके अलाबा ONGC या फिर ऐसी कोई अगर निजी संस्थान भी है ना प्रेंट्स निजी संस्थान जो बतोर सरकार से जुड़कर काम कर रहा है एक एजनसी के रूप में इसे भी सरकार की परिभाशा में शामिल किया जाता है ठीक है क्लियर है ये भी आपको याद अटना है कि जो जैसे प्र कर रही है तब उसको भी हम सरकार की परिभाश हमें शामिल करेंगे तो यह ओगया आपका आटिकल 12 कप्लीट अब हम चलते आर्टिकल 13 में आटिकल 13 कहता है अब देखो यह आपका अनुच्छी आटिकल 13 कहता है मूल अधिकारों से आसंगत विधी आसंगत मतलब जो मूल अ अधिकारों से मैश नहीं करती है तो देखो भारती सम्विधान का जो उच्छी 13 है यह गूशित करेगा कि मौल अधिकारों से आसंगत है उसका आलपी करन या वो विधिया शून होगी यूपेस्टी ने यहाँ पर कुछा कि मालो यह आपका फंडामेंटल राइट्स है और यह कोई ऐसा नया लौ बना ठीक है जो की फंडामेंटल राइट को वॉयलिट कर रहा है देखो इसको वॉयलिट कर रहा है इतना तो अगर यह किस सीमा तक आप रभावी होगा यह पूछा यूपेस्टी ने बस यही बाते पढ़ने की होती है जहां से पीटी के कुशिंस र लागू नहीं किया जाएगा तो यहां पर आपको याद रखना है कि बीच वाला यह वाला जो पोर्शन है न कि उतना उतना पार जो की फंडामेंटल राइट को ओवरलैप कर रहा है उसको आप रभावी शून वॉयट अन्वैलिट जो है वैगोशित किया जाएगा इन्व रही है तो कोई भी ऐसी विधी जो कि मूल अधिकारों से असंगत हो उसको शून निगोशित किया जाता है और यहां पर यही आर्टिकल 13 कहता है आपको याद अठना है कि अनुच्छे 13 ही आपको समीक्षा की बात करता है सम्विधार में जो नाएक समिक्षा की बात की जाती है जुडिशल रिव्यू तो UPSC पूछा कि नाएक समिक्षा जो है यह किस आर्टिकल में है तो नाएक समिक्षा आर्टिकल 13 है ना जुडिशल रिव्यू जुडिशल जो रिव्यू है यह आपका आर्टिकल 13 इसके लिए एक आधार देता है क्योंकि इसमें यह कहा जाता है कि अगर कोई भी लौ जो है वह फंडामेंटल राइट को वाइलेट करता है तो उसको शू निगूशित किया जाता है तो एक तरीके से उस लौ पर प्रश वह इसके लिए एक बेस प्रदान करता है ताते यह देखो कि अगर हम देखे कि यह जो समीश्या का सिध्धान्त है कि भाई इसे सुप्रीम कोट या फिर हाई कोट जो है किस-किस अनुचेत किस-किस आर्टिकल के अंतरगत यह अधिकार उनको प्राप्त है तो आर्टिकल 32 स 226 उच्छ ने आयला यानि हाई कोट के पास ही राइट है ठीके इसके अलावा देखो केश्वानंद वाद आप सभी ने सुना है ना 1973 जिसमें यह कहा गया कि मौलिक अधिकारों को लंगन के आधार पर सम्विधान संशोधन को भी चनोती दी जा सकती है तो केश्वानंद ज स्ट्रक्चर है बिसिक कॉंसेप्ट है उसकी बात की गई थी ठीके क्लियर है क्लियर है आर्टिकल 12 और 13 कुछ और इसमें कन्प्यूजन तो नहीं है यह आपका आर्टिकल 12 है यह आपका आर्टिकल 13 है और अब हम चलते हैं हमारे फर्स्ट पर्नमेंटल राइट की तरफ जो कि यह राइट टू इक्वैलिटी और यह 14 टू 18 है राइट टू इक्वैलिटी जो कि 14 टू 18 है ठीके चलिए अच्छ देखो तो आपको नोट्स कैसे बनाने है यह मैं बता देती हूँ लेकिन इसके पहले कुछ शुरू करते है थोड़ा स यह पढ़ लेते और उसके बाद इस अधिकार का मैं आपको नोट्स बना के बताती हूँ ठीके बाकी सब के नोट्स आप बनाते जाएंगे राइट टू इक्वैलिटी समानता का अधिकार समानता का मतलब क्या है क्या आप सभी लोगों के साथ समान विवहार करें यह समानत संद्रक्शन मिलेगा इक्वैल प्रोटेक्शन मिलेगा तो क्या यह समानता है तो यह सारी बाते समानता के अंतरगता रहेंगे ठीके तो समानता का जो अधिकार है वह 14, 15, 16, 17, 18 में है सब में अलग-अलग कुछ-कुछ प्रोवीजन है जिसे कि आर्टिकल 14 में दो बाते कह संद्रक्शा है फिर रोजगार में अवसर की समानता है और 17 में हम स्प्रश्रता की बात करेंगे जो कि UPSC का कुछन भी था क्या लिखा है फ्रेंट से आपर राइट टो इक्वैलिटी और मैंने आपको बताया कि राइट टो इक्वैलिटी में 14 से लेके 18 तक का जो आर्टि में शामिल है तो शोषय अन्जम्वधानिक और आपका स्वदंता गलत हो जाएगा क्या आंसर हो गया समानता कि अधिकार में शामिल है समानता के अधिकार में सामिल है 2020 में कुष् Cook पूछा गया कै गया रहे इतना चलिए आगे चलते तो ठीके ये समझ दिया हमने आर्टिकल 14 कहता है कि भारत के राजशेत्र में किसी व्यक्ति को विधी के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षन से वंचित नहीं किया जाएगा हम देखेंगे कि विधी के समक्ष समता ये जो इतना कॉंसेप्ट है ना ये हमने बिटेन के सम्विधान से लिए और विधियों का समान संरक्षन अगर हम देखेंगे तो ये हमने अमेरिकन कॉंस्ट्यूशन से लिए प्रत्यक व्यक्ति चाहे वैदेश का नाग्रेक हो या विदेशी सब पर याधिकार लागू होगा थीक है ये फॉट्टीन जो है मैं सब पर लागू होगा हब देखो इसमें एक पॉइंट्स बताती जाओंगी अब देखो विदिक व्यक्ति का मतलब क्या है? विदिक मतली विदिक व्यक्ति मतलब क्या? समवेधानिक निगम क्या कमपनिया इसमें आएंगी क्या पंजिकरत समीतिया इसमें आएंगी overall याद अठना आपको कि इसमें सभी जो है वैं इसमें आएंगे ठीके? 1, 2 and 3 इसमें लिख देते हैं तो सभी इसमें शामिल हो जाएगी फिर अब हम कुछ-कुछ main points जो हैं वैं समझते हैं पिर देखो एक अधिकार में हमें कितना तयार करना है वो मैं आपको बताती हूँ और notes कैसे बनाने हैं right to equality समानता काधिकार सबसे पहली बात तो यह सुलो कि हमने स्वातंतरता को पहले नहीं लिखा और हमने समानता को पहले क्यों लिखा क्योंकि जब हम देखते हैं कि देश उस्वातंतर हुआ था ना और उस समय जब समविधान बन रहा था समविधान जब 1950 में लागू हुआ उस वक्त हमारे देश में बहुत तरह की इनिक्वालिटीज थी और अगर हम उन समानताओं को खतम नहीं करते उस सोशन इनिक्वालिटीज को खतम नहीं करते उस जाती विवस्था उस वर्ण और वो जो सारी चीजे चल रही थी अमीर करीब इस अंतर को अगर हम खतम नहीं करते तो अगर हम समानता नहीं ला सकते समानता को समाज में लागू नहीं कर सकते तो सोशन भी बहुत जल्दी छिन जाएगी क्यों क्योंकि ऐसी कंडिशन में अगर लोग समान नहीं है तो एक वर्ण दूसरे वर्ण के उपर वर्चस्वर स् प्रिफरेंस भी हमने कैसी रखे कि पहले सुतंता, बाद में समानता, एक पॉइंट मैं आपको दिख देनी हूँ, ऐसे राइटिंग के लिए, कि जो इक्वैलिटी है, इक्वैलिटी इस प्री जस्टिस है न, तो समानता जो है, वैं न्याय की पूर्व शर्त है, हम है न, आर्टिकल 14-18, आप चलो, कुछ important points को हम नोट करते हैं, सबसे फस्त तो ये देखो, आर्टिकल 14-18, तो समानता के अधिकार में, दो बातों को शामिल किया लिया, एक तो है, विधी के समक्ष समानता, और दूसरा है, विधीो का समान सनक्ष, विधीो का समान सनक्ष, पास्ट जो कॉंसेप्ट है ये हमने बिटेंड के सम्विधान से लिया और सेकेंड जो कॉंसेप्ट है ये हमें अमेरिका के कॉंस्ट्यूशन से लिया अमेरिकी सम्विधान से ये बेरित है इसके अलावे देखो विधी के समक्ष जो समानता है समता समानता इसमें तीन बातों को शामिल किया गए इसमें तीन कॉंसेप्ट है सबसे पहला कॉंसेप्ट है इसमें कि विशेश अधिकारों की अनुपस्थिती किसी भी वर्ग को समाज में जो विशेश अधिकारे में नहीं मिलेगा तो विशेश अधिकारों की अनुपस्थिती होगी देखो समानता को तो मतलब यही है कि किसी के पास भी अनुपस्थिती किसी के पास भी जो विशेश अधिकार है नहीं होने चाहिए तभी समानता स्थापित होगी अगर आपने समाज में किसी एक वर्ग को किसी व्यक्ति को आप ज़्यादा विशेश अधिकार ने तब सबान तक आये, खतम हो गई, तो यहाँ पर विशेश अधिकारों के अनुपस्ते विधी के समक्षी समता में आई, साधारन विधी और साधारन जो न्यायले हैं, साधारन विधी वा न्यायले जो कोट है, साधारन विधी के तहत, समान लोगों से समान व्यवहार किया जाएगा ठीके के तहत समान व्यवहार तो यह दूसरा कॉंसेप्ट हो गया इसका इसका तीसरा कॉंसेप्ट है कोई भी व्यक्ति विधी के ऊपर नहीं है no one can above the law विधी के ऊपर नहीं है है ना कोई भी व्यक्ति चाहे वह देश का रास्चपती क्यों नहीं हो जो कि हमारा समवधान एक प्रमुक है वह भी विधी के ऊपर नहीं है तो यहाँ पर याद रखना कि ये तीन बाते विधी के समक्ष सम्दा में शामिल है अब दो पॉइंट हम देखते हैं विधी के समान संरक्षन में ठीक है तो विधी के समान संरक्षन का जो कॉंसेप्ट है वे हमेने अमेरिका के कॉंस्ट्यूशन से लिया और इसमें दो बाते शामिल है पहली बात तो देखो ये है कि अगर मालो किसी को विशेशदीकार मिलते है तो विशेश अधिकारों के अनुपात मैं उसके दायत्वी भी हूँ तो यहाँ पर क्या है, फर्स्ट कॉंसेप्ट है इसका कि विशेश अधिकारों अगर विधी के द्वारा प्रदत विशेश अधिकार है विधी द्वारा प्रदत विशेश अधिकार और दायत्व समान हूँ और दायत्व समान हूँ, ठीके? और सेकेंड है इसमें कि बिना भेदभाव के सबसे व्यभार किया जाए किसी भी लोग के अंतरकत किसी से बेदभाव ना किया जाए तो यहाँ पर एक तरीके से है कि बिना भेदभाव के समान व्यभार हूँ ठीके? तो ये दो बाते हमने कहां से लिए है? अमेरिका की कॉंस्टूशन से इसके अलावा एक और बिटिश जूरिस थे बिटिश नयाइविद हम कहें जिनका नाम है एवी डाइसी ठीके? अब एवी डाइसी की बात हो रही है वह एक बिटिश नयाइविद थे तो इसका मतलब क्या है? कि हम विधी के समक्ष समता की बात करेंगे? तो यहाँ पर देखो एवी डाइसी जो है वे विधी के समक्ष समता में तीन ऐसे concept बताते हैं लेकिन उन तीन में से भारत में कितने लागू है और भारत में कौन सा applicable नहीं है भारत में कौन सा एक लागू नहीं है या दो लागू नहीं है फिर तीनों ही लागू नहीं होते यहां से question UPSC ने बूचा अब तो देखो यहां पर हम ABDIC की थोड़ी सी बात करते हैं ठीके important है यह वाली आपके लिए तो देखो friends यहां पर हम देखते हैं कि विटिश विधी बेता थे विटिश विधी बेता ABDIC ABDIC ने कहा कि कोई भी जो देश है ठीके जो की right to equality की बात करता है समता की बात करता है तो basically यह जो point है समानता वाला इसमें तीन बाते होंगे विधी के समक्ष समता के सिद्धा तिनों ने दिया था ठीके विधी के समक्ष समता अब देखो तो इसमें first शामिल है first जो point है वह होगा कि किसी भी व्यक्ति को किवल तभी दंड दिया जाएगा जबकि उसने विधी के अनुरूप व्यभार ना किया और किसी विधी का उलंखन किया हो तो यहाँ पर यह कहा जाता है सबसे first कि कि किसी भी व्यक्ति को ठीके किसी भी व्यक्ति को विधी के उलंखन के अलावा दंड नहीं किया जा सकता सेकेंड इसमें कहा जाता है कि विधी के समक्ष समता है चाहे अमीरों गरीबों विधी के समक्ष सभी समान होंगे लौस अभी के लिए एक है विधी के समक्ष समता मतलब माल लिजे दो लोगों ने अपरात किया है भलेव है अलाग गलेक प्रस्ट भूमी से, उनका बेंग डाउंट बहुत अलग हो, कोई अमीर हो, गरीब हो, एजुकेटेड हो, अनेजुकेटेड हो, लेकिन उनको, उनके समक्ष जो समता है वह रहेगी, और तीसरे इसमें कहा जाता है, कि जो समविधान है, अब देखो इस क्या ऐसा है कि केवल अधिकार देने के लिए समविधान बना दिया, व्यतिगत अधिकारों का परिणाम है, ये इन्नों ने कहा, इनका कॉंसेप्ट है, तो ये तीन बाते हैं, अब देखो, थोड़ा सा इसको समझते हैं, भारत के संदर में, तो विधी के लंगन के लावा दन्ड़िए दिया, जा सकता ये अपलाए है इंडिया में, विधी के समक्ष समता ये लिखा हुआ है सीधा, अब लेकिन तीसा क्या लिखा हुआ है, कि सम्विधान व्यतिगत अधिकारों का परिणाम है, ये भारत में लागु नहीं होता, क्यों, क्यों लागु नहीं होता ये भारत में लागु नहीं है, क्यों नहीं है, क्यों नहीं है, क्यों कि याद रखता कि हमारे हैं, हमें सम्विधान में जो मौलिक अधिकारों में लिखे हुए मिले हैं, सम्विधान में 12-35 तक मौलिक अधिकारों नहीं को तो पढ़ रहे हैं, तो अगर आप उन्हें पढ रहे हैं तो ओफिस ती बात है कि हमारे यहां जो अधिकारों का स्रोथ है वो सम्विधान है यहां पर कहा जा रहा है कि जो सम्विधान है वो व्यक्तिगत अधिकारों का परिणाम है रिजल्ट है हमारे क्या कहा जाता है कि जो सम्विधान है वे अधिकारों का स्रोथ है है ना तो यह आपको याद रखना है कि सम्विधान व्यक्तिगत अधिकारों का सोर्स है इंडिया में सम्विधान यह लाइन इंपॉर्टेंट है प्रीज लिखो इसको जो व्यक्तिगत अधिकार है इसी तरह की लाइन साती है और आप कंफ्यूज हो जाते हैं अधिकारों का तोड से द्यान अदक नहीं है तो यह तीसरे वाला जो है इंडिया में लावू नहीं है तो यह राइट टू एक्वालिटी के हमने बात की दो तरह के जो कॉंसेप्ट इसमें शामिल है उसकी हमने बात की और यहां पर एविडाइसी की बात हो गई, एक screenshot लेलो आप सभी, आप आगे देखो, अच्छा इसके कुछ-कुछ अपवाद हम लिख लेते हैं, कुछ अपवाद और प्रतिबंद, जहां से questions भी आते हैं, जैसे कि हम article 15 की बात करें, पहले तो सारे articles कर लेते हैं, ये तो article 14 की बात हो गई, ठीक है, समता का अधिकार, समता का अधिकार, ये आपका article 14 हो गया, अब देखो, आगे हम चलते हैं, 14 हो गया, कि राजशेत्र में किसी व्यक्ति को, विधी के समक्ष जो है, अच्छा ये 14 से 18 आप याद अचला, कि ये 14 से 18 हम सारे जो अधिकार हैं, उसकी बात कर रहे थे, समानता के अधि अधिकल 14 की जब हम बात करेंगे, तो article 14 में ये जो दो बाते हैं, वे लिखी होई हैं, clear? Article 14 पर, चलिए हम, तो अब हम बात करते हैं, article 15 की, article 15 ये कहता है कि राज के द्वारा, किसी नागरिक के प्रती, अब देखो, राज जिसमें ये कहता है कि पांच बातों के आधार पर आप किसी भी वक्ति के साथ बेदभाव नहीं कर सकते, उसका धर्म क्या है, वह किस वंच से आता है, उसकी जाती क्या है, और उसका जन्विस्थान क्या है, ठीके, तो यहाँ पर यहाँ पर उसका जेंडर लिंग क्या है, तो यहाँ पर धर्म, मूलवंच, जाती, लिंग और जन्विस्थान इसके आधार पर किसी भी व्यक्ति को आऍए योग आप कराण नहीं दे सकते हैं तो यहां पर यह Article 15 हो गये तो Article 15 पाँच ऐसे आधारों की बात करता है जिसके की अधार पर आप भीद्भाव नहीं कर सकते हैं, आसे समान विर्भार नहीं कर सकते हैं आप सभी यूपी ऐसे जो भी सार्जनिक पद है जो नौक्रिया है आपको आयोग करार नहीं दिया जा सकता कि आपको किसी पर्टिकुलर धर्मिक एक इसी पर्टिकुलर वंच के जाती के तो आपको जादा प्रौटी दी जाएगी ऐसा कुछ भी लिए तो यहां पर क्या है कि तार्जनिक जो नियोजन है उसमें अवसर की समता है जल्दी से बताओ कि आर्टिकल 16 किवल भारतियों को या फिर विदेश्यों को भी पहले बता चुकी हो ध्यांड रखो इन सब बातों को तो यहां पर किसी पदपर नियोजन या नियुक्ति से संबंदित विश्यों में स कि मुझे आए इस ओफिसर बना दो या फिर मुझे इस देश का रास्टपती बनना है या फिर कुछ भी इस तरह की बाते वो कह सकता है कि उसे कोई सम्विधानिक पर दे दिया जाए नहीं नहीं कह सकता है ना तब यहां पर आर्टिकल 16 क्या है केवल नागरिकों के लिए है इसके लिए है केवल जो भारत के नागरिक है ठीक है तो केवल भारत के नागरिकों के लिए है विदेश ये इसके लिए दावा ने कर सकते हैं अब देखो आर्टिकल 17 आर्टिकल 17 से UPSC ने क्विश्चिन पूछा ना UPSC ने question अभी recently जो मैंने इस आज़ी क्लास में रखे हैं बाकी तो काफी questions आ चुके हैं मैंने केवल कुछी questions रखे हुए हैं तो article 17 कहता है untouchability को abolished किया गया आसपरश्रता को उन्मूलन किया गया क्योंकि जिस वक्त हमारा देशी स्वतंतर हुआ तो उस वक्त जाती किया था है पर हम देखते हैं कि बहुत ही जादा जो हमारी society और सारे चीज़े है ठीक नहीं थी है ना तो आसपरश्रता उन में से एक बहुत बड़ी बिमारी थी समाज में तो आसपरश्रता को समाप्त करने की वबस्ता किसी भी रूप में इसका जो आचरण है वह निशिद करता है प्रोहिबिटेट करता है साथी इसे एक दंडनी अपराद भी बनाया गया इसे पनिशिबल ओफिंस भी बनाया गया और अलग से भी आर्टिकल 17 में जो जाती की बात है वह कर दी गई है नव और यहां पर जब हमें और लेडी कह दिया गया है कि जब धर्म है धर्मे की आधार पर जो विबेद है वह नहीं किया जाएगे एक तरह से समानता की बात की गई एक तरह से स्वधनता में अगर इसकी चर्चा आती तो क्या जरूरती कि अलग से हमने अलग से हमने 25 पर लेकर 28 तक धार्मिक स्वधनता की बात कर दी तो क्या जरूरी था ऐसा करना क्योंकि जब कोई परिशानी जादा बड़ी होना तो उसको एकदम अलग से कोट करके लिग दिया जाता है कि जैसे कि उस वक्त जाती प्रथा की अगर हम बात करें बहुत जादा थी जाती की आधार पर जो बिजनेस है माली जे की जो फादर कर रहे है या फिर उसके ग्रेंट पादर कर रहे है तो बच्चा भी जो है आगे जाके के वल भी बिजनेस करेगा जाती की आधार पर और किसी बिजनेस में नहीं जा सकता और कोई और उक्यूपेशन में नहीं जा सकता तो यहाँ पर आज प्रशिता को समाप्त करना बहुत जरूरी था ठीके तो इसलिए आर्टिकल 17 में भी अलग से जरुत पड़ी और हमने जाती को लिखा अब देखो एक कुश्चन में आप से पूछती हूँ प्रश्न देखो जरा अब देखो अब है आपका 18 आर्टिकल 18 को हम पढ़ λέते हैं कुश्चन के माध्यम से यहां पर जो टाइडर मिलते हैं कि पहले वही पहले किसी ने राजा की उपाधी लियने महामड नेश्वर की उपाधील लियने अब आप ले सकते हैं तो यहाँ पर आर्टिकल जो 18 है वो उपादियों के अंत की बात करता है और ऐसे में कौन-कौन से प्राभधान जो है वे इसमें किये गए हैं तो त्री टू इसमें पॉइंट्स हैं कि अलावा भी आप कोई आर्टिकल ऐटिन में अनुच्छे दठारा में उपादियों का अंत कर दिया गया ता और इसमें कहा गयाथा कि आप सेना को छोड़कर और सिख्षा को छोड़कर सारी उपादियां समाप्त की जाती हैं कोई व्यक습니까 किसी विदेशी राज से कोई भी उपादी भारत के रास्कती की सहमती की बिना सुशिकार नहीं कर सकता तो यहाँ पर सही विकल्प क्या है दोनों ही जो विकल्प है वह इसमें सही लिखे हैं अब देखो आर्टिकल 15 और आर्टिकल 16 आर्टिकल 15 और आर्टिकल 16 का एक एक अपवाद देख लो तो देखो आर्टिकल सबसे पहलो तो आर्टिकल 14 टा देखो UPSC ने पूछा कि जो Article 14 है इसका कोई अपवाद ही नहीं है सभी सबसमान है इसका मतलब सबसमान है तो क्या Article 14 का कोई exception है क्या कोई अपवाद है बिलकुल है जिसे कि हम अनुच्छे 361, 361 की बात करें Article 361 है ना तो देखो ये जो Article है याद अठना कि इसमें रास्टपती जैसे कि रास्टपती और राजपाल को कुछ विशेश अधिकार दिये गए है रास्टपती वा राजपाल को कुछ विशेश अधिकार वा विशेश शक्तिया है वही हमारे प्रमुक्स संवधानिक पद है विशे poles सितिकार विशेन फितिए जिसरे कि इनके कारिकाल करेकर नाmonthन पर किसी तरह कि रह सकते हैं Jack में के बिदे कािक्टार की का महत्व होता हैै ना तो यहां पर देखू की रास्पति राजपाल हमारे साथ के भी सान기는 कोई मैं गिरफतार करके लिए जाए अना मतलब कोई भी नहीं पुलेस अगर कुछ किया है इस तरह का कान तो आप इनके कारेकाल के दौरान नहीं कर सकते एक सुरक्षा कबच इनको दिया जाता है है ना तो यहां पर साथ ही देखो कि जैसे बाकी अगर राजपती राजजपाल के अला कि अपने कार के लिए उत्तरदाई है उनको अकाउंटिबल ठहराया जा सकता है न्याले उससे उनको कारण बताव यह सारी चीज़े पूछ सकती है राजपती राजपती राजपाल ने जो आदेश दिये हैं आप उनको को इस निबल नहीं कर सकते कोट में तो यह सारी चीज के अरुच्छे दिया फिर किस मौलिक अधिकार के यह अपवाद एक्सेप्शन है आर्टिकल 14 समानता की बात करता है कि सभी समान होंगे लेकिन यहां पर समानता की बात आप यह नहीं कर सकते कि रही राजपती और राजपाल भी हमारी तरह समान है ठीक है यह आर्टिकल 14 का एक्सेप्शन हो गया अपवाद हो गया ध्यार रखने इस बात को अच्छे एक बात और सुनो आप सभी ने एकोनोमिक वीकर सेक्शन सुना तो यह जो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को आरक्षन दिया गया एक सो तीन वा सम्विधान संशोधन था कितने प्रतिशत दस प्रतिशत सिक्षा में और नियोजन सरकारिनों के ओमें तो यह आपका एक सो तीन वा सम्विधान संशोधन था या फिर महिलावा बच्चों के लिए तो अनुच्छेत पंद्रा तो ये कहता है कि किसी भी नागरिक धर्म मूलवंच जाती लिंग जन्मिस्तान की आदार पर विवेद नहीं करेगा लेकिन यहाँ पर आर्थिक रूप से कमजोर वर को आरक्षन जो दिया गया हम देखेंगे आगे कि किस तरीके से यह जो है इनी सब चीजों में शामिल हो जाएंगे यह दिकाया ना और यह इसका कोई विरोधा बास नहीं है एक तरीके से इनके विस्तार की रूप में इनको देखा जाता है इसके इलावा कि कि किसी भी पद पर सभी नागरतों के लिए अवसर की समांता हो गई और यहाँ पर आपने आर्थिक रूप से कमजोर वां के अब देखो तो यहां पर यह कुछ ऐसे एक्सेप्शन थे अब आगे हम बात करेंगे एक और कुशन देखो तब विधान कहता है कि सरकार भारत में किसी भी व्यक्ति को कानून के समक्ष समानता और कानूनों के समान सन्लक्षण से वंचित नहीं करेगी अप्रोक्त वाके के संबंध में संदर्फ में निम्ले पर विचार करते हूँ ऐसत्त को चुलिए आपको इनकरेक्ट जो स्टेटमेंट है वे इसमें से छाटता है अप्शन नंबर ए कहता है कि एक राजनितिक नेता, एक सरकारी अधिकारी और एक सामन नागरिक इसके बीच में कुछ अंतर हो सकता है सरकार किसी भी नागरिक के खिलाफ केवल धर्म, नसल, जाती, लिंग या भाशा जन्मिस्थान के आधार पर भेदभाव नहीं करेगी कारून का साशन हमारे सम्विधान का मूल्धाचा है और समानता का आर्थे सभी के साथ समान समानता का आर्थे सभी के साथ समान अब देखो, इस क्विश्चन में कुछ ऑप्शन बनने वाला है, आंसर इसमें कोई एक नहीं है आओ इसके आंसर में हम कुछ ऑप्शन बनाते है तो क्या एक सामन नागरिक, राजनेतिक और इन सकी बीच में अंतर हो सकता है नहीं हो सकता आर्टिकल 15 क्या कहता है क्या उसमें भाशा की बात कहीं गई है भाशा की बात उसमें नहीं कहीं गई है तो दूसरा भी गलत हो गया विधी का ताशन क्या हमारे संविधान का मूल्धा चाहे ये बात सही है सभी के लिए समान है ना सभी के लिए समान या फिर समानों में समान समान का मतलब क्या है तो समानता का मतलब तो हम देखते कि विदियो के समक्ष समानता है, समानसा रक्षन की बाद, तो क्या इसमें सभी के लिए समानता की बात की जाएगी या नहीं की जाएगी, यह वाला कॉंसेप्ट आप मुझे बताइए, ठीके, तो यहाँ पर देखो कि हमें गलत क्या क्या मि और कहां पर भारत में लागू नहीं है उसे हमने समझा अब आगे हम बात करेंगे कि हमारा दूसरा जो आर्टिकल है दूसरा जो हमारा फंडमेंटल राइट है जो की हमारा राइट उफ डीडम यानि स्वातंता का अधिकार समानता का अधिकार पूरा हो गया 14 15 16 17 और 18 तो जै आर्टीकल नैंटीन से लेके अर्टीकल Debat ट्वाइंटीट्यू टक आपको कुछ स्वातंता यह दिगई है अब यह जो स्वातंतता है देखो कि आर्टिकल नैंटीन आर्टीकल आप अभिव्यक्ति की सोतन्ता के नाम पर आप कुछ भी कहने को सोतन्तर हैं, वाक और अभिव्यक्ति की सोतन्ता का धिकार, शांति पूर्ण सम्मेलन में भाग लेने की सोतन्ता का धिकार, संगम या संग बनाने का धिकार, अबाद संचरन की सोतन्तरता, कहीं भी आने जाने क कि सवतनतर था कहीं भी निवास का अदिकार और ववसाय की सवतनतर था ठीक है अब एक बास सुरो कि आपको वाक और अभीव्यक्ति की सवतनतर की जब हम बात करेंगे तो देखो इसके अंतरगत हम देखते हैं कि किस तरीके से आप अपनी बात को कहने के लिए है ना आप उसस समझाने के लिए अभिव्यक्त करने के लिए स्वतंतर है लेकिन क्या ये वाक और अभिव्यक्ती की स्वतंता किसी भी हद तक जा सकते हैं इस पर कोई restrictions लगाए जा सकते हैं तो आओ हम उन restrictions की बाप कर ले तो देखो अगर आपका बोलने का जो अधिकार है ना उससे भारत की संप्रभुता अगर खत्रे में है अगर सोवनिटी जो है संप्रभुता जो है सम्प्रभुता का मतलब क्या होता है अपने आंते को अपने बाहर निर्णय लेने में सक्षम होना बिना किसी बाहिra दबाब के आप वो निर्णय ले पाए वही संप्रभुता सोवनिटी कहलाती है तो भारत की संप्रभुता को अगर खत्रा हो तो इस पर प्रतिबंद लगाया जा सकता है वैं प्रतिबंद के आधार बता रही हूँ ठीके अब देखो एकता को खत्रा हो राजी की सुरक्षा को खत्रा हो किसी देश के साथ हमारे मित्रवत संबंद है पर आपके बोलने से वो संबंद बिगड़ जाए तो इसलिए आप पर प्रतिबंद लगाया जा सकता है इसके अलावा कोई सारजनिक आदेश है अगर सारजनिक आदेश है ठीक है तो आपको इसके खिलाफ आप नहीं बोल सकते कि कोट ने बोल दिया कोट ने कोई और निर्णाय दिया तो उसके खिलाफ आप अपनी जो राइटु फ्रीडम और राइटु आपकी जो फ्रीडम है फ्रीडम ओफ स्पीच और आपका एक्स्प्रेशन जो है आप सारजनिक जो भी आदेश है या पर जो सुप्रीम कोट के जो आदेश है या फिर इस तरीके से उन चीजों को गलत नहीं बोल सकते अफमानना उसके नहीं कर सकते इसके अलावा देखो नैतिकता ये थोड़ी क्या बोलने के नाम पर कुछ भी बोलोगे तो नैतिकता भी तो कोई चीज है है ना तो यहाँ पर मोरलेटी को के आधार पर प्रतिबंद लगाया जा सकता है इसके अलावा नियालाई की अफमानना कंटेंप्ट ऑफ कोट किस आर्टिकल में है ये नैले की अफमानना बोलकर लिखकर किसी भी तरीके से सावजनिक रूप से आप कर दो तो ये कुछ ऐसे प्रतिबंद है वाक और अभी व्यक्ति चोंकि लोग जादा मांग तो इसकी लिस्ट भी लंबी है कि भई आप इस इस पर तो इने नादारों पर प्रतिबंद लगाया ही जा सकता है आपको शांती पूर्ण सम्मेलन करने का तो अधिकार है पर आप सुचो कि आप ऐसे चुराही पर बेढ़ जाओ जहां से लाखो लोग भावित हो जाए एंबुलेंस भी निकलनी है इसकूल वाले शीदों उठावी लेते हैं तो यहां पर देखो कि शांती पूर्ण सम्मेलन में भाग लेने की सुतंता का अधिकार अगर आपको है तो यह सम्मेलन इस पर प्रतिबंद लगाया जा सकता है यातायात नियंत्रन के आधार पर जो रेस्ट्रिक्शन से जो प्रतिबंद है यह लगाए जा सकते हैं क्यार आपको संगम या संग बनाने का अधिकार है लेकिन आप सुचो कि आप प्राधियों का ग्रुप बना लो वह पॉसिबिल नहीं है है ना पुलिस तंग नहीं बना सकती याद रखना पुलिस संग नहीं बना सकती अब आप पूरे देश में कुछा कोई आनको बर जाओ जाना जाना कोई नहीं कोई एक यहां पर यहां दठना कि दिख्राम प्रवत्थी का जो, जो एक अप्राधि старे की के रोक लगा दिस्यांelin फिसी जाती adviska मालों पूर पूरे जगह के लिए अपको ने तो यहां पर सामन्य व्यक्ति के लिए बठा आधितन अप्रा दिये या फिर सुरक्षा के लिए का तरह तब उसको रोका जा सकते है निवास का अधिकार डेफिनेटली है पर निवास के अधिकार पर रेस्टिक्शन से लग सकती है अगर वो जंजाती इलाका है सरकार को जंजाती इलाका है जंजाती शेत्र है अभी अंदमान निकोमार में कुछ जो ट्राइबल ग्रुप है वे चर्चा में आ गए थे ठीके सेंटिनल है करेक्ट के जेगा जो भी है तो वहां पर क्या हुआ था बच्चो की एक जो टूरिस्ट घूमने गया था उसकी हत्या कर द रह रहा है उसके लिए खत्रा हो तब उस पर प्रतिबंद लगाया सकता है अब जन जाती शेता फिर इसमें पहले एक और क्लॉस लगता था एक जम्मू कश्मीर वाला प्लाबधान पहले जोड़ता था या अगर आपके पास पुरानी किताबें हैं जो कि अपडेट नहीं ह होने का जो स्टेटस है वह हट चुका है ऐसे में अब आप जपो कश्मीर में भी जमीन जाइजात ले सकते हैं वहां पर रह भी सकते हैं ववसाई की स्वतंतता का अधिकार है लेकिन यह भी आपको यहां पर नयतिकता का ध्यार रखना पड़ेगा आप यह नहीं सो सकते कि ववसाई के नाम पर अपराद को फैला दो है ना दस लोगों का बड़ी ऐसे ग्रुप बराओ कि मेरा तो यह अब क्या है यह मेरा ववसाई है कि मैंने ट्रेंट करूंगा या फिर बाकी सारी चीजें तो यहां पर आपकी ववसाई की जो सतंता है वो खतम हो जाएगी ठीक ह तो यहां पर यह कुछ ऐसी बाते हैं जो कि इंपोर्टेंट है कि कहां कहां किसके साधार पर पतिबंद लगाया जा सकता है इंच है अधिकारों पर क्लियर अब हम चलते हैं आगे चलो एक कुशन को पढ़ो कुशन है भारतिय सम्विधान का भागतीन इसके संबद में नेम सबनाव उल लेखित स्वातनत Ministane समानता और न्याय के वादे को प्रभवी बनाता हैं स्वातनिता समानता और न्याय यह तीनोही बातेहं तो हमारे ओल्य अब विभाजित किया गया था तब गलत हो जाएगा क्यों कि पहले साथ संपत्ति का दिखार विशामिल था राइट उप्रपर्टि व्यक्ति सरकार की आलोचना करने और लोगों को सरकार के खिलाब विद्रो करने के लिए उक्साने के लिए स्वतंत्र है अच्छा वाकुर अ यहाँ बात करेंगे आपके आ अर्टिकर इर चलिए अब हम आते हैं 19 में हमने देख ली कि 600 संतताइं जो हैं में शामिल थी, अब हम बात करेंगे आपके आर्टिकल 20 की, आर्टिकल 20 कहता है अपराद के लिए दोश सिध्धी के संबंद में संदक्षन, दोश सिध्धी के संदक्षन में, के संदक्षन, आर्टिकल 20, आर्टिकल 20 को याद अटना क इसको Emergency आपात काल के दौरान इसका निलंबन नहीं किया जा सकता आपात काल के दौरान निलंबन नहीं किया जा सकता यह थोड़ी क्या आपात काल लगाके और सब को जेल में ढूस दिया जाएगा एना ऐसा तो हुआ था वे 1919 में जब रॉलेट एक्ट आया था किसी भी अभियुक्तिया दोशी करार दिये गए व्यक्ति चाहे वैदेश का नागरिक हो अब देखो क्या ये अधिकार आपको यसा लगता है कि जस्टिफाई है कि आप कि ये अधिकार विज़ए कोई व्यक्तिया आता है तो उसको स्भीद बना दू कि कोई भी जो है उसे कहीं भी गरफ्तार किया जाए उसे भी तो सुरकषा अब देखो आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ और पर्सनल लिबर्टी ठीके आपके जीवन और व्यक्ति का सोतंता का दिकार तो आर्टिकल 21 क्या कहता है आर्टिकल 21 में यह घोशना की गए कि किसी भी व्यक्ति को उसके प्राड या दैहिक स्वतंता से विधी के द्वारा इस्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही बंचित किया जाए अरे यही शब्द को थोड़ा से ध्यान से पड़ो केवल उसके अगर इस्थापित प्रक्रिया है कि अगर सुप्रीम कोट ने डेट संटेंस दे दिया है म्रतिव दंड दे दिया है तब तो फिरता है आप जाना है ना आपके जीवन आपके जीवन को छीना जा सकता है लेकिन किसी और तरीके से नहीं तो यहां पर देखो कि अनुछिद ए ही किया जा सकता ठीक है अब देखो एक कुश्शन यूपीस्टी ने 2018 में पूछा 2018 का प्रशन है ध्यान से पड़ो निजिता का अधिकार जीवन के अधिकार और व्याक्ति का स्वतंतरता के आत्रिक भाग के रूप में संरक्षित है निमने में से कौन सा भारत के संविधान में सही और उचित रूप से अर्थदर्शाता है तो हाली में जो चर्चा मेरा उस चीज़ को लिख दिया और उसके अलावा देखो आपसे दो यह पूछ दिया कि अनुच्छे 14 से संबंदित है और 42 वा संविधान संशोदन है 17 से संबंदित है या फिर आपका भाग 4 का DPSP इसमें शामिल है 21 से संबंदित और और भाग 3 है क्या समझ में आ रहा है आपका आर्टिकल 21 से संबंदित है यही तो है आपका राइट टू लाइफ और परसन लिबर्टी है ना प्राण और दैहिक सोदनता और भाग 3 भी है तो यहाँ पर ऑप्शन नमबर जो C है यह इसका सही आपसर है ना तो देखो फ्रेंस पहले जो निष्टा का दिकार है ना राइट टू प्राइविसी हर ऐसा जो कि हर ऐसे चीज़ जो कि आपकी लाइफ को प्रभावित करती आपके जीवन को प्रभावित करती वहां से कुश्चन आता है एक और प्रश्च जो कि UPSC ने पूछा कि सुप्रीम कोट ने कहा कि अपनी पसंद के व्यक्ति से राइट टू मेरी विवाक अधिकार ये किस में शामिल है हर वो चीज जो कि आपकी अधिकार हर वो चीज जो कि आपकी लाइफ के लिए जरूरी है वो इसी में आएगे ये भी आपका अर्टिकल 21 में शामिल है या पर स्टान लगा दू समझ गई यूपेस्टी ने कुश्चन पूछा था ठीक है तो देखो आर्टिकल 21 में आएगा क्यूंकि आपकी जीवन से संबंदित चीज है इसके अलावा देखो एक और पॉइंट सुनो सुप्रीम कोट के द्वारा ये कहा गया कि अगर आप किसी व्यक्ति को घर से निकाल दो या किसी व्यक्ति को आप आजीवी का जो है उससे वंचित कर दो तो ये तो सुभेध्ध तरीका है उसको उसके जीवन को Ֆतम करने का आप उसको काम ही नहीं करने दे रहे इन से वनचित कर दिया या फिर उसको आवाज से वनचित कर दिया या फिर आप घर से निकाल दो तब और सुबिद्ध हो गया ठंड बारिश धूब गर्मी इन सब में कितना बरदाश्ट करेगा आप देखते हैं कि जब बहुत जादा ठंड बढ़ने लगती है तो दिली के आज पास इतनी जादा कड़क ठंड होती है यह अगर आठ दिन दस जन भी ठंड पढ़े तो तीन-चार महीने की एक साथ पढ़ जाती है और कहीं न कहीं इस तरह कि हलाकी सरकार के द्वारा बहुत कड़ी सुरक्षाय आप कर दे गई हैं बट आप देखें कभी न कभी हो सकता है कि कोई जो फुट पात पर सुरा है उसकी मौत हो जाती ठंड स या फिर गर्मी से तो ऐसे जो बेघर लोग हैं अगर प्यम आवास यूजना चलाई जा रही है किसमें क्यों सरकार ऐसे काम कर रहे है क्यों क्यों कि व्यक्तियों को आवास या फिर इस तरह की मौलिक अधिकारों की संड़क्षा कर न सरकार का दायत्व है तो यहाँ पर सु यहाँ पर इसके पहले आप इस चीज को मानेंगे कि यह आपका प्रोटेक्शन होना चाहिए तो यहाँ पर क्या किया गया है कि हमारे जो मौलिक अधिकारों को स्टेट एक बशानी बनाया गया कि बहुत हार और फास्ट है कि अब इसमें कुछ शामिल ही नहीं हो सकता समय सम पूछता है कि क्या अब हमें मौलिक अधिकारों को उनर परभाशित करने की जरुरत है कि हमें रिडिफाइन करना चाहिए जरुरत क्या है रिडिफाइन करने की और लेडी इसमें आप्शन इतने हैं एड करते जाओ है ना तो यहाँ पर यह आपके राइट टू लाइव व व्यक्ति घस्व अन्ता से वह अंचित नहीं किया जाएगा यह वाला जो संटेंस ना यह संटेंस यह यूपीस्टी ने पूछा हुआ है यह संटेंस कि किसी भी परिस्तिती में अभी अमने क्या पड़ा कि विधी के अनुसार शब्दों पर ध्यान दो विधी के अनुसार इस थापिज प्रक्रिया है उसके आप उसको उसका जो जीवन है भी खतम कर सकते हो अन्ता नहीं कर सकते हैं एक वेक्त आरी कि समक्ष पेश किया जाएगा, याद रखना कि ये जो है, 24 आर का टाइम है, एक दिन का टाइम है, 12 घंटे की अब धी नहीं है, जो और जो पहली बात है, ये भी गलत लिखी होई है ना, तो यहाँ पर आपको बताना है कौन सा वाक्य सही है, तो आपको याद रखना है कि कोई सही नहीं है, दोनों में से कोई भी सही नहीं है, ठीके, चलो, नेक्स चलते हैं, अब देखो आर्टिकल 21A, UPSC ने यहाँ पर कुश्यन पूछा कि जब हमारा सम्मिधा लागू हुआ था, उसी वक्त हमने आर्टिकल 21A में जो सिक्षाक अधिकार है, उसको फट्डमेंटल राइट बना दिया गया था, गलत हो जाएगा, क्यों? क्योंकि इसको, यहाँ दखता है कि पहले यह DPSP में शामिल था, तो UPSC ने यहाँ भी कुश्यन पूछ लिया, कि जब यह आर्टिकल 21 इमें शामिल हुआ, इसके पहले DPSP कि किस आर्टिकल में था, हम देखेंगे शा शामिल किया गया, यह 86 सम्विधान संशोधन के द्वारा, तो जो 86 सम्विधान संशोधन उसमें कोई ऐसे सम्विधान संशोधन नहीं था, या पिर जो सिक्षा का दिकार है, इसको नया जोड़ा गया, यह भी गलत है, इसको हम DPSP सो ठाके, ज्यादे इंपॉर्टन लग र अनिवारे सिक्षा, एक तो निशुलक और दूसरा अनिवारे है न, तो यहाँ पर फ्री एंड कंपरसरी जो एजुकेशन है, फ्री एंड कंपरसरी एजुकेशन ठीक है, यह आपका आर्टिकल 21A है, और सिक्षा के एक मॉलिक अधिकार के अंतरगत है, अच्छा एक बात य उच्छा, चौदे साल का बच्चा ओलेडी उम्र तो रख रखें, तो यहाँ पर देखो कि यह उच्छा ववसाइक सिक्षा के संदर्व में नहीं है, तो यह केवाल सिक्षा की बात करता है, आविसक शिक्षा, आपको साक्षर मनाना या फिर आठ वी-दस भी जो भी है, ठ आपका अधिकार हो गया, तो यहाँ पर आटिकल 20, अगर उम्रियाद रखोगे ना, तब अपने आप इस शब्द को इधान डख लोगे, चलो आगे चलते हैं, अब देखो यह तो 21A हो गया, 21A, अब हम बात करेंगे 22 की, तो किसी व्यक्ति को निरोदेवन गिरफतारी से सं गिरफतारी से संरक्षन प्राप्त है, बिसिकली देखो, जो हिरासत में किसी को लिया जाता है, वह दो तरीके से लिया जा सकता है, एक तो ऐसा व्यक्ति जो की अपराद कर चुका हो, और अगर वह अपराद कर चुका है, तो ऐसे व्यक्ति के पास यह option होता है, कि इसको 24 घ गिरफतार किया गया है, तब उसको 24 घंटे के अंदर जरूरी नहीं है, कि उसको मजिस्टेट के सामने पेश किया जाएगा, इसको कहा जाता है, प्रिवेंटिव डिटेक्शन, यानि निवारक नजर बंदी, तो दो तरीके हो सकते हैं, एक तो किसी व्यक्ति को, किसी व्यक गति विधियों में लिफ्त, उसको गिरफतार करने इसके पास सूचना है, तो उसको जो गिरफतार के अपराद करने के बाद नहीं पहले ही जिरफतार कर दिया क्योंकि उसे सुरक्षा को खत्रा था, इसे कहा जाता है निवारक नजरबंदी, प्रिवेंटिव डिटेक्शन जिसको निवारक निजरबंदी के तहत गिरफतार किया जाएगा, उसके पास ये राइट नहीं है कि वह 24 घंटे के अंतरगत उसको मजिस्टेट के सामने पेश किया जाएगा, ये कि वह उसी व्यक्ति के पास है, जो अपराद करके गया है, है ना, तो यहाँ पर दो बाते क्य हो गई, दंड विशय और निवारक समझ गए, तो दंड विशय में क्या आएगा, तो यहाँ पर देखो, जो पहला भाग है, मतलब साधारन कानूनी मामला, और इसमें गिरफतार करने के आधार पर सूचना देने किसी व्यक्ति को गिरफतार किया जा रहा है, तो इसके पास आपके पास वारंट है, आपके इस जोर में मुझे गिरफतार कर रहा है, तो यहाँ पर उसके पास यह अधिकार है, कि वो आप से व्यक्ति पूछेगा जिसको गिरफतार करने गए हो, और इसके अलावा उसको अपनी पसंद का वकील करने का अधिकार है, यह उसका फर्णम करने का अधिकार, और सम्टाइम्स यह होता है, कि अगर मालो इसको गलत तरीके से गिरफतार किया गया, तो आप देखेंगे, कि इंडियालाए के द्वारा, जो मझिस्टेड है, उसके द्वारा यह देख लिया जाता है, कि कारण तो अभेद है, गलत तरीके से इसको अधिया जा सकता है, अगर कारण सही नहीं है, तो, ठीके, चलो, तो आर्टिकल 22 का दूसरा भाग, या निवारक प्रिवेंटिव डिटेक्शन, निवारक नजरबंदी, या निवारक हिरासत, इसको कहा जाता है, तो इसमें क्या है, ये नागरिक और विदेशी दोनों के ल तक आपको बंद रखा जा सकता है जील में, ठीके, लेकिन उससे जादा नहीं, उससे जादा नहीं, तो उससे जादा अगर रखेंगे, तो नागरिक और विदेशी है, दोनों के लिए उसको सुरक्षा जो है, अधिकार है, ठीके, तो हमने राइट टू फ्रीडम की बात कर हमने देख लिया अनुचेद 12 क्या है, अनुचेद 13 क्या है, ठीके, फिर हमने 14 से लेके 18 तक राइट टू एक्वालिटी की बात की, 14, 15, 16, 17, 18, और 18 की बात फिर हमने देखा स्वातनता का अधिकार, राइट फ्रीडम, 19 से लेके 22 तक, अब हम बात करेंगे सोशन के विरु में हमने राइट टू लाइट की बात की, जिसमें के हमने लाइवली हुट की बात की, जिसमें के हमने आवास की बात की है न, यह आपके आर्टिकल 21 हो के हमने राइट टू प्राइवेसी की बात की, यह सारे चीज़े हो गई, आर्टिकल 20, आर्टिकल 21 को इमर्जेसी के टा पढ़ लेते 23 24 यूप्सट नहीं क्यूश्च्ट पूचा कि जो आर्टिकल 23 है ते जबाल्ष्रम को रोकता है और जो आर्टिकल 24 है मानव तसकरी को रखता है जस्ट आपोजिट पूछ लिया, जस्ट उल्टा लिखी दिया था, आर्टिकल 23 मानव तसकरी को रोकता है कि मनुष्य का जो खरीद व्यापार है वो नहीं किया जा सकता है, ठीके, और आर्टिकल 24 जो है, तो पहले ओल ओवर सभी की बात की गई है, फिर बच्चों की बात की है, आप देखो, तो इसमें आर्टिकल सोशन के विरुदधिकार, देखो इसकी जरुद इसलिए थी, क्योंकि उस वक्त सामंत, जमिनदारी, काश्टकार वर्ग था, तो सूत्खोर वर्ग भी था, तो जब देश की ववस्था की जब हम बात करेंगे, सामाजिक संडचना की जब हम बात करेंगे न, तो 1950 की संडचना कहां बदली, आप खुद सोचो कि कब जमिदारी उन बूलन हुआ, सिनभ्भे के समय में, तब ऐसे में क्या जरुरत नहीं था कि सरकार बाकी लोगों को सुरक्षा दे, बेगारी कितनी ज़्यादा चल रही थी, पीडी-दर-पीड की जरुरत थी, तो हम देखो, कि मानग तसकरी और बलात श्रम पर प्रतिबंद, भारत में पुराने समय में जमेदारी है, सूध खोरी है, ये लोग बद्वा मजदूरी करवाते थे, तो इस चीज़ को क्या है, प्रोहिबिटेट किया गया, मिसे इस के लिए अगर हम भटो की काम करें, या फिर उसको सरकार ने अपराद घोशित कर दिया, तो समविधान में एक तरह से, उस वक्त के समाज में जो कुरीतियां थी ना, उसको रोकने का क्याफी प्रयास किया गया, उसके लिए प्रॉपर प्राभधान किये गये, और उसको दंड़निये, पनिशिबल व्यापार है वह नहीं कर सकते, बेगार श्रम नहीं कर सकते, ठीके, इसके अलावा कई और इसके जो प्रकार है, जो भी बलात श्रम, जो भी अब जबर्दस्ति किसी से श्रम ले रहे हो, उस सभी पर प्रतिबंध लगाता है, देश के लाखो जो अल्प सुवीधा प्राप अधी नियम, 1953, चीके, या सॉरी, 1956, 1956, तो इन्हें दंडित करने के लिए, ऐसे काम को दंडित करने के लिए, इस तरह के जो लौ है वहलाई गए, क्लियर है, चलो, तो आर्टिकल 23 मानव व्यापार की बात कर ली, मानव व्यापार और बलात श्रम की बात कर ली, चीके, अब नेक्स्ट आपका 24, बच्चों से संबंदित है, यूपेस्टी ने एक और कुश्चन इससे संबंदित पूछा, कि जसे मालो कोई, किसी के मापाप खेत में काम कर रहे है, ठीक है, गर का ही खेत है, तो क्या वहाँ पर जो वह बच्चा है, वहाँ काम कर सकता है, बिलकुल कर दित है, तो आप बच्चों को नहीं लगा सकते है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, आर्टिकल 24 ये कहता है, कि चाहे फैक्ट्री हो, चाहे खान हो, या कोई संकच वाले खतरनाग टाइप के, अगर कोई गतिविधिया है, तो यहाँ पर आप बच्चों को नहीं लगा सकते, तो जो वहा का मालिक है उसको गिरफतार किया जा सकता है बाल, श्रम, प्रतिशेद और वीनियम इसके लिए बैदीनियम बना अबर 1986 में तो 1986 में इस दिशा में एक महत्पूर्ण अदीनियम बना और अच्छे इसके लिए कुछ पोज़से की शायद पैंसिल पॉर्टल है देखना जारा एक बार पैंसिल पॉर्टल ही है करकार ने एक पैंसिल पॉर्टल भी बनाया था ताकि इस तरह का जो यह जो नियम लागू किया जा रहे है ठीक है चलो तो देखो 14 से 18 वर्ष के जो किशोर है इनको खतरनाक विवसायो हजार्डस जो उक्यूपेशन है इसके कारियों में लगाने पर पतिबंध है UPSC ने कहा कि सभी तरह के UPSC ने कुशन पूचा कि 14 से 18 जो उम्रिके जो किशोर है उसको आप किसी भी तरह के उक्यूपेशन में नहीं लगा सकते तो वो गदत हो जाएगा खतरनाक शब्द इसमें विशिश्टा जो शब्द है उस पर ध्याद दो जो शब्द लिखा हुआ है वही शब्द यूपेश सी पूछता है कि क्या यह वर्ट है यह 23-24 यह होगे आपका राइट टू अगेस एक्स्प्लाइडेशन सोशन के विरुद अधिकार और अब हम चलते हैं अपने चौत है अधिकार की तरफ जो कि धार्मिक स्वतंता का अधिकार अच्छा यह बात देखो कि जब हमने स्वतंता और समानता इन सब में अगर हमने धर्मिकी बात कर ली तो फिर क्या जरूरत थी कि हमने अलग से जो है धार्मिक स्वतंता की बात की अच्छा इंडिया जो है वह सेकुलर स्टेट है तो जैसे हो वैसे दिखो भी जरूरे जरूरत होती ना इस चीज़ की भई आप देखो बच्चों कि अगर हमने कहा कि भारत सबस्क्राइब जो है धर्मिकी अपनाया स्टेट है तब ऐसे में देखो ऐसे में क्या है कि हमें इसे पैशली रूप से बिखाना था भारत का हमारे समाज का नेचार है वह दिखाना था और इसे लिए हमने आर्टिकल टवेंटीफाइब से लेके ट्वेंटी इट तक अलग तरीके से मतलब अलग हमने specially इसको शामिल किया धर्म की स्वतंतरता को तो यहाँ पर देखो अंताकरण करने धर्म को अंताकरण करने धर्म को अबाद रूप से मानने और उसका आचरण और प्रसार करने की स्वतंता एक तो अंताकरण से मानने के आप भगवान को मान रहे हैं, आप उनके लिए प्रार्थना कर सके हैं, तो आप मानने के लिए सोधंतर हैं, आपकी वो जो belief system हैं, उसको नहीं बदल रहा कोई कि नहीं, इसको मत मानो, यहां पर यह मानो या फिर ऐसा कुछ नहीं है, तो यहां पर अंता करण, धर्म को अबाद रूप से आप मानिये, और यहां पर आप उसका यह नहीं है कि किवल आप मान सकते हैं, आप पूजा प्रार्थना कीजिए, ठीक है, आप जो भी करते हैं, वो सब कीजिए, कोई इशू नहीं है, आप उसको प्रचार भी कर सकते हैं, अभी latest supreme court का एक order आया, current affair भी इसमें जोड़ लेते हैं, आजाओ, current affair में, recently, supreme court ने कहा, कि आपको धर्म मानने, और धर्म ना मानने की स्वखनता तो है, ठीक है, लेकिन supreme court के एक निर्णाई में, recently, यह कहा गया, कि जो जबरन धर्म परिवर्तन है न, जबर्दस्ति अगर आप धर्म परिवर्तन करवा रहे हैं, तो यह अपराद की शेड़ी में देखा जाएगा, रास्टी सुरक्षा के लिए इसको खत्रा समझा जाएगा, और action दिया जाएगा, आप दिखेंगे कि UP में इसको लेकर भ है और दूसरा शब्द है लालच, ना तो आप धराधम काकर और ना ही आप लालच देकर किसी का जो धर्म है वह परिवर्तन नहीं करा सकते, यह रिसेंटली सुप्रीम कोट के द्वारा कहा गया, तो देखो बच्चो मेंस में जो यह कुश्यन है वैं आ सकता है, अना मेंस मे जो कुश्यन है वैक है, इस तरीके कुश्यस आजाते हैं, चलो आगे लिखते हैं, तो आर्टिकल 25 जो है, यह कहता है कि सभी व्यक्तियों को अंतहकरण की स्वतंतरता, धर्म को अबाद रूप से मानना, आचरण और प्रचार करने का अधिकार होगा, और यह नागरिकों को और गैर नागरिकों के लिए भी उपलब्द है, ऐसा थोड़ी है कि कोई गैर नागरिक हमारे किसी और धर्म का जाएगा, तो हम उसको धर्म परिवर्तन करा देंगे, या फिर उसका कोई धर्म परिवर्तन कराएगा, तो उसको उसके खिलाफ सोतंतर नहीं, अभी जब इस क्या है कि क्या ये अधिकार बाकियों को प्लब्द है या फिर नहीं है, तब थोड़ा से अग्दम कॉमन लॉजिक लगाना, क्या ये सही होगा कि अगर विदेशी को व अधिकार ना दें, अगर यहां पर विदेशी आपको लगता है कि हमारे टूर्स बहुत घूमने ठीके, तो आर्टिकल 25 केवल धार्मिक विश्वास कोई नहीं, बलकि धार्मिक आच्रण को भी, तो यहां पर देखो कुश्यर आ सकते है कि क्या केवल धार्मिक विश्वास को तो नहीं, केवल विश्वास थोड़ी है, आप उसको प्रैक्टिस कीजिए, तीमाई देखो क् सार्वजनिक ववस्था को विगाड़ दो धर्म के नाम पर ऐसे जुलूस निकाल दो कि पूरी जो समाज में वे आप सुरक्षा हो जाए ठीक है तो यहां पर यह भी नहीं हो सकता नैतिकता और स्वास्त के आधार पर भी यह पॉसिबल नहीं है कि आप धर्म बताओ और यहां सबरी माला के केस में जब यह कहा गया कि यहां पर केवल हम तो 4000 वर्षों से यहां पर केवल और केवल पुरूशी पूजा करते हैं ऍहलां इनी जाती तो यहां पर विस Almost 51 के मुद्धा यह था लेकिन वर धर्म का मुद्धा था अब आगया एक और मुद्धा जो की हैजाब का कंट्रोवर्सी चला तो क्या अब देखो हिजाब का जो मुद्दा था फ्रेंज ठीक है अब देखो स्कूल से बुद्दा शुरू होता है स्कूल कॉलिज से तो क्या यह जो मुद्दा है अब आप 25 से लेकर 28 तक इसको जोड़ो और आप आर्टिकल 44 को देखो तो क्या यह दोनों एक दूसरे सहलाग है आप आर्टिकल 14 की भी यहां पर बात करो आप 15 की भी बात करो तब आप 25 से 28 की बात करो ऐसे में तो अगर स्कूल में सिक्षा की बात कि जा रही हो और सभी लोग धर्म को ही अपने बाने तो तो महीं मंदिर बना लो मस्जिद बना लो सब बना हो तो यहां पर क्या है कि यह जो मुद्धा है क्या वह कि यूनीफोर्म कि बत करते हैं यहां समान नागरिक सहेता कि जब बात करते हैं तब यह चीज ठीक है जहां पर सिक्षा की बात क HTTP LEE Bible की जाती है तो यहाँ पर इसकी प्रॉस कौन सा आप लिखो कि अगर यह सही है तो क्यों सही अगलत है तो क्यों है अब यह कैसे लिख पाओगे जब न्यूस में पर बढ़ते होगे बिड़ा उसके तो देखो हवा में तो यह चीज़े नहीं आएंगी अगर जबरण धर्म परिवर्तन है और लेटिस्ट को इसकी केस्टेडी है अगर आपने बेंस ब्यासर आगया और लेटिस्ट केस्टेडी को नहीं आपने उसमें लिखा या फिर एक वर्ड को आपने नहीं ही नहीं देते हैं तो सुप्रीम कोट यह कह दिया कि आपने नहीं किस्टिती में रही क्योंकि वहां पर जो पीट में जो डाइविद बैठे थे उनमें ही आपस में बहुमत नहीं बन पाया तो उन्होंने इस मुद्द्य को आभी फिलाल के लिए ठोड़ दिया कि ठीक है इ सारे मुद्य तो उठते हैं करेंट अफेर में अब वही देखो बच्चो जब आप करंट अफेर को रिलेट करोगे न स्टाटिक से एक तो स्टाटिक आपका बहुत स्ट्रॉंग हो जाए क्योंकि अगर जिस बच्चे ने मालों कि यह तीनों मुद्य आपने करंट अफेर मे करके हमेशा स्टाटिक को पढ़ना होगा इस्पेशली जब हम पॉलिटी की बात करेंगे तो इन सारे जीज़ों को आपको जोड़के देखना होगा ठीक है चलो आर्टिकल 25 चलो आर्टिकल 26 की बात करते हैं तो अभी तक तो बात हो रही थी कि हम पर्सनली रूप से धर्म क को माल ले उसका प्रचार प्रसार कर ले आर्टिकल 26 क्या कहता है आर्टिकल 26 कहता है कि अगर मालों कोई धार्मिक संप्रदाय है तो यहां पर उसकी इस्थापना और उसके रख रखाव का अधिकार उसको होगा तो धार्मिक पहली बात में आर्टिकल 25 में क्या कहा गया था 25 में तो किसी व्यक्ति के मानने की बात की गई थी न कि आप धर्म को मानने के लिए स्वतंत्र हैं धर्म को आप अंताकरण से मानने के लिए उसका प्रचार करने के लिए ठीके आप स्वतंत्र हो गए और साथ ही अपने विशयकारियों का जो प्रबंदन अधिकार आपको होगा यहां पर जो सरकार और बाकी लोग जो है वो उस चीज में नहीं आएंगे तो यह प्रबंदन का धिकार किसी भी कम्यूटी को है तो यहां पर आर्टिकल 26 इससे आगे की बात करता है यानि की धार्म 28, 27 कहता है टेक्स की बात करता है एक कॉंसेट इसमें छुपा हुआ है एक तो होता है भई टेक्स करकी बात कर ले दूसरा बात कर ले शुल्क की आपने जिसे आगर आप कभी कहीं गूमने गए हैं तो क्या कभी कहीं कोई परची वर्ची कटाई है कहीं तीरतिस्थान पर ग तो याद रटना कि यहाँ पर कोई कर देने के लिए बाद नहीं किया जाएगा लेकिन शुलक आपसे लिए आजा सकता है किसी बी जगा के प्रबंधन और कि सारी चीजों के management के लिए आप से शुल्क लिया जा सकता है मंदरों में भी तो कहीं कहीं चलता है परची वगेरा के लिए जहां से कटती है बाहर से वहाँ पर शुल्क होता है वो टेक्स नहीं है तो आर्टिकल 27 कहता है कि धर्मिक्य अभिव्रद्धी के लिए करो के संदाय स्वधन्ता है मतलब आपको कर जो है वह अदा नहीं करना है इस पर टेक्स नहीं लगेगा तो फस्ट में बात की गई थी कि आर्टिकल 25 सबसे पहले क्या क्या कर देखो एक क्रम से याद रखोगे तो आपको 25 और 26 और रटने की जरूरत नहीं है 25 सबसे पहले बात खुद से सबसे पहले में हमान रहे थे दूसरे में प्रबंध किया तीसरे में टेक्स से हमें चूटे हैं सुख़गे लिया जा क्या सकती है सकता है, इस शब्द को याद रखोंगे, विल्ग लिया जा सकता, ठीक है, चल, अच्छा इस पर देखो, अब बात आ गई, सिक्षा की, यूपेस यहां से भी कुछ है पूछा है कि क्या कोई राज अगर चाहे, तो धार्मिक संस्थानों की जैसे की मदर से की बात कर ले, कि व संस्थान में, तब क्या ऐसी जगा पे जो सरकार है, वो अनुदान दे सकती है, या अनुदान अगर देगी, तो क्या वो प्रिरोटी करेगी किसी धर्मिक पे की नहीं करेगी, यहां से कुछित बूचा था, धार्मिक सिक्षा में उपस्थित होने की स्वात्ता आपका अगर राज्य के द्वारा पैसा दिया जा रहा है, सरकार अगर पैसा दे रही है, तब क्या होगा, तब उसमें धार्मिक सिक्षा दे दी जाएगी, पर अगर लिजी स्कूल है, तब उसमें धार्मिक सिक्षा दी जाएगी, अगर सरकारी स्कूल है, तो वहां पर कोई भी मं तो यहां पर क्या है कि अगर ऐसे sectionic संस्थान स्थापित किये गए जो या तो पूंडता है या तो अंचता है या तो कुछ भाग या तो फिर completely अगर राज उसको पैसा दे रहा है आप सिक्षा नहीं दोगे पर यहां पर भी आपको याद रटना है कि जो निजी sectionic संस्थान ह निजी sectionic तंस्थानों में धार्मिक जिक्षा दी जा सकती है ठीक है अच्छे एक बात और याद रखो क्या सरकार इनको अनुदान दे सकती है बिल्कुल दे सकती है ठीक है तो सरकार जो है वैं अनुदान दे सकती है लेकिन लेकिन ये नहीं कह सकती कि इस धर्म को देंगे मतलब समान रूप से सब को देगी किसी को प्रात्मिक्ता नहीं दे सकते तो समान रूप से आप देगे समान रूप से सभी धर्मों के चाहें तो दे सकते हैं लेकिन आप प्रात्मिक्ता किसी को नहीं दे सकते लेकिन आप क्या करेंगे प्रात्मिक्ता नहीं दे सकते ये इसलिए लिखवा दिये क्योंकि ये फेंच C.U.P.S.C. ने इसको पूछा था कि प्रात्मिक्ता जो है आप नहीं दे सकते सरकार अनुदान दे लेके समान लूप से दे प्रात्मिक्ता की आधार पर ना दे तो ये तो था आपका धर्मिकी स्वतन्तरता का दिकार और सोशन की विरुदददिकार ठीक है आर्टिकल 23 अर्टिकल 25 से लेके 28 अज हमने बात कर ली आगे सोशन की 23 से 24 ठीक है अब हम बात करेंगे सांस्कृति और सिक्षा का धिकार क्ल्च्रल और एजुकिशनल लाइट आर Article 29 and 30, ठीके, बहुत ध्यान से सुनोगे और खुद भी जोड-जोड से पड़ोगे, याद हो जाएगा आपको साथ-साथ में, बाद में माथापच्ची नहीं करने पड़ेगे, चलो, अब देखो, अल्प संख्यकों के हितों का संरक्षन, Article 29, भारत के किसी भी भाग में रहने वाले नागरिकों के किसी भी अनुभाग को अपनी बोली, भाशा, लीपी या संस्कती को सुरक्षित रखने का अधिकार है, अनुच्चे दुनत्तिस धार में कल्प संख्यकों को और भाशाई अल्प संख्यकों को सुरक्षा प्रदान कर रहता है, वन बोर कुश्च्चन, यूपीसी ने पूछा कि मूलदी कारों में अल्प संख्यकों में क्या क्या शामिल है, मतलब आप किसी को अगर माइनौरिटी कह रहे हो, अल्प संख्यक कह रहे हो, तो किस आधार पर कह रहे हो, तो या तो देखो कि वो धर्म, ठीके, या तो फिर वो भाशा की आधार पर है, तो हमारी धर्म और भाशा जो है, ये ऐसे दो आधार है, ये ऐसे दो आधार है, जिसके आधार पर किसी को अल्प संख्यक माइनौरिटी कहा जाता है, तो अल्प संख्यकों को अपनी भाशा, अपनी संस्कृती और जो अपनी बाकी सार ली देखा जाता है कि वहाँ पर उनको अल्प संक्यों को दर्जा प्रापते वहाँ पर वह अपनी सिक्षा अपनी संस्कति इन सब को बनाया रखने के लिए डेफिलिटली कर सकते हैं तो यहां पर तो बोली भाषा लीपी और संस्कति चार बाते कहीं गई एक तो बोली एक भ अलीपी इन सब को बचाया उसके बाद आपने क्या किया कुछ सिक्षा संस्थारों की स्थापना कर ली सिक्षा संस्थानों की स्थापना कर ली ठीक है तो देखो सभी अल्प संक्यक वर्गों को अपनी रुची के जो सिक्षा संस्थान उनकी स्थापना और उनके प्रसाश के द्वारा भी जोड़ा गया था राज आर्थिक सहायता में अल्प संख्यक द्वारा प्रबंदित किसी सेक्षिक संस्थान के साथ भेदभाव नहीं करेगा ठीक वैसे ही जैसे कि धर्म की आधार पर इस्थापित जो संस्था है उसके आधार पर भेदभाव नहीं किया इन्होंने क्या कहा ता इससे संविधान की आत्मा और हड़ै कि संविधान की आत्मा बाहर दै तो किसी संग्यादी आर्टिकल ठाटी-टू अब इसलिए कहा गया क्योंकि Article 32 क्या कहता है कि अगर आपके बाकी जो अधिकार है उसका हनन हो रहा हो उसका उलंगन हो रहा हो तब आप सीधे कोट जाकर इसको लागू करवा सकते हैं और इसी लिए इस अधिकार को जस्टिशेबल कहा जाता है नायोग कहा जाता है नायोग कहा जाता है ठीक है जस्टिशेबल कहा जाता है नायोग कहा जाता है क्यों कि आप फंडामेंटल को लागू करवा सकते हैं लागू करवा सकते हैं और यही आर्टिकल है है ना कि यहाँ पर हम कहते हैं कि जो सुप्रीम कोट यह अभी भावक है आपके फर्णमेंटल राइट का गार्जियन है अभी भावक है गार्जियन है ठीक है अब देखो आगे तो यहाँ पर सुप्रीम कोट क्या है हमारे मौलिक अधिकारों का संदक्षत अनुच्छित बक्तिष को सम्विधान का सबसे महत्यपूर अनुच्छित माना जाता है क्योंकि यह प्राभधान करता है कि मौलिक अधिकारों के संदक्षन का अधिकार स्वेम में एक मौलिक अध अधिकारों के प्रवर्तन, प्रवर्तन का मतलब क्या होता है, लागू कराना है न, एपली केबल कराना, तो यहाँ पर इन्फोर्स कराना, प्रवर्तन के लिए उपायों का अधिकार एक देता है, तो अगर आपके fundamental rights को वोईलिट किया जाता है, तो अब दारिक सुप्रीम कोड जा सकते हैं, तर्वूच नाले ने ये ववस्था दीख की, दो पॉइंट से, बताव जारा इस कोईशन को, अनुचेत 32 में सम्विधान की मूल विशेषता है, मतलब वही basic concept होगे आपका, ठीक है, basic structure, मूल विशेषत है, मतलब basic structure, इस तरह सम्विधान संशोधन की तहत बदला नहीं जा सकता, अगर मूल विशेषता है, तब क्या इसे बदला नहीं जा सकता, Article 32 को, Article 32 को नहीं बदला जा सकता, नहीं खतम किया जा सकता, इसको है न, तो इसे बदला नहीं जा सकता, यहां पर आपको याद होगा दोरों ही बातें इसमें सही है कि एक question का आणसर और शुकर याद रखोंं की लिए हुए कि वैसे तो आमने देखा कि आर्टिकल 32 क्या जह रहा थै कि आपके आर्टिकल 14 से लेकर जो आपके आर्टिकल्स दिये हुए है आर्टिकल 30 तक है ना तो इन सभी को आप enforce कराने के लिए आप लागू कराने के लिए कहा जा सकते हैं ये बात कही गई आर्टीकल 32 में लेकिन आपको एक बात और याद रखना है कि क्या इन अधिकारों का कभी भी निलंबन suspension नहीं हो सकता है तो रास्टी आपातकाल अगर लगा है तो र रास्टी आपातकाल रास्ट्पती जब रास्टी आपातकाल घोशित करेंगे आर्टीकल 359 के तहट इसको क्या स्थगित कर सकते हैं आर्टीकल 359 के तहट इसको कुछ समाई के लिए स्थगित किया जा सकता है ठीक है 359 से संबंदित है आर्टीकल 32 को अगर निलंबन उसका क पेशन करना हो तो रास्टी आपातकाल के दौरान आर्टिकल 359 के अंतरगत तो आर्टिकल 359 कि से संबंदत हुआ? आर्टिकल 32 के निलंबन से, ठीक है? अब देखो आर्टिकल 32 में कौन से प्रावधन शामिल नहीं हैं, मौलिक अधिकारों को प्रवर्तित करने के लिए समोच या आदेश जिसको की रिट कहा, एक कारूनी अधिकार उसको ही रिट कहा जाता है, ठीक है? रिट, अब नेक्स हम रिट पर ही आएगे, रिट जारी करने का अधिकार होगा, रास्पती को यह शक्ति है कि वह किसी भी अन नालय को सभी प्रकार के निर्देश आदेश जारी क करने की शक्ति प्रदान करें या फिर सभी सकते हैं आदे बच्चों ने सूच लिया होगा कि यही सही है एक शब्द या लिखा है याद अटना कि राश्पती नहीं बलकि संसद अगर मौलिक अधिकारों में संशूधन करना है तो यह शक्ति भी संसद के पास है न कि वे संवि अर्टिकल थर्टि एंट हुगए को तक हो गजैन सब्सक्राइո आजिक सब्सक्राइब युक्ति प्रतिबंद करें zawsze अच्छे यह बताओ कि मालो CBI है, ठीक है या फिर intelligence bureau है, intelligence bureau के member कहें, ठीक है कि हमें तो वाकुर अभिव्यक्ति की स्वधनतक अधिकार है, हमें right to speech है, इसलिए हम सारे जो गुप्त रहें हमारे पास अब वो हम सब बता देंगे, क्यों क्योंकि हमें right to speech है, या फिर अगर यहाँ पर पुलिस कहने लग जाए, पुलिस बल कहने लग जाए, कि हमें voting करनी है, हमें अपनी जगा रहना है, तभी हम वहाँ पर voting कर पाएं, क्योंकि वहीं का voter ID है, और अगर वो उसके लिए जाए, तो पुलिस duty कौन करेगा, तो ऐसे में क्या पुलिस वालो के fundamental rights है, या नहीं है, तो क्या इनको प्रतिबंद, युक्ती-उक्त प्रतिबंद लिखा है, कभी भी मौलिक अधिकारों के आगे, अगर मनमाना प्रतिबंद लिखा है, आर्बिट्रेटरी लिखा है, वह गलत हो जाएगा, कि आर्बिट्रेडरी नहीं होगा, आर्बिट्र के लिए बच्चों तो अनुछे 33 जो है बिल्कुल सही कहता है 34 कहता है कि मौलेक अधिकार उपर प्रपतिबंद तब लगाया जाएगा जब भारत में कहीं मार्शल लो लगू हो मार्शल लो जैसे वालों कहीं युद्धे कहीं अशांति हैं कहीं दंगा है तब वहाँ पर क्या है एक दर सेश्थेस्शानिक छाबनी में तब दिल कर दिया जाता है और ऐसे ही में अगर सेणा उस्वक्त का जो सोसाइटी को को पर दांस करोंगा तो फिर पुलिस करेंगी आपके साथ तो यहां पर क्या है कि दिखो अगर कि सांथी विवस्था को माली जम्मू कश्मीर में शाल्लो लगा है या फिर कहीं पर नौर्थ-ीस्ट में लग गया दंगे को कंड्रोल करने के लिए तो फिर ऐसे में तो fundamental right क्या है 35 कहता है कि केवल संसद को कुछ विशेश मौलिक अधिकारों को प्रभावी बनाने के लिए तालून बनाने की शक्ती है और ये अधिकार राज विधान मंडल को भी प्राफ्त है ठीके तो यहाँ पर देखो दूसरी बास सही है 33 हो गया ये याद कर लो 34 हो गया ये याद कर लो 35 हो गया इतनी लाइन याद कर लो बस आदी लाइन ये गलत है ये अधिकार राज विधान मंडल को भी प्राप्त है गलत है राज विधान मंडल को ये अधिकार नहीं है केवल और केवल संसत के पास अधिकार है कि कुछ fundamental rights जो है उसको प्रभावी बनाने के लिए lawmaking कर सकती है, कानून बना सकती है, समझे, तो यहाँ पर यह आपका C auction है, यह गलत हो जाएगा, यह चलो, देखो, अब हम आते हैं, एक बार थोड़ा सा यह देखलो, आर्टिकल, कि अगर हम 12 से 30 की बात करते हैं, तो क्या इनका निलंबन किया जा सकता है, तो 20 और 21 को अगर हम छोड़ें, तो रास्टी आपातकाल के दौरान सबका जो निलंबन है, वे किया जा सकता है, इसके अलाव आर्टिकल 19 में जो 6 स्वतंतरता हैं दे गई हैं, जो 6 मौलेक अधिकार आपको दिये गए हैं, कि घूमने की स्वतंतरता, या फिर आपके निवास की स्वतंतरता, तो इने देखो, युद्या विदेशी आकर्वन के आधार पर, रास्टी आपातकाल की घोशना अगर की आए गए, जैसे यहाँ पर कहें दिये कि 20-21 को निलंबन का भी नहीं किया जा सकता, ठीके, या फिर हमने कहें दिये कि आपको 19 है, उसको निलंबन हमारे आपातकाले पर तीन आधार ओपर लगाया जा सकता है, दो आधार ओपर, तो आपको 19 जो है, इसको रिस्टिक्ट किय जा सकता है, बट एक आधार पर नहीं वो किये, आंत्रेक आपातकाल, ठीके, आंत्रेक आपातकाल, सशस्त्र विद्रू, सशस्त्र बल, आर्दसैनिक बल, पुलिस बल, गुप्तिचर संस्थाए, और ऐसे ही अन सेवाओं के क्रियानवेन पर संसत्थ पतिबंद आरोपित कर सकती है, ठीके, यह आर्टिकल 33 है, और ऐसे क्रियानवेन, ऐसे इलाकों पर भी fundamental rights की अगर हम बात करें, तो इनका क्रियानवेन रोका जा सकता है, अगर वहाँ पर फौजी कानून यानि सेन निसाशन है, यानि मार्शल लौ है तो, ठीके, तो यह आसामान ने कुछ यहती प किया जा सकता, आर्टिकल 19 और आर्टिकल 19 में जो आपकी यह 6 स्वातंतिरताएं हैं, इन 6 स्वातंतिरताओं को, अगर आंत्रे का पातकाल है, तब निलंबन नहीं हो सकता, आंत्रे का पातकाल के आधार पर, निलंबन नहीं हो सकता, तो आधार क्या-क्या है, आधार है आपका युध्याविदेशी आक्रवन, लेकिन आंत्रे का पातकाल नहीं ठीके, और इसके बाद हमने 33 की बात कर ली, और इसके बाद हमने देखा कि सैने साशद, देखो अब हम बात करेंगे कि जो नॉट टूडू एक कानूनी या वैद आदेश कुछ करने या ना करने का ठीक है? कुछ करने या ना करने का उसे ही क्या कहा जाएगा? रिट कहा जाएगा और ये जो रिट है UPSC ने कोशन पूछा कि केवल और केवल Supreme Court इसको जारी कर सकता है क्यों क्योंकि यहां पर हम दिखते है कि सर्मोच नियाले जो है अनुचित 32 के अंतरगत और जो आपका उच्छ नियाले है वो आप आटिकल 226 के अंतरगत रिट को जो है जारी कर सकता है पाच तरह की ये रिट होती है पाच तरह की अब देखो आपको Hindi English डोनों में याद करना उसके पीछे रीजन है कि परमादेश मेंड़मस भी लिखा हो सकता है हिंदी में समझे हैबियस कारपस हिंदी में हैबियस कारपस भी मिल सकता है बंदी प्रत्रेक्षी करण लिखा बिल जाए जरूरी बिलकुल नहीं है तो यहाँ पर हिंदी इंग्लिश का भेदभाव ना करते हुए प्लीज आप इंग्लिश पी इसको याद रखें सो बंदी प्रत्रेक्षी करण हैबियस कारपस पमादेश मेंड़मस प्रतिशेद प्रोहिबिशन उत्प्रेशन सर्टियोररी अधिकार प्रक्षा क्यू वरंचो सश्रीर प्रास्तूत करना आपको पता है कि जब रॉलिट एक्ट पारित किया था 1991 में उसको काला कारून की संग्या दी गई थी क्योंकि इसमें जिसको गिरफतार किया था उसको पेश करने की कोई बात नहीं थी ठीक है तो यहाँ पर देखो हैबियस कारपस बंदी प्रत् आपको एफटार कर लोग बात कांकरे सरकार किस दूर्त इह रह जाएं तक कि गया वह और मिली नहीं रहा है घ् 시청 पार्मादिश का देना मेंडबस है ना कुछ करने को कहना प्रती शेद प्रोहिमिशन इसका मतलब होता किसी को रोकने का आदेश देगा और आगे हम देखेंगे बाकी दो रिट को एक-एक करके समझते हैं सबसे पहले दिकार प्रक्षा को देखो ठीक है? अच्छे इस पे एक और पॉइंट है ये रिट का मतलब तो हमने समझ दिया अब इसके बाद ये देखो कि अगर हम बंदी प्रत्यक्षी करण देखें तो ये किस के किस के खिलाफ जारी किया जा सकता है तो देखो जो बंदी प्रत्यक्षी करण है जो ये first वाला है बंदी प्रत्यक्षि करन्ट ये सार्वजनिक और निजी दोनों के लिए जारी किया जा सकता है सार्वजनिक बानिजी दोनों के लिए ये भी important है कौन किसके लिए जारी किया जा सकता है किसके लिए नहीं फेकेंड वाली जब हम पर्मादेश की बात करते तो देखो ये केवल सारजनक अधिकारी और सारजनक करतव्यों के लिए ही आदेश जारी किया जा सकता है आपसे नहीं कहा जा रहे है कि भई आप घर पर पर पढ़ाई ठीक से क्यों नहीं करते या फिर और किसी और तरीके के लिए जारी नहीं किया जाएगा तो ये क्या है पर्मादेश यानि कोई व्यक्ति जो अधिकार अपने जो उसका करतव है वो नहीं कर रहा है तो ऐसे सार्जनिक अधिकारों के लिए सार्जनिक जो अधिकार है अधिकारी है सार्जनिक अधिकार के लिए जारी किया रहा है सावजने कर्तव्य के लिए है ना कुछ करने के लिए कहा जा रहा है जो उनका करतवे पर वह कर नहीं रहे तो यह जो रिठ ना ऐसी कौनसी रिठ है जो केवल नयायक और अर्ध नयायक प्राधी करनों के लिए होती है विधाई और प्रसाशने के लिए नहीं वो यह यह प्रतिशेध है ना तो यह जो है वह सिर्फ जो न्यायक है वा अर्ध न्यायक है न्यायक है वा अर्ध न्यायक ठीक है इनके लिए बस जारी की जाएगी विधाई वा प्रसाशनिक के लिए नहीं विधाई प्रसाशनिक या निजी संस्ता के लिए इसको जारी नहीं किया जा सकता तो यह आपका प्रतिशिदी तीसरा हो गया इसके बाद देखो चौथा हम बात करते हैं किसका उत्प्रेशन उत्प्रेशन देखो उत्प्रेशन का मतलब होता है इसके बात करेंगे तो जो बी उच्णियालए है ठीक है उच्छिन्यालए मतलब हाई कोट रस प्रेम कोट का केस हुआ तब तो अपक्स आथोरिटी सुपर ओफर सौरी और जब हम हाई कोट और बाकि डिस्ट्रिक कोट की बात करेंगे तो यसे में जो उच्छिन्यालए बात क ही आपनी जो अधीनस्थ जुस्था बॉनिनेट है जो अधीनस्त न्याल है उसके लिए जारी कि यह उत्प्रेशन और देखो किसी कि द्वारह की दावों की जाच करना द्वारर कारले कि दावों की जाज करना वो क्यू वरंटों है यानि उसके अधिकारों को पूछता कि आप इस पद पर किस हक से काम कर रहे है वह आपका अधिकार प्रक्षा होगा धिएर है चलो आप थोड़ा थोड़ा देखते हैं तो देखो अधिकार प्रक्षा पहले पढ़ लेते हैं तो आप क्या प्राधिकार है आपको या वैधानिक रूप से अगर किसी सार्जनिक पद पर कोई व्यक्ति आसीन है तो उसके विरुद्ध ये जो रिट है उसको जारी किया जा सकता है साधरन अवस्था में सम्वैधाने कुप्चारों को निलंबित नहीं किया जाएगा संसद इनको लागू करने के लिए उचित अधिनियम बनाएगी आपातकाल की जो इस्तिती है उसमें किसी प्रदेश की आवशकता अनुसार कुछ अच्छा ये तो मॉलिक अधिकारों वाले एक पार्ट हो गया ठीक है तो देखो पर्मादेश की हमने बात कर ली पर्मादेश अंग्रेशी common law में एक प्रमुक लेख है इसका मतलब होता है साधरन कानूनी उपाय आपरियाथ होने पर संप्रभू एकाई के द्वारा जारी किया जाने वाले एक साधरन डिट है और इसका मतलब होता है पर्मादेश का मतलब होता है कि हम आग्या देते हैं पर्मादेश का क्या मतलब होगा कि हम इस चीज़ की आग्या देते हैं ठीक है का मतलब है हम आग्या देते हैं और इसे निजी व्यक्तियों या इकाई के विरुद्ध जारी नहीं किया जा सकता ठीक है चलो आगे देखते हैं तो इसमें कर्तव विपारण का बिसिकली जो आदेश है मैं दिया जाता है बंदी प्रित्यक्षी करण हैवियस कारपस का मतलब हुआ कि वह बंदी जिसको नहादीश के सामने उपस्तिती दर्ज करें कैद करने की वज़ा बताए अगर आसंतुस्थ है तो बंदी को छोड़ने का हुक्म दिया जाता है ठीक है आपने आर्टिकल इसके पहले भी जो आर् सारजनिक प्राधी करण हो और व्यक्तिकत हो दोनों के खिलाफ जो है यह रिट जारी की जा सकती है इसका मतलब होता है सशेरेज प्रस्तूत करना मतलब जिसको हिरासत में लिया गया है अगर मालों उसको अवैद तरीके से रखा गया है तो उसको कैसी स्वतंत कराया जाए तो उसके लिए हैबियस कापस जो रिट है वैं दायर करने की वकीन सलाह देते हैं। प्रतिशेद, प्रोहिबिशन रिट, किसी भी नयायक या अर्ध नयायक संस्था के विरुद इसको जारी किया जाएगा, ठीके। और इसके माध्यम से नयायक अर्ध नयायक संस्था को अपने अधिकार शेतर से बाहर निकल कर काम करने के से उसको रूपा जा सकता है। तो यहाँ पर देखो कि जब हम प्रतिशेद की बात करेंगे, प्रोहिबिशन की बात करेंगे, बैसिकली इसका मुख खुदेश होगा कि जो अधीनस्त नयालाय हैं, उनको अपनी अधिकारिता का अतिक्रमन करना और विधाई का कारेपाली का एनिजी व्यक्ति, एनिजी सं स्थाओं के केस में इसको जारी किया जाएगा, ठीके, तो यहाँ पर प्रतिशेद हो गया, तो याद रखना कि प्रतिशेद का इसका शाब्दिक करत होता है, प्रतिशेद का शाब्दिक करत होता है, रोकना, है न, सीधी भाशा में अगर हम कहें, तो इसका अर्थ होगा र जारी किया और यहां पर प्रतिशेद और जो उत्प्रेशन है इन दोनों में एक अंतर है ठीक है और दिको ये अंतर है कि प्रतिशेद रिट उस समय जारी की जाती है जब कोई कारवाही चल रही हो और इसका मूल उद्देश होता है कारवाही को रोकना लेकिन उत्प्रेशन कारवाई समाप्त होने के बाद निर्ने समाप्ति के उद्देश से की जाती है तो यहां पर कारवाई को रोका तो प्रोहिबिशन दोनों के उद्देशन जो है वह कब समाप्ति के उद्देश से इसकी तो यहां पर बिसिकली यह हो गया चलो एक कुश्चन को देखो एक अधिकार तब संभव है जब आप ऐसे दावा करते हैं जो दूसरों के लिए समान रोप से संभव है असत्र आपको बताना है एक अधिकार दूसरों के अधिकारों को समान का दायत वह के साथ आएगा संभविधान के द्वारा प्रदत मॉलिक अधिकार ही केवल नागरेकों के अधिकार है या मॉलिक अधिकार सभी अधिकारों का स्रोथ है मौलिक अधिकार सभी अधिकारों का स्रोथ है हाँ ये बात सही है मौलिक अधिकार जो है पर सभी अधिकारों का स्रोथ है लेगे इसमें जादा गलत जानते हो क्या है कि केवल मौलिक अधिकार ही है तो भाई मौलिक अधिकार में माल लेजे कि अगर right to vote की बात नहीं की गई या और भी ऐसे अधिकार है तो अगर इन सब की बात नहीं की गई तब यह तो गलत हो जाएगा न? यह बात बिल्कुल सब्सक्राइब है दो कि अधिकार तो तभी संभव है न? केवल आपकी अभी व्यक्ति की स्वतंता पर प्रती बंद लगा है तब आप उस चीज को नहीं मानेंगे है ना अगर आपको लगता है कि यह जो नियम है दूसरे पर भी सेम उसमें अपलिकेबल है और अगर वो इस काम को नहीं करेगा तो जो हमारी नय पालिका है उसको करेगी दढ़ देगी तब ऐसे में आप उस चीज को मानेंगे तो बेसिकली समान लूप से एक तबी संभव होता है एक अधिकार जब लोग बाकी उसको माने और ऐसा एक दावा जो आप बाकी लोगों के लिए भी मांजें से कि आप स्वतंता के अधिकार की बाद करेंगे तो आपको उसकी स्वतंता की जो रक्षा है वह भी करना होगा है ना चलिया अब हम देखते हैं अच्छा एक पर संपत्ति का अधिकार जो है वो मैंने अलग से इसलिए में आपको बता दे रही क्योंकि यहां से यूपसी ने कुश्यन पूचा यह पूचा गया यूपसी का समझ में आ रहा है इसे कुश्यन से रिलेट करने पर या करेंट अफ्यर से रिलेट करने पर भारत में संपत्तिक अधिकार की स्थिति क्या है सीधा कुश्यन पूचा केवल नागरिकों के लिए उपलब्द है कानूनी अधिकार है किसी भी व्यक्ति के लिए उपलब्द कान कौन सा अधिकार है यह देखो राइट टू प्रॉपर्टी जब हम शुरू में देखेंगे आपको याद अठना है कि पहले यह मौलिक अधिकारों में शाबिल था और हमारे अधिकारों की संक्या साथ हुआ करती थी तो इस ते अनुच्छे 31 में शामिल किया गया था लेकिन 44 जो संविधान संचोधन होता है 1978 में वहां से इसको हटा दिया गया था तो आपको याद अठना है कि जो आपका भागबारा है और आपका जो आर्टिकल है जो अनुच्छे देवे क्या है 301 इसके अंतरगत इसको एक कानूनी अधिकार बना दिया गया एक लीगल राइट है एक लीगल राइट है अच्छा देखो बिसिकली जब संसत के द्वारा जब संसत के द्वारा सबसे पहले क्या किया गया थे कि जब इस अधिकार को कम किया गया या हटाया गया शुरू में तब इस चीज़ पर जो सुप्रीम कोट है उसने एक्शन लिया और कहा कि भाई खेंशान कि फंडामेंटल राइट्स जो है वैं सारे यह हमारे बेसिक अस्ट्रक्चर का पार्त है और अगर यह हमारे मौलिक अधिकार का पार्द तब आता एक तो यहां पर सुप्रीम कोट के द्वारा पहले संबत्ति के अधिकार को धीरे से basic structure से हटा दिया कि अब अब पत्ती का जो अधिकार है हमारे मूल या फिर बुन्यादी संरचना का भाग नहीं है तो उसके बाद संसत के द्वारा ये जो आर्टिकल इसको legally संविधान संचोधन जो है वे legally किया गया और फिर इसको भाग 12 मेन उच्छे 300a पर लाया गया ठीक है तो मौलिक अधिकारों से इसको हटाया गया एक और देखो निमने पर विचार करते हुए असत्त को जने सरवोट चिनाले ने भोजन के अधिकार को शामिल करने के लिए जीवन के अधिकार के का विस्तार किया करण अधिकार से संबन देते हैं क्या भोजन के अधिकार को इसमें शामिल किया मिड़े मिल जैसी यूजनाओं की बात करें तो क्या उनको इसमें शामिल किया गया संबिधान कई और अधिकार प्रदान करता है जो मौलिक अधिकार नहीं है ये बात भी सही है, संबिधान का संपत्तिक अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है, बलकि ये कि संबिधालिक अधिकार है, तो इसमें सही विकल्प क्या होगा, इसमें सही विकल्प क्या होगा, ये आप मुझे कॉमेंट करके बताएंगे, अब देखो हम एक बात और करते हैं, है इस तरह के जो कॉंसेप्स है ठीके तो यहां पर देखो अगर हम मूल अदिकारों की बात करेंगे सबसे फस्त यह याद रखो बच्छों अच्छा सोमनात लाडी एंसी आटी जिन बच्छों ने पड़ी है आप देखेंगे क्यों सोमनात लाडी ने क्या कहा लाड़ी यह लाड़ी ववज आपको मिलता है इनके द्वारा यह कहा गया कि तरीक से हमारे जो फंदमेंटल राइट बने है ना इनका पुलिसिया दस्टी कोड है इनका क्या है पुलिसिया देस्टी कोड है और इसका मतलब यह है कि जैसे कि आर्टिकल 19.1 में आपको कुछ अधिकार दिये गए तो आपका जो आर्टिकल 19.2 है इसमें उन अधिकारों को क्या किया गया वापस लेने का जो प्रावधान है या इसमें निलंबन करने का जो प्रावधान है वै बना दिये गए या निलंबन करने का जो प्रावधान है वै बना दिये गए ठीके तो यहाँ पर एक तरीके से पुलिसिया दस्टी कोड से इसको तयार किया गया और इसलिए इसका इसकी आलोचना जो की जाती है उसका सबसे first point क्या है? सबसे first point इसका ये है कि इसकी जो सीमाई है वो ज़ादा है व्यापक सीमाई है या जो प्रतीबंध लगाये जाते है वो ज़ादा है जो प्रतीबंध है वो ज़ादा है ठीके? ये इसके एक आलोचना हो जाती है और यहाँ पर सुमनात लाड़ी का जो एक concept है यहाँ पर आपको याद रखना है इसके अलावा देखो कि इसके जो सूची है इसमें हम देखते हैं कि जो हमारे मूल अधिकार इसका मेर उद्देश एक तरह से राजनेतिक लुक्तंतिक की स्थाप्ता करना लेकिन हमारे सामाज मेर अधिकार बाकी आठिकार जो है उसका क्या तो यहाँ पर यह कहा जाता है कि इसकी जो लिस्ट है जो सीमा है उपर से यह कहा कि जो अधिकार है वह उतने विस्तेष नहीं है कि देखो आलूचना जब करना हो तो हम कुछ आलूचना ऐसी भी कर दे थे जो नाविशक होती है क्योंकि जब हम महत्वि की बात करेंगे तो हम महत्वि देखते हैं कि इनका बहुत महत्व है और इसके अलावा भारत में जितनी विस्तित रूप से अधिकार दिये गये है कुछ बीच में चीजों को जोड़ती रहती है जैसे कि आपका article 21 है जीवन का अधिकार और इस जीवन के अधिकार में कितने अधिकार नहीं जोड़े गए हैं यह जो जीवन का अधिकार है आपका right to life है आपका right to personal liberty की अगर हम बात करेंगे तो चाहे livelihood हो आपका education कितने सारे अ इसमें की गये, इसके बाल अलावक इसमें ये कहा गए कि प्रापर जो क्लारिटी है नहीं है पस्टिता जो है यह नहीं ißeृरिटी कुछ कम है थोड़ा सा, अधिकार जो है जो है वै प्रपर तरीके से इसकी व्या क्का है नहीं की प्रतिबंद लगा रहे है अभी व्यक्ति राइट एकस्प्रेशन की जब हम बात करेंगे स्पीच की बात करेंगे तो इसमें क्या है कि सरकार नोख विवस्था मतलब क्या है अलप संख्यकों कि जिसे अब संट आप देखेंगह शायद 21 क्या असपास अलप संक्या की परिभाशा को लेकर बहुत ज़्यादा विवाद रहा कि अलप संक्या का मतलब क्या है आपके साधार पर किसी एक कम्यूटी को प्रापर अलप संक्या के तब आप उसको अलप संक्या के दर्जा दे कर कोई विशेश उसको अधिकार दे रहे हैं ठीक है यह हो गया अब इसके लावा देखो कि कुछ-कुछ ऐसा आरूप भी लगाया जाता है कि जो सम्विधान है वकीलों का स्वर्ग है क्यों इन बाते होगे एक तो प्रतीबंद जादा है सीमा कुछ जादे ही व्यापक है अधिकारों की जो सूची है वैकाम है और इसके अलावा हमने देखा कि किस तरीके से स्पस्ता का अभाव है अब देखो कि अगर आप कोट जा रहे हो सुप्रीम कोट जा रहे हो तो आपको इसके जा सकता है या क्या केवल जो केवल अमीर है क्यवल वही बस केवल अपने fundamental राइट जो है कि वर उनिक अधिकार और किसी के अधिकार नहीं है तो यहां पर एक जो आरोफश पे यह लगाया जाता है कि यह जो हैं ने किθε मH respond कि क्यों क्यों इसका जो उपचार है वह बह तो यह कुछ ऐसे important 4-5 points हो गए कि आप इसमें लिख सकते हैं कि कैसे जो हमारे fundamental rights है उसकी कुछ आप एक आलोचना या फिर सीमा यह आप कह सकते हैं अब दिखो इसके लावा जब हम महत्व की बात करेंगे तो महत्व क्या है आपको पता है कि किसी भी दीश का जो सम्विधान अगर आप चाते हैं कि लोग उस सम्विधान को माने तो इसके लिए आपको उसे कुछ वजह देनी होती है और हमारे यहां वजह क्या है fundamental rights तो हमारे सम्विधान में fundamental rights क्या है कि नागरिकों के लिए संडक्षन क्या प्राप्धान किया गया है हमें सरकार से यह बचाएंगे सरकार की निरंग कुष्टा से बचाएंगे उनके जो arbitrary rules जो बना रहे हैं उससे हम बचेंगे तो ऐसे में fundamental rights से सम्विधान का जो महत्वे बहुत बढ़ जाता है तो जो भी नागरिक है इनके विकास के लिए fundamental rights बहुत जरूरी है नागरिकों के विकास के लिए बहुत जरूरी है चाहे उनका भौतिक उन्डिती हो, सामाजिक उन्डिती हो भौतिक हो सामाजिक हो ठीके आध्यात में कुन्नती हो तो उनके सभी तरह के विकास के लिए जरूरी है इसके अलावा देखो अगर आप कहते हो कि एक लोकतंत्र है तो क्या आपको नहीं लगता कि लोकतंत्रिक देश में जब तक आप लोकतंतिक देश में लोगों को अधिकार नहीं देंगे आप तक तक उसको कैसे लोकतंत्र कहोगे लोकतंतिक देश में जो अधिकार देना है वह बहुत ही ज़ादा जरूरी हो सकता है जरूरी है तो यहाँ पर इस तरीके के जो प्रोविजन है कि महत्व इंपोर्टेंस क्या है एक समाज में एक तरह से शांति ववस्था बनाए रखना जो चाहे हम सामुदायक बाप करें या हम धार्मिक देखें तो किसी भी तरह का सामुदायक या धार्मिक जो वर्चस्व है जो ट्रेनी है वह ना स्थापित वर्चस्व स्थापित ना हो इसके लिए प्रॉपर प्राफधान किये गए सभी को सौथंत्त समानता की बात कि हैं ठीक हें इनकाוח यह है कि हमारे समाज में कुछ कुछ कुरी ती गाई ती जसे चाहिए कि द्गर guidance कंब करनेatri को सम्टाइम्स क्या होता है कि माली जी कुष्शन जो है वकील यहां से आगया कि क्यों आकर संभ्धान को वकीलों कास्वर्ग कहा जाता है तब आप उसकी सीमा किए कि यह जो है बताएब कि यहmek इसको ज्यादा विस्तरत है कि वकील जो है वैं अपने अक्यूंश त्यस्तरिक लाधि को मोड़ करने अपकूर olmaz यह व्याक्य करने की बिव्याख्यक्त में थिक व्याव थे इसको वकीलों का स्वर्ख तर याधि에게 कि स्टेट्मेंट आ जाते हैं या फिर सुमनात लाड़ी के द्वारा ये कहा गया था कि जो फंडमेंटल राइट से वे पुलीसी अद्रस्ट्री कोर्ट से बनाए गए थे आकर इनकी जो अप्रोच है वे क्यों ऐसी क्यों थी इनकी अप्रोच ठीक है तो यहां पर इस तरीके इस जो कुश्चन है वह भी आ सकता है तो देखो हमने देखा कि मोल अधिकार क्या है पिछले वर्षों के पेपर देखे विशेष्टाय राजी की परिभाषा मौलेक अधिकारों से आसंगत विदी रिट प्रकार शेते संपत्ति मौलेक अधिकारों क्या लोचना महत्वक सम अधिकारों का ठीक है इस सब की हमारी बात हो गई हमने कुछ पीवाई क्यूस देखे कुछ मेंस के कुश्चन देखे मेंस के कुश्चन देखे फिर हमने जाना कि जो फंडमेंटल राइट है क्या है भाग तीन में है आर्टिकल 12-35 ठीक है और डूनोट क्रोस की एक जो डेमोक्रसी नकारात्मक है क्यों क्यों कि राज्य को कुछ करने से रोकता है क्या करने से रोकता है क्या आप कुछ भी ऐसी विधी नहीं बनाएंगे जो की फंडमेंटल राइट का अगेंस्ट हो और यहां पर हमने विशिष्टाओं की बात की और हमने विशिष्टाओं भी क्या देखा कि एक तो जो है नकारात्मक प्रवत्ती है क्यों कि सरकार को कुछ करने से रोकती है second हमने बात की कि न्याय उचित है क्यों कि आप supreme court high court Бाकी जगर जाकर इसको इनपोर्स करा सकते है और कुछ कुछ हैसे है जो खेवल नागरिकों के लिए है कुछ ऐसे अधिकार है जो की विदेशियों के लिए भी है हमने देखा कि इनका निलंबन कब कहा कैसे किया जासकता है हार में जाना कि यह जो है वह unlimited नहीं है औसेमित नहीं है इस पर reasonable restrictions लगाए जा सकते हैं हमने कि यह जो है वे स्थाई नहीं है क्यों कि अगर संसज्ज्वेस में कटौती कर सकती है संविधान संशोधन के माध्यम से ठीक है अगर स्थाई होते तो संपत्ति का दिकर कैसे हटाया जाता हमने देखा कि हमारे जो फंडामेंटल राइट से जो आपका पार्ट्री है भागतीन है तो यहां पर इसे छे व्यापक भागों में बाटा गया है छे अदिकार आपको दिये गए हैं आपका समानता से स्रूरू करो देखो जितना जादा आप क्रम से चीजों को याद रखोगे उतना अब आपने समानता का दिकार तो आपको आपको थोड़ा सा जादा अच्छे से याद रहें कि अच्छा यह पॉटी तो आपको पता है किसके बाद सीधा है विश्वतंता का दिखार तो आपको पता है चलो इसके आगे 19, 19 से शुरू कर लो 22 तक फिर उसके बाद 23, 24 जो है वे बीच में आपका एक्स्प्राइटेशन, सुषन की विरुद अधिकार आ गया उसके बाद 25 से लेके 28 तक आपका धार्मिक आ गया तो अगर आप क्रम से यह अदियाद रखो कि समानता, स्वादनता, सुषन, ठीके धार्मिक, और संस्कृतिवा सिक्षा तब इस तरह के सापको सारे ज कि समवेधानिक उप्चारों का धिकार है क्या और इसके अंतर गता आप जो रिट का प्रावधान है, बंदी प्रित्यक्षी करन, अधिकार, प्रक्षा, यह सारे चीज़ें लिख सकते हो, क्लियर, इसके अलाव आपने आर्टिकल 12 और 13 की बात कि आर्टिकल 12 कहता है कि पाली का यह नगर पंचायत यह सब आएगा, मूल अधिकारों से आसंगत विधियो में हमने बात की कि आर्टिकल 13 यह कहता है कि कोई भी जुडिशल डिव्यू किया जा सकता है, उस बात का उस लौका जो की फंडमेंटल राइट का वाइलेशन कर रहा है, कर रही है, तो यह यहाँ पर जुडिशल डिव्यू का जो कॉंसेप्ट है वे आर्टिकल 13 से आता है, तो यहाँ पर देखो, यह जो जुडिशल डिव्यू है, यह सरवुच नयाले को आर्टिकल 32 और आर्टिकल 226 के अतरगत हाई कोट के पास है, तो आगे देखते हैं, इसके बाद हमने आर्टिकल 14 से लेके 18 तक इस तरीके से समानता की बात की गई, हमने देखा कि समानता की जो बात है, आर्टिकल 14 जो है, वे दो तरीके से दो इसके भागे, एक तो विदी के समक्ष समता और समान संदक्षन, समानता की बात बिटेन से ली गई है, जिसे कि हमने एवीडाइसी विदि की भी बात करते हैं विदी के समक्ष समता है और गसी hub करते हैं इसको विधि के उलंगन जब तक उसने कोही रूल नहीं तोड़ा तक तक सोगरमै गरफतार नहीं चाल सकता कि तीसरा जो है कि सम्विधान व्यक्तिगत अधिकारों का परणाम है ये इनों ने कहा हरत में ये अप्लिकेबल नहीं क्योंकि भारत में सम्विधान व्यक्तिगत अधिकारों का स्रोथ है ना की परणाम ठीकें चलो आगे हमने देखा आर्टिकल 15, आर्टिकल 15 क्या कहता है, आर्टिकल 15 कहता है कि नागरिक के प्रती धर्म मूलवंच जाती लिंगे जन्मिस्थान की आधर पर विबेद नहीं किया जाएगा, आर्टिकल 18 जो टाइटल सो उसको अबॉलिश करता है, उन्मूलन की बात करता है, article 18 जो टाइटल से उसको अबॉलिश करता है, उन्मूलन करता है, कि अब राजह महाराज है टाइप की उपाधिया नहीं लोगे सिर्फ सेना और सिक्षा वाली जो पाधिया है वह ली जाएंगी तो यह समानता का था फिर हमने स्वतंता की बात की की स्वतंतिता का जो अधिकार है उसमें आर्टिकल 19 से लेके 22 तक हमें को स्वतंता है दी गई ह सहें आर्टिकल 19 में 86 स्वतंता की बात की गई है तो आधिव्यक्ति प्रति लगाया जा सकता इन आधार उपर शांति पूर्ट समेलन की प्ति लगाया जा सकता है संगय में संग बनाने के लिए दोशी सिद्धि अगर आपात काल भी है तो ऐसे थोड़ी ना कि आपको जो बिदिस्ति जेल में रख दिये जाएगा तो यहां पर क्या कि दोशी सिद्धि अगर दोशी करार दियेगा जो व्यक्ति है ठीक है यहां पर इस पर अतरिक्ट दंड से इसको संड़क्षन ह अप राधों से हम देखेंगे कि अपराध के लिए दोशी सिद्धि के संबन में संड़क्षन का जो प्रावधाने में इसमें किया गया आर्टिकल 21 बहुत इंपोर्टेंट है राइट टू लाइफ एंड परसन लिबर्टी जीवन का अधिकार व्यक्तिकर स्वतनता का अध कि आपका आर्टिकल 21 में सिक्षा का अधिकार शामिल किया 22 में आपका गिरफ्तारी से संड़क्षन है लेकिन दो तरीके हैं गिरफ्तार के एक तौ अपराध कर दिया है तब गिरफ्तार करना और अपराध नहीं किया है पर कर सकता है कि आधार पर गिरफ्तार करना दूसरे के सामने पेश करो पिर हमने 23 quand 24 की बात की 23 मानफ तसकरी की बात करेगा 24 बच्चों की बात करेगा ठीके हम देखेगे कि बच्चों मेए बात करेगा 14 वर्ष की 6-14 का पर था सिख्षा में यहां पर 14 से लिया 14 से काम करने लगे तो यहाँ पर जो 14 से जो बच्चे हैं उसको आप खतरनाक कारियों में नियोजन नहीं कराओगे वरना जो मालिक है उसको गिरफ्तार किया जाता है संसद ने इसको लेकर कईलो और पैंसिल पोर्टल भी लेकर आए धार्मेक सुदंता का अधिकर अलग से हमने इसमें शामिल किया ताकि हमें जो हमारा एक जब्रांट परिवर्त म का स्ङकूलर जो स्चेट का आप यहाँ पर आर्टीकल 25 कहता है कि धर्म मानने की सुदंता है एको प्रबंधन करने की सुदंता है आर्टिकल 27 कहता है कि आप जो है रक रखाव में व्याग करने के लिए कोई tax की देने के लिए आप बाद नहीं है और यहां पर लेकिन शुल के लिए आ जा ganzen आका है इस्थान सकते हैं 29 ओ 25 संस्क्रटी और सिक्षा प्मधन का दिकार है तो देखो सल्सकति और सिक्षा तो जो अल्प संख्य के अल्प संख्य के धर्म और भाषा के आधार पर जो है आटिकल 29 इनके लिए कहता है कि आप एक तो देखो यहां पर दो बाते हैं अल्प संख्य के लिए दो अधिकार है धर्म और भाषा ठीके और चार चीजों की आप करोगे अपनी बोली भाषा लीपी और सलस्कृती तो बस इसी तरह के पॉइस हमें याद करने होते हैं पड़ते समय इन बातों को फ्रेंज आपको याद रखना है ठीक है अब आपको प्रसाशन और इन सब का अधिकार है आगे देखो आटिकल 32 की हमने बात की जिसमें की हमने देखा कि अगर ये सम्विदार का सबसे महत्यपूर अनुच्छे दे बाकी अगर मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है तब आप इसको इन पोर्स कराने के लिए आर्टिकल 32 आपके पास है अधिकारों का निलंबन कब किया जा सकता है तो हमने देखा कि 20 और 21 को छोड़कर इ इसके खिलाफ जारी किया जाता है कि नाधारों पर किसके खिलाफ जारी नहीं किया जा सकता ऐसी कौन सी रिट है जो कि सार्जने को निजी दोनों के लिए चारी की जाती है इस तरह की चीज़े इंपोर्टेंट है ठीक है चलिए एक पॉइंट और मैं आपको बता दू अच क्यों कि पता है उचितम न्यालाई की जो अधिकारिता है रिट जारी करने की वो कम है और जो उच्छ न्यालाई आरे मैं सही बोल रही हूं सोप्रीम कोट की जो अधिकारिता है वो कम है और जो हाई कोट है रिट जारी करने के जो है हाई कोट के पास ज्यादा व्यापक अधि इसके अलावा भी मौलिक अधिकारों के अलावा भी और जो विशय उसके बारे में रिट जारी करती है मतलब जो विशाइचेत रहे हैं किसका जादा है ये उच्चितम नियालय तो किवल फंडमेंटल राइट को लेकल कर रहे हैं बड़ उच्च नियालय जो उसके पास और भी ऐसे कई मामले हैं जिसके मुद्दी पर वियुत जारी कर सकती है ठीक है उच्छ न्याइघ की विरुध परसा नहीं कर सकती है कि है हमारा जो जो है दो आधारों पर है कि जो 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 फसके षब है न मतलब उचितम नया लएक मिलिए उच्छ नयारा सesी के खी जोस्ट mediocre होंगे binding होंगे बाधिकारी होंगे और सेकेंड बात क्या है कि इससे आप अपर जो उस पर आप क्या कर सकते हो अपील इड़ारों पर आपील और इन दूर आधारों पर हमारे जो सिस्टम में इंटीग्रेट था ठीक है चलिए अब देखो रिट की सुनवाई से इंकार सुप्रीम कोट नहीं कर सकता लेकिन अरुच्छे 226 यह कहता है कि उच्छ नालाय के द्वारा रिट की सुनवाई के लिए स्विकार किया जाना सम्वेधाने के रूप से अनिवारे नहीं है अब लेकिन क्योंकि हमारे मौलिक अधिकारों का संदक्षक सुप्रीम कोट है तो अब हाई कोट के पास ऐसा कुछ जरूरी रही है सम्वेधाने क्रूप से की नहीं भई सुनो ही संपत्ति के अधिकार की हमने बात की है न किसको 31 में था फिर इसको 44 के द्वारा हटाया भाग बारा में 300 डे में शामिल किया कुछ अधिकारों कुछ आलूशना कुछ महत्विकी हमने बात की और इस तरीके से हमारी आज की जो यह टॉपिक है वह खतम होता है अब हम मिलते हैं पॉलिटी में अपने एक नए टॉपिक के साथ आई होप आप सभी की स्टेडी बहुत अच्छी चल रही होगी और इस्पेशली जो इस बार का यूपिसी पिलिम्स 2023-2028 में को जो होने वाला है जो बच्चे जो भी स्टुडेंट उसे एक्जाम को दे रहे हैं वो कुछ जादा ही तेजी से अपनी जो स्टडी है वे कर रह होगे और ऐसे ही आपके इसी स्टुडी में हेल्प करने के लिए आपके पीटी एप्रोच को हैल्प करने के लिए यह जो वन शॉट वीडियो जैंग आप सभी को दिये जा रहे हैं तो जो भी इंपोर्टेंट टॉपिक है इंपोर्टेंट सब्जेक्ट है जहां से लगता ह है कि पीटी में बहुत जादा जो फ्रिक्वेंटली कुश्चिंस है पूछे गए हैं या पूछे जा सकते उन सभी को वन शॉट में कबर कर रहे हैं तो जो भी वीडियो आप सभी को दी जा रहे हैं उन वीडियो को देखिए अगर नहीं समझ में आता है दो बारा देखिए आप थोड़ा सा स्पीट करके साथ में आप इसके शॉट नूट्स बना ले और जो कुश्चिंस हर एक टॉपिक के साथ करवाए जा रहे हैं उन टॉपिक को भी जरूर साथ में सॉल्व करते रहें तो आपका पीटी को लेकर एक अच्छे से जो एप्रोच है वह डेवलप ह हुए थे हमने बात की थी कि हमारे जो पर्डमेंटल राइट से जो हमारे मौलिक अधिकार है वह क्या है किते हैं और उससे संबंदित जो मुद्दे थे उसको हमने देखा बिसेकली पीटी की अप्रोच रख कर देख रहे हैं लेकिन हां कुछ मेंस की जो बाते हैं मैं कर ले काफी पूछे जाते हैं एक तो है आपका DPSP DPSP यानि डारेक्टिव प्रिंस्पल आफ स्टेट पॉलिसी राज की नीती के निदेशक तत्व और सेकेंड है आपका फॉर्डमेंटल ड्यूटी यानि मौलिक कर्तव है मूल कर्तव मौलिक कर्तव है ठीक है इसकी हम बात करें तो देखो इस वीडियो में हम कवर करेंगे सारे टॉपिक्स को कि DPSP की विशेष्टाए क्या है क्लासिफिकेशन वर्गीकरन क्या है नए कौन को से DPSP जोड़े गए सिफारिश किस ने की थी आलोचना उपयोगीता टक्राब फंडमेंटल राइट और DPSP की बीच में टक् कि राज के नीती के निदेशक तत्वों को हम इंग्लिश भी क्या कह देते है डारेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट पॉलिसी उसे ही शॉट पॉम में हम DPSP जो है वह बार-बार कहेंगे ठीक है चलो तो यहां पर देखो नेक्स हम देखेंगे कि निदेशक तत्वों क स्वर्ण सिंग समीती की सिफारिश मूल सम्विधान में मौलिक करतव जो है वह नहीं थे क्या विशक्ता थी है ला उस वक्त क्या विशक्ता थी किसको जोड़ा जाए और अकर नहीं जोड़ा गया तो उसके बीचे क्या रीजन था सबसे पहले हम बात करेंगे पर स्टेट पॉलिसी राज की नीती के निदेशक तत्व को ठीक है और इसमें हम बात करेंगे देखो इसे डारेक्टिव प्रिंसिपल्स क्यों कहा जाता है नीती के निदेशक तत्व क्यों कहा जाता है राज की इसके नाम में ही इसका जो आशय है जो अर्थ है जो अभी प जो बाते हैं वे लिखी हुई है नीती की निदेशक तत्वों में जिसे कि एक राज जो है वे अपनी नीतियों को बनाते समय फॉलो करें तो 1935 का जो अधेनियम था उसे एक तरीके से अनुदेश कहा गया था और उसी अनुदेश की तुलना आगे जाके रॉक्टर बी आर अम तो यहां पर यह कहा रहा है कि राज जो है वे अपने नीतियों को जब बनाएगा तब इसको ध्यान में रखेगा तेह तरीके सा यह जा थो act fa हstory तो देखो, राज की नीती के निदेशक तत्व जो है, कुछ शुरवात से जो चर्चा है वह हम करते हैं, देखो, Directive Principles of State Policy, DPSP, राज की नीती के निदेशक तत्व, राज, देखो, शॉर्ट नोट्स बना लो, तो शॉर्ट नोट्स आपको बहुत जादा हेल्प करते हैं, जब आपका एक्जाम होगा ना, तो जल्दी से आपने गर दो पेज में बना रखा है, तो आप उसको पढ़के चले जाओगे, और जैसे यूपीसी में गुश्चिन्स पूछे गए, बस उसी अप्रोच को ध्यान में रखते हैं, वो सारे इंपोर्टेंट टॉपिक जहां से कुश्चिस आ सकते हैं, उन सब को मैं आपको नोट करवा दूगी, तो एक बेनेफिट आपके पास ये रहेगा, कि आपको लास्ट टाइम के रिविजन के लिए, इनकी जो कहांई है वह आकर शुरू कैसे होती है, इनकी कहानी शुरू होती है, जब शुरू में, जब हम पंड़्वेंटल राइट्स की बात करते हैं, उसको शामिल किया गया था, जब सम्विधान बं रहा था, तब हमें क्या करना था, हमें नागरिकों को काफी सारे अधिकार देने थे है न हमें क्या करना था नागरिकों को अधिकार देने थे हमें नागरिकों को जो अधिकार है वह देने थे अब देखो लेकिन शुरुआत में क्या हुआ कि ये जो अधिकारों की गट्री है ये जो अधिकारों की पोटली बन वह बहुत ज़ादा है वी था और उस वक्त बाइध जो सरकार है वह इतनी ज़ादा मजबूत नहीं थी कि उस वक्त वो सारे अधिकार जो इस जो लिखे जाते वो नागरिकों को प्रोवाइट किये जाते फंडामेंटल राइट की तरह तो क्या किया गया कि यहाँ पर नागरेकों को जो अधिकार दिये जाने थे इसको दो भागों में डिवाइट कर लिया एक भाग जिसको की हमने कह दिया मूल अधिकार मूल अधिकार जो हम पहले पढ़ चुके हैं इसके वीडियोज एवलबल है यूपीएसी वाला हिंदी पर इस वीडियोज को अगर नहीं देखा है तो देख लो इन बन शॉट वीडियोज के जरी आप पॉलिटी को पूरा कवर कर सकते हैं और एक अच्छे अप्रोच के साथ आपका कवर हो जाएगा तो वीडियोज को देखते रहें देखो सो fundamental rights इसमें इसी अधिकार रखे गए जो की तुरंत दिये जा रहे थे और इसमें हम किसी भी तरह का जो एक तरह से विलम्भ है रुकावच है वै नहीं कर सकते हमने सम्विधान के भाग तीन में इसको रख दिया अर उच्छे 12 से लेके 35 तक हमने इसको शामिल कर दिया लेकिन यहाँ पर जो नागरिकों के अधिकार थे एक हमने कुछ ऐसे अधिकारों को अलग कर लिया जो अगर हम रुक कर दे तब भी कोई उससे विशेश हानी नहीं है और इसमें उन अधिकारों को रखा गया जिसे कि हम जैसे जैसे जो राज है उसके पास संसाधन होते जाएंगे वैसे वैसे हम नागरिकों को वह अधिकार देते जाएंगे यह बात इसमें तैय हुई तो उनको कहा पर शिफ्ट कर दिया भाग चार में तहा परिदिया भागचार में और इसका जो आर्टिकल है जो अनुच्छेद है 36 से लेके 51 तक 36 से लेके 51 तक हमें इसी की स्टडी कर देए हैं ठीक है अब देखो तो DPSP का मतलब क्या हुआ सबसे फस्तो हम यह देखें कि DPSP का मतलब है कि ऐसे निदेशक तत्व ठीक है ऐसे इसमें निर्देश दिये गए हैं कि जब राज्य अपनी नीतिया बनाएगा ना इन निर्देशों को ध्यान में रखेगा इन निर्देशों को ध्यान में रखेगा यही क्या है आपके नीती के निदेशक तत्व कहलाएंगे अब देखो UPSC ने यहाँ पर एक question पूछा कि ऐसा क्या है कि राज्य अपनी नीतियों को बनाते समय उसको ध्यान में रखेगा क्या वे fundamental rights है या fundamental duties है या फिर DPSP है या फिर तीनों है तो exactly DPSP है पॉइंट है तो यहाँ पर राज्य अपनी नीतियों को बनाते समय इन निर् देशों को ध्यान में रखेगा कि इनको जो की अनुच्छे 36 से लेके 51 तक में नागरिकों के लिए है इक तरीके सुझ जो अधिकार है या फिर हम कहें कि राज के कुछ इसमें कर्तव विजों है वह शामिल है वो सारे चीज़े दे गई हैं तो आगे देखो आखिर ये हमने अपने समविधान में लिये कहा से हैं हम देखेंगे कि हमारे द्वारा है ना हमने लिया कहा से है इसको प्रेडना कहां से बिली हमें DPSP की तो यादटना कि सबसे पहले जो इस्पेन का सम्विधान था ना इस्पेन के सम्विधान से ये DPSP का जो कॉंसेप्ट है ये Ireland या Irish सम्विधान के द्वारा ग्रहन किया गया और इंडिया के द्वारा आईरिश सम्विधान से यह लिया गया है न तो भारत ने आईरिश या आईरलेंड के जो सम्विधान है वहां से राज्य की जो नीती निरेशक तत्व है इसकी एक प्रेड़ना ली थी इसके अलावा देखो ग्रेंविल आस्टिन के द्वारा ठीके अगर हम यहाँ पर ग्रेंविल आस्टिन की बात करें इरो ने कहा था कि जो यह DPSP है न यह सम्विधान की इदोले आत्मा कह दिया इसे DPSP क्या है? सम्विधान की आत्मा है अब देखो कोई किसी भाग को आत्मा कहेगा कोई किसी भाग को हिर्दय कहेगा तो यह आपको बात याद रखने है कि किस के द्वारा किस भाग को ज़्यादा इंपोर्टेंट बताया गया और उसको कुसी चीज की संग्या दी गई है न तो यहाँ पर ग्रेंविल आस्टिंड क्या कह रहे है कि राज के जो नीती के निदेशक तत्व है वो क्या होंगे सम्विधान की आत्मा है ये मूल आत्मा है एक तरीके से तो भाग 4,36,15 को ग्रेंविल आस्टिंड के दौरान के द्वारा सम्विधान की जो आत्मा है कि ये इसमें कहा गया ठीके अच्छा देखो कि आर्टिकल 36 क्या कहता सबसे पहले हम आर्टिकल 36 की बात करेंगे ठीके हम बहुत सारी बात इसमें करने वाले हैं स्क्रीन शॉट इसका ले लिजिए और साथ साथ में नोट्स बनाए तो जादा अच्छा होगा आर्टिकल 36 से हम शुरू करेंगे ठीके आर्टिकल 36 में ये कहा गया है कि जो भी इस भाग्चार में लिखा हुआ है ये लागू कराना ठीके या फिर इन नीतियों को ध्यान में रखना राज का करतब है अब देखो 36 क्या कहता है राज का करतब है तो 36 में आखिर राज का मतलब क्या है ये बताया गया है ठीके तो यहां पर देखो कि सबसे पहले इस आर्टिकल में इस सभी आर्टिकल में जो आपका आर्टिकल 36 है यह कहता है कि राज ध्यान में रखेगा DPSP को राज DPSP को ध्यान में रखेगा और यहाँ पर देखो राज का जो मतलब है वही है जो की भाग 3 में है ठीके? भाग 3 में जो राज की परिभाशा दी है जो राज का अर्थ दिया हुआ है उसी से संबंदित है भाग 3 में कहा पर अनुच्छे 12 में राज्य की परिभाशा दी गई है ना मौली कदीकारों वाले में 12 और 13 याद करो उसके बाद 14 से शुरू था आपका राइट्यू उक्वालिटी समता कदीकार तो यहां पर भाग 3 में जो अर्थ दिया गया है वही आर राज्य की परिभाशा को बताया गया है गलत हो जाएगा इसमें राज्य की बात की गई इसमें कहा गया है कि DPSP को लागू करते समय राज्य जो है नीतिय बनाते समय कि यहाँ 되어 plus payment का सबने सब्सक्राइब करांट वह है खेए ऑन सब्सक्राइब में सब्सक्राइब की ट्रीकरव झूइन यह सबस्क्राइब को एक डीकर करने महीं हुआ है था ना कि वख्राइब में खुआ रहिए बिसिकली देखो कि इसमें ये कहा गया कि जो राज के नीती के निदेशक तत्व हैं ये 1935, 1935 के भारत साशन अधिनियम के अनुदेशों के समान है के अनुदेशों के समान है के अनुदेशों के समान है तो 1935 से तुल्ला किसकी की गई है, DPSP की की गई है इसके अलावा देखो इसमें ये कहा गया कि आखिरिस्त का जो मेन उदेश है वह क्या है, आर्टिकल 36 को आगे भी पड़ेंगे इसलिए यहाँ पर मैंने भी रफ कर दिया इसको, आगे कुछ और में इंपोर्टेंट पॉइंट जो है वह देख लो तो देखो बिसिकली, DPSP का जो मेन एक हम उदेश कह लें अब्जेक्ट हम कह लें, सोशियो एकोनोमिक जस्टिस ये मेन वर्ट होगा सामाजिक आर्थिक न्याई, ठीके सामाजिक आर्थिक न्याई या सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना करना इसका मेन प्रावधान है और इसमें ऐसे आर्टिकल्स ऐसे प्रावधान किये गए हैं जिसमें कि नागरिकों का क्या हो कल्याण हो तो एक तरीके से एक लोग कल्यान कारी जो नीतिया है वो इसमें लिखी हुई है ठीके लोग कल्यान कारी जो नीतिया है वह लिखी गई है अगर प्रशन आ जाया और देखो UPSC ने 15 में और 2020 में सेम कुछ यह पूछा कि सम्विधान में हम देखे कि कल्यान कारी साशन की बात क तो वह आपकी बात की गई है, आर्टिकल भाग चार में, ठीके, डीपेस्पी में जो बात है, यह की गई है, तो सोशियो एकोनमिक जस्टिस, आर्थिक और सामाजिक लोगतंत्री की स्थाप्रा करना, इसका मेन उद्देश है, इसके अलावा इसकी एक और विशेष्टा है, क क्यों, क्योंकि आप नियालय में जाकर उसको इनपोर्स करा सकते थे, लागू करा सकते थे, लेकिन आप DPSP के लिए लागू नहीं करा सकते, अगर आपको जो भी इसमें लिखा हुआ है, 36 से लिए के 51 तक, अगर इसमें आपको कोई अधिकार जो है लागू कराने है, तब सुप्रीम कोट या हाई कोट नहीं जा सकते, और ना ही हाई कोट या सुप्रीम कोट जो है इसको लागू कराने के लिए जिम्बेदार है, ना ही वह बाद है, बाइनिंग नहीं है ये, और इसी वज़े से इसकी जो प्रकृती है, वह क्या है, नॉन जिस्टिशियेबल है, कैर नयाय उचित है, जबकि फंडमेंटल राइट में ऐसा नहीं है, फंडमेंटल लाइट का जो भनन हो रहा थो तो आपका अर्टिकल 32 के अंतरगत कितनी सारी पाच तरग की रिड़ दी गई थी, इसके अलावा हाई कोट में आर्टिकल 226 यादारा पड़ चुके है ना, तो रिवीजन करते रहो भई, रिवीजन नहीं करोगे तो सारे टोपिक्स बूलते जाओगे, कि जब तक हम आएंगे राश्च पती पर ततब आप पीछे के पूरे जो 50 और 58 अर्टिकल सो वो सब भूल चुके होगे, ऐसा नहीं करना है, ठीके, चलो, तो यहाँ पर यह लागू नहीं कराया जा सकता, ठीके, और दूसरा है यह, कि यहाँ पर सरकार को बाध्ध भी नहीं किया जा सकता, ठीके, चलो, हाँ, आर्टिकल 36 यह जरूर कहता है कि विधी बनाने में इन तत्वों को लागू करना राज्य का कर्तब होगा, तो जो कर्तब शब्द की यहा इंपोर्टेंट है, 36 राज्य की बात करता है, ठीके, और जो 37 है, वह कहता है कि राज्य का कर्तब होगा, DPSP को लागू करना, DPSP को लागू करना किसका कर्तब है, राज्य का की नागरिकों का, राज्य का कर्तब है, क्लियर है इतना यह वाली स्लाइड क्लियर है इसके नोट्स बना लो बहुत इंपोर्टेंट है यह वाली स्लाइड आपको ठीके चलो एक बार फिर बता देती हूं कि शुरुवात में क्या किया गया था कि नागरिकों को जो स्वतंतर संग्राम के दौरान बहुत सारे ऐसे अब हम इन अधिकारों को देंगे लेकिन हमारे साथ संसादनों की कमीति अगर हम यह कहें कि हमें सभी को निशुल्क न्याय देना है हमें सभी को निशुल्क सिक्षा देनी है हमें सभी को जो है फ्री में राशन बाटना है यह सारी चीज़ें लिखी हुए हैं DPSP में है न तो यहां पर देखो कि शुर्वात में हम कैसे दे सकते थे जब भारत खुद आत्मनिर भर नहीं था अपने अनाज उत्पादन में, तो यहां पर देखो बच्चों कि हमने अधिकारों को दो प्रकार से बाट लिया, एक तो कर दिया मूल अधिकार, दूसरा कर लिया, हमने डी पेस्पी, मूल अधिकार, ऐसे अधिकार जो कि भागतीन में दिये गए, बारा से पैथिस, उसको तुरंद दिया जाना था, तो हमने यहां पर, जब हमारा समविधान लागू हुआ था, तो मूल समविधान में साथ मौलिक अधिकार दिये गए थे, जिसमें संपत्तिक अधिकार भी और समपत्ति का जो अधिकार है, उसको मूल अधिकारों को श्रिणी से हटा दिया, है ना, उसको हटा दिया, तो इस तरीके से वर्तमान में हमारे पास 6 मौलिक अधिकार है, समानता का, स्वातंतरता का, सोशन की विरुद अधिकार, ठीके, और इसके अलावा धार्वे एक स सिक्षार संस्क्रति संरक्षन और सम्वैधाने कुपचारों कधिकार आगे जहां से आपके मौलिक अधिकार खतम हुए 35 पर 36 से आपके तुरण शुरू हो गए DPSP मतलब ऐसे इसमें ऐसे आधिकार शामिल है कि राज अपनी नीतियों को बनाते समय उसको लागू करेगा जैस को एक तरह से constitutional recognize कर लिया तो यहां पर 33 संविधान संचोधन आटिकल 40 को एक तरह से जिन्दा करता है यह बात यूपसी ने पूछी कि 33 संविधान संचोधन जो है किस अधर अरुच्छित को कार्यान वेंड करता है क्रियान वेंड करता है तो DPSP में आटिकल 40 जैसे कि गाध अर्थिक और एक तरीके से सामाजिक न्याय है वें हो सकता है अब एक शब्द यानी लिखा मैंने राजनेतिक राजनेतिक लोगतंत्र के स्थापना करना मौलेक अधिकारों के साथ जोड़ा होता है ठीके तो मुन अधिकार मतलब राजनेतिक लोगतंत्र के स्थापना यह म आपके डारेक्टिव प्रींसपल्स हो इसको भागू करने के लिए बिलकुल भी बाद नहीं है हमने कहां से लिया हमने अइरिश सम्विधान से लिया और अइरलेंब निकाहां से लिया । स्पैनिश कॉंस्टूशन से लिया था ग्रेंवे लास्टन कहते हैं कि यह हमारे समविधान के एक तरह से मूल आत्मा है तो यह आपका बहुत सारे इंपोर्टेंट जो पॉइंट से वैं कवर होगा है क्लियर चलो आप एक कुश्शन देखा देती हूं में पहले आपको थोड़ा से यह विश्वास हो जाएगा कि मैं जो कह रहे हैं यह विश्वास है सही है पॉछा कि भारत के समविधान के देश के साशन के लिए मौलिक है तो अब हम क्या पढ़ रहे हैं भी DPSP, definitely, tough नहीं था, बिल्कुल भी tough नहीं था, बस पढ़ते समय आप इतना ध्यान में रख लो, अगर कि अच्छा साशन के लिए ये मौलिक है, तो अगर आप इतनी छोटी-छोटी सी बातों को ध्यान रखेंगे, तो बहुत आसानी से इस question को कर पाएंगे, ठीके, अब द बात हुई, 15 में ये question पूछा, तो ये भी आपका क्या है, DPSP है ना, लोग कल्यान कारी साशन की बात करता है, लोगों के कल्यान के साशन की बात करता है, तो ये आपका DPSP हो गया यहां पर, समझ में आया ये question, कुछ नहीं पूछाता बच्चों, कुछ नहीं पूछाता, कि आप वास्तव में DPSP को समझते हैं, आकि वल रट्टाफिकिशन लगा रखा है, ठीके, चलो, अब देखो, एक और question में पूछती हूँ, देखो, जो question आप से 15 में पूछा कल्यान कारी राज्य, सेम question आप से 20 में पूछ लिया, कि सब्धान के किस भाग में कल्यान कारी र clear, clear, तो देखो, आप जितना समझ पा रहे हैं, अभी तक आपने जितना पड़ा है, उससे आपके ये जो question है, परिभाशा वाले solve हो गए, इससे जादा नहीं है, बच्चो इसमें, अब आगे हम चलते हैं, कुछ और बाते समझते हैं, ठीके, देखो, कुछ और हम बाते इसको हमने रखा, ये सारी बाते हम कर चुके हैं, एक बार और मैं आपको थोड़ा से revise करा देती हूं, कि DPSP को हमने, ये जो अभधारना है, Spanish समविधान जहां से Irish समविधान में आया, और हमने कहां से लिया, Irish समविधान से लिया, Irish समविधान का रुच्छित 45, इतना तो यादी हो गया, अब देखो एक एक वर्ड रख लो, जैसे कि हमने 36 के साथ क्या याद रखा, हमने राज्य याद रख लिया, अभी भी अगर ये सूच के बाटो, कि सारे अनुच्छित एक ही सास में पूरे 395 इनुच्छित याद कर लूँगा, इंपॉसिबल है, थोड जब कभी कोई topic पड़ो, उसके साथ उस articles को याद कर लो, उसको समझ दो, उसको correlate कर दो, यही एक तरीका हो सकता है बचो, तो तो अनुच्छित अगर हम 36 की बात करें, तो इसके साथ आपने जो state word है, इसको याद रख लिया, आपने राजशब्द को याद रख लिया, और राजशब्द की यहाँ पर क्या परिभाशा दी है, नहीं दी है, परिभाशा के लिए कहा कि जा के भागतीन में जो अनुच्छित बारा में राज़ की बात की गई, वहां से देख लो, यह बात इसमें कही गई, clear, तो यह 36 हो गया, अब देखो 37 के concept, तो एक एक वर्ट हम बहुत एजिली याद रख सकते है, 37 कहता है कि निदेशक सिध्धानतों के कारियों के बारे में अवगत कराया गया है, ठीक है, तो DPSP के कारे क्या होंगे 37, और इन सिध्धानतों का उद्देश है कि लोगों के लिए सामाजिक और आर्थिक न्याए सूनिश्चित करना है, सोशियो एकॉनोमिक जस्टिस की यहाँ पर बात हुई है, क्या सामाजिक और आर्थिक न्याए की बात प्रस्तावना में की गई है, ज्यान करो, बिल्कुल की गई है, है ना, की गई है, वहाँ पर राजनितिक न्याए की भी बात की गई, बट राजनितिक न्याए राजनि के साथ जुड़ गए तो हमारी प्रस्तावना में जो भी बाते लिखी गई है जो भी वर्ड लिखे गए उसको लागो कराने के लिए पूरा सम्विधान है ठीक है चलो तो भारत को एक कल्यांकारी राज्य के रूप में स्थापित करना तो बार-बार हमने देख लिया सामाज की बात करेंगे ठीक है देखो मौलिक अधिकार की जब हम बात करेंगे कुछ-कुछ शब्द यहां पर लिख रहे हूं इसमें देख लो Fundamental Right versus DPSP Directive принципal of State Policy तब से पहली बात तो हमने यहां पर यह देख लिया कि Fundamental राइट क्या हमने Fundamental राइट जब पढ़ा था हमने यह कहा था कि चЫह दाjutर t अगर दूसरी की अधिकार की इंस आपका अधिकार आपके घर तक है दूसरी के कि इंडिवीज possibility की बात करता है यह व्यक्ति के अधिकारों की बात करता है कि व्यक्ति को ऐसे अधिकार मिलेंगे ऐसे अधिकार जो कि असकी उठ्नति के लिए ज़़ूरी है और राज्य इसको नहीं छीद सकता ठीके लेकिन जब हम DPSP की बात करेंगे तो याद अठना कि ये आसे मित हैं ये कैसे हैं ये आसे मित हैं इसमें समय समय के साथ बहुत सारी ऐसी जो चीज़ें जोड़ी जाती और इसमें राज पर प्रतिबंद नहीं लगाया जाता कि सरकार ऐसी नीतिया नहीं बनाएगी जिससे आपके जो फंडमेंटल धान से सुनना कि कब मैं भूबूरा कैठीकार की बात करी है ठीक है बहुत ध्यान से सुनना बच्चो यहां पर देखो कि जहां यहां व्यक्ति गे ठन diyorsun एक तरीके सें समाज की बात करता ऐ रहा है तो technologyret gateway में पूरा जो देश है जो व्यक्ति है वो सभी आ गए तो एक तरीके से कल ये समाज की बात करेगा तो जहां पे fundamental right किसी particular जो व्यक्ति है जो individual है इसके rights की बात करेगा और वही पे DPSP पूरी society की बात करता है ठीके पूरी society की जो बात है वे DPSP करेगा इतके अलावा देखो कि fundamental right आपका जो fundamental right उसका violation हुआ तो फिर आप सीधे high court, supreme court, direct supreme court भी जा सकते हैं इसका मतलब है कि आप इसको लागू कराने के लिए न्यालय में जा सकते हैं इसी कारण इसकी जो प्रकृति है इसको न्यायूचित कहा जाता है लेकिन जब हम बात करेंगे DPSP की आप इसको लागू कराने के लिए नहीं जा सकते जो प्रकृति है इसलिए इसकी जो प्रकृति है वह कैसी है गैर नायूचित है है गैर नायूचित प्रकृति जो है वह है इसकी है clear हुआ clear हुआ चलो तो आप देखते हैं अच्छा एक और important point क्या कहता है fundamental right एक do not cross की जो line है वह बनाता है फिर से देखो बच्चों यहाँ पर जो fundamental right है ये क्या कर रहा है ये व्यक्तियों के बीच में ये किसी व्यक्ती के अधिकारों के बीच में और यहाँ पर सरकार है तो इनके बीच में क्या कर रहा है fundamental right की बात नहीं यानि मॉलिक अधिकार की ये एक do not cross की line खीशता है कि जो सरकार है वैं कोई बी ऐसी नीतिया नहीं बना सकती जो की व्यक्ति के धिकारों को कम करो गर ऐसी नीतिया बनाती है तो कौण से आर्टीकल जो है वैं उनूतियों को शून्य कर देगा आर्टीकल 13 हे ना अनुच्छत 13 क्या करेगा अनुच्छत 13 जो जो भी fundamental right का violation करेंगी ऐसी विधियों को आप प्रभावी यागशू निगोशित कर देता है यानि नाइक समिक्षा का जो सिधान्त है वो आपका article 13 से origin होता है ठीके तो यह fundamental right की बात हो गई और इसी वज़े से चुकि सरकार को कुछ करने से रोकता है मतलब सरकार को कुछ करने से रोकता है कि एसी नीथिया मत बनाओं और किसको कुछ करने से रोकर सरकार को व्यक्ति को और इसी वज़े से इसकी जो प्रकृती है वै क्या है θα प्रक्रती कि यह कैसी है नकारात्मथप्रवत्ति के है तह अब समझ में आया कि क्यो fundamental rights को नकरात्पक प्रवत्ति कहा जाता है तो इसको एक तरीके से हम कह सकते हैं कि ये negative obligations है negative obligations है किसके लिए for government राज के लिए सरकार के लिए अब next हम बात करेंगे कि ये तो बात होगी fundamental right की अब DPSP में क्या difference है इन दोरों में difference क्या है इस point की आधर पर difference झानति क्या है ठीक है तो देखो perhaps कि या दठना कि DPSP को जो प्रकृती है न मैं वह सकारात्मक है क्यों कि ये राज को कुछ करने का राज को कल्यान कारी साशन को स्थापित करने का प्राभधान करने का बात करती है ठीक है तो क्योंकि ये राज को कुछ नीतियां बनाने यह सीधा लिख सकते हो कि राज्य के लिए कुछ करने की प्रावधान की बात करते हैं, राज्य को कुछ नीतियां बनाने का प्रावधान करती है, लियर है इतना, नेगिटिव और पॉजिटिव यादा है, आप देखो, इन दोरों को बहुत शॉट में बता हूँ, बहुत लिख लेना कि DPSP जो है, वो आपका क्या है, DPSP है जो आपका पॉजिटिव है और जो फंडमेंटल राइट्स की बात करेंगे, यह अपनी प्रकृतिव है नेगिटिव है, ठीक है, तो इतना छोटा सा यह जो शाब्द यह लिखने के लिए आपको इस पूरे कॉनसेप्ट को समझना होगा, क्लियर हुआ यह आपको, क्लियर हुआ तो यह एक मेंट डिफरेंस हो गया, फ्रेंट्स फंडमेंटल राइट और इसमें, ठीक है, आगया समझ में, आगे देखो, तो चलो एक बार थोड़ी सी भाशा भी पढ़ लेते हैं, क्योंकि किवाद सरल शब्दों इसलिए जरूरी होता है, सरल भाशा में लिखतो लोगे, मतलब बोलतो लोगे, पर लिखोगे कैसे हैं, तो मौलिक अधिकार के विप्रेट, DPSP का जो दायरा है, वे असीम है, और एक नागरिक के अधिकारों की रक्षा करेगा, और एक व्रहद इस्तर पर कारे करेगा, ठी यह नहीं, DPSP को ध्यान में रखना चाहिए, मौलिक अधिकार प्रकृती में नकारात्मक है, और निशे धात्मक है, निशे धात्मक प्रोहिबिटेट कर देना, रोक देना कुछ करने से, क्योंकि यह राज़ पर सीमाय आरोपित करते हैं, नागिटिव ओब्लिगेशन्स क् तत्व जो है, वो अपनी प्रकृती में कैसे हैं, सकारात्मक है, ठीक है, तो एक नकारात्मक है, क्योंकि DPSP, कानून के द्वारा आपको याद अटना है कि यह प्रवर्तिनिय नहीं है, कानून के द्वारा आप DPSP को लागु नहीं कर सकते, fundamental right को लागु करवा सकते हैं, य तो हमने काफी कुछ जाल लिया अब हम आगे चलते हैं इसके और अब हम बात करते हैं कि यह जो 36 से लेके 36 से लेके 51 तक के जो आर्टीकल्स है ना इसको या तो हम सीधे पढ़ लेते हैं और ऐसे हम याद कर ले कि कि यह जो यहां पर नीती के निदेशक तत्व है इनके विचार कुछ अलग अलग है मतलब 36 से लेके 51 तक के जो आर्टीकल्स दिये गए उसमें जो नीतिया दी गई है वो सब सेम नी उसमें कुछ-कुछ विचार अलग है तो हमने वहाँ पर कह दिया कि इसमें कुछ गाधी व यह concept ऐसे provision है जो की हम गाधियन प्रिंसिपल कहते है गाधिवादी सिध्धात कहते है अब इसमें कुछ ऐसे भी है जो की पूरे समाज के लिए बने हुए उद्देश यह है और जो उसकी आइडिलोजी इसकी आधार पर हम बिसिकली तीन भागों में बाटते हैं तीन भागों में बाटते हैं पहला भाग है आपका ऐसे सिद्धान्त जो की समाजबात को प्रोच साहन दे दूसरा ऐसे सिद्धान जो कि गानी की जी जो विचार है उनको प्रोच साहन दे उनके विचारों से जुड़े हुए हूँ और तीसरा ऐसे हाँ जो कि एक तरीके से liberal हो और intellectual हो मतलब उधार उधार और उधार और बौधिक सिद्धान्त हो है ना में से कौन से जो दो या तीन जो हैं, वे समाजवादी से समबन देते हैं या फिर गाधिवादी से समबन देते हैं, ठीके? कि सामाजिक न्याय की बात करेंगे जो कि सामाजिक आर्थिक न्याय की बात करेंगे ठीके सामाजिक आर्थिक न्याय की बात करेंगे तो उसको हम समाजबादी सिद्धान्थ कह देंगे इसके अलावा ये लोक कल्याण कारी राज्य की बात करेंगे अब माली जे फिर से एक question बन गया कि ऐसे कौन से सिध्धान्थ हैं उनको क्या कहा जाएगा जो कि लोग कल्यार की बात करेंगे और आर्थिक सामजिक न्याय की बात करेंगे तो ये दो रोही बाते किसमें आएंगे आपके समाजबादी सिध्धान्थ में आएंगे अब देखो इसमें आएंगे कौन-कौन से आर्टिकल ये भी थोड़ा सा याद रख लो तो आपके इसमें आर्टिकल्स आएंगे अभी आर्टिकल्स याद करेंगे वो तो अलग बात है वो दूसरी बात है लेकिन उसके पहले उसका classification क्या है वर्गी करण क्या है उसको तो 47 तो यह जो यहां पर आर्टिकल्स है यह सारे आपके समाजवादी है अब इन अनुचिदों में क्या लिखा है उसको हम आगे पढ़ लेते हैं चीक है क्लियर हुआ यह समाजवादी सिद्धान थे चलो आओ थोड़ा सा समाजवादी सिद्धान देख ले हम जैसे कि आर्टिकल 38 आर्टिकल 38 क्या कहता है अब हम आते हैं में मुद्धे पे और आर्टिकल्स को भी याद करते हैं आर्टिकल 38 जो की समाजवादी सिद्धान पर आधारित निर्देश है यह कहता है कि सावाजे कार्थे को राजनितिक नयाय सोनिश्यत करना और यही के य बचु तुरुंत आप यह बी याद रख लो कि यह जो बात है यह प्रस्थावणा में कि गई है। है फिक हें प्रियम्बल प्रस्थावना में सामाझिक आर्थिकंग और राज्णतिक नाय की बात की गई है और जो बात उस में की तो यहां पर यह कहा गया कि आय, स्थिति, सुविधा और अवसरों की जो आसमानता है उसको कम करना, सामाजिक व्यवस्था को सुरक्षित करना, और कल्याण के और लोगों का जो कल्याण है उसको बढ़ावा देने का प्यास करना, तो आपको आपको आर्टीकल 38 के साथ याद समाज के लिए है, ठीक है, DPSP क्या है, पूरे समाज के लिए है, तो यहां पर यह आपका आर्टीकल 38 हो गया, तो इसमें जो है आप साइड में ऐसा कर सकते हैं कि कुछ जो कीवर्ड से वह याद रख लें, कीवर्ड इंपोर्टेंट, जैसे कि आर्टीकल 38 और 38 के साथ आप आसमानता शब्द लिख लें, ठीक है, आपको याद आजाएगा कि आसमानता बिसिकली बढ़ाने की नहीं, इसमें कम करने की बात की गई, इसके अलावा आप इसका यूज में सांसर राइटिंग में भी कर सकते हैं, जब कभी आप इन इक्वैलिटीस को लिखो, तो आप सी सुरफशित करेगा, जैसे कि सभी के लिए आजीविका के परियाप्त साधर उपलब्द कराना, देखो, अब यहाँ पर, जब हम लाइव हूट की बात करेंगे, हैना आजीविका की बात करेंगे, अच्छा एक बात बताओ, आपकी बद इसमें फंडमेंटल राइट को ठीक है, लेकिन देखो बच्चों, यहाँ पर यह कहा गया है, कि सभी नागरिकों को आजीविका की परियाप्त साधन काधिकार है, और यह करना राज का करतब है, राज विशेश रूप से इन नीतियों को करेगा, अब देखो, एक एक जामपल, जैसे कि MP के एक डिस्टिक म गटना होती है, और जिसमें कि जो वहाँ पर टातकाली जो कलेक्टर साहब थे, वहाँ पर उस जगह पर एक जो भेकारी और बाकी सारे जो भी रोट साइड डोग थे, उसकी मृत्यों हो जाती है भूग से, तो वहाँ का जो कलेक्टर उसको सस्पेंशन, उसको जो है ट्रां संसाधन के स्वामित्व नियंतन को सामने जन की भलाई के लिए ववस्चत कर दे संसाधनों का जो भी बहुत एक संसाधन है ना उसका एक तरीके से विकेंद्री करण करें उसको सभी लोगों तक अबलेबल कराए ना कि केवल कुछ एक लोगों के पास ही वै केंद्री करत संट्रलाइज होके रह जाए कुछी व्यक्ति के पास धन के संकेंदन को रोकना आप देखो एक तो इनिक्वैलिटी इसकी बात आपकी 38 में हो गई और धन के संकेंदन को रोकने की बात आपकी आर्टिकल 39 में हो गई ठीके कि धन को एक तरीके से एक तरह केंदित करने से रोका जाए इसके अलावा पुरुष और महिलाओं दोनों को समानकारे के लिए समानवेतन देना, शमेकों के लिए शक्ति और स्वास्त की सुरक्षा करना, बच्चों के बच्पन और युवाओं का सोशड ना होने देना, तो एक तो आपका सोशड के विरोधदिकार, राइटू, अगेस आपका आर्टिकल 23, आर्टिकल 24, इसके अलावा आपका आर्टिकल 39 में भी बच्चों की बच्पन की रक्षा करना, युवाओं का सोशड ना होने देना, ये भी इसके लिए भी जो राज्यवे नीतिया बनाता तो है कि बच्चों के लिए बना दिया, ठीके मैलाओं के लि हो गया, अब देखो 41, 41, 40 की बात क्यों नहीं की, क्योंकि वो आगे पढ़ेंगे गाधिवादी में, तो सिक्वेंस वाइस नहीं चलते हैं, एक एक करके पढ़ लेते हैं, क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग लिए, आर्टिकल 41 कहता है कि बेरोजगारी, बुढपा, बीमा पेंशन करना, पेंशन की ववस्ता करना, बीमारी के लिए सार्जनिक या फिर सरकारी अस्पतालों की ववस्ता करना, विकलांगों के लिए अलग से इस तरह कि जो केंद्र है खोल देना जहां पर इसकी रक्षा-सुरक्षा की जाए, तो बैसिकली आर्टिकल 41 क्या कहता है, Article 41 में 4 ऐसी conditions दी गई है कि बेरोजगारी बुढ़ापा अब देखना अगर मैं यहां पर यह लिख दू कि सिक्षित जो सिक्षित नहीं है उसको भी यह साय उस सिक्षित को नहीं मिलेगी बेरोजगारी बुढ़ापा जिसको जादा जरूरत है या फिर यह हम कहीं कि जादा ज राज काम की नय संगत और मानवी परिष्थितियों को सूनिश्चित करेगा अगर माली जी आप किसी office work में काम कर रहे हैं office कहीं पर और आपको अगर Sunday का off नहीं मिल रहा है तब क्या आपका यह fundamental right है आपका DPSP में आएगा तो आप अपने level पर भी प्रयास करें और या राज अब इसलिए मैक्जिमम क्वेस अप 10 आर काम लि सकते दस घंटे काम कर सकते हैं 10 घंटे काम करेंगे या बारत घंटे काम जो भी आपका काम है यह सारे जैसे आप देखेंगे कि शमिक सहता सरकार लागू करती है कि सामिकों का संरक्षन है वय किया जो उनका सूषन ना हो सके ये Article 42 की बात है, तो समाज के लिए हो गया, तो समाजवादी हो गया ना, अब देखो, Article 43 क्या कहता है, सभी कामगारों के लिए निर्वाह योग मजदूरी, अब यहाँ पर जैसे कि नियूनितम मजदूरी अधिनियम, नियूनितम मजदूरी अधिनियम, तो ये क्या है बच् कम से कम आपको मिनिमम बेमेंट जो है वह तो मिलनी चाहिए, Article 43 A, अब देखो, अनुच्छे यहाँ से जो कुश्यन है, UPSC ने पूछा था, मैं यहाँ पे स्टार लगा देती हूँ, देखो, पच्छो, Article 43 A की अगर हम बात करेंगे, तो आपको याद रखना है, कि ये जो ह ही था, 42 वा, समविधान संशोधन, 42 वा जो समविधान संशोधन था, उसके द्वारा इसको जोडा गया था, Article 43 A को, ठीके, 43 A को जोडा गया, इसको जोडा गया था, 43 A, अब देखो, Article 47 क्या कहता है, कि लोगों में पोशन इस्तर और जीवन इस्तर को ऊपर उठाना, और सा तारजनिक स्वास्त में सुधार करना, यह बताओ, आप देखेगे कि माली जो गुजरात न या बिहार सरकार ने शराब बंदी को लागू किया, शराब बंदी को अगर लागू किया, तो अगर आप न्यूस पेपर पढ़ रहे हैं, और आप यह नहीं समझ पा रहे हैं, कि स इसको उठाने का प्रयास करेगी, जिससे कि आप माली जे पोशन अभियान के बारे में लिख रहे हैं, ठीके, यह को पोशन को दूर करने को जो पा हैं वे लिख रहे हैं, तब आप DPSP का जिखर कर सकते, एक लाइन के आटिकल 47 को पोशन के और सार्जनिक स्वास्त से याद रख लो, ठीके, आर्टिकल 43 A, जो 42 A है और 42 से वास्त विधान संशोदन है, उसके द्वारे इसको जोड़ा गया और इसमें श्रमिकों की भागिदारी, जो उद्योग है, जो उसका प्रबंधन है, उसमें श्रमिकों की भागिदारी हो, 43 क्या कहता है, निर्वाय योग मज 42 क्या कहता है, कि 92 परिस्थितियां जो है वे उचित मिले, ये सब समाजवाद से ही तो संबंदित है, समांता से ही तो संबंदित है, तो ये सारे समझवादी सिधान्त हो गए, तो ऐसा जिसमें की जलक रहा हो, समाजवादी सिधान, 38, 39 ठीके, और बाकी जो हमने अभी पड गए, बच्छो, समाजवादी सिधान पर आधारित निर्देश हो गए, समझ में आया आपको? आगया समझ में समाजवादी सिधान, सोशलिस्ट जो आपकी प्रिंसिपल्स है? आब हम आगे बात करतें, गांधिवादी सिधान्तों की, तो यहां पर की गांधियन जो प्रती स्थापित जो योजनाए हैं, जो इनके विचार है, प्रती स्थापित विचार लिख देते हैं, तो जहां पर भी गाधी जी के जो विचार है वे छलक रहे हैं, वो उन विचारों को हम इस वाले जो second वाले वर्गी करण है, उसमें शामिल करते हैं, यानि गाधी ज कि सपनों को साकार करने के लिए उन नीतियों को लाना जरूरी है गाधी जी को जो सपने थे जो विचार जो उनकी आइडिलोजी थी उसके accordingly इसको लागो किया जाना बहुत जरूरी है और ऐसे article में शामिल है ऐसे article ऐसे अनुच्छेद में शामिल है article 40, सबसे पहले तो यह याद रखो 40 किसे संबन्दे थे, पंचाय दो सके है, आगे बात करेंगे, यहां नहीं लिखते है article 40 article 43 article 43B article 46 47 and 48, ठीके, अच्छा देखो इन दोरों में कहीं कोई similarity 47 जो है, वो आपका समाजवादी भी है, 47 जो है गाधिवादी भी है, है ना तो 47 में ऐसी बाते होंगी, जो की समाज के लिए भी ज़रूरी है और उसमें गाधिवादी विचार भी दिख रहा है, तो कुश्य नहा को साकार करने के लिए जो चीज़े important है तो आओ हम कुछ इन आर्टिकल्स को बात करें तो 40, 43, 43 B, 46, 47 and 48 यह जो आर्टिकल्स है यह इसमें गाधिवादी सिधान पर आधारित होंगी, ठीके, clear है, चलो देखो तो यहाँ पर बच्चों, आगे हम देखेंगे आर्टिकल 40, राज ग्राम पंचायतों को स्वासाशन की एकाईयों के रूप में संगठित करने के लिए कदब उठाएगा अब यहाँ पर स्टार इसने लगाए, क्योंकि UPSC ने कुश्चन पूछा, कि जब तेहतरवा, याद अटना, 74 संविधान, 74 नहीं लिख रही हों, 73 लिख रही हों, तो 73 जो आपका संविधान संशोधन था, Constitution Amendment था, जब इसको लागू किया गया, जब इसको लागू किया ग पंचायतों की बात करता है, और जो आपका 17 थर्ड, जो तहेतरवा, आपका संविधान संशोधन था, ये पंचायतों की बात करता है, ठीक है, पंचायतों के संविधानिक दर्चे की बात करता है, 43 की बात करेंगे, 43 किसे संबंदित है, राज ग्रामिर शेत्रों में व्यक् बब जब तक चलता रहेगा जब टाक एक एक जो व्यक्ति है तो गादी जी के दवारा जो है बहुत विरोध किया गया था कि आप एक टरीके से अगर एक मशीन लगा रहा हो आप सो लोगों का रोजगार छीन रहे हो तो वह व्यक्ति कहा जाएगा तो यहां पर हम देखेंगे कि वो आधुनी की करण नहीं लेकर अंधा दुंदु तरीके से जो मशीनी करण किया गया था मशीनी करण जो किया जा रहा था उसके विरोधी थे और साथी साथ उनके दौरा ये भी कहा गया था कि जैसे कि सहकारी आधार पर और देखो हम जब सिक्षा ववस्था की बात करते तब हम देखें गादे जी के दबार ये कहा गया था कि ऐसी सिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो कि हमें कुछ हस्त कौशल सिखा दे कुछ ना कुछ ऐसा आप सीखो जिससे कि आप पर जीवन यापन हो जाए आप अपना भरन पोश 43 ठीक है अब देखो 43B 43B पर भी स्टार लगा दूं बस यहीं इसके खुबसूरती है बच्चों बहुत क्विश्चन पूछेगा यहां से आर्टिकल 43B यह सहकारी समीतियों की बात करता है सहकारी समीतियों को स्वैक्षिक गठन स्वायत कामकाज और लोगतांत्रिक नियंत और इनका जो पेशिवर प्रबंदन है उसको जो बढ़ाने की बात है यहां पर के गई तो जो क्विश्चन पूछा गया था वो था 97 97 जो 97 वा सम्विधान संशोधन था ठीक है इसके द्वारा मतलब इस चीज़ को शामिल किया गया था 97 जो सम्विधान संशोधन था जो की 2011 में हुआ था 2011 इसमें सहकारी समीतियों के नियंतन और प्रबंदन की जो बात है वेक्खी गई थी नेक्स हम देखते है आर्टिकल 46 यह क्या कहता है राज समाज के कमजोर वर्ग विशेशकर अनोसोचे जातियों और अनकमजोर वर्गों के लिए सेक्षिक और आर्थिक हितों को बढ़ावा देगा सेक्षिक और आर्थिक जो इनके हित हैं उसको बढ़ावा देगा यह आर्टिकल 46 तो गादी जी क्या कहते है कि अगर आपको अपनी सिक्षा पर कभी घमंड आ जाए अंतियोदाई की बात करते हैं कि आप समाज के अंतिम शोर पर खड़े जो व्यक्ति उसको देखो कि उसक सब्सक्राइब करते हैं कि गादीवादी सिधानतों के आधार पर यह जो अब मुझे लगता है कि आप सारी चीजों को कनेक्ट करकर के इससे तो आप एक अच्छा कासा 200 शब्दों का एक आंसर लिख सकते हो है ना कलो आगे देखे 47 47 कहता है कि सारजनिक स्वास्त में सुध करकéner में है सारता की लिए और यहां पर नशीली दवाओं की जब हम बात करेंगे तो शराब बंदी गांदे जी जो है जिक है शराब और नशेन सब के खिलाफ थे तो शराब बंदी की जो बात है यहां पर भी आजाती है वो समाज के लिए शराब ना कीबल किसी एक पर्टि कर रहा है बलकि ऐसा नहीं है उसके घर में चाहे आप देखें तो आर्थिक समस्याइं होती है यह लड़ाई जगड़ों का होना है उससे समाज पर प्रभाव पड़ता है तो यह सारी जो चीज़े है तो एक दर से सारजनिक स्वास्त में सुधार के लिए अगर सरकार के द्व और के डिशी ओको पालना उनकी नसलों में सुधार करना है इना तो यह आपका अर्टिकल 48 से सब्सक्राइब देते हैं तो गाधी जी बाखी सत्तर और आहिंस्ता आप चल रहे है तो यहां पर वध करना और वह भी पशुवों का वध है ना तो यहां पर देखो कि लगाने के लिए कई कारून बनाए गए तो यह आपका गांधिवादी सिंधान्त हो गया क्लियर हुआ गांधिवादी सिंधान्त हो गया समाजवादी सिंधान्त हो गया ठीक है रिविजन करते रहना बच्छों अब देखो उधार और बौधिक सिंधान्तों की हम बात करते है liberal and intellectual principles ठीक है तो अभी तक हमने देख ले कि समाजबाद मतलब सावाजे कार्थिक नहाँ लोग कर लड़ की बात करेगा आपके socialist हो गए गांधिवादी मतलब गांधिजी की विचारों की बात करेंगे तो यहाँ पर ही आपके हो गए अब आगे देखो next जब हम देखेंगे कि liberal and intellectual जो बधिकता को एक तरीके से बढ़ावा देदे ठीक है जो उदारवादी ता की जो विचार हो उसको रखे है तोड़ सा liberal हो जाए उदारवादी विचार था रहा अब देखो जैसे की बच्चों अच्छा इसके पहले आर्टिकल्स लिख लो इसके आर्टिकल्स कौन-कौन से है सबसे पहले आर्टिकल 44 आर्टिकल 45 48 49 50 and 51 अब देखो ये कुछ ऐसे आर्टिकल है जो कि क्या कर रहा है liberal principles पर आधारे थे या फिर intellectual है कुछ जादा ही सोच पर निर्भर है थोड़े से बहुत धिकतावादी है जैसे कि हम आर्टिकल 24 की बात करें ठीके तो ये क्या कर रहा है ये समान नागरिक सहता की बात करता है ये समान नागरिक सहता की बात करता है तो क्या भारत में कोई ऐसा राज्य है जिसने समान नागरिक सहता को approximately इसका मतलब होता है बच्चों कि अगर हम personal law की बात करें अब जिसके माली मुस्लिमों के लिए उनका लग से law है हिंदूों के लग से law है या तो सभी के लिए एक तरीकी से समान नागरिक सहता को समान जो civil laws है उसको Uniform Civil Code कहा जाता है ठीक है तो यह अभी तो बहुत मुद्दद छड़ा था कि क्या जो Uniform Civil Code है इसको लागू किया जाए या फिर नहीं Uniform Civil Code क्या है Uniform Civil Code यह आपके मेंस के लिए भी Uniform Civil Code यह बस यही मुद्दे तो चलते हैं आप देखेंगे Government में तो क्या Uniform Civil Code जो है वह आगू करना याद रखना कि एवल एक मात्रच जहां पर जादाता समय में पुर्तुगालियों का साशन ता कहते हैं सबसे पहले उन्होंने कबजे मिली और सबसे लास्ट में गया ना शायद पैसट चौसट के आसपास आप देखेंगे तो यहां पर दे जाना उन महिलाओं को भी अपने भरन पोशन का धिकार दिया जाना एक तरीके से समान नागरिक सहेता का इक प्रसार था तो क्या Uniform Civil Code जो है वह लागू करने चाहिए या फिर नहीं आपर नहीं आपर नहीं आपर नहीं आपर नहीं तरीकल 44 तो यह एक तरीके से कुझ जाद देख भाल और सिक्षा प्रदान करना आपको पता है कि पहले आपकल 45 में कुछ और लिखा हुआ था पहले जो है आपकल 45 में बच्चों कुछ और लिखा हुआ था ठीके और याद रखो कि यहां पर लिखा था एक 86 वा सम्मिधान संशोदन हुआ था और इसकी विश्यवस् सम्मिधान संशोदन में आटिकल 45 में जो पहले लिखा हुआ था ना उसको उठा के फंडमेंटल राइट में शामिल कर दिया तो इसमें अलग से कुछ शामिली किया गया था इसमें बस इसकी विश्यवस्तू जो है वह बदल दिया थी 86 वा सम्मिधान संशोदन में अनुच 45 की विश्यवस्तू को बदल दिया गया था कि जो विश्य वस्तू है इसको बदला गया ठीक है ए ए तो पहले लिखा हुआ था बच्चों जानते ने क्या लिखा हुआ था पहले था कि जो प्रात्मिक सिक्षा पाने का अधिकार है वो सभी को होगा तो फिर क्या किया कि प्रात्मिक सिक्षाग में 6-14 वर्ष तक के जो बच्चे थे उनको निशुल को अनिवारे सिक्षा का प्राबदान आपके आर्टिकल 21-A में शामिल कर दिया और उसको fundamental right बना दी वो यहीं से उठाया था अलग से नहीं कुछ था वो DPSP में ही था प्राबदान संचोधन के द्वारा क्या किया कि देगो कुछ सम्विधान संचोधन कैसे उए जिसके ज़रुरत नहीं थी तो सम्विधान संचोधन की माध्यम से लेकिन किया गया था क्योंकि वह fundamental right से संबन्दित होने वाला था ते अर्टिकल 21-A में जो विशेवस्तू डा तो वहां पर primary education की बात की प्रात्मिक सिक्षा का जो अधिकार है 6-14 वर्ष जब उम्र ही उसमें रखी गई 18-25 वर्ष है तीस वर्ष थोड़ी रखी गई 6-14 वर्ष तक का जो अधिकार है सिक्षा पाधिक अधिकार है तो यह आपका मौलिक अधिकार बनाएगा 86 अमिडमे करेगा प्रारंभिक बाल लवस्था की जुदिक भाले सरकार करेगा अर्टिकल 45 अब देखो आर्टिकल 48 अर्टिकल 48 में क्रशी और पशुपालन को विज्ञानिक आधार पर संगशित करने की बात आप चुकि विज्ञानिक की बात होगी तो आपका इंटेलेक्चुल सो ज करना आप तुरहंत आर्टिकल 47, sorry 48 A को लिखके आ घौए अच्छा ये देखो कि आपका जो 48A है, क्या ये पहले से था या फिर बाद में जोड़ा गया, आर्टिकल 48A आपका बाद में जोड़ा गया, ठीके, बाद में कब, आपका जो 42 वा समविधान संशोधन था उसके माध्यम से, समाई के साथ जब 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 जाती है, इसको भी शामिल कर लेते, इसको भी शामि आपका बाद में जोड़ा, आर्टिकल 49, राज की कलात्मक और एतिहासिक महत्वे की प्रत्यक इस्मारक की इस्थान की रक्षा करना, तो अगर हमें प्रत्यक इस्मारक की रक्षा करना है, सारवजनिक जो संपत्ति उसकी अगर हम रक्षा करेंगे, हम आगे फर्णमेंटल जब duties की बात करेंगे, उसमें भी बात कही गई है, लेकिन यहाँ पर भी जो बात है, यह कही गई है, कि प्रत्य कि स्मारक की रक्षा करना, हैना, राज का एक तरीके से, राज यह काम करेगा, अर्टिकल 50 क्या कहता, आप देखो, UPSC न अर्टिकल 50 और 51 दोनों पूश लिए तो basically जब हम यहाँ पर suppression की बात करते हैं, अगर हम देखें कि प्रत्यक करन का जो सिधान्त है, प्रत्यक करन की बात कहाँ पर की गई है, तो आपका आर्टिकल 50 यह बात करता है, मतलब DPSP में यह बात की गई, इसके अलावा आर्टिकल 51, आप देखो, आर्टिकल 51, UPSC के द इप्टारे के लिए मद्यस्ता को प्रोसाहान देना, अंतरास्ति यह शांती और सुरक्षा, हाँ, शांती और सुरक्षा पूछा था, कि शांती और सुरक्षा की जो बात है, यह कहाँ पर की गई है, आर्टिकल 51, अब हम आर्टिकल 51-A पढ़ेंगे, उसमें तो मूल fundamental duties, तो यह थे आपके सारे, अब हम कुछ questions देखते हैं, देखो, इस question को देखो, भारत के समविधान में निमने में से किस प्रावधान का सिक्षा पर प्रभाव पढ़ता है, किस प्रावधान का सिक्षा पर प्रभाव पढ़ता है, क्या DPSP में बात की गई है, आर्टिकल 45 किस में सिक्षा पर प्रभाव पढ़ता है, यह question पूछा गया, 2012 में जो question पूछा गया, भारत के सम्विधान में प्राथी स्ठापित, राज के नीती के निदेशक सिध्धानतों के तहत निमने प्रावधानों पर विचार कीजे, भारत के नागरिकों के लिए एक समान सांस्कितिक अवसर सुनिष्चित करना, तो क्या अब तक हमने ये तीनों बाते की हैं, बिल्कुल की है, 1, 2 and 3, ठीके, ये साल लेकिन हमने ये तो अभी तक पढ़ाई नहीं, उचे दवकाश की बात और सांस्कितिक अवसर की तो अब बात ही नहीं की अब तक, यहां पर कौन से गांधिवादी सिधान्त है, कौन कौन से जो है आपके गांधिवादी सिधान्त है, तो आपका देखो गांधिवादी सिधान्त में आपका आर्टिकल 40, आर्टिकल 43, आर्टिकल 43, आर्टिकल 43, आर्टिकल 43, आर्टिकल 46, 47 and आपका आर्टिकल 48, तो ये सारे जो आर्टिकल्स है अनुच्छेद है ये आपका गाधिवादी सिधात में आएंगे चीके तो देखो तबान नागरिक सहेता यूनिफॉर्म सिविल कोड ये तो आपका सीधा जाधा सोचने वाली बात है तो कहां पर चलेगे आपके बहुत धिक वाले में है ना इंटेलेक्चुल वाले में तो ग्राम पंचायते और आपका कुटी उद्योग तो दो और तीन इसका अंसर होगा आगया समझ में तो हमने जो पड़ा उससे कुशिन सॉल्व हो गया ना चलो समझ में आए तो बता देना इसको आगे दिखो कुशिन अंतरास्टिय शांती और सुरक्षा को पर DPSP तो यह तो आपसे आर्टिकल तो पूछे रही था लेकिन आपसे नीती की निदेशक तत्व है न सीधा पूछ लिया आया समझ में आप देखो एक और कुश्चन है राज्य के नीती की निदेशक सिद्धानतों के संबद में निम्ने पर विचार कीजे यह सिद्धान प्रावधान किसी भी नियालय के द्वारा प्रवर्तनिय नहीं है तो हमने क्या पड़ा था इसको कि इनकी जो प्रकृती है क्या समझाता हमने कि इनकी जो प्रकृती है वह कैसी है गैर नियायोचित है और गैर नियायोचित का मतलब क्या है इसका मतलब है कि आप नियालय मे लागू कराने के लिए नहीं जा सकते नहीं जा सकते और दूसरा क्या था कि इसके लिए सरकार बादकारी भी नहीं है तो प्रवर्तिने नहीं है अगर प्रवर्तिनी यह है लिखा होता तब परिशानी की बात होगी अभी तो कोई परिशानी यह नहीं है तो कौन से सही है पू देखते हैं मुझे नहीं लगता बच्चों कि ऐसा कोई भी कुश्चन होगा अब जो आप से पीवाई क्यू में आया होगा जो डिटेल अब तक हम ने पड़ी वो अपने आप में सफीशेंट एंड कम्प्लीट है पुरुष और महिला दोनों के लिए समान काम के लिए समान वेतन उद्योगों में प्रबंधन में शमेकों की भागेदारी काम सिक्षा सारजनिक सायता जाभी वह इसको कंप्लीट करवा देती हो फिर आप अपने आप इसको पढ़ लेंगे ठीक है चलो आगे देखो भारत के समविधान के संदर्व में राज नीती के निर्देशक सिधान पर सीमाय बनाते हैं क्या सीमाय बनाते हैं विधाई और कारेकारी साथ पर क्या सीमाय बनाते हैं DPSP सीमाय बना रहा है या फिर फंडमेंटल राइट सीमाय बना रहा है तो यह जो है वे अपनी प्रकृति में नकारात्मक है बचो जब कि हम जब DPSP की बात करेंगे तो जो DPSP है यह तो आपके positive है इसकी जो प्रकृति है वे क्या है positive वेरे भाई कुछ करने के लिए कहते हैं सीमाई किसी पर नहीं बना रही है तो कौन सा सही है कोई भी सही नहीं है स्वाल वो रहा जो अब तक हमने पढ़ा उससे 17 का कुश्यन था चलो आओ एक कुश्यन और देखते है 20 का कुश्यन देखते है 20 में जो कुश्यन पूछा गया था बहुत कुश्यन आते हैं ध्यान ड़कर DPSP, Fundamental Rights, रास्टपती ये कुछ ऐसे टॉपिक से बहुत कुश्यन आते हैं प्रस्तावना भारत के सब्धान के भाग चार में नहित प्राबधानों के संदर्फ में कौन से कथन सही है त्री स्टेट्मेंट है बच्चों फर्स्ट है कि न्याले के द्वारा प्रवर्तिनिये होंगे लो अभी हमने जिस्ट पढ़ा था उस बात को तो आप क्या इन दोनों को काट सकते हो बिल्कुल सही आओ बस हमें यह टेस्ट करना है तीसरे और दूसरे में ठीके किस्ती भी न्याले के द्वारा प्रवर्तिनिये नहीं होंगे यह बात तो बिल्कुल सही है ना ही Supreme Court ना ही High Court या कोई और Subordinate Court इस भाग में निर्धारे सिध्धान राज के द्वारा कारून बनाने को प्रभावित करने के लिए हाँ हाँ ये बात उसे DPSP का तो मतलब यही है ना कि राज अपनी जब नीतिया बनाएगा तब इसको ध्यान में रखेगा आंसर क्या होगा इसका फस्तु रॉम था ना तो अप्शन नंबर D इसका अंसर होगा आया समझ में आगे देखो 2020 में कुश्यन पूछा कि न्याय पालिका को कारे पालिका से अलग करने की जो बात है सेप्रेशन की जो बात है तो कहां पर हमें प्रतक करन देखा था इसने दिया था प्रतक करन मॉन्टस क्यों ने प्रतक करन का मतलब क्या है इसका मतलब है कि जब हम सरकार के अंगों की बात करते हैं जैसे कि न्याय पालिका जिसका काम है नियाय करना, रूल ओफ लॉकों लागू करना, विधाईका जिसका काम है विधान बनाना, रूल्स बनाना, रूल्स मेकिंग करना, विधाईका, लजिस्लेटिफ हैना लजिस्लेटिफ, जुडिश्री और आपका structures field, कारेपालीका, कारेपालिका लेकिन याद रखो अब एक और कुश्चन में आपसे थोड़ा सा मोडिफाई करके आपसे पूछ लेती हूँ मालो यह पिश्चन आ गया कि सरकार के इन तीनू अंगों में से किन दू अंगों के प्रथक करन की बात है वह इसमें की गई है वह नीती के निदेशक सिध्धानतों में की गई है तो आपका आर्टीकल 50 है और उच्छित पचास ही तो है जो की प्रथक करन की बात करता है नियानमेवा समविधान संचोधन मेंने कई बार पढ़ाया जो आपका नेशनल आप देखेगे कि जुडिश्य ने जो अपॉइंटमेंट जो कमीशन बना था तो रास्टी नया एक नुक्ति आयोग को आज समविधान एक करार दिया था सुप्रीम कोट के वायार थिंग 2015 के मतली देखंपास तो यहां पर देखो कि DPSP में जो यह बात वह की कि गई है कि ने आयपालिका को कर पालिका से अलग करने का जो आदेश से वह दिया गया है तो यह DPSP में दिया गया, देखो, बहुत जादा यह डीप नहीं पूछा गया, कि किस अनुछेद में दिया गया है, यहां से भी कुछण जो है, पूछे जाते हैं, वैसे अगर हम वल्ड लेवल पर देखें, तो प्रतक करण का सिद्धान किस ने दिया था, मॉन्टेस क्यों है, है ना, चलो, बाते सम्विधान के ताहिए, धन का संकेंदर्ण, अब देखो बच्चो, 2021 में भी सेम कुछिशन पूछा, धन का संकेंदर्ण किस में है, आर्टिकल फिर नहीं पूछा, आप से पूछ दिया, बनने प्रिष्ट, confidence आया, थोड़ा सा, कि DPSP पढ़ लिया, तो questions solve हो गए, यही questions आया है, बच्चो, अब तक देखो, आप से सारे जो प्रश्ण है, वै आप से एक घंटी की class में बनने लगे, कुछ और points जो है, मैं आपको बता देती हूँ, ठीके, तो यह तो हमने देखे, अब तक सारे articles हमने देख लिए, है ना, समाजवादी, गादी, आप चाहे तो पूरा 36 से लेके 51 तक जो लिखा हुआ है, वैसे याद कर लो, लेकिन बीच-बीच में आपको फिर याद करने ही पड़ेगा कि किसको समाजवादी, किसको गादीवादी और किसको आपको दारवादी, अब बहुत धिक कहते हैं, अब एक और important point बचो, कि आखिर इसमें संशोधन जो है, वैं कब-कब किये गए, ठीके, DPSP में क्या संशोधन हुए है, तो definitely हुए है, DPSP यानि राज की नीति की निदेशक तत्व, इसमें संशोधनों के द्वारा, संशोधन के द्वारा, जो प्रावधान जोडे गए, उसको पड़ते हैं, संशोधन द्वारा, जो प्रावधान जोडे गए, ठीके, चला, तो सबसे पहले तो हम ले लेते हैं, 40 सेकंड, आपका जो 42 वारा संविधान संशोधन था, 42 संविधान संशोधन, और देखो ये जो संशोधन है, याद रखना, कि इसमें आपके चार जो आर्टिकल से एक तरह से जोडे गए थे, एक तो हम देखेंगे, अनुच्छे 39 में कुछ प्रावधान जोड़ा गया था, 39, 39A, जो अनुच्छे इसमें जोड़े गए थे, 39, आगे विश्यवस्तू भी लिखना है न, 39A, 43A, और आपका 48A, ये चार जो प्रावधान है, 42nd Amendment के द्वारा जोड़े गए थे, ठीके, तो देखो आपका आर्टिकल जो 39 है, वैं क्या कहता है, ये बच्चों के लिए स्वास्त की बात करता है, बच्चों के लिए जो स्वास्त है उसके अवसर ये राज़ प्रदान करेगा ऐसा आर्टिकल 39 में कहा गया आर्टिकल 39 ए कहता है कि गरीबों के लिए मुफ्त कानूनी सहायता होगी जो गरीब है जिसको जिसके पास पैसा है उसको तो नयाई मिल जाएगा पर जो गरीब है वकीलों की फीज जब इतनी महंगी हो गई तो आपको लगता है कि गरीबों को नयाई मिलेगा या फिर उन्ने कल्सल्टेशन मिल पाएगा तो इसके लिए गरीबों के लिए मुफ्त कानूनी सहायता बहुत सारी ऐसी हेलप लाइन सरकारी वकील जो है वे नियुक्त किये गए है ना तो गरीबों के लिए मुफ्त कानूनी सहायता जो free legal advice की बात की गई है आर्टिकल 43 ये question भी पूछा गया है ना इसमें क्या था जो उद्योग है ना उद्योग की प्रबंधन में मजदूरों की भागीदारी उद्योग में जो नीतिया बनेगी उद्योग के प्रबंधन में भागीदारी स्टमेकों की भागीदारी और 48A कहता है पर्यावरण पर्यावरन की रक्षा की बात करता है और T8A पर्यावरन की जो रक्षा है इसकी बात करता है जंगल और वनजीव की रक्षा की बात करता है जंगल की बात करेगा और जो वनजीव है ना इनकी सनरक्षन का प्रावधान करेगा तो ये आपका क्या हो गया? आपका हो गया 42 वा सम्मिधान संशोधन, इसके माध्यम से इतनी जो अनुच्छेद हैं वे जोड़े गए, अब हम चलते हैं, सेकंड आर्टिकल की तरफ, सेकंड जो आपका सम्मिधान संशोधन हुआ, और इसमें आपका 44 वा सम्मिधान संशोधन है, कौन सा है आपका 44 वा सम समिधान संशूधन से आप सभी को संपत्ति का दिकार तो याधी होगा तो देखो बच्चो इसमें आपका 1978 में हुआ था और इसमें आर्टिकल 38 में एक प्राब्धान जोड़ा गया था 1978 की बात है और इसमें आपका जो आर्टिकल जोड़ा गया था आर्टिकल 38 में एक प्राब्धान जोड़ा गया था ठीके और इस प्राब्धान में कहा गया था कि आई अवसर और प्रतिस्था की जो आसमानता है उसको कम किया जाएगा तो यहाँ पर आसमानता को कम, inequality उसको कम करने की बात की गई आसमानता को कम करने का जो प्रयास है ठीके आसमानता को कम करना इसमें शामिल है आई प्रतिस्था और अवसर की आर्टिकल 14 में भी कुछ कहा गया नहीं इसके बारे में आई प्रतिस्था और अवसर प्रियर इसकी आसमानता को कम करना यह आपका 44 समविधान संशोधन है हो गया 42 बस सम्विधान संशोधन हो गया अब नेक्स्ट है आपका 86 86 सम्विधान संशोधन जो इसके पहले भी मैं आपको बदा चुकी हूँ इसमें कुछ जोड़ा ने गया बस विशय वस्तू को बदला गया है आसीवा सम्विधान संशोधन और इसमें जो नुच्छित 45 था नुच्छित 45 की विशय वस्तू को बदला गया तो विशय वस्तू को बदला गया ये DPSP का मैटर हो गया और जो प्रात्मिक सिक्षा को fundamental right बना दिया गया ये आपका article 21A में जो शामिल किया गया कि सिक्षा को मौलिक अधिकार बना दिया गया वो 86 वा सम्विधान संशोधन ही था ठीके तो प्रात्मिक सिक्षा प्रात्मिक जो शिक्षा है लिखी देती हूं इसमें प्रात्मिक सिक्षा का अधिकार प्रात्मिक सिक्षा का जो अधिकार है ये आपके fundamental right में शामिल किया गया मौलिक अधिकारों में शामिल किया गया ठीके तो article 45 से जो इसकी विशेवस्तू है वैशेंज होई और ऐसा हुआ 86 वा सम्विधान संचोधन के द्वारा 2002 में और अब चौथा है आपका फोर्थ है 97 सम्विधान संचोधन 97 वा सम्विधान संचोधन और इसमें बात की गई सहकारी समीतियों की ठीके इसमें सहकारी समीतियां जो है उनको प्रबंधन और बाकी सुच्वायत है उन समी की जो अधिकार है उसको बढ़ाने की बात की गई तो ये था कि कब कब सम्विधान संशोधन हुआ 42, 44, 97 और 86 क्लियर है इतना 97 अच्छा ये तो देख लो इसमें आर्टिकल 43B आर्टिकल जो 43B है ये जोडा गया 97 सम्विधान संशोधन के द्वारा अब याद रहेगा आप सभी को चलिये अच्छी बात है very good अच्छा ये दिखो कि बच्चो समय समय पर हमने fundamental right और जो आपका DPSP है इसके बीच में जो एक अंतर है अंतर को हमने देख लिया लेकिन अब हम बात करेंगे कि कुछ बीच-बीच में ऐसे विवाद उत्पन हुए न कि fundamental right और DPSP में एक तरीके से जो संघर्ष है वे हुआ जिसने कि चंपकम दोराय राजन बनाम मदरास राजजवाद हुआ था 1951 में, गोलक नाद बनाम पंजाब राजवाद हुआ था 1967 में, केश्वारंद भारती बाद हुआ था 1973 में और मिनर्वा मिल बना भारत संघवाद हुआ था 1980 में तो एक पहला कुश्चन तो यही हो गया कि ऐसा कौन सा जो बाद है मौलेक अधिकार और DPSP के बीच में जो संघर्ष उसको लेकर हुआ तो बैसिकली यह जो टॉपिक वह आपसे कहए रशाता है कि कभी कभी क्या हुआ कि सुप्रीम कोड के दुआ सुप्रीम कोड अपनी डिसीजन चेंज कर सकती है तो यहा पर देखो कि यह जो तीन-चार ऐसे वाध है यह संबंधित थे इन दोनों से चलो हम इसकी कुछ-कुछ main जो बाते हैं उसको पढ़ते हैं सबसे पस देखो कि जो चंपकम दुराई राजनबाद है जो 1951 में हुआ था बच्चो इसमें क्या किया गया था इसमें कहा गया था कि अगर fundamental right और DPSP के बीच में टक्राव होगा माली जिये कोई ऐसी नीती बन जाए कि जो DPSP जो है और fundamental right है इन दोनों की बीच में किसी तरह से अगर टक्राव उत्पन हो जाए तो ऐसी इस्तिती में जो आपके fundamental right है ये प्रभावी माने जाएंगे ऐसा चंपकम दोराय राजन जुहवाद है 1951 इसमें कहा गया साथी इसमें ये भी कहा गया कि जो DPSP और fundamental right है ये दोनों एक दूसरे के पूरक भी है एक दूसरे के क्या है? पूरक है ठीके? ये बात भी इसमें कही गई चलो, अब second हम देखते हैं कि अगर हम गोलखनात बनाम पंजाब राज की अगर हम बात करें इस मामले में ये कहा गया बच्चो कि fundamental right जो है इसको संसद समाप्त नहीं कर सकती गोलखनात जो मामला था इसमें ये कहा गया कि जो fundamental right है चुकि ये उलंगिनी ये नहीं है है ना आप इसका do not cross वाली लाईने सरकार इसको उलंगन नहीं कर सकती तो fundamental right को जो संसद है वह समाप्त नहीं कर सकती और साथ ही इसमें ये कहा गया कि अगर आपको DPSP को लागू करना है मालो ठीक है कोई ऐसी विदी बना दी DPSP में कोई ऐसी नहीं थी अगर उसको लागू करना है और fundamental right का अगर violation हो रहा है तो ऐसे में DPSP मत ही लागू करो रहरे दो ये बात इसमें कही गई कहा गया कि DPSP लागू करने के लिए DPSP को लागू करने के लिए जो fundamental right है fundamental right में संशोधन नहीं किया जा सकता संशोधन नहीं किया जाएगा ठीक है नहीं याद रखना तो शुरवात में क्या कहा गा थी कर दोनों में टकराव हो तो fundamental right प्रभावी होंगे ये दोनों एक दूसरे के पूरक होंगे ये बात चंपकम दो रायराजन बाद में कहेंगे देखो वाद याद करने टफ है सरल भाशा में बता रहे हूँ चुपचाप याद कर लो ये फैक्ट लेके गोलकनात में कहा गया कि fundamental right को चुकि संसस समाप्त नहीं कर सकती और इसी वज़े से DPSP लागू करने के लिए fundamental right जो है स्वसंशोधन नहीं किया जा सकता अब हम बात करेंगे केश्मरन की ठीक है देखो ये जो वाद था बचो मिनर्वा मिल्स ठीक है थोड़ा सा मिनर्वा मिल्स की बात करते है fundamental right तो देखो हम सभी को पता है कि ये आपके मूल धाचे से संबन्दित है कि संसत जो है कोई भी ऐसा जो प्रावधान है वै नहीं कर सकती जो की आपका जो मूल धाचा है इसको प्रभावित करेगा ठीक है ये केश्वा दिन्द भारती बात से संबन्दित था मिनर्वा मिल्वा जो की 1980 में आया बना भारत संख मामला इसमें ये कहा गया कि जो DPSP है न DPSP को Fundamental Rights के अधीन माना गया Fundamental Rights के क्या माना गया अधीन माना गया के अधीन माना गया और साथ इसमें ये कहा गया कि जो Fundamental Rights है और जो DPSP हैं इन दोनों में एक तरीके से एक जो संतुलन है वो रखने का प्रयास करना है क्लियर है अच्छे इसके लावद देखो दो तीन सम्विधान संचोधन भी है 24 वा सम्विधान संचोधन हुआ 24 वा जो सम्विधान संचोधन हुआ इसमें ये कहा कि जो समाजवादी सिधान्त है समाजवादी जो सिधान्त है समाजवादी जो DPSP है इसे लागू करने के लिए इसे लागू करने वाली जो विधी है समानता के आधार पर आप चुनोती नहीं दे सकते अगर मालीजे आपने समाजवात को लागू करने के लिए कोई ऐसी नीती बना दी जो कि किसी fundamental light और fundamental light especially समानता को जो अधिकार है उसका उलंगन करते तो आप उसको चुनोती नहीं दे सकते तो समतावादी DPSP और नीती को अगर आपने ऐसी कोई नीती बनाई है तो आप fundamental light में जो समानता है ना समानता के आधार पर आप चुनोती नहीं देंगे माली जै आप कह रहे हैं कि for example आपने नीती बनाई कि जो बुजर्ग है उनके लिए कोई special जो सुविदायवे दी जाएगी आप कहें नहीं यह तो समानता के खिलाफ है तो जब भी कोई नीतिया समाजवादी सिध्धान को जाएगी 25 वा सम्मिधान संचोधन ऐसे प्रावधान करता है जिसमें यह कहा गया कि इसको fundamental right समानता के जो अधिकार है ना इसका उलंगन नहीं माना जाएगा और नाहीं इसे नियालाई में चुनोती दी जाएगी समानता के अधिकार का उलंगन नहीं माना जाएगा समझें नहीं माना जाएगा, आप यह नहीं कह सकते हैं कि आप जो समाजवाद नीति अगर लागू कर रहे हो, समाज के लिए कल्याड कर रहे हो, किसी बुजरुग का, किसी महिला है फिर बच्चों के लिए प्राद्धान करें नहीं आप तो समान्ता की बात करो, आप पचास साल या 40 40 साल का जो व्यक्ति उसको भी वही संरक्षर दो जो कि आप एक बच्चे को दे रहे, पॉसिबिल लहीं है, तो ऐसे में समाजवाद और जो समानता है, इनको क्या किया जाएगा, इनको क्या किया जाएगा, एक दूसरे के पूरक आप समझ सकते हो, लेकिर आप सोचो कि इन दो अच्छा याद रखना बच्चो कि यह जो है न आपका 25 सम्विधान संचोधन, यह आपका 24 सम्विधान संचोधन है, यह आपका संबंदित है, कि जो संसद है, वह fundamental right को कम कर सकती है, समाप्त कर सकती है, ठीक है? कि इतनी ही बात लिखी है, 24 सम्विधान संचोधन में, और यह जो दोनों बाते हैं, समानता की और समाजवादी जो है, वह contradictory नहीं माने जाएंगे, और इस आधार पर नियालाई में चनौती नहीं दी जाएगी, यह आपका 25 सम्विधान संचोधन है, प्लीज इसको करेक्ट कर लेना, तो यह आपके कुछ बात हो गए, अब हम आगे देखेंगे बच्चो, कि आखिर कब-कब ऐसी नीतिया बनाए गई, जब-डी-पी-एस-पी का जो कारेन वेन है, वह किया गया, कुछ ऐसे अधीरियम और संचोधन, यह आपके मेंस का भी एक विशाय हो सकते है, त तो यह पंचायतों की बात करता है, ग्राम पंचायते होंगी है ना, तो यहाँ पर पंचायतों को समवैधानिक दरजा दिया गया, पहले समवैधानिक दरजा नहीं था ना, तो तेहतर वा समवैधान संचोधन पंचायतों को समवैधानिक दरजा देता है, इसको रिकोगना इस किया गया और यह बात किसमे की गई आर्टीकल 40 में तो आर्टीकल 40 में जो पहले से लिखा हुआ था DPSP यह गांधिवाधी सिद्धान्त हैं पर इस गांधिवाधी सिद्धान्त का कार्याण वैन हुआ नहीं हुआ बिलकुल हुआ है ना तो तेहतर्व सम्विधान सचोध किसका कारण वयन है आटिकल 14 का क्रियान वयन है ठीक है कि अलावा देखो कि सटरकार के द्वारा को नियोनितम जो आपका मिनिममम स्टमां एक वाला है जो अधिनियम है त हम जब लेंट रिफॉर्म्स की बात करेंगे भूमी सुधार की बात करेंगे जमीदारी उन्मूलन की बात करेंगे तो सरकार के द्वारा जो जमीदारी उन्मूलन और ये सारी जो नीतिया बनाए गए कही नहीं कहीं डीपेस पी कोई तो सपोर्ट कर रही थी इसके अलावा देखो चाहे आपको जो भी योजना याद आ रही हूं बज़र्गों के लिए हैं या फिर समाज के कमजोर वर्ग के लिए हैं वो सारी चीजें इसके अलावा बहुत सारे ऐसे राज्य जो की पशुवद स्पेशलिक गाय एड जो जाएगा वित का एक कहीं पर केंदी करण जो सेंट्रलाइजेशन है वह ना हो पाए इसके लिए राज्य काम करेगा तो हम देखते हैं कि 1969 में 1969 में जो 14 बड़े बैंक थे उस वक्त 14 जो बैंक थे 14 बैंकों का राश्टी करण कर दिया गया था ठीक है तो यह राश्टी करण करना लोगों की संपत्ती की सुरक्षा करना और सारी चीज़े तो 1969 में जो यह काम हुआ था यह भी DPSP का था इसके अलावा देखो यह चार हो गया पाचवा हम देखेंगे गरीबों के लिए निशुलक सहायता यह बाट DPSP में की गई है न कि जो गरीब है गरीबों को कानूनी सहायता कानूनी जरूर लिख लेना वना समझ में नहीं आया किस सहायता की बात की जा रही है तो फ्री एंड जो यह लेगल एडवाइज है विदिक सेवा प्राधिकरण अधीनियम 1987 इसी का ही कारेंवेन था 1987 में नालसा की जो बात होती है वो भी इससे संबंदित है विदिक सेवा प्राधिकरण अधीनियम ठीक है यह भी इसका कारेंवेन है इसके अलावा बड़ा सब पीछे चले जाए 1955 की बात कर ले तो आपका जो सिविल अधीकार संद्रक्षन अधीनियम है इससे पहले आजश प्रष्षरिता अधीनियम समझा जाता था कहा जाता था सिविल अधीकार संद्रक्षन अधीनियम जिन बच्चोंने MPPSC कभी दिया होगा उसका सलेबश दिया होगा उन्हें पता होगा क्यों कि पेर strengths स्यामिल आप इसको इसको उटा गया है इसके अलावे देखो, recently आपको कोई इसका एक्जामपल यादा रहा है, recently जो भी आपको लग रहा हो कि समाज के कमजोर वर्गों से समंधिस सरकार ने नेतिया बनाई है, कोई ऐसा recently आपको यादा रहा हो, कि आपको 103 वास सम्विधान संशुदन यादा रहा है, एक सो तीन बास सम्विधान संशुधन यादा रहा है जो कि आपका इकोनोमिक वीकर सेक्षन आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग है सवर्ण वर्ग है इसको 10 प्रतिशत आरक्षण का जो प्रामधान दिया गया है ठीक है तो यह जो सिक्षा और रोजगार में आरक्षण की जो बात है यह लेटेस्ट आपका DPSP का एक और जो कारेंवयन है वह बताता है इसके अलावा चाहे स्वास्तकेंद्रो की स्थापना हो चाहे शराब बंदी के उलेकर जो काफी सारे ऐसे कानून है तो वह सारे चीज़े आपके DPSP का जो कारेंवयन है उन्हें ही तो दिखात DPSP के बीच के संगर्ष देखे DPSP संशोधन के द्वारा कौन-कौन से प्राधान जोड़े गए इसकी हमने बात की अच्छा आपके एक छोटा सा टॉपिक और रह गया है जो मैं आपको बता देती हूं जिससे कि अगर हम इसकी आलोचना की बात करें उपयोगीता की बात कर पहाँ थोड़ा सा लिखना पॉच-पॉच हो जाएगा तो अगर हम DPSP की आलोचना देखो जरूरी नहीं है मेंस के लिए जरूरी है लेकिन पीटी में भी ऐसे जो कुशन से पूछे जाते हैं DPSP की आलोचना की अगर हम बात करें तो इसमें कुछ आधार हैं इसके फॉर क्या है कोई कानूनी शक्ति इसके पास नहीं है कोई कानूनी शक्ति नहीं है आप इसको लागू नहीं करा सकते तो ऐसे में देने का जो है कोई मतलब नहीं था गैर नयोचित प्रक्रति के हैं और ऐसे में केटी शाह के द्वारा इसकी आलोचना की जाती है और केटी शाह कह एक चेक है इसका भुकतान बैंक के संसाधनों पर निरभर करता है, मतलब ऐसे अधिकार है कि जब ऐसे अधिकार आपको इसमें दिये गा है कि जब सरकार या जब राज्ज इतना संपन्न होगा, राज्ज के पास वो संसाधन होगे में तब ही तो आपको देगा, अगर उसके ब्सवकील ही ऐसे नहीं है जो अलेबल ही नहीं तो वह कैसे गडिंब को दिशाइ ते सकता है तो यहां पर केटी शाय जो है क्या कड़ी एक चैक स कड़िव करते हैं आएसा चेक जो बैंक के की ऐसा चैक पीटी में कुष्टन आजा ग किसने यह कहा ऐसा जिसका भुकतान बैंक के संसाधनों की शमता पर निर्भर करता है बैंक के संसाधनों की शमता पर निर्भर है ठीके? ये इनोनेस की आलोशना कर दी इसके अलाव हमने देखा कि इसकी जो प्रक्रती है वैं कैसी है? गैन नायोचित है ये किवल नैतिक है मानो तो ठीक है ना मानो तो ठीक है मानो तो ठीक है ना मानो तो ठीक है इसका कोई बहुत जादा जो व्यवस्थित है तरीका है नहीं तो ऐसे में अगला है, इसमें कहा जाता है कि एक तरह से तरकिहीन ववस्था है इसमें, तरकिहीन है, ववस्थित नहीं है और इसका जो वर्गी करण किया गया ना वो भी सही नहीं किया, जो इसका वर्गी करण है, वर्गी करण भी ववस्थित नहीं है, कभी आपने कह दिये समाजवादी है कहीं आपने कह दिया गादीवादी है तो ये वर्गी करण भी है वह कैसा है व्यवस्थित नौटा व्यक्तिगत ये व्यवस्थित नहीं है उचित तरीके से वर्गी करत नहीं किया गया देखो कुछ लोगों के द्वारा ये भी कहा गया बच्चों कि ये एक तरीके से बहुत ही जादा जो है रूड़ी वादी हैं और एक ने तो तुलना की कि जैसे इंग्लेंट में कानून बनाये जाते थे इंग्लेंट में जो निर्देश बनाये जाते थे कि इन बातों को मारो ठीक वैसे ही कारून थे इसलिए एक ने विटिश वैप का भूत कहा विटिश वैप का भूत का खाक इंग्लेंट के दर्शन पर आधारित है बिटिश वेब का भूज जो है इस पार्ट के प्रस्थों में प्रावेश कर गया है यह कह कर भी इसकी जो आलोचता है वह के गई साथ यह भी कहा जाता है कि एक सम्वेधानिक जो टक्राव है वह भी इससे होता है एक और इसकी आलोचना की जाती है सम्वेधारिक टक्राव मालो आपको fundamental right का violation हो रहा है फिर DPSP को कैसे लागू करोगे और हमने इतने सारे बात देखे fundamental right और इनके बीच में ठीके तो ये आपका DPSP के आलोचना हो गया आप इसके अलावा 2-4 point जो हम और देख लेते हैं इसकी ओपियोगीता को लेकर ठीकें इसकी ओपियोगीता और भूमीका के भी चर्चा है थोड़ी सी हम कर लेते हैं ओपियोगीता या भूमीका सबसे पस तो देखो कि चुकि ये रास्ट के शाषन के लिए एक मूलभूत है तो ये साफी इंपॉर्टेंट है ये रास्ट के शाषन के लिए मूलभूत है इसलिए इंपॉर्टेंट है रास्ट के शाषन के लिए जरूरी है अनिवार है मूलभूत है ठीक है, नेक्स देखो, एक लोगतांत्रिक देश में लोगों के कल्याड कारी साशन की जरूरत होती है, तो एक लोगतांत्रिक देश में कल्याड कारी सरकार के लिए जरूरी है, कल्याड कारी सरकार के लिए जरूरी है, यह इस क्यों पयोगीता है, ठीक है, और देखो और भी कुछ इसमें point है, for example, हम देखे कि सम्विधान को जीवन देने के लिए कई ववस्थाय जो है, वैं DPSP में की गई है, कई लोगों ने इसके उपयोगिता में कहा कि यह तो क्रांती है, क्रांती के समान है DPSP, इसके लावा कहा जाता है कि सम्विधान के लक्षियों की प्राप्ती में यह मदद करता है, सम्विधान के जो लक्ष बनाए गए न, सम्विधान के लक्षियों की, लक्षियों की जो प्राप्ती है, वैं DPSP से होती है, इसके अलावा कहा जाता है कि जो प्रस्ताबना में न्याय स्वातंतरता, न्याय समानता, भाईचारा, बंधोत्व, ठीके, ये सब जो बाते की गई है ना, ये सारी बाते DPSP में हैं, न्याय एक समिक्षा की शक्ती में युगदान देता है, इसके अलावा देखो, कि राजने आर्थिक, सामाजिक, कई ऐसे प्रावधान है, राजनेतिक, आर्थिक, और जो सामाजिक लोकतंत्र के लिए बहुत जरूरी है, ऐसी लोकतंत्र की ववस्था के लिए बहुत जरूरी है, तो DPSP में कई ऐसे प्रावधान किये गए, इसके अलावा हम देखेंगे, कि विपक नीतियां बनाई वे गरीबों के लिए नहीं है, इस आधार पर विपक्ष जो है, उसको भी एक आलोचना का जो अधिकार है, वे मिल जाता है, ठीके, तो एक तरीके से सरकार के जो है, पत्प्रदर्शक है, हना हम क्या कह सकते हैं, कि इसकी जो प्योगिता है, वे एक तरह से र लेर, तो आपके ये सारे पॉइंट्स, I hope, friends, cover हो गए होंगे, ये जो आपके सारे पॉइंट्स है, और हमने काफी सारे number of questions देखें, जो कि आपके लिए PT में बहुत जरूरी थे, और I hope कि वो सारे questions आप से आप बन जाएंगे, 12 में, 13 में, 14 में, 15 में, 16, 17, एक बार में, द साथ में ही जल्दी से तैयार हो जाएगा, ठीके, अब हम बात करेंगे मूल कर्तवयों की fundamental duties की बात करेंगे, और इस topic में हम देखते हैं, स्वाडने सिंग समीती की सिफारिशे, मूल कर्तवयों की सूची क्या है, मूल कर्तवयों की विशिष्टाए क्या है, मूल कर्तवयों की आलचना की ददारों पर की जाती है और इसका महत्व क्या है, ठीके, इस आधार पर इसकी जुबाते है, इस जव चर्चा है इस टॉपिक की वह हम करेंगे, चल्लिये, ज्यकर सबसे पहले जब हम अधिकारों के बात करते हैं, तब क्या गादी जी कहते हैं, कि जो व्यक्त की कर्तव्यों की बात करें नाग्रिकों की अधिकारों की बात करें आपको नहीं लिखता कि आपके पर्सनल जीवन में आपके पास उतने ही अधिकार हैं आपके घर में जितने की आप जिम्मेदार हैं तो कहीं न कहीं जब आप जिम्मेदार हैं आपके जो कर्तव्य थे उसके पर देखो कि मूल कर्टव जो है वै क्या है अखेर तो और उसकी जरुरत क्या थी? मूल कर्टव ैक को या दखना बचो कि जो हमारा शुरूवाति जो मूल संभधान था ना उस original constitution में मूल कर्टब नहीं रखे गए थे तो क्या इसकी जरुरत नहीं थे मूल कर्टब आप कुछ बाते इसकी समझते है मूल कर्टब fundamental duties देखो जब बच्चों हम fundamental duties की बात करते हैं सबसे फॉस्स जो important है कि इन्हें मूल सम्विधान में शामिल नहीं किया गया ऐसा क्यों किया गया अब इसको मैं FD रिख दू वह वाला FD मत समझ जाना ठीक है तो मूल कर्टब्यों को मूल सम्विधान में जो हमारा सम्विधान जब शुरू में लागू हुआ था न बचों मूल सम्विधान में fundamental duties को शामिल नहीं किया जगा नहीं दे गई थी शामिल नहीं किया गया था तब क्या इसकी जरूरत नहीं थी क्या इसकी जो हमारे सम्विधान निर्माता है क्या उन्होंने ये समझा नहीं कि हमें जरूरत जो है इसकी होगी तो देखो शुर्वात में ये कहा गया शुर्वात में इसको बहुत जरूरी नहीं समझा गया कि अगर हमने fundamental जो rights उसको शामिल किया है मूल अधिकारों को शामिल किया है तो हमने ये माल लिए कि चलो नागरी के अपनी जो करता है वह अपने आप निभालेंगा उसको लिखने की जरूरत नहीं लेकिन बाद में इसकी जब जरूरत है वह पड़ी और इसको एक समझा शंशोधन के माध्यम से जोड़ दिया गया और यहाँ पर देखो मूल समझा में जब ववस्था नहीं है तो इसको जोड़ा कब गया तो एक समझा शंशोधन होता है जिसको कि हम 42वा समझा शंशोधन कहते है आपको पता है कि 42वा समझा शंशोधन इतना जादा इंपोर्टेंट था और बहुत विवादास्पद भी रहा 42वा समझा शंशोधन के बहुत सारे ऐसे विवादास्पद विशय थे जिसको आगे 44वा जब समझा शंशोधन आया तो उससे बैलन्स कर दिया गया था मतलब 40 सेकंड में जो बहुत सारी चीज़ें की गई थी उसको एक तरह से मिटा दिया गया था तो बच्चो 42 वा समझा शंशोधन इतना जादा महत्यपूर था कि इसको मिनी कॉंस्टूशन भी कहा गया इसको लगू समझा शंशोधन की भी संख्या दी गई तो याद अखना कि शुरुवात में जो ये fundamental duties है ना मूल कर्तव्यों की जो संख्या है वह 10 थी वर्तमान में 11 हैं मूल कर्तव्यों की संख्या 10 थी 10 10 वर्तमान में कितनी हैं 11 हैं 42 में संविधान संशुधन में इसको जोडा तो गया लेकिन ये बताओ कि क्या कोई समीती वगेरा बनी थी जिसकी सिफारिश के आधार पर इसको जोडा गया हो तो definitely बच्चो एक समीती बनी थी जिसे की सरदार स स्वण सिंग समीती कहा जाता है स्वण सिंग समीती बिसिकली है ना सरदार स्वण सिंग समीती के द्वारा ये सिफारिश जो है वह की गई थी कि मूल कर्तव्यों को जो है जोडा जाया और फिर 42 में समिधान संशोधन के द्वारा इसको जोड भी लिया गया था ये मूल कर् कि जब हम देखते हैं, कि जो आपका fundamental right है, देखो, fundamental right क्या है, आपके अधिकार हो गए, व्यक्तियों के rights की बात हो गए इसमें, और जब हमने आगे DPSP की बात की, तो DPSP में जो है, राज्य की कर्तवियों की हमने बात कर ली, लेकिन नागरिकों की कर्तवे कहा गए, हमने दे नागरिक शब इसलिए है बच्चों, क्योंकि याद रखना कि fundamental right में तो हम कह देते हैं, कि विदेशियों को भी जो कुछ अधिकार है, वे दिये गए हैं, लेकिन कर्तव सभी से हम अपिक्षित नहीं रखते हैं, जैसे कि हम कहें कि हमारे घर में सुक्षात्य अनुसाशन ज है, इसमें बताए गए, तो fundamental rights में क्या है, कि व्यक्तियों के अधिकार है, व्यक्ति के अधिकारों की बात की गई, DPSP में राज्य के कर्तवियों की बात की गई, तो नागरिक के जो कर्तव है, fundamental duties इसमें रखे गए, मूल कर्तवियों में रखे गए, ठीके, याद रखना कि 42 वश सम्विधान संचोधन के द्वारा जो ये सरदार सवर्णि सिंग समीती बनी थी 42 वश सम्विधान संचोधन के द्वारा सम्विधान में भाग 4 का जोड़ा गया ठीक है, भाग 4 ए भी लिख सकते हैं या फिर आप ये लिख सकते हैं भाग चार का ठीक है जो भी आपको सूधर लगे तो ये जो है जोड़ा गया इसके अलावा देखो आर्टीकल कौन सा जोड़ा गया 51, 36 से लेके 51 तक तो आपका DPSP था आर्टीकल 51A ठीक है 51A या फिर का या फिर का ठीक है कोई भी तो आर्टीकल 51A या 51 जो का है ये जोड़ा गया प्रारंब में इनकी संख्या जो है वे 10 थी बाद में इनकी जो संख्या है वे 11 हो गई ठीक है साथी देखो बचों कि 1976 में जब इसको जोड़ा गया 1976 में आप 42 सम्विधान संचोधर आपका 1976 है हमने किस देश से प्रेड़ना ली थी तो रूसी सम्विधान से रूस के सम्विधान से प्रेड़ित हो गई या या यूँकि रूस के सम्विधान में ऐसे जो कर्तवियों की बात है वै की गई थी हमने रूस के सम्विधान से लिया अब देखो इसके कुछ विषेश्टाओं की अगर हम लाट करें ये तो हो गए इसके कुछ इंपोर्टन प्रोवीजन्स हम बात करते है अब इसकी कुछ विषेश्टाओंकी और उसके एवल नागरिकों के लिए हैं, विदेशियों के लिए नहीं है, ठीके? याद रहेगा? इसके अलावा देखो, जबकि fundamental right तो यही अंतर है fundamental right और fundamental duties में कि fundamental right जो है वह देशी और विदेशी मतलब नागरिक के लिए और foreigner के लिए दोनों के लिए है लेकर जो fundamental duties है यह foreigner के लिए नहीं है जबकि जो इंडिया का citizen है इसके लिए है ठीके तो ये नागरिकों के लिए हैं, ये बात आपको यादत नहीं, ये हो गए आपके मूल कर्तवियों की कुछ बाते, अब इसकी विशेष्टा है देखें, उसके पहले हम देखते हैं कि आखिर मूल कर्तवियों जिसको हम बार-बार कह रहे हैं, वह आखिर है क्या, चीके, चलो, तो मूल कर्तवियों के एक बार हम पढ़ लेते हैं थोड़ा सा, सबसे पस देखो मूल कर्तवियों की सूची क्या है, तो पहला है कि सम्विधान का पालन करें और उसके आदरशों, संस्थाओं, रास्ट धवज और रास्ट येगान का आदर करें, तो मूल कर्तवे कुछ ऐ पर उसको अपनाना चाहिए ठीक है और कुछ ऐसे बच्छों जिसको की हम नागरिक मूलकरतव कहते हैं कि मतलब हम नागरिक है इस देश के इसलिए हमें अपनाना चाहिए फॉर एक्जामपल हमें अपने रास्ट ध्वज का आदर करना चाहिए जब फिर जब नेशनल अमारा रास्ट गान जब चले तो हमें खड़े हो कि उसको सम्मानने ना चाहिए तो यह एक नागरिक से ही आप कहोगे कि आप एक विदेशी से कहोगे तो यहां पर देखो कुछ नैतिक हैं और कुछ नागरिक हैं स्वदंता के लिए रास्टी आंदलोनों को प्रेडित करने वाले उच्छा दर्शु को हिर्दय में संजोई रखना उनका पालन का ना यह आपका अपना नैतिक थाभी बनती है तो इसको हम नैतिक जादा कहेंगी तेकन्ड वाला जो है इसको हम नैतिक करतवे में रख सकते हैं कि भाई हमारा नैतिक करतवे कि जिस्टे हमें गुलामी से थो हम एक विदेशी से नहीं कह सकते कि वसम्विधान का पालन करे क refund यह एक नागरिक अदिकार सुरी नागरिक टब है थार्ट देखें निते हैं भारत की संप्रबुता एक एक्ता और अखंडता की रक्षा और उसको अक्षुन रखना भारत की एक्ता अखंडता संप्रभूता इन सभी को क्या करना अक्षुन रखना देश की रक्षा करे और आवान किये जाने पर रास्ट की सेवा करे ये भी इसमें शामिल है भारत के सभी लोगों में समरस्ता और समान भातत्व की भावना का निर्मान करना प्रस्तावना में भी लिखा है ला कि बंदुत्व की बात की गए यूपे सिनिकुशर पुझा की बंदुत्व के विकास की बात कहां कहां कही तो प्रस्तावना में की गई है और यहां पर भी क एक तरह से हम नेतिकता कह सकते हैं, यह हम नेतिकता कह सकते हैं, ठीके? अब देखो आपको एक में होमवंग देती हूँ, करना क्या है आपको? कि मालीजे बंधुत शब्द है, तो ये जो बंधुत्वे आप ध्यातत्व को बढ़ाने की बात ही, कहां कहां की गई है for example प्रस्ताबना में की गई है क्या DPSP में ऐसी बात की गई है क्या ये जो बात है में हमारे fundamental duties में की गई है तो अब आपको चाटने है ऐसे शब्द जो कि इन तीनों में दिये गए है ठीक है चलो next है हमारी सामसिक जो संस्कृति है सामासिक संस्कृति इसकी गौरव शाली जो परंपरा है इसके महत्व को समझे और इसका परीरक्षन करें ठीक है तो ये हो गए हमारे आप राकरतिक जो पर्यावरन पर्यावरन की बात अभी आपने ठीक है ने दिप대वी देखी थी और हमने यहाद मूल करतवियों में भी इसकी बात कर रहे हैं ठीक है तो देखो बच्चों के इसमें कहा गया है कि परियावरन जिसके अंतरद वन जील नदी वन जीव आये करना उसका संवर्धन करना और प्राणी मात्रे के लिए दया का भाव रखना ये इसमें शामिल है अब यहीं पर मैं आपको याद दिला देती हूं कि जो आर्टीकल 48A था ठीक है जो कि आपका DPSP था तुरंत यहां पर याद कर लो बस यहीं तुलना जब जब आपकर न सीख जाओंगे आपके कुशन सही होने लगेंगे आपके कुशन बच्चों सही होने लगेंगे बस थोड़ा सा वेर हमें रहना है तो आपका जो DPSP का आर्टीकल 48A है जिसको की 42 वे संविधान संचोधन से जोड़ा गया था और इसमें पर्यावरन को बहतर बनाने की बात की DPSP में आगया आपका और इसके अलावा देखो fundamental right की बात कर लें अब इसी बात को इसी concept को हम पढ़ते हैं fundamental right में Article 21 क्या कहता है आपका जीवन और व्यक्तिगा स्वतंता की इसमें बात की गई न तो आपके जीवन के अधिकार में आपको एक तरीके से pollution-free environment उसका right है और यही कारण है कि बार बार जो सुप्रीम कोटे कहीं पर आली पर प्रतिबंद लगा देना पटाकों पर प्रतिबंद लगा देना तो यहां पर राज्यका एक तरीके से करतब है कि वो यह काम भी करीगे तो आर्टिकल 21 में परियावरण की बात की गई तो इस तरीके से परियावरण जो शब्द है वह तीनों जगा संबद ने तो ऐसे ही आपको देखना है बच्चों आठवाम देखेंगे कि विज्ञानिक दस्टी कोड के मामले में मानवबाद ग्यानर जन सुधार की भामना का विकास करना हमने DPSP में भी इस बात को पढ़ा थ तो यहां पर देखो सार्जरिक संपत्ती की बात DPSP में भी की गई है सार्जरिक संपत्ती री रास्टी इसमारकों को सनरक्षित रखने की जो बात है वो की गई है ठीके अब देखो दस्वा है इसमें कि जो व्यक्ति गत और सामोहिक गति विधिया है व्यक्ति गत और सामो में जोड़ा गया मोल रूप से नहीं था और इसमें 6 से लेके 14 वर्ष की आयो के बच्चों के बीच अपने बच्चों को सिक्षा का विसार प्रदान करना तो केवल आर्टिकल 21A में आर्टिकल शैसे लेके 14 वर्ष तक की बच्चों मेंगे। इसमें बात क्या कि इसमें ये कहा गया है अरे घर से स्कूल जब भेजोगे बच्चों को तभी तो जाएंगे, आपका भी तो कर्तव है ना कि बच्चों को सिक्षा का अवसर दें, तो यहाँ पर यह 86 वा समिधान संशोधन 2002 के द्वारा इसमें भी इस बात को रखा गया, ना किवल आपको अधिकार मिला, बलकि आपक कर्तव भी है कि यहाँ पर आप अपने जो बच्चे हैं उन बच्चों को सिक्षा दें, जब आप शुरू से एक पैरेंट्सी अवेर नहीं है, तो बच्चों को क्या सिक्षा देंगे, वो है ना, क्या उनको समझाएंगे, तो यहाँ पर यह कर्तव भी है, अभी भावकों क कर्तव है कि इन 6-14 वर्ष के जो बच्चे हैं, इसको सिक्षा का जो अफसर है, वे प्रदार करें, तो यह बच्चों आपके 11 मौलिक कर्तव है, तो मैं फिर से एक बार बता दू कि यह जो कर्तव है, केवल नागरिकों के लिए है, विदेशियों के लिए नहीं, केवल तो मौलिक कर्तव की सूची में, हमने 11 जो अधिकार है, कर्तव है, नोट अधिकार, कर्तव जो है, इसकी हमने बात कर लिए, क्लियर हुआ, चलो अच्छे, इसकी महत्विकी बात करें, आओ कुछ, नहीं, पहले मैं आपको यह दिखाती हो, कुशन्स, कुशन्स देखो, UPSC ने पूछा था, PT, 2015 में, 2015 में कुशन्स पूछा था, भारत की संप्रभूता, एकता, अखंडता की रक्षा, और अक्षुन रखना, किसके तहत, उन लेखित है, सेम वही पैटर्न है, जैसा कि आपका DPSPA पूछा गया, जस्ट हमने देखा किसका, मौलेक कर्तव्यों का है न, तो मौलेक कर्तव्यों में ये बात लिखी गई है न, चलो, आगे देखो, 2017 में कुशन्स पूछा गया था, ये बच्चो, कौन सा कथन भारतिय नागरिक के मौलेक कर्तव्यों के बारे में सही है, इन कर्तव्यों को लागो करने के लिए विधाई प्रक्रिया प्रदान की गई है, ध्यान रखना, इनको, in force नहीं कराया जा सकता, कोई विधाई प्रक्रिया नहीं है हाँ आला की अगर चाहें तो इसको अपलाई कर सकते बीच-बीच में देखो जैसे कि सरदार सवर्णिसिंग समीती के द्वारा जब यह अधिकारों की बात की गई थी कि इनको शामिल किया जाना चाहिए और पैयालिसमा सम्मिधान संशोध कि द्वारर इसको शामिल भी किया था ताब सरदार सवर्णिसिंग समीती कि द्वारा यह कहा गया था कि अगर कोई व्यक्तिं करतव्यों को नामाने तो इस को लागओ चाहिए यह बात कहीं थी बाट तो अभी हम इसके महत्विकी बात करते है थोड़ी सी मौलिक कर्तव्यों के बारे में बार बार लेटिस्ट आप देखेंगे कि करंट अफ्यर में एक जो बात उठती है कि जो मौलिक कर्तव्य है ना इसको लागू कराने के लिए विधाई प्रक्रिया जो है पूरा जो प्रॉसेजर है होना चाहिए और इस प्रॉसेजर को तभी हमें फॉलो कर सकते हैं जब हम लोगों के मन में एक तरह से यह बात तो कम से कम बैठा ही दे कि अगर आप फंडामेंटल डूटीज को नहीं मानते हैं तो आपको जैसे कि माली जे देश के राष्टगान का आधर करना है ना या फिर राष्टी जो आप सार्वजनिक संपत्ति जैसे आप देखे कि कोई हिंसा भढ़किया कुछ हो सबसे पहले रेलवे की जो पट्रियां में उखाड की नीतिया बना देती तो क्या सम्विधान में कुछ ऐसा कुछ लिखा हुआ है समारी जो सरकार है उसको अगर हम सेमिद सरकार कहते हैं सम्विधानिक सरकार अगर कहते तो उसका मतलब आखिर है क्या है यह सारी बात है तो बच्चों देखो कि 2016 में एक याची का जो वेव को पूरा नहीं करते हैं इस याचिका में कहा गया था और इसका मुख्य कारण है कि इस संबंद में उन्हें जानकारी ही नहीं है तो यह जो जागरुक की कमी है ना यह मेल्स का कुश्वर भी हो सकता है कि अगर मौलिक करतव कितने लोग जैसे आप अपने घर अभी इनका कता ने बच्चों कि अधिकार और करतव पूरक है एक दूसरे के ठीके साथ ही एक बात और कहीं जाती है कि अगर आप अपने करतव्यों को निभाते हैं अगर आप अपने करतव्यों को ठीक से निभाते हैं तो अधिकार मांगने की आविशक्ता नहीं है तो अधिकार मांगने की आविशक्ता नहीं है आविशक्ता नहीं मतलब क्या मिलेंगे ही नहीं अरे अपने आप मिल जाएंगे अधिकार मांगने की आविशक्ता नहीं है ठीक है ये बातिन के द्वारा कही गए तो जब कभी आपको लिखना हुआ आप इस तरह के जो कोट है उसका यूज कर सकते हैं तो दे को वर्तमान में ये कह जाता है कई भारत की प्रगृती है और मोलिक कर्टव्यों के निलिभण islands के आव्यशक्ता अविशक्तां पर हमें जोर देना जो है वैं वैं काफी जरूरी हो गया है ताकि एक तरीके से जो मॉलिक कर्टवियों को जिस भावना के साथ शामिल किया गया था उस भावना को पूरा किया आजा सके ठीक है, तो यहां पर देखो मॉलिक कर्टवियों के बारे में जब हम देखते हैं बच्चो कि कुछ इसकी आलोचनाएं जो हैं की जाती हैं for example कुछ विशेष्टा और कुछ आलोचनाओं की बात करते हैं हम कुछ पहले विशेष्टाओं की बात कर लें फिर आलोचनाओं की बात करेंगे दिखो इसमें विशेष्टाओं में कहा जाता है कि नैतिक वा नागरिक दायत्व है नैतिक वा नागरिक दायत्व है कर्तव है ठीक है और इसमें यह कहा जाता है कि for example जैसे कि हम कहें कि हमें अपने स्वात अंतिरता संग्राम के आदर्शों को कि जो आदर्श है आदर्शों को संजोई रखना है अपने मन में तो यह आपका नैतिक हुआ लेकिन जब हम रास्ट गान के लिए खड़े हो जाते है यह हमारा नागरिक कर्तव है रास्ट गान का आदर करना यह आपका एक तरीके से नागरिक कर्तव है तो यह एक विशिश्टा हो गई आगे देखो next है इसमें कि यह भारती परंपरा से संबंदित है परंपरा हमारी जो भारती जो परंपरा है इससे संबंदित है कई इसके अलावा हम देखते है कि जैसे कि fundamental right जो है वैं सभी के लिए हैं कुछ fundamental right ऐसे हैं जो कि सभी के लिए हैं सभी के लिए इन दा सेंस नागरिक और विदेशी दोनों नागरिक और विदेशी दोनों के लिए है लेकिन जो आपके fundamental duties है ये केवल नागरिकों के लिए है ये fact यूपेस सी पूछ चुका है ठीक है ये केवल किसके लिए है हम एक भारत के नागरिक से ही यह पिक्षा कर सकते हैं विदेशियों के लिए नहीं है इसके अलावर देखो गैर नियायोचित है ये भी इसकी एक विशेष्टा ही है इसकी जो प्रक्रति है गैर नःयोचित है आप इसको भी लागू कराने के लिए जो है वे ना तो जा सकते है और ना ही अगर आपने इसका पालन नहीं किया तो यहां पर आपको दंड जो है वह भी नहीं मिलेगा, ठीके, चलो अब देखो, हम इसके कुछ आलुचनाओं की बात कर ले, आलुचना में कहा जाता है, कि जो ये लिस्ट बनाई हुई है न जिसने भी, इसकी फंडामेंटल ड्यूटीज की, ये पूरी नहीं है, ये किया, आपने टेक्स देने की बात कहां की, कि नागरिकों को टेक्स देना चाहिए, ये लाइबिलिटीज उन पर कहां डाली, आपने ये कहां कहां कि जो वोट है, ये देना ही देना है, कितने परसंट लोग वोट देते हैं, एक रिपोर्ट आती है, जिसमें ये कहा जाता है कि जादातर जो educated लोग है या संपन्ड लोग उनको मतलब नहीं रहे था बहुत कौँसी सरकार आ रहे हैं क्या बाते हैं वोट नहीं देते यह बात यहां पर कही जाती तो tax और वोट को भी इसमें शामिल किया जाना चाहिए यह आलूचना है इसमें कहा कि भई किसी भी तरह का जो fine या जो अर्थदंड है या जो सजा है इसका प्रावधार नहीं किया गया है और ये इसकी आलूचना है लेकिन याद रखना कि सरदार सवन्ण सिंग समीती ने कहा था कि अर्थदंड और सजा का जो प्रावधाने वे रखो साथ इसमें एक आलूचना और की जाती है कि ये केवल एक नैतिक आदेश है हमें सच बोलना चाहिए कितने लोग सच बोलते हैं हमें पढ़ाई करना चाहिए कितने लोग पढ़ाई करते हैं तो यहां पर एक नैतिक आदेश देना और उस चीज़ को इंप्लिमेंट कराना इ जब सरकार और आप देखेंगे कि पुलिस जब कोविड में 2-2 हजार के जो फाइन आवे ले रही थी तब सम्ने मास्क लगाया हुआ था क्यों कि उस वक्त हम देखेंगे जब तक सरकार के द्वारा मालो कि इसको बहुत जादे इंपोर्स कराने के लिए कोई चीज की नहीं जाती कोई लौन अलाया जाए तब तक जाके आप इसको नैतिक आदेशी मानते हैं कि ठीक है हमें ऐसा करना चाहिए पर कितने लोग करते हैं में चीज यह है ना तो एक तरीके से जो आलूशना है इनकी इन बातों पर की जाती कि ठीक है आपने बहुत अच्छे बाते की है कि हमें ये करना चाहिए लेकन ऐसा करेगा कोई नहीं और ये इसकी आलूशना है महत्व क्या है महत्व वही सारे आप लिख सकते कि बाई किस तरीके से यह हमें एक नागरिक होने का हमारे जो दायत्म हैं इन सब का जो बोध है वह हमें करवाते हैं ठीक है तो यह हमारे fundamental duties आ गया समझ में आप सभी को फिर से सुनो एक बार हमने fundamental duties की बात की जल्दी से बताती हूं fundamental duties को मूल सम्विधान में जो है वह शामिल नहीं किया गया था और इसको बाद में शामिल किया गया जो आपका 42 सम्विधान संचोधन था 1976 में एक भाग जोड़ा गया भाग चार्का या फिर आपका आर्टिकल जो है वह 51A इसको जोड़ा गया और ऐसा किया गया था सरदार स्वण सिंग समीती की सिफारिशों के आधार पर जो है वह ऐसा किया गया था ठीक है शुरबात में देखो मूल कर्तवियों की जो संख्या है वह 10 थी बाद में जो संख्या है या कितनी हो गई 11 हो गई और यहां पर हम देखते हैं कि जहां fundamental duties नागरिकों की कर्तवियों की बात करेगा राइट्स नागरिकों के धिकार की बात करेगा और DPSP राज्य के कर्तवि बताता है केवल यह नागरिकों के लिए है ठीक है विदेशियों के लिए नहीं है और यही डिफ्रेंस fundamental right और duties में है हमने 10 यहां पर 11 टोटल मौलिक कर्तवियों की बात की शुरवात में 10 थी बाद में 86 amendment हुआ और सिक्षावाला भी जोन दिया ठीक है तो संविधान का पार भात्तिव की भावना ऐसी प्रथाओं का त्याक करना जो की सही ना हो इस्टियों के सम्मान की वृद्धू हमारी साम्रिक संस्कृति गौरफशाली परंपरा इसको रखना प्राकृतिक पर्यावरन है ना वैज्ञानिक दस्ठीकून को अविकास करना सारजरिक संपत्ति को सुरक्षित रखना हिंसा को दूर रखना व्यक्ति गत और जो सामोहिक अगर हम गतिविध्यों की बात करें तो सभी शेत्रों में उतकर्ष की तरफ बढ़ने का प्रयास करना और लास्ट हम देखेंगे कि 6-14 वर्ष तक के जो बच्चे हैं इने सिक्षा का अफसर प्रदान करना ठीक है तो ये बात इसमें कहीं गए मौलिक कर्तवयों का महत्व और जो कुश्यन आये थे ये सारी हमने देख लिए तो इस तरीके से आज की जो हमारी ये क्लास थी जिसमें की हमने बात की राज्य की नीती की निदेशक तत्वों की और मूल कर्तवयों की I hope students आप सभी को ये सारी जो points थे ये clear होंगे और ये जो क्लास है आपके लिए काफी helpful होगी इस पॉलिटी के ये जो main main topics उसको समझने में तो आगे भी इस तरह की जो topics है हम लाते रहेंगे आपको करना क्या है कि ये तीसरी क्लास है इसके पहले भी दो classes available है एक तो सम्विधानिक इतहास वाली क्लास है आपका सम्विधानिक पस्ट भूमी वाली क्लास है कि कैसी हमारा जो सम्विधानिक डेवलप हुआ ठीक है तो वो सारी बात उसमें की गई उसको उस वीडियो को भी देखिए इसके पहले जो आपका fundamental right का वीडियो हुआ था उसको भी देखिए मौलिक अधिक से फैलाते रहे हैं और साथी सभी जो वीडियो है उनको पूरा जरूर देखिए शॉट नोट्स बनाईए और रिविजन करते रहे हैं 28 में को जो भी बच्चे एक्जाम दे रहे हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा help मिलेगा चले तो मिलते हैं अपनी next class में आप हम आगे चलते हैं बात करेंगे संसद की पार्लियमेंट की सबसे पहले तो यह देखो कि आखिर हमें पार्लियमेंट की जरूरत है क्यों क्या है संसद कहा पर इसका वर्णन है वो सारी बाते बाद में संसद की आविशक्ता हमें होती क्यों है संसद है क्या पहले इसको समझो फिर हम आगे चलेगे छोटा सा कॉंसेप्ट जादा इस पर संसद की कि आविशक्ता क्यों होती है तो अभी तक हमने जाना कि सरकार की तीन अंग है इसमें कि हमने न्यायपालिका की बात कर ली ठीक है हमने बात की कारेपालिका की एजिकेटर और यह जो चैप्टर है वह है आपका लेजिसलेटिव विधाईका का में काम क्या होगा विधाईका का में काम होगा रूल मेके नियमों को बनाना तो मेकिंग लो है ना तो यहां पर विधाईका का में काम क्या है बच्चों विधी को बनाना नियमों को बनाना अब चुकि जरूरत इसे लिए है क्योंकि हमने जिस तंत्र को आविश क्यों है आविशक्ता क्यों है आविशक्ता इसलिए है क्योंकि हमने जिस लोगतंत्र के टाइप को अपनाया है हम देखो लोगतंत्र के दो प्रकार होते हैं तो लोगतंत्र के दो प्रकारों में एक तो होगा प्रत्यक्ष लोगतंत्र प्रत्यक्ष लोगतंत्र में लोगों की सीधी भागीदारी होती है नीतियों को बनाने में पर यह उन्हीं जगा पर पॉसिबिल है जो छोटे देशे पॉर इग्जापल स्विट जलेड लेकर जहां पर 140-145 करोड लोग हो तब आप कैसे प्रतिक्ष लोकतंत्र को अपनाओगे तो दूसरा तरीका होता है बचो आप प्रतिक्ष लोकतंत्र आप प्रतिक्ष लोकतंत्र में लोगों की सीधी भागीदारी नहीं होती लोग केवल वोट देकर ही खुश हो जाते है तो यह पर हमने आप प्रतिक्ष लोकतंत्र को अपनाया और इसमें लोगों ने क्या किया वोट किया और वोट के माध्यम से अप संसत को रास्टिय पंचायत रास्टिय विधाई का हम कहेंगे तो यहाँ पर रास्टिय सभा रास्टिय पंचायत कि इसमें बैट के यह क्या करेंगे हमारी लिए लौ मेकिंग करेंगे नीतियों को बनाएंगे और हम इनी नीतियों को बाल लेंगे तो यहां पर क्या हम नीतिया सीधी बना रहे हैं तो यहां पर यह नीतियों को बनाएंगे बैठ के तो यहां पर यह जो संसद है यह पाठ है आपका लेजिसलेटिव का विधाई का का अब यही काम राज्यों की अगर हम बात करें तो राज्यों में विधाई का है तो राज्य में विधान सभा और विधान परिशत विधान सभा और विधान परिशत ठीक है तो यहां पर विधान सभा का वही काम होगा जो कि राजसभा का है तो यहां पर यह सारा क्या हो गया बचों कि चूकि हम खुद डारेक्ट जो नीतिया है वैं नहीं बना रहे तो हमारे पास एक संसत का जूप रव हमें संसंत में पढ़ना क्या है यह ऐख लो संसत में हमें पढ़ना क्या क्या है मैं कुछ मेर्ण पोईंट्स बता ति हो जो जो हम पढ़ने वाले हैं सबते Мिले तो संसत का घठन इस अपीब भाखण संधचने सेकेंड हम देखेंगे कि सम्वैधानिक प्राब्धान क्या है सम्वैधान में कहा कहा वर्णन है सम्वैधानिक प्राब्धान ठीक है नेक्स हम देखेंगे संसत की संप्रभूता का क्या कॉंसेप्ट है संसत की संप्रभूता चुछ अब देखेंगे लोकसभावा, राजसभा, लोकसभा, वा राजसभा, चुनाव प्रणाली क्या है इनकी, चुनाव प्रणाली, ठीके, सुलना भी करेंगे, राजसभावा, लोकसभा की, इसके अलाव हम देखेंगे संसत के कारेवा शक्तिया क्या है? संसत के कारेवा शक्तिया Next हम देखेंगे कि सदन में नेता कौन होता है? सदन का नेता, दोनों ही सदन की अलग-अलग बात करेंगे नेता कौन है, यहाँ पर कौन अधिकारी होगे और संसत के सत्र क्या है कारवाही क्या है और उपकरण क्या है ठीक है संसत के जो आप सत्र सुनते हैं आभी कौन सा सत्र चल रहा है जितकालिन या फिर मानसूल या फिर वगजट शत्र तो संसत के सत्र ठीक है संसत ये कारवाही के उपकरण क्या क्या है जिसे शुनिकाल प्रश जो है संसद में लाए जाते हैं अगर बच्छों आपको संसद पढ़ना होना तो संसद जो है इन टॉपिक से कम्प्लीट हो जाता है लगबग आपके जो में आप देखेंगे कि संसद के जब आप बात करेंगे तो में जो टॉपिक्स है वो आपके इनसे complete हो जाए ठीक है अगे कोась एकलो अरान को तो सबसे पहले देखो कि संसद मतलब सरमुच वो मिन अग्विधाई विधाई शब्द लिखा हूए विधाई अन्ग मतलब जो विधान बनाए विधान मतलब जो नीतिया बनाए विधान का और सरल रूप क्या हो गया नीटी बनाना जो नीती बनाए जो रूल्स बनाए तो सरवच विधाई यंग सारी जो नीतियyang है एक लोगन तुरमेंट बना रही है ठीक है और यही पर हम कहें कि हमने देखो ये जो ववस्था है वो हमने कहां से ली हमने बृते हैं से ये ववस्था ली तो बृते हैं कि कुछ चीजों की डेट नहीं होती अवधी होती है यह कह सकते हैं इस अवधी के दौरा ने काम हुआ आप एक्यूरेट डेटा जो है वैले दे सकते तो यहाँ पर देखो कि अगर हम सरकार के सदिय स्वरूप की बात करें तो यह जो एक डेमोकरटिक यह जो यह जो पार्लिमेंटरी सिस्टम है पार्लिमेंटी फोर्म मम गववरमेंट यह हमने बिटेंज से लिया तो यहाँ पर हमने यह सरकार का वैस्ट मिंस्टर मॉडल भी कहा जाता है क्यां को समविधारिग प्राभधारों की जब हम बात करेंगे बच्चो तो भाग 5 में कमविधान क्या जो भाग पाच है उसमें बात की गई हो और अनुच्छेद है 79 से लेके 122, 79 से 122 जो आर्टिकल है इसमें वर्णन किया गया है कि संसत का गठन कैसे होगा, ठीक है, संसत की संदचना कैसे होगी, संसत की अधिकारी कौन से होगे, संसत की प्रक्रिया क्या होगी विशेश अधिकार क्या होगा और शक्तिया क्या क्या होगी, तो ये कुछ ऐसे प्रोवीजन से है, जो की संसत से सब्बन देते हैं, क्लियर, ठीक है, कि शॉट लेलो या फिर नोट करते जाओ, साथ साथ, चलिए, अब हम सबसे बहले शुरू करते हैं कि संसत की संदचना, आविशक्ता और सारी चीज़ें आपने पढ़ ली, थोड़ी सी संदचना की बात हो जाए, ठीक है, भाग 5, 79 से 122, अर उच्छे, ठीक है, जलो, अब नेक्स देखो, हमने जा लिए कि संसत की आविशक्ता हमें इसलिए है, क्योंकि हमें नियम बनाने हैं, नियम बनाने में हमारी सीधी भागिदारी जो है, वह नहीं है, अब देखो, बचो, 1954 तक, संसत के पहले अंग में देख लो, संसत के अंग में शाविल है, लोग सभा, सदन के दोनों सदसर कहले हम, सदन के, संसत के दोनों सदन, प्लस रास्ट पती, कि अ कि अ कि प्लस रास्टपती या फिर हम ऐसे लिगने कि लोग सभा राज्य doğru सबा depends तो यहाँ पर ये संसद में आ जाएंगे ये संसद के भाग के तो चों संसद को है अ जाएंगे और रास्टपती ठीके एब 1954 की बात करो 1954 में अगर हम देखेंगे बच्चों कि पहले यह हुआ करता था यहाँ पर राज्यों की परिषध हoka 1954 तक राज्यों की परिशद थी अब यस राज्यों की परिशद को yes Shema अपसे इसका जो नाम है बदल दिया और नाम बदला राज्यसभा कि के और लोगों का सदन या जनता का सदन होता था जनता का सदन था पहले फिर उसका नाम बदला कर दिया लोकसभा खिश्च की बात करेंगे तो राजसभा में राजसभा जो है इसे उच्च सदन कहा जाता है पिर लोगसमँरे को जनुर निमनिय सदन केह देते हैं लेकिन ये जो शब्द हैं सम्मिधान में सीदे ऊच्छ और निमनिय सदन का ऐसा कोई अर्थ नंनी निकलता है ना ह forensic extraordinary मतलब इससे ज्ञादा शक्ति कि राज्य सभा किसका प्रती निधित्व करेगी संग जो साशित पदेश है संग वार राज्यों का राज्यों का प्रती निधित्व करेगी और मेन काम भी राजर सवा का होता है कि राज़ियों के जो हित है उनका ध्यान रखना और जब हम लोग सवा की बात करेंगे तो याद रखना है लोग सवा किसका प्रतिन देट्व करेंगी समपुर्ण भ्हारत का लोगसभा किसका प्रतिन देतिव करेगी संपूर्ण भारत का ठीक है यह शब्दा वाली आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है तो यहाँ पर हमने देखा कि अगर हम संसत के अंगों की बात करें तो यहाँ पर लोगसभा है राजसभा है रास्टपती है ठीक है तो कुछ बाते में आपको रास्टपती के बारे में बता देती हूँ तो लोगसभा राजसभा की बात तो होगी थोड़ी सी चर्चा रास्टपती की भी हो जाए यहाँ देखना वच्चों की रास्टपती जो है किसी भी सदन का सदस नहीं होगा योगता है वगेरा वो बात क किसकी नpower निटे की वात की वर्त्मान में देखो द्यान रखने आई को कि जो तनसद के किसी भी सदन का सदस्र नहीं होगा सदस्र नहीं होगा और ना ही सनसद में बैठेगा कि ser蓮 May पैठेगा भी नहीं ठीके फिरंग क्यों कहते है या दखना बच्चों की जब भी सदन के सदन जो संसद है ठीके जब भी सदन के सत्र जो बुलाय जाएंगे सत्र होगा ठीके जो भी उसका सत्र आवसाद हो सत्र को जो आहूत किया जाता ना बुलाया जाता है तो आहूत करने का अधिकार और बाकी जो अधिकार है वो वो सारे रास्टपती को ही होते हैं, तो यहां पर आहूत करना, सत्रवसान करना, विग्टन करना, अधियादेश जानी करना, जब सदन, कारे, लोकसम और बाकी यो सदन है वैकारे ना कर रहे हो और कोई इंपोर्टेंट विशय पर नीती बनानी हो तो उस वक्त हमारे यहां नीती कौन बनाएगा तो अध्यादेश पारित कर देगा रास्टपती जो है तो यहां पर देखो कि अध्यादेश पारित करना आहूत करना सत्रावसान करना और चिýत करना यह सारी पावर किसके पास है बिबंगे और सत्रह वसान अग. कि यह सारे अधीकर किसके पास संसत राश्टपती के पास है ठीक है और कोई भी हम कहा की काम विधाई का संसत तो ऐसे में बच्चों कोई भी मालों बिल लेकर आए तो जब तक राज्यसमा लोगसमा पारत कर रहे तब तक तो यह बिल ही है विदेयक ही है यह कानून कहा बना तो बिल जो एक्ट है वो कब बनेगा इसकी जो यह यातरा है ना यह गुजरेगी भी ना हो जाए है ना ख्लियर हुआ है अब चलो आप बात करेंगे संद्चना की है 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 के संद्चना की बात कर ले लोगसमा की और राज्यसमा की है क्लियर हुआ है कि इतना क्लियर हुआ थोड़ा सा रो राज्यसमा लोगसमा की बात करने कितने मेंबर्स होते हैं कैसे इनक कि सबसे पहले देखो राजसभा की बात करेंगे ठीक है अ राजसभा ज्यारी उच्छ सदर अब देखो कितने मेंबर होंगे राजसभा में अधिक्तम सदस्य संख्या कितनी होगी उसमें से कितने लोग जो है वैं निर्वाचित होंगे कितने लोगों को कि राश्पती के द्वारा चुना जाएगा किस विधी से चुना जाएगा यह सारी चीज़े जो है वैं काफी इंपॉर्टेंट होती है सबसे पहले देखो बच्चों कि यहां पर अगर हम अधिक्तम सदस्य संख्या की बात करें अधिक्तम शब्द का मैं यूज कर रही हूं ध्यान रखना अधिक्तम सदस्य संख्या 250 होगे अधिक्तम सदस्य संख्या कित्ती होगी बचो 250 सदस्य होगे और इस 250 सदस्यों में से कुछ सदस्य ऐसे होगे जिसका की चुनाव होगा लेकिन डारेक्ट नहीं होगा ठीके कुछ सदस्य ऐसे होगे जिने की रासपती के द्वारा मनोनित किया जाएगा तो इन धाई सो सदस्यों में से देखो 250 तो टोटल है ठीक है यह तो खुल हो गए 250 में से 238 238 यह संघवा राज्यों से चुने जाएंगे ठीक है और फिर दूसरा हम देखें कि इसमें से जो आपके 12 सदस्य और बच रहे हैं इन 12 सदस्यों को रास्टपती के द्वारा नाम निर्देशित किया जाता है मनुनयन किया जाता है, नॉमिनेशन किया जाता है, रास्टपती द्वारा मनुनयन वर्ड लिखते हैं, हम इसके लिए, कहीं कहीं नाम निर्देशित वर्ड भी हो जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर रास्टपती के द्वारा, यह ने मनुनयन का किया जा रहा है, कि अब यहां पर इक पोइंट देखो बच्चों कि ये जो है वैं चार शेत्रों से होते हैं विज्ञान साहित कला और समाश सेवा विज्ञान यह साहित कला वा शेत्र से शुट शुट सेवा इसका सीधा सा रोल यह होता है ऐसा यह नाम निर्देशन करने का चार शेत्रों से चुने जाते हैं ताकि जो लोग प्रिये लोग है ना वो सीधे बिना किसी चुनाव के डारेक्ट उनका जो मनोनेन है वे किया जा सके तो रासपती के द्वारे जो मनोनेन वे किया जाता है यहां पर एक पॉइंट मैं आपको बता देती हूँ कि अमेरिका की जो संसद है ऐसी वहां पर कोई प्रडाली नहीं है अगर हम अमेरिका की बात करें और वहां के सिलिट की बात करें तो यहां पर इस तरह से नाम निर्देशे सदस मतलब जिनको ऐसे चुना ना गया हूँ सीधा नाम बता दिया नाम निर्देशे जो सदस है उसका कोई कॉई कॉंसेट नहीं किया जाता यह पर कोई नामित नहीं किया जाता है इसके अलावा देखो बच्चों सम्विधान की अगर राज्यसभा की सीटों की बात करें तो सम्विधान की चौथी अनुसूची में राज्यों को यह कि जो सीटों काबंटन है ना राजी सभामे कितने मेमबर कहां से होगे यह सीटों का आबंटन किया चाता है चौथी अनूसुची के द्वारा जो फोर्थ शिड्जूल है संविधान की चौथी अनूसुची इसमें तई किया गया है किस राजिसे कितनी सीटे जो है मैं राजिसभा के लिए होंगे अब हम आते हम लोगसभा पर कैसे चुनाव होगा वह अंगले आगे बताऊंगी लोगसभा राजिसभा में जो सदस्यों का चुनाव किया जाता हुआ उसके अलग-अलग परड़ा लिया है ठीक है यहां पर तो लोग सभाव कि देखो लोग सभाव में अधिक्तम अगर हम सदस्यों की बात करें डबल कर दो तोड़े से और जादा अधिक्तम सदस्यों की जो संख्या वे 552 तै की गई है अधिक्तम जो सदस्य वे कितने हो सकते हैं 552 और इस 552 में से देखो इसका बटवारा कैसे किया गया है 552 का कि इसमें से जो 530 सदस्य है 530 यह राज्यों के द्वारा मतलब यह राज्यों में से निर्वाचित होंगे 20 सदस्य जो है वैं संग्राज शेत्रों से होगे प्रिश जो सदस्स हैं वे संगलज्य शेत्रों सोंगे और बागती दो सदस्स से बचच रहे तो जो दू सदस्स है थे रह आंगलो भारती है यह एंगलो । मतलब जिनके मातापिता में से कोई एक युरोप का है तो इस तरीके से दो सदस्य एंग्लो इंडियन जो है राश्रपती बनो नीद करेंगे आगे इसका कॉंसेप्ट है ठीक है यहाँ पर देखो मैं स्टार लगा देती हूं कि इसमें थोड़ा करन्ट अफेर का कॉंसेप्ट है उसको मैं आगे बता रहे हूं तो यहाँ पर यह सदस्य संख्या ह वर्तमानमें हमदेखेंगे कि कितनी 545 है ठीक है यहाँ पर आप देखेंगे कि जो निरवाचन यह प् protecting शु dependencies होता है एक अंतर तो यह होगा इन दोनों में निरवाचन जो है कि प्रतिक शुरूप से होगा ति के वर्त्मान में हम देखें कितनी है वर्त्मान में 543 शूरू हुआ था ये यह खतम हो गया देखों बिसिकली हुआ क्या था एगलो इंडियन बाला जो कॉंसेप्ट है यह शुरू हुआ था 1960 1960 1960 से बच्चों यह जो कॉंसेप्ट है ठीक है बतलब शुरू जब हुआ तब 1960 तक के लिए था जब यह शुरू हुआ तब कहा था कि ठीक 1960 तक रहेगा लेकिन उसके बाद फिर सम्विधान संशोधन हुए और उसके बाद इसको आगे और बढ़ा दिया गया और यहां पर हम देखेंगे 1960 में के बाद इसमें यह कहा गया था कि 2009 में एक सम्विधान संशोधन हुआ था 95 95 वा सम्विधान संशोधन और इसमें यह कहा गया था कि 2020 में इसको समाप्त कर दिया जाएगा 2020 में इसको समाप्त कर दिया जाएगा और आप देखेंगे बच्चों कि जनवरी 2020 में जो आपका एक एक सो चारवा सम्विधान संशोधन हुआ उसके द्वारा एंगलो इंडियन का जो कॉंसेप्ट है इसको आस्थाई रूप से समाप्त कर दिया गया है ठीक है वरना कोई बात ही नहीं है समझ में आया यह पिर से सुलो जो यह एंगलो इंडियन ने आंगल भारतिय का कॉंसेप्ट था ना कि लोक्स राज्य सभा में बारा सदस है और लोक सभा में दो सदस्यों की जो नियुक्ति है रासपती के द्वारा किया जाएगा मनुनायन किया ठीक है तो यहां है बहुत की यह जो बारे सदस सभघाव से विज्यान पर तौफ से पर एंगलो इंडियन होते थे मतलब रासपती के दोवारा मनों ने किया जाता था लेकिन बाद में इस कॉंसेप्ट को जब शुरू हुआ तब 1960 के लिए था बाद में फिर बढ़ा दिया 2009 में पंचानवेवा समविदान संशोदान उसमें यह का कि 2020 में खतम कर देगे जनवरी 2020 में जब सेस्ट कारक्षण अगले 10 वर्ष के लिए बढ़ाया गया था उसी के साथ साथ इसको समविदार को रिबूब कर दे उसके पीछे कारण था कि अगर हम 150-140 करोड के लोगों देश पर बात करें तो इनकी संख्या मातरी 300 है मतलब आंगल इंडियन आंगल भारती है एंगलो जनुपाथ ही नहीं पढ़ता तो इसलिए जरु रहते हैं है ना करें शॉट ले लो कि आगे चले अब हम देखते हैं कि चुनाव कैसे किया जाता है चुनाव कैसे किया जाए उसके पहले आओ कुछ भाशा पढ़ लेते थोड़ी से राज्यसभा की बात करें तो राज्यों हमेशा उन चीजों को अंडरलाइन करके पढ़ना जोकि इंपॉर्टेट है जैसे कि इस पर ये संसत का ये स्थाई सदन है देखो ये भंग नहीं किया जा सकता ये भंग नहीं होता जैसे लोकसभा तो पास साल बाद स्वता भंग हो जाएगी इसे भंग नहीं किया सकता ये स्थाई सदन होता है ठीके शुर्वा अगर हम देखें कि यहां पर राजस्तबा में सीटों का जो आबंटन है वे कहां पर किया गया तो हमने देखा था कि अनुसूची जो चार जो चौथी अनुसूची उसमें इसकी बात की गई है और धाइसों सदस्त की सद्रचना है धा किया जाएगा तो यहां पर भी से वही बात है जो मैंने आपको पहले बता दी कि 550 है अधिक्तव है ना 530 सदस राजी होगे 20 यहां पर केद्र के होगे और यहां पर दो सदस जो एंगलो इंडिया होते थे उनको हटा दिया गया था यह प्राबदान 2020 तक ही था और उसके बा ठीक है जो जनवरी 2020 में हुआ उसमें इस सम्विधान को इस प्राबदान को अस्थाय रूप से खतम कर दिया गया इसके अलावा रासपती के बारे में हमने देखा कि किसी भी सदन का यह मैंबर नहीं होंगे ना ही बैठकों में भाग लेगे बट यह अभिन अग है संसत के निर्वाचिस सदस और विधान सभाव में जो निर्वाचिस सदस है वो भारत की रासपती का चलाब करें कि प्रॉपर एक इलेक्ट्रोडल जो कॉलेज है बनाया जाता है तो यहां पर हम देखेगे कि कोई भी जो विधियक है कारून कब बनेगा कोई भी जो बिल है एक्ट सत्रावसान करना यह सारे वर्ड में आगे आपके बताने वादियों कि आहूत करने का मतलब क्या होता है स्थगन का मतलब क्या होता है सत्रावसान का मतलब क्या होता है और अगर माल लीजिए कि सदनों अगर जो सदन है वैं सत्र में नहीं है तब अध्यादेश चारी करने क की शक्ति जो वैं किस एक्ट से आई याद रहता है यह वही चार्टा रेक्ट है जो हम पहले पढ़ते हैं पिट्स इंडिया एक्ट की बात करें फिर उसके पहले के अध्यादेश को चारी करने के जो शक्ति है वैं दी गई मैं कि चलो अब बात करते चुराव प्रडा लीए राज सभा की जो सदस्स way कैसे चुणे जाएंगे और लोग सभा की जो वह सदस्स से उसको कैसे चुणा जाएगा तो पहले तो भी बात करते कि राज्ड़िससभा को कि बात करें तो हमने जारा कि आप प्रतिक्ष तरीके से तरीका कौन सा होगा आप प्रतिक्ष इंडारेक्ट आप प्रतिक्ष तरीका होता है पधती होती है और ये होती है आनुपातिक राज्य सभागे चुनाव के लिए आप जिस पधती का यूज़ करेंगे वो होगे आपकी आनुपातिक प्रतिनिधेत्व पधती हेकल संकरवडिये मत पढ़ानी आनुपातिक प्रतिनिधेत्व पधती और इसमें भी हेकल संकरवडिये मत पढ़ानी एकल संक्रवणी है बत्प्रणाले देखो जो ये आनुपातिक पद्धिती है ना इसके दो प्रकार होते हैं एक तो होता है एकल संक्रवणी और दूसरा होता है सूची पद्धिती जो है लिस्ट वाली उसको नहीं अपनाया हमने उसकी एकल संक्रवणी है मत प्रणाली को अपनाया ठीक है तो यहां हम देखते हैं बच्चों कि बेसिकली इसका उद्धिश ये है अगर हमने राजिस्तभा में इस पद्धिती को अपनाया उसके पीछे मिल जाता है ठीक है इसका जो में उद्धिश्य होता है या इसका लाव होता है सभी वर्गों को अगर जिसे अल्प संख्यक भी है ना तोन को भी सभी वर्गों को उचित प्रतिनिधित्व मिल जाता है उचित प्रतिनिधित्व मिल जाता है कि कि अब आगे हम आते हैं लोगसभा की पधिती क्या है तो यहां पर देखो बच्चों कि लोगसभा में हमने जिस पधिती को अपनाया यह पधिती हम कहते हैं फ्प्प्टीप प्स्ट प्स्ट पोस्ट इस्टम प्स्ट प्स्ट इस्टम पहले आओ पहले पाओ वाली टाइप की फ्प्टीपी में होता क्या है बच्चों कि जो दिर्वाचन शेत्र में सरवाधिक मत प्राप्त करता है सरवाधिक मत प्राप्त करता है सबसे ज़्यदा मोट हासल करता है कर्वादिक मत प्राप्त करने वाले को विजेता घोशित किया जाता है यह लोग सभा में हमने पधती अपता ही ठीक है अब देखो बच्चों कि यहाँ पर इसका एक ड्रॉबेक हम कहें या फिर कमी कहले कि इसमें कमी यह है कि obviously बात है कि मालो आप कह रहे हो कि जिसको सबसे ज संख्यक होगा वही तो मुट करेगा बहु संख्यक को के लिए अलप संख्यक के लिए थोड़ी कर देगा तब ऐसे में एक कौंसर मत इसका जो ड्रॉबेक आता है एक जो कभी आती है वह यह है कि यहां पर जो यह सभी वर्ग है ना यहां पर उचित पतित वह मिल रहा था र का प्राती निधेत्व सुनिश्चित नहीं हो पाता। का प्राती निधेत्व कुनिष्चित नहीं हो पाता ठीक है दियर पुनिष्चित नहीं हो पाता है एक पॉइंट और समझ लो ये पॉइंट है एकल संक्रबड़ी अमत पद्धिती जो है ना ये बच्चों ये हमने और किस-किस के लिए अपनाई है तो याद रखना सम्विधान में ये पद्धती जो है वो हमने कई और चुनाव के लिए कई और जगा पर हमने इसको अपनाया है जैसे कि हम राजसभा की बात करें विधान परिशदों की बात करें रास्टपती और उपरास्टपती तो अन्य चार पदों के लिए एक तरह से अन्य चार चुनाव के लिए हमने एकल संक्रबडी एमत पंधिती को अपनाया सम्विधान में रास्टपती, उपरास्टपती, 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 राज्यसभा, विधान परिशन, विधान सभा नहीं, UPS ने रे कुशन पूछ लिया था कि विधान सभा, विधान सभा नहीं जो प्रडाली राज सभा की है यही प्रडाली होगी राज्यों में विधान सभा की और जो लोग सभा की स्थिति और लोग सभा की संड़च्र प्रडाली है वही प्रडाली वही पंदिती वही सारी चीज़े होगी राज्यों की ठीके हां बस एरिया हो जाता है कि एगर राज् चोए सबसों है सब्राइब cachen की थे इनकी पदेती 이제 है कि यहां पर हम दे जो तरीका अपना आया कैसी फारे है एक एकिक है। हम दो आज methै को यहUh किया सभय त्ली सभा में देदी refers के लिए हैं अभ ग concept, देखते हैं कि राज श्भा योंहों की अबधी क्या है सदस्ट न क्या है। इन वह सबघ्स को श्विश्टत हैं तो यहां पर देखो कि जब हम अबधी बात करेंगे आवदी का मतलब कि कितने समयकाल के लिए रहेगे तो यहां पर हमने देखा कि राजसभा जो है राजसभा स्थाई सदन है और माने इंठेए राजसभा जो है वह स्थाई सदन है तो हमने जिस पार्लियमेंटरी फॉर्म अफ गवर्मेंट को अपनाया हमने जिस सलसधी ववस्था को अपनाया बच्छों उसमें हमने जो उच्छ सदन है वो स्थाई रहेगा और जो निम्ने सदन है उसका है तो यहां पर स्दश्य तो राजस्वा का विख्तन डी हो कहा सदस्य जो हए जरूर बदले조न रहे है आव देखो सद तेहाई यहां अधससे बदल जाएगे उसके अलावा जब फॉर्स्राइम ऐसा करना था मतलब पहली अगर अगर हम राजसमा की बात करें हमने सिस्ट्रम को अपना अलिखत हो रही थी तब पर एक सिस्ट्म वक्त रख लिया था तरूधल गया वह एक तेहाई सदस्स चले जाओ फिर उसके बाद जो पूरा रूटीन है बन गया तो यहाँ पर क्या है कि प्रती दूसरे वर्ष जो है वैं एक तेहाई सदस्स जो है बचो वैं बदल जाएंगे सेवा निवत्र हो जाएंगे और याद अटा की सेवा निवत्र शब्द लिख लेते है ना की जो सदस्स है वैं सिवा निवत्र हो जाएंगे हट जाएंगे और कितने बार भी यह चुराव लड़ सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है कि इतने बार भी सदस्स से बन सकते हैं एक बावत अध्यान से सुरो किस अधस्यों का कारेकाल कितना होता होगा कितना है यह संसंद में लिका मतब सौरी यह संविधान निलिकाई किसमें लिखा है यह लिखा है 선미 ने जन प्रटीण डिंध्यं 2021 . कहा गया है कि राज्या समाद के सद्स्य होगे इनका कारीकाल प्रएब लिखाएगे नित Weihnacht擇 होगा होगा तरह को இतना हो कि यिष्य踏थ है वर्षका होका अब मैंने अगर मैं आपको छह वर्ष यहीं बता दू तब यह कंफ्यूज कर जाओं कि यारी सम्विधान में लिखा यह जन्प्रति देतु अधीनियम जो आपका 1951 है बच्चो 1951 उसके अनुसार है कि राजसभा की सदस्यों का जो कारेकाले विच शह वर्ष होगा किन्तु अब इसके आगे जो किन्तु है ना वो इफबच यहां लगा लेना किन्तु प्रती दूसरे वर्ष हर दूसरे साल एक तेहाई सदस्य हर दूसरे साल एक तेहाई जो सदस्य है वो सेवा दिवत्र हो जाएगे पहली बार लॉट्री सेस्टम के बाद थे हम से यह जो पूरा मैकेडिस्म है वो अटाया गया था अब देखो लोक सभा की अवधी की बात करें तो तो राजसभा तो हमने देखा कि यह जो है यह डिसॉल्व नहीं होगा यह स्थाई सदन है और मारेंट है भंग नहीं होगा ठीक है राजसभा जो है यह भंग नहीं होगा पर बच्चों लोकसभा यानि निम्ण सदन जो है यह भंग हो जाता है इसका डिसॉल्यूशन हो जाता है लेकिन होगा कैसे तो जो आम चुनाव होते हैं जनरल एलेक्शन होते हैं और उसकी पहली बैठक होती है अब सीधा यह कुछ तो होगा जासे काउट करोगे आम चुनाव की कि आम चुनाव के बाद कि पहली जो बैठक होती है न कि आम चुनाव के बाद कि पहली बैठक से पाच वर्ष कि अब इसके बाद कोई से हटाने आएगा यह स्वता भंग हो जाएगी एक शब्द है स्वता भंग हो जाएगी ध्यान रखना इस बात को आंदु चुनाव की पहली बैठके पांच वर्ष बाद खुद ही ये भंग हो जाएगी अब बरANSबन हो जाएगी तो हमारे आंवरे सलसदी ही परडाली को अपना आया है उसके उसका विगिटन हो जाता है ठीक है उसका विगिटन हो जाता है तो एक लाइन इसको यहां भी लिख लो वरना भूल जाओगे कि निम्ने सदन का कि उच्छ सदन का विगिटन नहीं होगा निम्ने सदन का विगिटन स्वत्र हो जाता है कि इसलों जाती है अच्छे यह देखो क्या समय पूर्व भी कुछ ऐसा प्रामधान है कि भंग कर दिया जाए डेफिनेटली है तो यहां पर देखो कि पांच वर्ष के पूर्व गांश्च की पूर्व भी इसका जो विगिटन है रास्पती के द्वारा किया जाता है कावे की टन रास्टपती के पास ये पावर रहती है रास्टपती के द्वारा खिया जा सकता है ठीक है पूर्व भंग की जा सकती है मतलब ये नहीं हो सकता है कि पास साल के पहले भंग नहीं की जा सकती है और डेक्स्ट है इसमें बच्चो कि बालो एमर्जेंसी लगी हुई है आपातकाल है तो देखो आपातकाल के समय में एमर्जेंसी के समय में लोगसभा पर क्या असर पड़ेगा तो आपातकाल के समय में आपातकाल के समय में हम देखेगे कि एक वर्ष में है ना एक वर्ष में एक बार में एक वर्ष तक आपातकाल में एक बार में एक वर्ष तक की अब्धी बढ़ाई जा सकती है यह पूछा गया है UPSCA, चलो मैं start लगा देती हूँ, कि अब्धी बढ़ाई जा सकती है, ठीक है, और लेकिन आपातकाल अगर खत्म हो गया, ध्यार लगला, एक कंडिशन है, आपातकाल खत्म होने के बाद यह जो अब्धी है, बढ़ाने के वो छे बाहा से जादा नहीं होगी, आपातकाल खत्म होने के बाद, छे बाहा से अधिक नहीं, ठीक है, छे बाहा से अधिक नहीं बढ़ाया जा सकता, तो यह क्या होगी अबच्चों की राजसभा और लोकसभा की अबदी क्या है, इसके शोटे लो इसका, अब देखो एक बार सदस्यों की योगता पर बात कर ले थोड़ा सा, कि यहाँ पर हमने चुनाव प्रडाली की तो बात कर ले, यहाँ पर हमने चुनाव की बात कर ले कि कौन कैसे चुना जाएगा, आप थोड़ा सा योगता की बात कर ले, ठीक है, देखो अगर हम योगता की बात करें तो राजसभा का सदस्य बनने के लिए कम से कम आपको 30 वर्ष का होना चाहिए भारत का नागरिक होना चाहिए कम से कम 30 वर्ष की आयू हो ठीक है और भारत का नागरिक हो कम से कम 30 वर्ष की आयू हो और भारत का नागरिक हो और यहाँ पर लोकसभा का सदस्य बनने के लिए कम से कम 25 वर्ष की आयू हो our 2 कर लियो 25 वर्ष की आयू कम से कम और यहां पर भी केंडिशन है भारत का नागरिक हो इसके अलावा सम्मिधान में जो योगता तई की गई या संसत जो योगता तई करें वो सारी आपको फुल्फेर करनी चाहिए और इसके अलावा क्या है बच्छों कि बाकी योगता दोनों के लिए राजिसमा और लोकस हुआ है क्लियर कि अच्छा आयोगता की थोड़ी सी बात हो जाए आयोग कैसे हो सकते हैं तो यहां पर एक दल बदल वाला जो कॉंसेप्ट है कि के चलो खेर वो आगे बता देती हो छोड़ो यहां पर कन्फ्यूज हो जाओगे लेकिन एक कोंसेप्ट यहां पर सुनी लो और एक्जामपल मार लो कि अगर इन सदस्यों की अयोगता का प्रावधान कर रहा हो मतलब यह जो सदस्य वैक कम अयोग इनको किस आधार पर अयोग किया जा सकता है तो अगर दल बदल के आधार पर उनकी अयोगता तय होना है कर रही हो ठीक है मतलब अधीकारी जो भी होगे राजिसमा लोकसर वां में अगर मालिج अगर नवाय पर किसी है जो संसरसल और है उसका निर्धारण करना हो तब अतीकारी करेगा धान अंधाल का पीठा अधिकारिवाड है और अगर किसी अन्ले आधार पर उसको नियोग घॉशत करना हो जैसे भषता चार के आच्रण के आधार पर अंगर रहें सदस्यों को अयोग घुःष्थ करना हो तब उस पर जो अन्तिम फैसला रहें वह रास्टपती का होगा तो दल बदल की आधार पर वालिजे लोग सभा के किसी सदसे ने तस्वियन उसकी दल बदल की आधार पर अगर वह उसके अंतर गता अयोग घुशित हो गया हो सकता है तो लोग सभा का स्पीकर का फैसला अंतेव होगा और अगर भेस्ट आचरण है या फिर और कदाचार है या फिर अक्षमता है अन्य कोई आधार पर अगर फैसला लेना हो उसकी अयोगता के बारे में तब रास्टपती का फैसला जो है वह अंतेव नेक्स्ट हम बात करेंगे कि संसत की जो शक्तियां है और संसत की जो कारे है वह कौन से है तो सबसे पहले देखो बचो सबसे पहले हम बात करेंगे विधाई शक्ति होगी कुछ शक्तियां ऐसी होगी जो कि विधाई रूप से संसत के शक्ति होगी संसत के कारे होगी इसके और ऐसे में विधाई काम में काम क्या होता है रूल्स बनाना नियम बनाना है ना तो नियम बनाना इसका कैसा काम है नियम बनाना रूल्स बनाना जो भी विधियां है ठीक है जो भी हमें रूल्स की जरुरत है उन सभी पर बिल लेकर आना तो ये में काम किसका होगा ये विधा उसको तीन भागों में बाटा गया है एक तो होती है आपकी संग सूची संग सूची पर केवल संग ही कानून बना सकती है केंद्र ही कानून बनाती है और केंद्र का मतलब यहाँ पर है संसत से तो संसत जो है वह संग सूची पर या जो यूनियन लिस्ट होती है इसमें जो भी महत्तपूर्ण फैस्दे महत्तपूर्ण विशय लिखे उन सभी पर केंद्र की अधिकारिता होगी राज विधान मंडलों के सासा संसत को समवर्ती सूची पर भी कारून बनाने का जो अधिकार है वह रहता है तो यहां पर हम देखते कि तीन सूचिया है संग सूची है संग संग सूची पर भी कारून बनाने का जो अधिकार है केंद और राज दोनों को होगा लेकर यहां पर याद रखना कि जो संग सूची एक ओंकरिंट लिस्ट है ठीक है अगर मालिजे इसमें कोई ऐसा प्रावधान फस्ता है कि अब केंद्र और राज दोनों ने तो नियम बन तो केंद्र के जो नियम बनाएगा है, वो यहां पर सर्वोपरी होगे। मतलब ऐसे पावर, for example, हम संचार पाउद्यों की की बात कर लें, फिर हम किसी ऐसे विशय की बात कर लें, साइबर रॉक की बात कर लें, तो अगर इस तरह के विशय हैं, जो माली जी अभी तक कहीं नहीं लिखे गए थे, है ना, जब लिस्ट हमने डिवाइट किया था, विश विशय कार, विशय से संबंदित, तो यहां पर देखो, विशय कारे में क्या आएगे, जैसे कि हम अगर बजट की बात करें, सारवजिनिक धन की बात करें, तो ये सारे जो काम हैं, वे भी संसत के हैं, जैसे कि हम देखें कि जनता के धन का संडक्षक है, एक तरह से संसत, औ और सरकार संसद के मंजूरी के बिना ना तो जनता पर कोई कर लगा सकती है ना ही पैसा खर्च कर सकती है और अगर हम बजट की बात करें तो हर साल संसद के द्वार अनुमोदित इसको किया जाता है तो यहां पर बच्चों चाहे हम बजट की बात कर ले या फिर बजट के अला और अगर मालीजे, कोई भी साबजनिक व्याई करना है, कोई भी योजना के लिए अगर पैसा देना है, तो वो सारा जो काम है, वो भी संसत के अप्रूवल के बाद ही होगा, अब तीसर देखो, अगर हम चुनाव की बात करें, तो कुछ ऐसे काम होते हैं, जो कि चुनाव से स तो ऐसे संसत के चुनाव कारी में चुनाव करेगी, और राजसाव अप्रत्ति का चुनाव करेगी, तो यहां पर कारेों के प्रकृति जब हम सूची की बात करेंगे, तो ये अधिकार भी संसत के हैं, वितिकार हो गया, भजच हो गया, ठीक है चुनाव की बात कर ली, अब आगे देखो कुछ और शक्तिया भी है, जैसे कि अगर हम रिमूवल की बात करें, तो यहाँ पर कुछ ऐसे अधिकारी होते हैं, जिनको उनके पत से हटाने का रिमूवल का जो काम है, यह संसत के द्वारा किया जाता है, जैसे कि अगर हम न्याइधीशों की बात करें, जैसे कि हम बात करें, रास्टपती की, सर्वोच नाले, उच नाले के न्याइधीशों की, तो सम्विधान के और लंगन के आधर पर जो जाटे है, जैसे कि लास्ट नायपालिगा, मैं हम ने बात की, कि संसत जो है बहुंअ को विषिश बहुमत के द्वारा जो न्याइधीश है, उनको हटाने की प्रक्रियाच शूरू कर सकती है, पारित कर सकती है, और आसे में नैइधीश को हटाया जाएगा, तब ऐसे में इ है है तो यहांपर देखो अगर माल लिजे संसत काkids अधिकाज इसा है संविधान का जैसे बहुत ज्यादा इसाप्रोटक्ट नहीं किया गाए जैसे fundamental light को पृटक्ट कर दिया है न तो उन हिस्सों में संसत जो है आसानी से परिवर्तन कर सकती है आसानी से जो परिवर्तन है वे संसत के द्वारा किया जा सकता है और यहां पर कुछ प्रावधानों में किवल राज्यों के अनुमोधन से संसत के द्वारा संशोधन किया जा सकता है अब देखो जैसे कि इसमें GST का विशय आ गया कि माल लीजे कोई ऐस विशय है, कोई ऐसा वित्य संबंदी विशय है, जो राज्यों के पास भी उसकी अधिकारिता है, और ऐसे मगर उसमें चेंज करना हो, तब तो संशोधन करने के लिए आपको राज्यों की सहमती के आविशक्ता लेनी होती है, ठीके, इसके अलाबा संसत जो है, संविधान के म पूल नाचे को नहीं बदल सकती, वही आपका केश्वानंद भारतिवाद, है ना केश्वानंद भारतिवाद 1973 का, कि यहाँ पर संसत की जो शक्तिया है, संशोधन करने की जो शक्ति है, उस पर कुछ लिमिटेशन जो है, आरोपित कर दी गई है, ठीर, डेक्स देखो, लास शूर्निकाल, प्रश्णिकाल याद रखना, प्रश्णिकाल और शूर्निकाल दोनों ही भारतिय नवाचार है, मतलब ये ववस्थाए हमने किसी और देश से नहीं ली, है ना, ध्यान अकर्श्र सूचना है, स्थगन प्रस्ताव है, तो इन सभी कारियों के माध्यम से एक त से लेती, क्योंकि सरकार की नीतियों की कड़ी आलोचना की जाती है, और यहां पर मत दाता हो, प्रपढ़ने वाले जो प्रभाव है, उनका सामना क्योंकि सरकार को करना होता है, तो यहां पर हम देखेंगे कि ये शक्तिया होती है, ठीके, तो शक्तिया और कारी की जो पीकर है जिसे लोकसभा का ध्यक्ष कहा जाता है तो यह क्या है पीठा सी नदीकारी है राज्यसभा के संदर्व में अगर हम कहें तो वहां पर राज्यसभा का सभापती है चोकि उप्रास्पती पदे रूप से होता है ठीक है चले आए कुछ पॉइंस को लिखते हैं तो यहा लोकसभा अध्यक्ष आप जनरली लोकसभा स्पीकर सुनते होंगे लोकसभा स्पीकर ठीक है तो देखो लोकसभा के संदर्फ में सबसे जादा सर्वोच और महत्यपूर्ण अधिकारी होगा लोकसभा का जो अध्यक्ष होगा ठीक है आप देखो बचो लोकसभा का जो अध यह पहली बैठक के बाद, मतलब आम चुनाव के बाद हम देखेंगे, कि जो उसमें पहली बैठक होती है, पहली बैठक के बाद, लोगसभा के जो सदस्य हैं अपने में से ही चुनते हैं एक को, लोगसभा के सदस्यों के द्वारा अपने बीच से ही चुना जाता है, यह important है कि किसके द्वारा चुना जाता है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि लोक सभा का जो speaker होता है पहली बैठक के बाद सदस्यों के बीच से ही अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है लेकिन यहाँ पर एक बाद जो आपको याद रखनी है कि यह जो चुनाव है ना बच्चो इसकी तारीख जो होगी वो रास्टपती के द्वारा घोशना होगी रास्टपती द्वारा चुनाव की जो तारीख है यह घोशित किया जाएगा ठीक है इसके अलावत एक और नेक्स्ट है कि आखिर इसका कारिकाल कब तक होगा लोक सभा अध्यक्ष का संभवता तो माना जाता है कि जब तक एक तरह से यह जो लोक सभा अध्यक्ष है लोक सत्र होगा उसके दौरान होगा लेकिन यहां पर आपको याद रखना है कि अगर हमने पढ़ा कि जो निम्न सदन है लोक सभा अगर उसका विगटन होता है तब इस कंडिशन में क्या होगा अगर मान लीजे लोक सभा का विगटन हो गया तब लोक सभा अध्यक्ष का क्या हो तक next जो general election हो गए, next लोग सभा की पहली बैठक तक, है ना, तो इसमें क्या होगा बच्चों, जो अगली लोग सभा है, ठीक है, अगली जो बैठक होगी, election के बाद, after election के विगटन होगा, election होगा, उसके बाद, अगली बैठक तक है, ना, मतलब पहली बैठक हम कह ले, तो पहली बैठक तक, जो लोग सभा speaker है, वै अपने पद पर रहेगा, ठीक है, नई लोग सभा की बैठक तक, एक तरह से जुपद है, वै धारण कर लेगा, नई लोग सभा भी लिख लो यहाँ पर, तो याद रहेगा, अब देखो, सेकंड, देखो, सेकंड हम पढ़ते उपाध्यक्ष, है ना, तो लोग सभाध्यक्ष की हमने बात कर ली, अब लोग सभा का उपाध्यक्ष कौन होगा, ठीक है, यह देखो, यह भी जो है, वै सदस्यों के द्वारा अपने बीच में से ही चुना जाता है, लोग सभा के सदस्यों द्वारा, यही बस इतने यही कुश्शन साते हैं बच्चों UPSC में, उठा के पिछले वर्ष के जो प्रशन पत्र हैं आप देख लेना, आपको इसी तरह के प्रशन में लेंगे, मैं वही पॉइंस लिखवा दियो, लोग सभा के सदस्यों के द्वा अधिक्ष लेगा, तो चुनाव की जो तारीक है, यह तारीक निर्धारन कौन करेगा, लोग सभा के अधियक्ष, ठीक है, लोग सभा लिख देती हूँ, वरना अधियूज हो जाओगे, तो लोग सभा का अधियक्ष होता है बच्चों, यह अगले चुनाव की तारीक अधिनस्त होगा क्या, क्या इसके अधिनस्त होगा तो नहीं, अधिनस्त नहीं होगा, बल्कि यह क्या होगा, संसद के प्रति उत्तरदाई होगा, संसद बोल रही हूँ मैं, ठीक है, तो अधिनस्त नहीं होगा, बल्कि संसद के प्रति उत्तरदाई होगा, UPSC PT में वच्चो एक question पूछा गया था, और इसमें ये कहा गया था कि दसवी लोकसभा तक, लोकसभा उपाध्यक्ष का उपद है, वो एक ऐसी परमपरा रही थी, कि उपाध्यक्ष जो बनेगा वो विपक्ष का होगा, ठीक है, यहाँ पर क्या परमपरा थी, कि जो लोकसभा का उपाध्यक्ष है, वो विपक्ष का होगा, यहाँ दखना, UPSC PT 2022, यहाँ से question आया था, तो दसवी लोकसभा तक, एक परमपरा थी, दिखो होता क्या है बच्चो, कि कुछ चीज़े तो समविधान के according ली, कुछ क्या सारी चीज़े समविधान के according ली चल रही है, बट अगर हम यह कह दे कि क्या होल सोल केवल वही, उनी चीज़ों का पालन हो रहा है, जो समविधान में है, उसके अलावा भी कुछ है, तो य पार्टी जो कि सरकार बना रही सत्तधारी अद्यक्ष का होगा, लेकिन जब हम उपाद ध्यक्ष की बात करेंगे, यह जो है वैविपक्ष का होगा, ठीक है, यह जो है वैविपक्षी दल का होगा मुख्य रूप से, और यहां पर एक कहा जा रहा है, अब नेक्स हम देखत प्रोटेम स्पीकर कौन होता है, नाम सुनाए प्रोटेम स्पीकर, सामे कद्यक्ष बोलते बच्चो deportation, च्थे थि सामे कद्यक्ष देखो, अब यह कौन होगा, मालि जी हमने कहां खिए अगली मतलब नई लोग सभाई और नई लोग सभा की पहली बैठक नई लोग समा की पहली बैठक तो किस ने देख ली जो पुराने लोग समाध्धिक्ष थे लेकिन उसी बैठक में जो है रास्टपती के द्वारा एक नाम दे दिया गया जो मंत्री और जो लोग चुने गए तो उसके बीच में वरिस्ट रितम सदस्य को ठीक है जिसको यूग साम्मी कद्यक्ष इसको कहा जाता है और इसका में काम होता है कि जो नए लोग समा में सदस्य आए हैं उन सदस्यों को शपत ग्रहन कराना ठीक है उन सदस्यों को शपत ग्रहन कराना ठीक है उन सदस्यों को शपत दिलाने के लिए होगा ख्लियर है ख्लियर है अब देखो रा राजसभा के सभापती की बात हम कर लेते हैं, राजसभा का सभापती चुना जाएगा, क्या नहीं? चुना नहीं जाएगा, क्यों? क्यों कि बच्चों, जो देश के उप्रास्टपती होंगे न, जो प्रास्टपती होंगे, यही उप्रास्टपती पदेन रूप से पदेन, म कि अगर हम राजस्भा के सभापती की बात करें तो जो भी उप्रास्थपती होगा वो अभी वरतमान में कौन है और किस नमबर के है बताओ जरा तो जो भी उप्रास्थपती होंगे वह राजस्भा के सभापती होंगे ठीके और जब हम उप्सभापती की बात करेंगे राजस सदस्यों की जो सदस्यों की बीच से अब इसके लावा एक और देखो जैसे कि हम ने यहां पर देखा कि क्या जो लोक्सभा अध्यक्षा है, अध्यक्षा है। राजसभाखे प्रती उत्तरदाई होगा, clear? अधिनस नहीं हो गई है, तो यहाँ पर यह जो पाँच लोग है, पीठासी नधिकारी है, पीठासी नधिकारी इनको कहा जाता है, इसके अलावा बच्चों अगर हम सदन के नेता की बात करने तो देखो नेता तो इसमें कौन- कौन होगा, सदन का नेता, तो यहाँ पर सदन के नेता का जो मतलब है, वो होता है, पीएम से, सदन के नेता, ठीक है, सदन का नेता कौन होगा, पीएम, और यहाँ पर हम बात करेंगे नेता विपक्ष, विपक्ष का नेता, ठीक है, तो यहाँ पर देखो बच्चों के विपख्ष के नेता को पहली बार मानेता नाइटी सिक्स्टीफाइव में मिली थी और यहां पर भी एक स्टार लगा देती है क्यों कि विपख्ष से जो कुछ्छन ने पूछा हुआ युप्यसी ने तो विपख्ष के नेता को हम देखेंगे 1966 के आसपास जो मानेता है वह मिल ती नेता विपक्ष को, इसके अलावा एक नाम आप सुनते हैं, विप या सचेतक, विप या सचेतक, राजनेतिक दलों का बिसिकली अपना अपना होगा, है न, विप या सचेतक, इसका मेन काम होगा, कि जो नेता और जो मंत्री है, उन सभी के एक तरह सो जो प्रिजेंट है, उसके लिए उल्लो का वियर करना, ठीक है, तो सचेतक का या विप का काम क्या होगा, या दखना सम्विधान में उल्लेक नहीं है, और यहाद पर नेताओं को सदन में उपस्तित रखना और जो सदन में हम कहाँ हैंगे कि जो ज्यादा कर पार्टी के जो एक बत है उसके साथ मं करना है रखना उसको टैली करना है तो यहां पर विविन मुद्धो पर सहयोग जो है करना यह में काम होगा सचे तक का यह विप का क्लियर तो यह पीठा से नधिकारी और हमने दो तीन दिताओं की बात कर ली चलो एक स्क्रीन शॉट ले लो साथ साथ लिखते जाओगे तो वै सदन के सत्र ठीक है सेशन सबसे पहले तो देखो एक वर्ड आप सुनते आहूत कर रहा आहूत करना मतलब क्या होता है सदन को आहूत करना इसका मतलब सदन को बुलाना ठीक है आहूत करना बुलाना यह जो काम है यह किसके द्वारा किया जाता है रास्पति के द्वारा ठीक है आहूत करना मतलब सदन को उपस्थित होने का आदेश देना और ये आदेश कौन देते हैं रास्ट पती देते हैं पहले ही हमने देखा ना सत्र सत्रावसान और ये सारा जो काम ये सारी जो डूटी है वे किसकी रास्ट पती की है रास्ट पती के पास ये अधिकार होता है कि वह सदन के दोनों सदनों को बुलाएं या रखना बच्चों कि यहाँ पर सदन के दोनों सदनों के बीच में यहाँ पर पहले स्टार लगा देती हूँ फिर लिखूंगी आपको क्लियर हो जाएगा कि ये पूछा गया फैक्ट है कि ये अधिके दोनों के बीच में मतलब जो आखनी सदन आखनी जो सदन आखनी आखनी बैठक रही होगा और जो पहली होड़ी होगी ठेकिे दोनों अगर हम कहें संसत के डोनों सत्रों के बीच में छे माह से जाधा का अंतर नहीं होगा, या बैठकों के बीच में 6 माह से जाधा का जो डिफरन्स है इसका अंतर नहीं होगा मतलब ये तो जरूरी है कि 6 महीने के बाद जो संसद है उसके सत्र लगेंगे ही लगेंगे तो यहाँ पर दोनों सत्रों के बीच में अधिकतम जो अंतराल हो सकता है वे 6 महा का ही हो सकता है और बिसिकली जब हम सत्र की बात करेंगे तो ये जो सत्र है वे 3 तरह के होंगे तो यहां पर सित्र की अगर हम बात करें तो यह होगा आपका मार्च ठीके, बानसुन सत्र की बात करें, सु जुलाई से सेप्टेम्बर और फिर उसके बाद नवंबर और दिसम्बर ये जो सत्र है, ये आपका शीतकालिन सत्र होगा, अब देखो, तो ये तो था बच्चो आहूत करना, अब हम बात करेंगे स्थगन का मतलब क्या होगा, ये तो अस्थगन का मतलब क्या होता है, अस्थगन का मतलब क्या होगा, और इसे कौन करेगा, देखो, जब हमने आहूत करने की बात की थी, तब इस वक्त हमने बात की रास्टपती की, कि ये रास्टपती के पास पावर होगा, लेकिन जब हम अस्थगन की बात करेंगे, इसका मतल कि जो सदन की बैठक है उसको कुछ निश्चित समय के लिए अस्थागित कर देना। सदन की बैठक को निश्चित समय के लिए अस्थागित कर देना। निश्चित यह हो सकता है कुछ दिन हो सकते हैं कुछ माह हो सकता है ठीक है वीक हो सकते हैं कुछ घंटे दिन या सपता। मतलब निश्चित है अनिश्चित नहीं है कुछ घंटे दिन या सपता। और यह जो पावर है यह किसके पास होगा राश्चपती के पास होगा नहीं राश्चपती के पास नहीं होगा। अब हम बात करेंगे सत्रवसान की। सत्र आहूत करना अलग हो गया। ठीक है इस्थगन अलग हो गया। और अब हम बात करेंगे सत्रवसान यानि प्रोरोगेशन। प्रोरोगेशन। देख़ें ये कॉंसेप्ट क्या कहता है। सत्रवसान का मतलब होगा बच्चों कि जब सदन का सत्र पूरा हो गया हो। इसका मतलब होगा। सदन का जो सत्र है सदन का सत्र पूर्ण होने पर पूरा होने पर आनिश्चित काल के लिए पूरा होने पर आनिश्चित काल के लिए। तो यहां पर आनिश्चित काल्स के लिए और जो सत्रावसान है ये रास्टपती के द्वारा किया जाएगा तो सत्र हो आहूत करना हो या फिर सत्रावसान करना हो प्रोगेशन हो ये दोनों ही काम रास्टपती की अधिसूचना के द्वारा होगा ठीके रास्टपती इसकी जो अस्थगन की बात करेंगे, तो जो ये स्थगन है, वे क्या करेगा, बैठक को समाप्त करेगा, ठीक है, अब इन दोरों की बीच में अंतर देखना, अस्थगन जो है, ये बैठक को समाप्त करेगा, सत्र को नहीं, ये बैठक को समाप्त करेगा, ठीक है, और वहीं जब हम बात करेंगे, शात्र आवसान की तो यहाँ पर यह present पर शात्र को ही शात्र कर दे रहा है यह सत्र को समाप्त कर देगा थिर साथ ही जब हम स्थगन की बात करेंगे तो स्थगन और इसमें एक अंतर और है यह different यह है कि स्थगन का जो आदेश है ये पीठा सी नधिकारी देगा राजिसबा लोगसबा के अंदर के अनुसार जो भी वहाँ का पीठा सी नधिकारी होगा लोगसबा स्पीकर हो रास्टपती उपरास्टपती जो सभापती है वो है ना तो पीठा सी नधिकारी देगा और लेकिन जब सत्रावसान की बात करेंगे तो यहाँ पर यह जो अधिसूशनावे कौन जारी कर रहा था? रासपती के द्वारा जारी हो रही थी, clear है? तो यहाँ पर देखो सदन के सत्र में हमने बात की कि सदन का जो सत्रावे आहूत करना, बुलाना, ठीक है? उसका अस्थ की और हम बात करते हैं कोरम, कोरम का मतलब क्या होता है? माल लिजे कि हमने कोई जो क्लास हम शुरू करने वाले हैं और उस क्लास में अगर 100 स्टूडेंट हैं तो हम यह माल लेते कि 10 बच्चे भी आ गए तो हम क्लास को शुरू कर देंगे, बस यही कोरम या गड़पूर्ती होती है तो यहां पर देखो बच्चो कि जब हम बात करेंगे गनपूर्ति या कोरम की तो संसद में भी ऐसी एक प्रोसेजर अपनाया जाता है और गनपूर्ति या कोरम के संबंद में अगर बाले जो कोरम पूरा नहीं है गनपूर्ति उतने नहीं है लोग उतने नहीं आए है तो ऐसे में सभा को स्थागित करने का जो अधिकार वे पीठासी अधिकारी के पस रहता है, तो अगर आप चाहते कि सदन की जो बैठा केवे शुरू हो जाए तो उसके लिए नियुनितम जो सदसे संख्या है वो ताई की गई है और ये बिसिकली नियुनितम सदसे संख्या हो कि सभा की बात करेंगे तो लोकस्भा में अगर हम कहते हीचलो 50 सदसे То पचपन सदसे ही आजाए अगर 55 सदसे आ जाते हैं, तब हम कारवाही को शुरू कर देते हैं और यही जब हम कोरम की बात करेंगे राजसभा के संदर्व में, तो राजसभा में माली जीए 1200 सदसे हैं तो यहां पर लगबख 25 सदस से अगर आ गए, तो हमने यहां पर कोरम की जो हमारी जो गणपूर्ती थी वै हो गई, कोरम पूरा हो गया और ऐसे में हम जो है अपनी कारवाही को शुरू कर सकते हैं, ठीके तो यहां पर पीठा सीन अधिकारी समेत, मतलब इसमें पीठा सीन अधिकारी समेत या सहित ठीक है पीठासी न अधिकारी सहित दसवा हिस्सा मतलब इसमें एक कौन है 55 में एक लोगसभा स्पीकर है और उसके बाद बाकी 54 बाकी सदस्य हो गए अब हम आते जोईन सेशन ऑफ पार्लियमेंट जोईन सेशन ऑफ पार्लियमेंट ठीक है जोईन सेशन का पतलब यह हुआ देखो जब हम कहते हैं कि अगर बाली जो कोई बिल है ठीक है कोई एक्ट बनना है कोई पॉलिसी लानी है तो यह जो बिल है वह लोगसभा में आया पारित हो गया लोगसभा ने आगे की करवाही की और इसे राजसभा में भेज दिया लेकिन राजसभा में यह पारित नहीं हुआ या फिर कुछ इसमें विवाद है यह हो सकता है कि दिखो इसमें क्या क्या हो सकता है क्या क्या पॉसिबिल्टी है या तो ये मना कर दे, या तो हा कर दे, या रोक कर कुछ संशोधन कर दे, तो ये तीन ही हो सकते हैं, अब ऐसे में बच्चों माल लीजिए, कोई कोई बहुत ही जादा important मुद्धा था, उस पर policy बननी ही है, लेकिन एक सदन ने अगर रोक दिया, तो फिर दूसरा, फिर कैसे का होगा, जब दोनों सदन पारित करेंगे, तब तो रासपती के पास भीजा जाएगा, वो हस्ताक्षर करेंगे, तब वो लो बनेगा, है ना, तो यहां पर क्या है बच्चों, कि ऐसी ववस्था की गई है, कि अगर बाल लीजिए, कि कि किसी एक policy पर या किसी एक बिंदू प और यहां पर दोनों सदनों की, है ना, दोनों सदनों के बीच में कोई भी जो गती रोध है, उसको तोड़ने के लिए रोकसभा और राजिसभा का जो एक सेशन है, वो बिलाया जाएगा, इसको जो इन सेशन कहेंगे, आप देखो, कि यह जो सयुक्त बैचक है, आपको पत अगर विदियक के बारे में, स्पेशल जो राइट सेवक इसको है, लोकसभा को है, लोकसभा के पास स्पेशल पावर है, कि वह धन विदियक को पारित करें, ठीक है, और अगर माल लिजे, लोकसभा ने राजिसभा के पास भेजा, तो राजिसभा को इस पर चर्चा करने का लोगसभा को मनी बिल, तो ऐसे में उसको सुत्ह पारित मान लिया जाएगा, मतलब राजिसभा उसमें संशोधन करें या ना करें, कोई फर्खी नहीं बढ़ता, लोगसभा इस संशोधन को माने या ना बाने, ये लोगसभा पर निर्भर है, ठीके, तो ऐसे में क्या है बचो कि ये जो 14 देज है, कितनी समय तक अपने पास राजिसभा मनी बिल को रोख सकती है, तो उसके लिए जो अधिक्तम समय सी मतायार की गई, वह 14 देज की है, आया समझ में, तो ऐसे में धन विद्यक पर चुके सारा राई लोगसभा का आई, तो इस पर जोइन सेशन का कोई मत होगा, इन दोनों पर सायोक्त अधिवेशन नहीं बुलाया जा सकता, सायोक्त अधिवेशन नहीं बुलाया जा सकता, ठीके, अब देखो समविधान संशोदन पर क्यों नहीं बुलाया जा सकता, क्योंकि समविधान संशोदन जो विधियक है, वह दोनों सदनों के द्वारा अलग-अलग विशेश बहुमत से पारित होना आविशक होता है, दोनों सदनों द्वारा अलग-अलग विशेश बहुमत से, विशेश बहुमत मतलब बही कुल सदन संख्या का, कुल सदस्यों का बहुमत, उपस्तित और मतदान करने वालों का दोते हाई, तो यह विशेश बह पावर होगी कि वह इसके अधिसुचना जारी करके बुलाएं लेकिन याद अचना बच्चो जब अगर हम सईयुग तो सदन की बात करेंगे इसके अध्यक्षता कौन करेगा तो यह जो राइट है वे लोगसभा स्पीकर के पास है कि इसकी जो अध्यक्षता है यह खूब कु अगर मालीजी रास्टपती अपने बद परने है तो रास्टपती के बात कौन होगा वो प्रास्टपती भी मालीजी अपने परने है तब वो प्रास्टपती ऐसे संदर्व में कौन होगा क्या भारत के मुक्ष नाय दीशाएंगे यह लोगसभा के स्पीकर आएंगे कॉमें करके बताना तो यहांपर पूरी एक हारेर की बनी हुई है कि हमारे अटलिस जो टॉप मोस्ट जो हमारे पद है जो हमारे समवेधानिक महत्यपून पद वो भी खाली ना रहे है ना राजा का बद खाली नहीं होता च्लिर रहे लेकिन देखो अब तीसरा नमबर जो है किसका आया, तीसरा नमबर आया, कि अगर यह दो रो नहीं है, तो राजसमभा का उप सभापती करेगा, तो तीसरा नमबर किसका आया, समझेगे, तो यह संयुक्त duction था, चलो अब आगे बात करेंगे, संसदिये कारवाही के साधन, Devices of parliamentary processes. अच्छा, इसका मतलब क्या है? जैसे कि हम बात करें, UPSC ने PT में question पूचा कि संसद्य कारवाही कि क्या क्या साधन हो सकते हैं? प्रश्नकाल, शूर निकाल, अल्प सूचरा के प्रश्न, ये तीनों ही हैं, है न? चलो, लिखते हैं कुछ-कुछ main important points को. अगर संसत ग्यारा बज़े से शुरू हो गयी, ठीके? और अगर मुआलिजे 11 बज़े से सत्र शुरू हूआ, 11 बज़े से बैठक शुरू होई, तो 11 से 12, ठीके? 11 से 12 बज़े तक क्या होगा? सुर्नकाल होगा. प्रश्नकाल में जो सदश है, संसर सदस्य हैं वैं मंत्रियों से प्रश्न पूछेंगे नेतियों के बारे में एड्मिनिस्टेशन के बारे में ठीके तो यहां पर जो प्रश्न है वैं पूछेंगे ठीके प्रश्न पूछेंगे यही होता है प्रश्नकाल अब देखो बच्चो बंत्रियों के यहां पर जवाब देना होता है और बेसिकली जब हम प्रश्नों की बात करते तो यह जो प्रश्न वैं तीन तरह के होते हैं यह जो प्रश्न वैं तीन तरह के होते हैं ठीके आप दे इसमें पहला जो होगा उस पर स्टार लगा होता है, ठीके, पहला जो होता है नमच्चों उस पर क्या होता है, स्टार लगा होता है, और इसलिए उनको कहा जाता है तारंकित प्रश्न, उनको कहा जाता है तारंकित प्रश्न, मतलब उनको उनको उपर स्टार लगा दिया जाता तारंकित प्रश्ण वो होते हैं और दूसरा होता है आतारंकित प्रश्ण जिन पर स्टार नहीं लगा होता है आतारंकित प्रश्ण ठीक है तो देखो जो तारंकित प्रश्ण होते हैं बच्चों ये लिखित मौखिक रूप से पूछे जाते हैं ठीक है ये मौखिक रूप से तो यहां पर देखो कि तारंकित जो प्रशन है अगर मौखिक रूप से है तब यहां पर अनुपूरक प्रशन है यह भी पूछे जा सकते है ठीक है अब देखो आतारंकित प्रशनों की बात करेंगे अगर मालो यह जो है वह रिटन में अगर आपके पास कोई लिखित में चीज आई तब क्या आप अनुपूरक प्रशन पूछ पाओगे नहीं पूछ पाओगे तब ऐसे में आप यहां पर अनुपूरक जो प्रशन है वो नहीं पूछ सकते हैं तो दो तरह के प्रशन हो गए अतारंकित और अतारंकित अब तीसरा है इसमें अल्प सूचना के प्रशन अल्प सूचना के प्रशन अल्प सूचना के प्रशन अब यह प्रशन जानते हो यह कम से कम दस दिन की पूर्व सूचना पर दस दिन पहले आपको बताना होता है दस दिन पहले आपको सूचना दे आल्प सूचना के प्रिश्न कहेंगे, दस दिन के नोटिस पर पूछे जाते हैं, जहाँ दखना, कि जो तारांकित प्रिश्न प्रिश्न होते हैं,हegen Зबाट graduate हम अल्प सूचना के प्रिश्न होते हैं, TP. गुलाबी प्रश्णों मतलब यहां पर प्रश्णों की जो सूची है वह लगलग कलर से तयार की जाती है ठीके तो यह आपका पहला हो गया प्रश्णकाल अब हम दूसरी बात करेंगे बच्चों जो की शूर नकाल है आपका ठीके तो यह तो आपका था प्रश्णकाल अब आज आते हम इसी के एक भाई पर जो किया शूर निकाल अब भाई मैंने क्यों बोल दिया कारण है उसके पीछे ठीक है जीरो आर याद अखना कि जो प्रेश्टिकाल है और शूर निकाल है इन दोनों का वर्णन सम्विधार में नहीं है ये दोनों ही भारत के ही नवाचार है ठीक है जीरो आर और कुशन आर ये दोनों भारत के नवाचार है इसका वर्णन सम्विधार में नहीं है बारा बजने के बाद कभी आपने ये टाइम देखा है क्या कुछ सेकंड के लिए सही आप एक मिनिट के लिए ये टाइम देखोगे घड़ी में देखते हो क्या देखा है रात में देखा होगा तो यहाँ पर बच्चो यह जो समय है ठीके तो प्रक्रिया में याद अखना कि यहाँ पर जो शूनकाल है प्रक्रिया में इसका उलेख नही किया गया है प्रक्रिया में संसत की जो हम प्रक्रिया की बात करें प्रक्रिया में कहीं पर भी इसका जो लेख है वैं नहीं किया गया है और यह भी लिख लो कि प्रश्नकाल और शूनकाल ठीके अगर हम प्रश्नकाल की बात करें और अगर हम शूनकाल की बात करें तो यह द 1962 में यादकना शूरनिकाल बिना पूर्व सूचना के भी पूठा है प्रशनकाल के बाद सूरनिकाल होता है और यहाँ पर यही बाते आपको यादखनी है। नेक्स देखो, बिना पूर्व सूचना के और 1962 ये भी लिख लो भई, कुछ बाते बता दे रही हूं, लिखनी रही हूं, 1962 से ये शुरू हुआ, और इसके लिए सूचना नहीं देनी पड़ती, यहां पर, ये तो शुर निकाल है, तो अब वैसे ही प्रश्ण यहां पर आधे घंटे की चर्चा, ठीके, अब ये जो चर्चा है, देखो, आधा घंटा है, तो पते ही होगा कि भई, चलो 30 मिट की है, आधा ही घंटा है इसके लिए, ठीके, और ये इस चर्चा पर क्या होता है, तो जो सार्वजनिक महत्व के बहुत जा, ऐसे मुद्दे, महत्व के जो मुद्दे होते हैं, बच्चो इसको उठाया जाता है, माली जे कोई ऐसी घटना घटी की पूरा जो देश है वे दहल गया, या फिर इसके अलावा बाड या भूक अप इस तरह की माली जे कोई टैस्टी है, या फिर कोई भी ऐसी बात, जो की जादा महत्व प और ये जो अलपकाली चर्चा है, जामते हों, साुटी की होती है, दो घंटे से जादा की नहीं होती है, मतलप , दो घंटे की होगी है और इसमें भी याद अखना, 1953 से यह अस्तित्व में है, 1953 से, और यहां पर आदे घंटे की जो चर्चा होती है, इसमें भी सार्बजनिक महत्व के जो फैसले हैं, उनको उठाया जाता है, सार्बजनिक महत्व के मुद्दे, इन्हें उठाया जाता है, ठीके? तो ये संसद्य कारवाही के साधन हो गए याद अखना कि इन सभी के माध्यम से संसद्य मतलब एक तरह से कारेपाली का पर जो नियंत्रन है वैं विधाई का के द्वारा किया जाता है फ्लियर है? नियंत्रन ही तो किया जा रहा प्रश्नकाल के माद्याम से जो सदस्य वा मंत्रिवों से प्रश्ट बूच रहे हैं, मंत्री कारेपाली का हिस्सा है ना, तो कारेपाली का परनियंतरन हुआ नहीं हुआ। इस कुश्यन का आंसर दुजरा अस्थगन के बारे में निम्ने पर विचार करते हुए असत्य कथन को चुने इस्थगन एक निश्चित समाई के लिए होगा बैठक के कामकाज को निलंबित करेगा कुछ घंटे दिनिया सब्ता के लिए होगा इस्थगन और आनिश्चित काल के लिए इस्थगन की शक्ती सदन के पीठासी नधिकारी के पास होगी यह बैठक के साथ सदन के सत्र को भी समाप्त करेगा और भारत के रास्पती के द्वारा किया जाएगा देखो यहां पर कहा जा रहा है कि कि जो रास्पती के द्वारा किया जाएगा और यह सत्र को भी समाप्त करेगा तो अगर रास्पती के द्वारा किया जा रहा है तब तो इसको सत्रावसान कहा जाता ने इस्थगन कहा हुआ तो यहां पर तीसरा जो है वह अस्थगन के संबंद में सही नहीं है ठीक है पहला और दूसरा जो है वह सही है तो यहां पर आंसर क्या होगा चलो हम इसको बना लेते हैं तो केवल तीन केवल तीन जो है इसका सही आंसर होगा क्योंकि आसत्य पूछा है है ना सत्य पूछा जब एक और दो होता है चलते हैं नेक्स्ट और बात करेंगे कुछ कटौतियों की कटोती यों की बाद बाद में पहले कुछ प्रस्ताव की हम बात कर लेते हैं ठीकें, देखो प्रस्ताव में ऑUh दे Cub कि जैसे की कई तरीक जो प्रस्ताव है फे पेश किये जाते हैं जैसे की आप धन्ज्य आप इश्वास प्रस्ताव सुनते हैं, आप इश्वास प्रस्ताव सुनते हैं, आप निंदा प्रस्ताव सुनते हैं, आप अस्थगन प्रस्ताव सुनते हैं, इस तरह के जो प्रस्ताव है वे संजदीय कारवाही में, इस तरह के जो चीजे वे होती रहती है, अब देखो, अ निंदा प्रस्ताव के बारे में आविश्वास प्रस्ताव दोनों को compare करके, कि अगर हम इन दोनों का comparison करें, आविश्वास प्रस्ताव अगर पारित हो जाए, तो क्या जो मंत्री परिशा देवा सितीफा देगी, मतलब आपसे प्रस्ताव पूछ लिया, उसका प्रभाव तो देखो सबसे पहले हम बात करेंगे विशेश अधिकार की, माली जे किसी मंत्री ने गलत तत्थ दिये, ठीक है? अगर माली जे किसी मंत्री के द्वारा सदन में गलत जानकारियां दी गई, गलत जानकारियां पेश की गई तब ऐसे में इस मंत्री के खिलाफ बच्चो बाकी जो सदस्य थे ना, उनके विशेश अधिकारों का हनन्न हुआ है और इसलिए इसके खिलाफ विशेश अधिकार हननन जो प्रस्ताव है वो लाया जा सकता है विशिश अधिकार हडन जो प्रस्ताव है वैँ लाया जा सकता और बिसिकली इसका उद्धिश होगा मंतरी की निंदा करना और साथ ही ये बात भी याद रखो कि ये जो प्रस्ताव है वै राजसभा लोकसभा दोनों में लाया जा सकता है राजसभा वालोकसभा ठीके तो दोनों में ये जो प्रस्ताव है वे लाया जाता है इसका उद्धिश क्या हुआ जो गलत जानकारियां दे रहा है सदन में जो सदन में गलत जानकारिया दे रहा है ठीके उसकी निंदा करना है ना उसकी निंदा करना जो है इसका मेल उद्धि दिंदा का जो बस तत्व है न तो यहाँ पर इस्थगन प्रस्ताव में क्या होगा सरकार की निंदा इस्थगन प्रस्ताव अगर लाया गया है ये क्यों लाया गया सरकार की निंदा करने के उद्धिश से लाया जाता है लेकिन यहाँ पर एक point जो आपको याद रखना है कि यह जो है वै केवल लोग सभा में लाया जा सकता है केवल लोग सभा में ही प्रहस्तूत किया जा सकता है ठीक है राजी सभा में नहीं लाया जा सकता है ठीक है योगया स्थगन प्रस्ताव तो विशिश सदीकार घनन जहाँ आप एक मंत्री के खिलाफ ला रहे थे और यहाँ पर हमने स्थगन में बात की क्या आप सरकार की निंदा कर रहे हो ठीक है तो किस के खिलाफ ला रहे हो और यहाँ पर क्या हो रहा है उसमें कहाँ पर पेश किया तब आपको कारन बताना जरूरी होती है, कारन बताना अनिवारे है, लेकिन जब आप आविश्वास प्रिस्ताव अगर लाएगे, देखो आविश्वास तो कही बातों पर होता है, तो यहाँ पर बताओ क्या यहाँ पर कारण आप बताओगे या नहीं बताओगे आविश्वास है तो है नहीं है भरोसा तो यहाँ पर कारण जो है वो अनिवार नहीं है कारण बताना यहाँ पर अनिवार नहीं है ठीक है एक तो यह हो गया इन दूरों में अब देखो अगर आपको निंदा करनी है तो या तो आप एक मंत्री की कर सकते हो या पूरे मंत्री परिशद की कर सकते हो मंत्री या पूरे मंत्री परिशद के विरुद एक मंत्री या पूरे मंत्री परिशद के विरुद आप जो निंदा प्रस्ताव है वह ला सकते हैं आप विश्वास प्रस यह आप केवल पूरे मंत्री परिशत के खिलाफ ही लाओगे, यह रिगा होगा कि मुझे इस मंत्री पर विश्वास नहीं है तो वैसे तो कोई किसी पर विश्वास नहीं करता होगा, लेकिन यहाप रियाद रखना कि यह केवल पूरे सिर्फ और सिर्फ पूरे मंत्री परिश किसी मंत्री की कोई नीती पसंद नहीं है, मंत्री पहिशत की नहीं है, तो कुछ नीती या नीतियों के खिलाफ एक से जाधा, नीतियों के खिलाफ लाया जा सकता है, और आविश्वास का मतलब यह होता है कि हमें सरकार पर विश्वास नहीं है, तो यहां पर इसका जो आप सिद्ध करो कि आप बहुमत में हो विश्वास निर्मान लोग सभा में विश्वास निर्मान के लिए यह लाया जाता है इसके अलाब आप देखो जादा इंपोर्चेंट कि अगर निंदा प्रस्ताव पारित हो जाए तो क्या होगा और आव विश्वास पारित हो जाए करते रहो निंदा कोई दिक्कत नहीं है, तो इससे मंत्री परिशद त्याकपत्र दे ऐसा आविशक नहीं है, मंत्री परिशद को स्तीफा या त्याकपत्र देना आविशक नहीं है, ठीके, लेकिन जब हम बात करें कि अविश्वास की वच्चों, तो यहां पर याद रखना क अगर यह जो प्रस्ताव है वो पारित हो गया, अगर माली जे ये पारित हो गया तब ऐसे में आविशक है कि आपको त्याक पत्र देना पड़ेगा, संपूर्ण बंति परिश्द, आविशक है, सरकार गिर गई है ना, आविशक है त्याक पत्र, तो यहाँ पर यह निंदा और आविश्वास हो गया ठीक है निंदा प्रिस्ताव नो कॉन्फिडेंस मोशन अच्छा यह बताओ इसकी भूमिका में हम पढ़ते आर्टिकल 75 आर्टिकल 75 क्या कहता है कि जो मंत्री परिशद है ना मंत्री परिशद का अस्तित्व कब तक है जब तक वह भूमत में है और जैसे ही अगर उसको मालीजी भूमत नहीं है अविश्वास हो गया तो हट जाएगी तो अगर यह सामोहिक उत्यदायत्व के है तब ओविस सी बात ह हट जाएगे अगर उसके पास अविश्वास हो गया तो यहां पर यह जो चार प्रस्ताव है इसके अलावा देखो ध्यानाकर्शन प्रस्ताव भी होता है सार्जनिक महत्व के मामले पर ध्यानाकर्शन प्रस्ताव है लोकसभा राजसभा दोनों में लाया जा सकता है ध्या को ने जाहेंगा लोकसभा कि प्रति अधर्दाई है तो लोकसभा में लेया जाएगा अगर यहां पर राज्य सभा लिखा उता है तो घ्राइद प्रस्ताव यह सदन में पारित होना चाहिए नहीं तो सर्कार घिर जाएगी धन्यवाद प्रिस्ताव ठेंक्स मुशिन के दिए करें इसमें क्या होता है बच्चो धनिवाद प्रस्ताव आप देखेंगे कि इसमें राश्पती के द्वारा है ना दोनों सदनों में अगर पहला जो सत्र होता है उसमें एक तरह से सरकार की नीतियों और इन सब चीजों की चर्चा की चाहती हो और अगर यह जो है प्रस्ताव लोग सबा दोनों में ही तो ऐसे मन्तरी हो सकते जो कि गलत तते गलत जानकारिये प्रावस्तूत करें तब दोनों में ही ठीक है तो यहाँ पर रियाद रखना कि यह कहां पर पेश किया जा सकता और नहीं तो आंसर आप्शन नंबर डी है इसका ऐसका अचीstyर? आंसर इसका तो यहां पर यह कोई महत्वूर्ण मुद्दा होगा, बच्जों। और यह भी लोकसभा और राजसभा दोनों में। लोकसभा और राजसभा दोनों में में धानाकर्षट जो प्रास्ताव है, वह लाया जा सकता है। clear है। ठीक है। चलो। आप हम आते हैं। कटोतियों पर थोड़ी सी कटोतियों की बात कर ले कटोती प्रस्ताव की बात कर दो फिर राजस्वा की विशेश शक्तियां देख लेते हैं हमारा संसत कम्लीट हो जाएगा कटोती प्रस्ताव के बारे में निम्ने पर विचार कीजे, कटोती का मतलब क्या होगा, कि जिसे बाल लेज़े कोई योजना आई और उसमें सरकार के द्वारा इतना पैसा जो है मागा गया, लेकिन उसमें कुछ कटोती करने की बात की गई, वही कटोती प्रस्ताव है, ठीक ह लोग सभा के सदस्यों को दी गई विशेश शक्ती एक्जक्टी, सही है ये पॉइंट है ना, इसी तरह की पॉइंट से याद करना, किसी अनुदान की राशी को कम करना या एक निश्चिस सीवा तक घटाना कटोती प्रस्ताव कहलाता है, कई तरह की होती है कि एक तो यह आ क्कांटृति इसमें लिखे है, तीसरे में मितवाइता कटोती प्रस्ताव, इसमें मांग की राशी सो रुपे कम कि जाती है, यह थिक है आप अपना जो है थुड़ा सा अपना जो है लेकर चले, मितवय हो जाए है, जतना जरूर है उतना ही खर्च करें, तो यह मितवय हो ग तो सांकेतिक कटोती कि बस चाहिए आप ञ चाहिं अब 1 रूपे कम करो पर ना क्रदो तो यह क्या होगए 100 काम करो तो यहां पर यह सांकेतिक कटोती कहलाति है मितव़ईता कटोती तो मतलब यह होगा कि ठिक है आप ठीक ठाक राशी सोचette समझ marble काम फारी किम कर लें कटोती प्रस्ताव सबसे पहले तो लोकसमा की सदस्यों को दी गई विशेश शक्ती है कोई भी जो अनुदान है अनुदान की राशी को कम करने या निश्य सीमा तक घटाने का प्रस्ताव कटोती कहलाएगा अनुदान की मांग के हिस्से के रूप में सरकार के द्वारा वित विधियक में विसिस्ट आबंटिन के लिए चर्चा की जा रही मांग का इसमें विरोध एक तरह से किया जाता है तो जो भी सरकार के द्वारा मालीजे को अनुदान है बात हो रही है उस पर ही कटोती है अब अगर ये प्रस्ताफ माली जो अगर हम कट मोशन की बात करें अगर ये प्रस्ताफ स्विकार कर लिया जाता है ये आविश्वास मत के बराबर होता है। आविश्वास मत के बराबर होगा और सरकार निचने सदन में संख्या बढ़ाने में अगर ये विफल रही तो मानदंजों के अनुसार उसे स्थीफा देने के लिए वहबाध्य होती है। ये वहबाद देटी तो मानदंजों के लिए गटा कर दिया जाए। तो मानदंजों के लिए वहबाद देटी प्रस्ताफ चाहँ एक रूपे कर दिया जाए। कन राशी है वह कम कर लो छो एंट निए ठीक है चलो, मतलब सेहमत लेकिन कहा इतना जो है आप कम करें यह म मृतविता वाली हो गयी, आप देखो 30 गया सांकेति कर प्रूपे कम कर हो तीजने सो रुपे कम नकर करें, है ना तो यह कट होती है प्रस्ताव हो गए अब आगे देखो राजसभा की बचों कुछ विशेश शक्तियां है यह और हम देख लेते हैं ठीक है राजसभा की कुछ विशेश शक्तियां है जैसे की अगर माल लीजे कोई नियम बनाना है है ना तो यह अधिकार किसके पास है क्या लोगसभा को ऐसा राइट है या फिर राजसभा के पास ऐसा अधिकार है तो यहाँ पर बच्चों राजसुची के विशेश पर अगर लगता है कि कोई मुद्दा ऐसा है जो कि बहुत ही जादा विसिस्ट है, आर्टिकल 249, इसका यूज कौन करेगा, राजसभा करेगी है ना, तो राजसभा क्या करेगी, राजसभा क्या करेगी, जो राजसुची में भी जो विशाय लिखे हुए है, उस पर अनुमति देता है, अगर ऐसा लगता है कि रास्टे महत्व के लिए, से करेगी, दो तेहाई बहुमत से इस आशए से जो प्रास्टाव में पारित करेगी, और उसके बाद राजसुची में जो विशाय है, वहां पर प्रास्टाव को लाया जा सकता है, अब देखो अखिल भारतिय सेवाओं का निर्मान, आर्टिकल 312, 312 क्या कहता है, कि जो अ आर्टिकल 312 क्या कहता है, कि संसद को संग और राज्यों के लिए अखिल भारतिय सेवाओं के निर्मान करने का नुबतियों, और ऐसा यूज किया भारतिय सेवाओं के निर्मान करने का नुबतियों, तो राजसुची की बात हो गई, और कि राजसुची पंड़नाई ना है तब भी राध्यसभा सूप्रीम है और अगर अखिल-बार्थी सेवा का से दिर घेम सूप्रीम है राष्टपतियस आशन की ऊश्ना राष्टपती की होशना उस वक्त भी तो करनी पड़ सकती है, जिलेकशन चल रहे हैं तो लोग सबब विगटन हो गया है, तो राजसभा अकेली ही रास्टपती साशन का नुमोदन जो है, वे कर सकती है, आर्टिकल 352, 356 और 362, emergency के आर्टिकल से इंपोर्टेंट है पढ़ लेना, ठीके, ओप रास्टपती को पद से हटाने के लिए राजसभा ही पहल कर सकती है, प्रस्तावे लोग सबह में लाया जा सकता है, तो यहां पर प्रास्पती को बात करेंगे, इनको हटाने के लिए राजसभा ही पहल कर सकती है, लास्ट पॉइंट पढ़ते हैं धन विधियकों के बारे में, देखो, अगर आम राजसभा की बात करें, तो राजसभा की दुक किस के पास है, लोग सबह के पास में है, ठीक है, मनी बिल के जो आर्टिकल से ये देख लेना, इसके आर्टिकल से कुश्चन आय हुए है, बच्चों आपको पीवाई क्यू करवाओंगे, पिछले सालों के जो प्रश्न पत्र है, ठीक है, लाइज प्लास में, तब आपको इस तरह के questions बताऊंगी, money will किवल लोकसभा में पेश किया जा सकता है, राजसभा में नहीं, ठीके, तो यहां पर राजसभा को कोई प्रावधान नहीं है, और अगर राजसभा धन विद्यक में कोई संशोधन करें, तो इसे आस्विकृत करने की शक्ती भी नहीं है, पारित माल लिया जाएगा, तो यहां पर लोकसभा राजसभा के किसी अनुशन सा को स्विकृत करें, यह उसका अपना स्वायत अधिकार है, तो दोनों ही मामलों में धन विद्यक को दोनों सद्नों के द्वारा पारित माल लिया जाता है, अगर राजसभा उस पर हां करें दोनों ही बर्तों में उसको पारित माल लिया जाएगा, थे कि यह हो गया मारी बिल, आप जो जो और आृतिकल मैंने आपको बताए है एक तो मैंने आपको जो प arrow website 309 आपको각 चलभी 2, 79 से लेकर आपको याद करना है थे के और इसके आलावा उने जो न्याय पालिका के बात तो नयाए पाल जो जो मैंने आर्टिकल्स बताए वो सारे आर्टिकल्स कर ले ना आप ठीके और यहाँ पर 124 से ले के 147 तक जो यह आद कर ले ना तो यहाँ पर यह आपका एक तरह से हमवक रहेगा ठीके तो यहाँ पर हमने पॉलिटी में काफी को सेक्शन देखे जो की पूछे जा सकते हैं फिर करन्ट अफेर से रिलेट करके भी चीज़ों को पड़े ठीके शॉट नोट्स बना लें बार-बार रिवाइस करें अगर आपने बना के रखे हैं तो पीवाई क्यू जो है वो जरूर सॉल करें मोग टेस्ट लगा अगर आप पीटी देने वाले त न्यायपालिका का जो सिस्टम में वह क्या है न्यायपालिका से ऐसे कौन-कौन से और भी टॉपिक से सब टॉपिक से जहां से कुश्यन्स आ सकते हैं उन सभी पर हम चर्चा करेंगे तो सबसे पहले हम देखते हैं जुडिश्री जुडिश्री में बिसिकली हम देखते है कि इसकी भूबी का क्या है न्याय पालिका की ठीक है उसके बाद हम देखेंगे कि भारत में न्याय पालिका का जो कॉंसेप्ट अपनाया है वें इंटीग्रेटेड है एक इकरत नाय वालिका है ठीक है और भारत में न्याय पालिका की संदचना कैसी है अगर हम यह देखें कि जै कि क्या हमारे यां एक इकरत है दोरी संदचना है मतलब किस तरह की जो प्रणाली है हमने अपनाई है हाइप कोट सुप्रीम कोट बाकी जो कोट है उनके उनके बीच में किस तरह के संबंद उसके बात करेंगे क्या श्रुक्चर है नयाय धीशों कि न्यूकति कौन करेंगा चर्चा करेंगे और लास्ट हम देखेंगे कि इसकी स्वात अंतिरता और शेत्र अधीकार क्या है और भी काफी सारे मुद्धे जो की हमें जुडिश्री में कवर करने हैं ठीक है अच्छा सबसे फस्वास देखो कि अगर हम नयायपालिका की बात करें तो नयायपालिका की रंगों की बात करते हैं तो एक हम देखते हैं विधाई का ठीक है आगे हम संसद भी पढ़ने वाले एक हम देखेंगे विधाई का ठीक है लेजिसलेटिव जो होता है आपका और लेजिसलेटिव में आएगा आपका संसद और बाकी सब हम देखते हैं कारेपालिका जिसमें है जो अपना अपना काम करते हैं न्याय पाली का अब देखो बच्छो न्याय पाली का जुडिश्री का बेन काम क्या है अगर किसी तरह की lawmaking करना रूल्स बनाना सबसे पहला काम होगा विधाईका का तो इन डूल्स को इन डूल्स को अगर violation हो रहा है तब इसको apply टम इसको implement कराने के लिए हमारे पास क्या और कौन सा mechanism है तो वह हमारे पास जुडिश्री तो जुडिश्री क्या करेगा विधि का शाशन जो है रूल अफ लौव इसको implement करेगा है ना rule of law विधी का साशन rule of law विधी का जो साशन है इसको implement कराने का काम करता है समाज में इसके अलावा देखो जुडिशी का में काम और क्या होगा सबसे पहले हम देखेंगे dispute results कराना ठीक है disputes results कराना disputes resolve कराना अब देखो बचो कि अगर हम विवादों के समाधान की बात करें तो विवाद किस किस के बीच में विवादों के समाधान ठीक है अब देखो तो विवाद किस किसके बीच में हो सकता है यह हो सकता है कि एक नागरिक का दूसरे नागरिक के साथ हो ठीक है एक नागरिक का किसी और अगर हम कहें दूसरे जो नागरिक हो उनके साथ हो नेक्स हम देखेंगे कि नागरिक और सरकार के बीच में विवाद हो ठीक है अब देखो यह राज्य सरक हो गया या फिर एक या एक से अधिक राज्य का केंद सरकार के बीच में विवाद हो तब इस तरीके के सारे जो विवाद है फ्रेंट्स इन सभी को सॉल्व कौन करेगा तो प्रॉपर इसके लिए समविधान में एक तंत्र बना हुआ है और इसी तंत्र को हम क्या कहते हैं न्य या फाली का ठीक है क्लियर है मैं या फाली का है तो यह हमने पहला देख लिए या काती अ यह दिलिया की विदी का साशन जो है लागू कराना दिस्प्यूट मैं इसके अळावा देखो जूडिसयल रिवियू कि क्या काम करेंगा जुडिसयल रिवियू का काम करेंगा जु भी आए इस जी मित वुर्विक पर बात कर रहे हैं आगे हम चलेंगे समधान में तो जुडिसयल रिवीव का मतलब क्या होता है कि मान लीजे Ore पालिका के द्वारा जुडिशल डिव्यू आव यहां पर समझा देती हूं माली जे बच्चों कारे पालिकाने और विधाईका ने इन दोरों ने कोई ऐसी नीती बना दी है जो की हमारे समविधान के हित में नहीं है जो की हमारे समविधान का उलंखन कर रही है तो इस नीती क समीक्षा करना ठीके इस नीती की इनकारियों की समीक्षा करना किसका काम होगा तो यह जुडिश्री का काम हो जाएगा तो माली जे फॉर कि संसत के द्वारा कोई ऐसा नियम बना दिया गया है कि आप जो लोग है अपने धर्म को नहीं मान सकते या फिर वह पूजा अर्चना करने की जो सवतनता है प्रार्थना करने की जो सवतनता है उनको नहीं है तब इस तरह से क्या आपका तो फंडमेंटल का बेसिक ही है fundamental का basic structure मूल संविधान बुन्यादी संविधान का भाग फंडामेंटल राइट और फंडामेंटल राइट में आपका धार्मिक सुझता है तब इस तरह के जो रूल्स होंगे उसको अवैद घूशित किया जा सकता है असविधारिक गोशित किया जाता है तो यह जो पावर है किसके पास है जो डिश्री के पास है नायपालिका के पास है इसके अलावा हम देखेंगे कि नायपालिका जो है हमारे मूल अधिकारों का अभी भावक है संदक्षक है ठीक है मूल अधिकारों का संदक्षक के रूप में कारे करता है अगर आपके fundamental rights का violation हुआ है तब आप क्या कर सकते हैं डारेक सुप्रीम कोट जो है वैजा सकते हैं हाई कोट भी जाने की ज़रूरत नहीं है तो यह कुछ हैसे काम है जो कि आपका न्यायपाली का कर रहा है चलो हम आगे शुरुआत करते हैं कि यह तो हमने आविशक्ता और इ NCRT में भी पड़ा हुआ है आगे देखो सबसे पहले तो हमने देखा कि विधी के साशन को लागू कर रहा है यह जो है नायपालीका का काम है इसके अलावा देखो बच्चो हमारे या अगर हम नायपालीका की बात करें तो भारत में नायपालीका जो है वैए एकी कृत नाय अगर हम नायपालीका के कॉंसेट को अपनाया है तो जब हम अमेरीका की बात करेंगे ठीक है जब हम अमेरिका की बात करेंगे तो हम यहाँ पर देखें अमेरिका में दोहरी प्रणाली लागू है अमेरिका में न्याय पालिका में दोहरी प्रणाली जो है इसको लागू किया गया है इंडिया में ऐसा नहीं किया तो हमारे एकिकरत न्याय पालिका का कॉंसेप्ट क्या है कि हम देखेंगे कि सबसे शीर्ष पर जो न्याय पाली का है वैं कौन सी है इसे हम सुप्रीम कोट के नाम से जानते हैं उचितम न्यायले सुप्रीम कोट ठीक है तो याद रखना अलग-अलग कोई इस्तर नहीं है मतलब ऐसा नहीं कि अलग-अलग भाग है बस एक हायरेरिकी जो है वैं बनी हुई है तो सबसे शीर्ष पर सुप्रीम कोट है फिर हम देखते हैं कि राजो में अगर कोई शीर्ष पर है तो राजो में क्या है बचो हाई कोट है ठीक है हाई कोट है सुप्रीम कोट यानी उचितम न्यायले सुप्रीम कोट यानी उचितम न्यायले और हा जो आपके उच्छ नयाल है तो राज्यो में सबसे अधिक शीर्ष की जो पस्तिती शीर्ष पर जो नयाल होगा वेराज्यों के हाई कोट होंगे वत्बान में कितने हाई कोट से बताओ पच्छे स्वाज ओर हाई कोट है इसके बाद होगे सब और डिनेट कोट इसके बाद कोट है ठपैजिन वाले कोट है उसके जो निर्नाय है वह बाकी अधिनस्तनियाल आए उपर बात धाइंगे इसको आगे जाकर राजिव आपने कोट में भी अपना आएगा अधीनस नियालाई भी उसके अकॉर्डिंग लिए डिसीजन देंगे तो यहां पर एक तरह से सुप्रीम कोट के जो निर्नाय है वे बादिकारी है यह पहली बात है तो एक एकरतनाय पाली का क्यों है क्योंकि उच्छ कोट के जो डिसीजन है उच् कि अधीनस नियालाई उपर वादिकारी विवेक अधीन नहीं यह बाइंडिंग वर्ड यूज कि आ गया इसके लिए ठीक है अब सेकेंड देखो सेकेंड इसमें यह बचो कि हम जब अपील करते हैं ना अपील का मतलब क्या हुआ कि फॉर एक्जांपल आप अधीनस निया ने जो निर्णय दिया आप इस निर्णय से संतुस्ट नहीं है आपको लग रहा है आपके साथ पूर्ण नियाय नहीं हुआ है तब आप जाकर हाई कोट में अपील कर सकते हैं और आपको लगता है कि अब हाई कोट में जो निर्णय दिया गया वो भी सही नहीं है तब आप comparatively तुलना जब हम करते हैं देखो तुलना में खुब जब संसत पड़ो तब रिटेल से तुलना कर लो नयाई पाली के पड़ो अमेरिका से तुलना कर लो तो यहां हम देखेंगे कि अमेरिका में चौत कि बच्चों दैंद हम अपनाया गया है है दो पुरी परणाली में हमें कि अ अमेरिकामें ॉट्च फोड़ा साइडी लिख देती हूं आप कंफ्यूज नहीं होगे कि अ अ केंद्र में और राज्यों की नियाएपालिका जो है बैस्फ वातनत्र हो गयरे तरीके से जो कारे है वहर कर सकती है हमारे हाई ऌत्र सिस्टम नहीं है एक बाद हमने समझ लाए एक entrul समझद आगे देखो अब कुस समविधान की बात हो जाएं कम लो में तो वर्तमान में आप Supreme Court देखते हैं ना सुप्रीम कोड की बिल्डेग आप देखते हैं Supreme Court of India की website एक बार visit करेंगे ठीक है Suprem Gaat of India की आप वेब साइट हो, उसको विजिट करना देखना वेब सेट हो, तो बचो वर्तमान में जो नई दिली में, जो वर्तमान में ये सुप्रीम कोट है, यहाँ पर शुरू से नहीं था, तो इसकी बिल्डिंग पहले कहां पर थी, संसत भवन पार्लियमेंट के अंदर ही, जो प्रिंस 49, है न, कि पूरवर्ति जो फेडरल कोट ओफ इंडिया था, 37 से 49, पहले ये संसत भवन के अंदर ही था, बाद में 1958, 1958, 1958 में वर्तमान में जो ये बिल्डिंग है, सुप्रीम कोट की, इसमें इसको अस्थाल अंतरित किया गया, इस स्थाल पर इसको लाया गया, ठीके, तो सुप्रीम कोट की, जब हम बात करेंगे, तो संगिय न्यालाए की ववस्ता, 1935 भारत साशन अधीनयम में की गई थी, 1935 के, समविधानिक पक्ष भी देख लो, कहां से शुरुआ थोई, भारत साशन, 1935 के भारत साशन अधीनयम में ववस्ता की गई, इसके अलावा देखो, समविधान में इसका वणनन कहां पर किया गया है, भाग 5 में, अनुच्छेद है आपका आर्टिकल, अब आपके लिए एक हमवग देने वाली हूँ, अनुच्छेद 124, 124 से लेकर 147 तक जो वणनन है, वह किया गया है, और यही आपका हमवग है, कि आपको ये सारे जो आर आटिकल्स है वो आपको याद करना है फिर देखो सारी चीजे बच्चों कोई भी टीचर नहीं बता सकता काम आपको खुद करना है तो यहाँ पर आपका जो यह हमवक मैंने दिया है यह आपने करना है ठीक है चलो तो यहाँ पर सम्विधान में भाग पाच मैं उच्छे देख सो चौबिस से लेके सैतालिस तक जो है वह किया गया है इसके अलावा देखो कुछ और अगर हम पॉइंस देखे कि नयाय पालिका की संडचना क्या है ठीक है न वर्तमान में कितने नयायधी जो है वह हमारे ऊच्छतम नयालई में है पहले की बात करते हैं तो अ कि πो समेंने के जो हम संख्या यह कि यह संख्या है यह जो संख्या है वह हजार बड़ी है चब्र हो औरो थातनिस की जो संखिया अब थमान संखिया और कि तो थमान संखिया थेंगे कि 34 कुल जो है w의 34 नहाय दहीश है विल नहाय दहीश ओं की संखिया जो है वर 34 थो थाटी 4 जो को ही स्टिगें और इसमें वन प्लस 33 याद रखना तो एक जो है यह हमारे कौन recomend ic मोख नएधिश ठीक हे ग students in यह ऑजो तेटीष है यह और वह अन्य नायधिश हो से टीष हूंगे तो आंकलि delegation चलो हम बात करते है थोड़ा सा न्यूक्ति कि ठीके, इनकी न्यूकती कैसे होती है, इनकी जो न्यूकती है, वै कैसे की जाती है, उसको हम समझते हैं, देखो सबसे पहले तो बच्चों, राष्टपती न्यूकती करेगा, इतना आपको पता होगा, इसके लिए पूरा एक सिस्टम बना हुआ है, कॉलेजियम प्रणाली का, ठीके, राष्टपती के द्वारा न्यूकती की जाएगी, ये तो जो है, आधा सच है, राष्टपती किसकी न्यूकती कर सकते हैं, वो ववस्था तै की जाती है, वो नाम जो है, वै तै किये जाते है, कॉलेजियम प्रणाली के द्वारा और बरतमार में कॉलेजियम प्रण करना है बनाना है और उसी सूची में से रास्टपती और जो बाकी कारेबाली का है वह नामों को डिसाइड करेगे ठीके तो रास्पती के द्वारा नियुक्ती की जाती है आगे देखो बचो इसके बारे में दो तीन प्रोवीजन सुनों एक हुआ था निन्यानवे वास सम्विधान संशोधन नाइंटी नाइंट नियुक्ती जब यह करंट अफियर से संबंदित चीजे र रास्टिये नियुक्ती आयोग की बात की गई थी रास्टिये नाइक नियुक्ती आयोग ठीके अब देखो नेशनल जुदिश्री अपोइंट्मेंट कमीशन ठीके तो यहाँ पर एंजे एसी की जो ववस्ता है वह की गई थी कॉलेजियम के स्थान पर कालेजियम प्रणाली की जगह क्या समझेंगे एवी कालेजियम प्रणाली के इस्थान पर अब एक रास्टिय नाइक नियुक्ति आयोग जो है वह बनाया जाना था नििद्धान संशोधन और इस वारा एक व्यवस्था की गई थी इस रास्त्री नायक नियुक्ति आयोग की नेशनल जुडिश्री अपॉंट्मेंट कमीशन और इसमें या घटना बच्चो कि ये 2014 की बात है और देखो सुप्रीम कोट ने क्या किया तो सुप्रीम कोट ने 2015 में 2015 में ये जो एन जे एसी था ना इसको आसमविधाने करार दिया अब देखो आसमविधाने करार दिया उसके पीछे रीज़न था कारण क्या था अच्छा ये तो बात आपको बताए जस्ट्रम ने बात की कि नायक समीक्षा जो है वह कर सकती है और इसके अलावा अगर हमारे समविधान का बुनियादी धाचा किसी समविधान में संशोधन करने से या संसद ने कोई ऐसा रूल बना दिया कोई ऐसा अधिनियम बना दिया कि जो धाचा है वह नकरात्मक रूप से प्रभावेत हो समविधान का तो उस बुनियादी धाचे में नयाई पालिका की जो स्वातंतिता है जो independent judiciary है उसका concept है और यहाँ पर NGAC की जो ववस्ता है इससे कारिपालिका का जो हस्तक shape है वह ल्यूकती में बढ़ रहा था तो इसलिए इसे सम्विधानिक करार दिया और कारण क्या बताया कि जो सम्विधान का बुन्यादी धाचा है जो basic concept है जो basic structure है constitution का उसको यह adversely affect करेगा नकरात्मा कुरूप से प्रभावित करेगा इसलिए इसको और कोशित कर दिया ठीक है तो वर्टवान में नियाए धीशो की नियूनतम आयू क्या होगी कभी पढ़ा कि 35 वर्ष होगी 40 वर्ष होगी लिखे यह नहीं है तो नियूनतम आयू वा कारेकाल का प्रावधान नहीं है वा कारेकाल का प्रावधान नहीं है यह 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 इंपोर्टेंट है इसको ऐसा नोट याद रख लेना बच्चों ठीक है तो मैं इसको यहाँ पर अंडरलाइन कर देती हूं आपको याद रहेगा तो इस तरह की जो पॉइंट से वह आपको याद रखने आपको पीटी में इ से खूब आते हैं कि सम्विधान में किसका वर्णाने किसका नहीं है तो यह तो कुछ बाते हुई नयपालिका की बारे में आगे अगे हम यह दिखते हैं कि अगर कोई व्यक्ति नयधीश बने उसकी क्या योगताय होती है उन सब की हम बात करते है ठीक है नयधीशों की योगता में देखो कि योगता में अगर हम नयधीशों की योगता की बात करेंगे कि नयधीश किसी बनाया जाना चाहिए ठीक है क्या इनकी अहरताई हो क्या इनकी योगताई हो इसमें सबसे पहला तो है कि भारत के नागरिक हो जो व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं उसे न अगर हम उच्चतम न्यालय में नायधीश कौन बन सकता है उसकी योगिता की बात करें तो वह व्यक्ति उच्चतम न्यालय में ठीक है चुकि हम उच्चतम न्यालय की नायधीश की बात कर रहे हैं उच्चितम न्यालय में नायधीश कौन बन सकता है तो उस व्यक्ति ने उच्च न्यालय में पांच वर्ष उच्च न्यालय में पांच वर्ष नायधीश रहा हो पांच वर्ष नायधीश रहा हो या फिर अलग-अलग कोट में या एक ही कोट में दस वर्ष तक वकील अधिव रहा हो ठीक है तो इस व्यक्ति को ऐसे जो है जो है वे नियोक्त कि आजा सकता है और इसमें तीसरा पॉइंट है इस राष्टपती के मत में हैना मतलब कुकि लिए राष्टपती कर रहा है फाइनल नाम सेलेक्ट राष्पती को कर ने तो रास्टपती के मत में मतलब रास्टपती यह सोच ले कि भाई इसको आता है ना तो रास्टपती के मत में एक अच्छा विदिवेटता हो रास्टपती के मत में एक सम्मानित न्याईविद कि यह यह तीन ऐसी योगताए हैं इसके अलावा पागल दिवालिया ना हो यह सारी चीज़े तो चलो सभी के साथ जोड़ लो ठीक है चल लीए तो नैक्स्ट इसमे second कि अगर हम शपत की बात करें कि एक बार इन्हें जब पोईंट कर लिया गया तब इने शपत कॉन को तो याद रखना कर ने मतलब मुक्ष और बाकी नयायिशों को शपत दिलाने काशू काम रहेगा वैं किसका रहेगा शपत दिलाने का काम जो है रास्टपती का रहेगा या तो रास्टपती या रास्टपती के द्वारा नियुक्त कोई व्यक्ति ठीक है या तो रास्टपती या रास्टपती के द्वारा नियुक्त कोई व्यक्ति जो है पहे इने शपत दिला सकता है अब नेक्स्ट इसमें कि इनका कारेकाल और इनको हटाया जाना तो सबसे पहले तो कारेकाल की अगर हम बात करें कारेकाल के बारे में याद रखना कि यह सम्विधान में तय नहीं है कारेकाल कि सम्विधान में मिल एकिंश हिए ऐसा कुछ नहीं लिखा कि वही पाथ साल रहोगे यादस साल रहोगे तो सम्विधान में निश्चित नहीं है फिर भी जो तय किया गया है की 65 वर्ष की आयू तक नियूनतम तो बिल्कुल भी तहाई है कि की नियूनतम आयू क्या देकर हट सकता है तो हां त्याकपत्र जो है रास्टपती को सौप कर नयाधीश जो है वह हट सकते हैं और इसके अलावा इनको एक तरीके से और हटाया जा सकता है जो की होता है संसत की सिफारिश के आधार पर संसत की सिफारिश के आधार पर हटाया जा सकता है अच्छा ये देखो ये किस बहुमत से होता है तो विशेश बहुमत से और ऐसा क्यों किया गया है एक तरह से कारेकाल की सुरक्षा के लिए है ना तो विशेश बहुमत की आधार पर ही इन्हें जो है वह हटाया जा सकता है तो कारेकाल और हटाने की बात हमने कर ली कारेकाल वा हटाया जाना ठीक है तो संविधान में कारेकाल अमने देख लिया कि कारेकाल जो वे निश्चित नहीं है 65 वर्ष की अपरायू जरूर लिखी होई है हटाने के यह सब कारण हो सकते हैं तो रासपती को त्याग पते दे दे संसत की सिफारिश की आधार पर विशेश बहुमत के दबार आई हटाया जा सकता है विशेश बहुमत का मतलब होता है कि जो सदन में उपस्थित है और जो मतदान कर रहे हैं साथी कुल सदस्यों का भी दो तेहाई है ना दो तेहाई जो मेंबर है जब वह विशेश बहुमत से पार्ण करेगा तब इनको हटाया जाएगा तो यहां पर हटाने का आदेश विशेश बहुमत ठीक है विशेश बहुमत स्पेशल मेज़ुरिटी स्पेशल मेज़ुरिटी विशेश बहुमत के आधार पर ही हटाया जाता है और इसमें देखो बच्चों कि कुल सदस्यों का भी बहुमत सदन के कुल सदस्यों का भी दो तथा यानि ये तथा उपस्थित जो लोग प्रेजेंट है और जो लोग वोट कर रहे हैं उपस्थित वा मतदान करने वालों का दो तेहाई बहुमत ठीके इतना होना चाहिए और ऐसा इसने किया गया है ताकि वो अपना जो कारे हैं न्यायधीश कर रहे हैं ऐसा नहीं कि चाहिए तो यहाँ पर यह तो हमने देखा कि विशेश बहुमत क्या है आधार होता है दुर्व्यभार सिद्ध कदाचार सम्विधान का उलंगन करना है ना तो हटाने का वंदर ग्राउंड ओफ अगर हम आधार की बात करें तो आधार होता है सिद्ध कदाचार ठीके आधार पर भी हटाया जाता है सिद्ध कदाचार और दुर्वभार ठीके इन आधार ओपर हटाया जाता है तो यहाँ पर यह योगिता कारेकाल हटाया जारा और शपत की हमने बात कर ली आगे देखो तो अगर हम आप पहले प्रणाली बता दूम क्या है न थोड़ी प्रणाली पर लो वह पॉइंट में बताते हैं क्या है जो न्याधिश की न्यूक्ति करेगे तो उसकी जो लिस्ट है वे नियाधिशों के दवारा ही बनाई जाती है अब वो नियाधिश कौन होंगे कितनी ह तो कॉलेजियम प्रणाली की जो शुरुवात है ये होती है एक केसे जिसे की तत्य नयदीश मामला कहा जाता है ठीके तत्य नयदीश मामला जो है मैं 1998 से शुरू हुआ और इसका उपयोग उच्छ नयाले और सर्वुच नयाले में नयदीशों की न्युक्ति और उनके स्थान के लिए जो है इसका यूज किया जाता है कॉलेजियम प्रणाली का इसकी शुरुवात हम देख लिए भारत के मूल संभिधान में या संचोधन में कोई उल्लेक नहीं है अब यह आपको यहां पर यादटना है कि मूल संभिधान और संचोधन की हम बात करेंगे इसका यहां आप से बिल्कुल पूछा जा सकता है कि जो कॉलेजियम बढ़ा लिए क्या उसका उल्लेक संभिधान में हाली में विवादाश्पत में बहुत है तो इससे कुश्यन अगर यूप्यसी पूछले तो कोई आश्यर की बात नहीं है कुश्यन आ सकता है है तो सर्वोच नयालय क कॉलेजियम का जो नेत्रत्व है वैसी जे आई करेगा मतलब भारत के चीफ जिस्ट्रिस ऑफ इंडिया भारत के मुख्य नयाधिश करेंगे और इसमें नयालय के चार अन्य वरिस्ट्रतम जो नयाधिश है वो भी इसमें शामिल होंगे ठीक है तो यहां पर पूरा कॉलेज पर कोट होगा मुख्य नयाधिश होंगे और उसके अलावा चार अन्य वरिस्टम नयाधिश होंगे वही मिलकर जो है वे नाम सजिस्ट करेंगे एक सूची बनाएंगे तो इन्होंने क्या कि बच्चो अनुशनसित नाम सीजियाई और सर्वोच नयालय के कॉलेजियम के द् तो यहां पर देखो बच्चो की नियुक्ति में कार अन्क के भूमी का है अजो जशना सुचले की में आपको बताते हूं ने कुषिंशन जानके कम रखे है थाकि आपकी जो यही न gonna है गया जुडिश्री के बारे में higher judiciary of India के बारे में दो कथद आपको लिखे है कि नयाइधीश की नियुक्ति में कारेपालिका की कोई भूमिका नहीं है जस्ट हमने देखा कि नयाइधीशो का जब appointment किया जाता है जब नियुक्ति करी जाती है तब इस नियुक्ति को college यम ववस्था के द्वारा होता है और इसमें जो नाम की जो सूची बनाई गई तो यहाँ पर इस सूची में सरकार का काम है कि finally जब राजपति नियुक्त तो सरकार यहाँ पर कारपालिका की भूमिका है ना तो फस्ट रॉंग हो गया विधाईका के पास नयाइधीशों को हटाने की शक्ति है यस एक्जेक्टली क्यों विधाईका मतलब यहाँ पर हम कह रहें संसत पार्लियमेंट तो हमने अभी देखा कि संसत की विशेश बहू हुआ उस्तिति को रासपती हटा देंगे ठीक है तो यहाँ पर सेकेंड जो है वैस सही आपको यहां करेक्ट बताना था स्वांसर इस ऑप्शन नंबर भी फिर से सुन लो कि नाइधीशों के न्युक्ति के मामले में कारपालिका की भूमिका होगी और नाइधीशों को हटा आने के मामले में किसके पास पावर होगा विधाई का लजिसलेटेव पार्लियमेंट ठीक है और किस बहुमस से सु विशेश बहुमस से चलो आएक कुशन और बताओ सम्विधान के मूल धाचे के संबंद में निमने पर विचार करें मैं यहां पर दो तीन स्टार दे देती हो है ना UPSC ने पूछा हुआ है बच्चो इस कुश्चन को नाय पालिका के पास संसत के द्वारा पारित विशेश कानूनों को रद करने की शक्ति है अगर वह माने कि सम्विधान का मूल धाचा जो है उसका उलंगन हुआ है अब देखो सम्विधान की मूल संरचना का अग एजिकेटिव कारेपाली का और जो लेजिसलेटिव विधाई का है इनके कारियों की समीक्षा कर सकती है इनके द्वारा बनाए गई नेतियों की समीक्षा कर सकती है और अगर इनकी नेतियों के द्वारा कॉंस्ट्यूशन का किसी भी तरीके से उलंगन होता है तब उस रू मूल धाचे को संसत के द्वारा परिभाशित किया नहीं भईया ये गलत है ये पॉइंट जो है वे यूपेस्टी ने पूछा था ये वाला कि क्या मूल धाचे को संसत ने परिभाशित किया आंसर होगा नहीं नहीं किया क्यों कि ये जो मूल धाचा है बच्चो ये मूल धाच उच्टम नयालय के द्वारा तट त REALLY कि में जो कुछ प्रावधान यह विष्य यहहं उनको शामिल कर दिया गया प्रावधानों को शामिल कर दिया गया पूरा परिभाषित तो उच्चितम ल्यालाइने भी अभी तक नहीं कि अभी ओपन है लिस्ट उस लिस्ट में माल लीजिए कि जैसे हमारे हमारे DPSP शामिल है संगराज के बीच में किस तरह के संबंद्ध्त हैँ संगराज की बीच में किस तरह के संबन्द है तो इस तरह की प्रावधान है वह में संब्यधान की मूल संद्चना का भाग है 1973 केश्वानंद वाद है한 1973 Lite कantes Get filt क केश्वानंद भारती다idd केश्वानंद भारती जो वाद है जो मामलग ये संबने थै संविधान की बुन्यादी संजणा से और समविधान की जो भीुन्यादी संडचना का भागोंगे for example fundamental right आरा समझ में आरा है कॉमेंस कर दो तुर रहा है तो तो बुन्यादी संडचना का जो भाग है समविधान की उसमें संसत जो है वे संचोधन नहीं कर सकती ठीक है इसमें जो संसत की शक्ती है संचोधन की वो सीमित है तो यह भी हो सकता है कि कुश्यन आ जाए कि यह जो भाषा बदल सकते हैं अगर आप उसकी जड़ समझ गए पोइंट समझ गए अपने आप कर लोगे और इसकी भाषा बदल दी केश्वारंद भारतिवाद संसद की संचोधन करने की शक्ती पर सीमाय लगाता है एक्जक्टली यही टर्म होगा ठीक कारेपालिका पर सीमाय आरोपित करता है या फिर नयापालिका की कुछ बाते लिगदा सम्विधान की कोई एक पॉइंट लिग दिया तो यहां पर मेंटम क्या है कि संसद की संविधान संशोधन करने की शक्ती पर सीमाय लग अब देखो एकात कुश्चन और कुछ लूँ हाँ एकात कुश्चन और यहां पर दो सेंटेंस है फस्ट कह रहा है कि नयाले सरकार के अधीन नहीं है फिर भी वे उनकी ओर से कारे करते हैं अब हम बात करेंगे स्वातंत्र नयापालिका की इंडिपेंडेंट जुडिश्री इंडिपेंडेंट जुडिश्री देखो तो बच्चो स्वातंत्र नयापालिका है तो यहां पर आर्टिकल 50 भी से संबंदित है आर्टिकल 50 जहां पर प्रथक करण की बात की गई है कि राज जैसा प्रयास करेगा कि कारेपालिका के जो हस्तक शेप उससे नयापालिका मुक्त रहे तो यहां पर नयापालिका ना तो अधिकारों की रक्षा करने में महत्यपूर्ट भिंभूमी का निभाती है एक्जेक्टली करेक्ट आप से पूछा था सो ऑप्शन नम्बर टू इसा राइट अंसा तो देखो सेकेंड जो है वैं सही है फर्स रोंग है सेकेंड सही क्यों है क्योंकि अगर हम अपने मूल अधि फिर में जितने भी आपको fundamental rights आप पढ़ते हैं ना कहीं न कहीं उसकी शुरुवात संसद ने नहीं किये उसकी शुरुवात जादातर मुद्धों में आप देखें कि नायपाली का उसकी व्याख्या कर देता है एक्जामपल राइट टू हैल्थ और एक्जामपल राइट ट श्वास्त का अधिकार तो 8 का अगर यह सारे अधिकार किसन नायपालिका ने अपने वीवशें अलग अल्ग अलग वॉरॉक्त में बनाए तो यह हम देखे पश्चिम बंगल का एक केस था कि जो किसान मजदूर है वो रेल से घर के घायल हो जाता है ठीक है ट्रेन दुरगटना में तो ऐसे में क्या होता है कि वहाँ पर जो गवंवेंट है पश्चिम बंगल गवंवेंट वहाँ पर उसका इलाज नहीं किया उसने प पिटिशन दायर कर दी तब यहाँ पर सुप्रिम कोट के द्वारा यह कहा गया था क्या वो कोई पश्चिम बंगल कोई मजदूर केस है देख लिए जिए उसको विवाद वाद को कभी लिखना हो तो एक्जेक्ट लिए अगर वाद लिख दोगे तो अच्छे नंबर मिलते में तो उस में यह का सुप्रिम कोट ने कि आप इसे शतिपूर्ती दे स्टेट गोवर्मेंट जो शतिपूर्ती दे और प्रात्मिक स्वास्त सोनिष्चित कराना राज का करतब है ठीक है राइट टू फूट की बात करेंगे राजस्तान की बात है राजिस्तान से मुद्द खा रहे हैं with evidence यह बताए कि आप इसको बाट क्यों नहीं देते और जब कि सूखा और अकाल पड़ा हुआ है ऐसे में सुप्रीम कोट ने कहा जो मध्यान भोजन योजन आप सुनते हैं ना मिज्डे मील स्कीम दोपार का भोजन स्कूल में फ्री मिलेगा वह सरकारी स्कूल में जो फ्री मिलेगा सुप्रीम कोट ने इस निर्णाई में आदेश जेती हुए कहा कि ठीक है राशन का अधिकार आपको भोजन का अधिकार आपके फंडमेंटल राइट का हिस्सा है तो इस तरीके से चाहिए फूड हो चाहिए हेल्थ हो चाहिए अगर आब वॉटर की बात करें पानी की बात करें तो सुक्ष पानी का अधिकार सुक्ष हवा का अधिकार वह सारे अधिकार जो आपके फंडमेंटल है अभी राइट इंटर इतनी इंग्लिश समस्या नहीं होने चे ये बच्चों हमेशा में बातों को हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़ लो निष्टा का जो अधिकार है राइट टू प्राइवेसी ठीक है ये भी आपके आर्टीकल ट्वेंटी हार वो राइट टू लाइवली हुड आजीविका का अधिकार तो ये सारे चीज़े सारी व्याख्या नायपाली का ही तो कर रहा है अमेरिका और भारत की थोड़ी सी चर्चा हो जाए मैंने आपको बता तो दिया है भारत और अमेरिका के बारे में है ना अब देखो कुश्चन कहता है भारत और अमेरिका दोनों में एक एक इक प्रणाली है अगर आपने यह वीडियो नियापाली का वाला पढ़ लिया है और यह आंसर इस कुशन का आंसर नहीं आ रहा है तो समझ जाना कि आप अटेंटिव होकर क्लास में नहीं बैठे तो चाहे ऑनलाइन पढ़ो चाहे ऑफलाइन पढ़ो जब तक आपकी एक तरह से फ प्रणाली के माध्यम से है जो भारत की सासा सयुक्त राज अमेरिका में भी मौजूद है तो जब हम पहला गलत है तो दूसरा भी गलत है दोरों में एकिक्रत नहीं है क्योंकि हमने देखा था कि अमेरिका में जो है एक तरह से दोहरी प्रणाली है ठीक है जबल एक तरह से है और इंटिरेटेटेड इंटिरेशन जो है दो आधारों पर है एक दो आधार होगा आपका प्ले-ट दूसरा आधार होगा कि अधिकलों आगे दैखों कि अअगे आगे हम सरमुच न्यालई की स्वातन्तिता की बात करते हैं ठीक हैं और शेत्र अधिकार दो बाते और हैं उसकी हम चर्चा करते हैं अच्छे देखो अभी अपने आपालिका की बात कर रहे थे बच्छों और हमने नया धीशों की बात की उच्छितम नया लाइक की नया धीशों में दो तीन पॉइंट्स और समझ लो ठीक हैं दो तीन जो पॉइंट्स है वो और समझ दो फॉर एक्जामपल कारेकारी तदर्थ और सेवा निवत नया धीश कारेकारी नया धीश कारेकारी नया धीश भी होते हैं इसके अलावा तदर्थ जो एड़ोक होते हैं तदर्थ नया धीश भी होते हैं और तीसरा है इसमें सेवा निवत नया धीश ठीक है अब यह देखो कि इनका वंडन कहा कहा पे इनकी नयुक्ति कौन करेगा सबसे पहले तो देखो कि आर्टिकल 126 बात करता है कारेकारी नया धीश की और 126 को पढ़ ले ना बचो अनुचेokै126 इसमें प्रावधान किया गया है कि कारेकारी नयाधीश वहेश की नयुक्ति यह सकती हैं अच्छा यह देखो कारेकारी नयाधीश और यसेनियुक्ति जो है कौन करेगा तो यहां पर नयुक्ति हम देखेगे जिएंगे को कि रास्टपति के द्वारा की जाएगी क्यों की जाएगी क्यों की जाएगी तो जब भारत के मुख्य नायधिश का पद खाली हो जब भारत के मुख्य नायधिश जब भारत के मुख्य नायधिश का पद खाली हो, किसी भी कारण से या वो अनुपस्तित हो, खाली हो, यहना कारण उसका कुछ भी हो सकता है, तब इनकी जो न्युकती है, कारेकारी न्याइदिश कहा जाएगा, आर्टिकल 126 में ऐसा मढणन किया गया है, और यह न्युकती रास्पति के द्वारा की जाएग ठीक है, अब सेकंड देखो, सेकंड हम देखते हैं, तदर्थ न्याइदिश, तो आर्टिकल 127, एक सो सताइस में यह प्रावधान किया गया है, कि तदर्थ न्युकती है, वह की जाएगे, अब किसके द्वारा की जाएगी, तो भारत का मुख न्याइदिश, न्युकती कौ नहीं था, यह अनुपस्तित था, तब हमने देख लिया कि भई कारिकारी न्याइदिश की न्युकती प्रेसिडेंट के द्वारा की गई, और यहां पर यह जो तदर्थ न्याइदिश आर्टिकल 127 कहता है, कि भारत के मुख न्याइदिश के द्वारा न्युकती की जाएग करने के लिए भारत के मुख न्याइदिश के द्वारा, तो यहां पर याद रखना कि इस थाई जो न्याइदिश के अगर हम बात करें, तो अगर उनकी संख्या कम हो, तो यहां पर इस संख्या को पूरा करने के लिए तदर्थ न्याइदिश के न्युकती की जाती है, अब लिए सेवा निवत्र कब होंगे कि 65 वर्ष की आयू हो गई अपर लिमिट ही है है ना तो 65 वर्ष की कि आयू पर सेवा निवत्र हो गए और ऐसे में हम देखेंगे बच्चो कि भारत का जो मुख्य न्यायदीश है वह अल्पकाल के लिए इंसा अनुरूत कर सकता है कि आप नयायलाय में एज़ा न्यायदीश हो है रहे ठीक है अब यहां पर कुछ टम स्याद रखना आपको भारत के मुख्य जो cg i है भारत के मुख्य न्यायदीश ठीक है भारत के मुख्य न्यायदीश cg i इस जस्टिस ऑफ इंडिया तो यहां पर मैंने के वल cg i लिए ठीक है तो cg i बच्चो यह अल्पकाल के लिए यह अनुरूद कर सकते हैं से कि आप आ जाओ कि अनुरूद कर सकते हैं न्युक्त कर सकते हैं ठीक है लेकिन यहां पर आपको याद अटना की रास्टपती की पूर्व अनुमती लगेगी ऐसा काम अगर करना है तो रास्टपती की पूर्व अनुमती से ही होगा तो यहां पर रास्टपती की पूर्व एक बात और इसमें या दखो बच्चों कि जब हम कारेकारी न्यायधी शोंकि वाद करेंगे तो यहां पर आपको यह जो है बिकारिक करेंगे पर उनको उनको वेतन भते सारे चीजे मिलेंगे लेकिन वह ऑफीशलि न्यायधिश नहीं हो कि ओफीषेली जो न्यायधिश है वैं नहीं हो को यहाँ पर यह लिख लो आप है कि यह ने यह तीन यह थीजडिक है कि आर्टिकल्स भी याद कर लो जब साइड। तो इसक्रीन चौंट में लेख तो कि लो आगे चलते हैं और हम बात करेंगे सव व कि सवतंतुरता की इंबस्रोच सबसे पहले तो यह सुनो कि आखर ज़रूरी कि विलकुत लेक्रत की बात करें डेमॉक्राइसी मगर लोगों के अदिकारों की रक्षा ही नहों सके देमॉक्रासी में अधिकार सरकार तो ऐसी चुली सरकार हमने चुनाव के द्वारा एलेक्शन हुए थे प्रॉपर सरकार को हमने चुनाव किया लोगों ने चुना जंता ने चुना पर उसके बाद अगर जो सरकार है वे तानशाह होगी निरंकुष हो गई डिक्टेटर्शिप अगर आगई तब क्या पॉलो किया गया अगर गवर्मेंट के द्वारा जो सरकार हमने चुनी तो थी एलेक्शन के माध्यम से लेकिन वो जो सरकार है तानशाह होगी अपना रवया अंडेमोक्राटिक होगे आ लोकतांत्र होगे तब इस दशा में लोकतंत्र की रक्षा कौन करेगा तो यहां पर स सबसे पहला काम जो किया गया है न्यूकती का तरीका और न्यूकती का तरीका कैसा है कि इसमें कारिपाली का नाविश्यक जो हस्तक शेफ हो इसको रोका गया है ना और यहां पर प्रॉपर जो ववस्था है की गई है कॉलेजियम पधिती के का से कॉलेजियम जो पधिती है क जो कॉलेजियम प्रणाली है यहां पर दिबाराई के द्वारा ही जो इनकी न्यूकती है की जाएगी ठीक है और एक बार निउक्त हो जाने के बाद किसी भी तशरा का आलावकारी परिवर्तन है वह नहीं किया जाएगा तो यहाँ पर यह बात इसमें कहीं चाती है, ठिके, clear है, अब आगे देखो, second हम कहेंगे, अगर नेुक्ट कर दिया, तो कारेकाल की सुरक्षा भी दी गई, कारेकाल की सुरक्षा कैसे दी गई, यह नहीं कि किसी का भी मनाया और हटा दिया, कारेकाल की प्रॉपर सुरक्षा दी गई है और यही एक कारण है कारेकाल को सुरक्षित रखने के लिए अगर इनको हटाने का कोई अगर इनको हटाना है तब आप क्या करोगे संसत जो है विशेश बहुमत के द्वारा तो एक टिपिकल मैथड हो गया इस्पेशल मेजरुटी चाहिए विशेश बहुमत चाहि दिया तो इसका मतलब क्या की बहुत आसानी से नहीं हटाया सकता मतलब कारेकाल की जुरक्षा है संविधान में दो बाते हो गी तीसरा हम देखें यह बच्चों की यहां पर निश्चित सेवा शर्ते होगी तो डिशित सेवा शर्ते यह नहीं की बीच में जो है मैं विशेश अदिकार है ठीके जो विशेश भत्ते हैं पैंशन का निर्धारण वो किस तरीके से समय समयवही संसथ के द्वारा किया जा रहा है ठीके और यहां पर एक अगर संसद इस चीज़ों को निर्धारित करने वो इसमें प्रतिकूल परिवर्तन नहीं कर सकती मतलब वो इसमें नेगेटिब कुछ भी चेंजिस जो है वैं नहीं कर सकती तो यहाँ पर जो भी सुविधाय प्राप्त होती है वो पूरे कारेकाल के दौरान रहेंगी तो एक निश् क्या है संचित निधी से वैं संचित निधी से वैं संचित निधी से वैं संचित निधी से इनके जो वेतन भत्ते हैं वैं सारे दिये जाते हैं और संचित निधी पर मतदान जो है वैं नहीं होता वोटिंग नहीं होती हाला कि चर्चा होती है तो ऐसा इसमें किया गया है कि जो भी कारेलिन वय हैं जो भी भत्ते हैं ठीके ये सारी चीज़े ये जो प्रशाशने खर्चे वो सभी संचित निधी पर भारत होंगे और संचित निधी पर वोटिंग जो है वैं नहीं की जाती नेक्स हम बात करेंगे कि नाइधीशों के आचरण पर बहस नहीं हो सकती क्या निड़ने दिया है क्यों निड़ने दिया है तो नियाधीशों के आचरण पर बहस नहीं हो सकती जब तक कि इनको हटाने की प्रक्रिया ना चल रही हो नियाधीशों के आचरण पर बहस नहीं की जा सकती तो ऐसा इसलिए तो किया गया है ना कि सोतंतर रहें अपने डिसीजन देने में आचरण पर किसी भी तरह की जो बहस है वह नहीं कि जा सकती ठीके प्रतिबंध लगाया हुआ है नेक्स्ट हम कहते हैं कि सेवा निवत्री के बाद वकालत पर रोक सेवा निवत्री के बाद रेटायर्मेंट के बाद वकालत पर रोक ऐसा इसलिए कि भविश्य में अपने किसी लाब को देखती हुए कोई फैसला ना दे दे तो सेवा निवत्री के बाद वकालत पर जो रोक ह है वह लगाई गई है इसके पीछे कारण यह है कि बालो आज हमने कोई फैसला दे दिया किसी कंपणिया किसी लोगों के पक्ष में फिवर में तो आफ्टर सकता है रिटायर्मेंट जो है हम इस चीज़ का लाब मिलें मतलब किसी भी तरह के लोग लालत से जो है कि नय पाली का सोचो कि नय पाली का कि बहुत बड़ी बहुत महती भूमी का है लोगतंत्र में समझ रहे हो तो यहां पर बहुत सी ऐसी ववस्थाएं की गई है कि वैं ने देते समय कभी भी भविश्यों को ध्यान में ना रख पाए इसलिए सेवा निवत्री के बाद रेटायर्मेंट के वकालत पर ही रोक लगा दो नेक्स्ट हम इसमें देखेंगे कि अपनी अवमानना पर दंड देने की शक्ति है कि कंटेम्ट ऑफ कोट अपनी अवमानना पर अगर माली जे आपने लिखित रूप से मौकिक रूप से किसी भी आने तरीके से नयाय पालिका ने जो ओर्डर दिया है उस चीज़को अगर आपने नहीं माना अगर माली जे नयाय पालिका ने आपको हाजर होने बुलाने के लिए कोई सबत भेजा कोई लेटर भेजा आप नहीं गए तब उसके लिए वैदंड दे सकती है जुर्माना लगा सकती है नेक्स हम देखेंगे कि अपना स्टाफ इसके अलाव अपना स्टाफ नियुक्त करने का अधिकार है ठीक है नय पालिका का जो नयाई शेत्र उसमें कटौती नहीं कर सकते के इस पर डिसीजन नहीं द देखते हैं अब हम देखते हैं कि सर्वुच नालाय के शेत्र अधिकार जो है वह क्या है ठीक है सर्वुच नालाय के जो शेत्र अधिकार है वह क्या है उसको हम समझते हैं देखो यह शेत्र अधिकार है एक तो है आपका मूल अधिकार फंडमेंटल राइट वाले मूल अधिकार शेत्र एक है है तीक है तो ओरिशनल ज्यूरिडिक्शन एरिया है अच्छ यह देखो इसका मतलब क्या है मुल अधिकार शेत्र का मतलब यह है बच्छो कि यह कुछ मामले ऐसे होंगे जिसमें केवल और केवल निर्णाय देने का दिकार जो है वे किसका सुप्रीम कोट का है केवल और केवल निर्णाय देने का दिकार किसका सुप्रीम कोट का फॉर एक्जामपल केंद्रवा राज्यों के बीच केंद्रवा राज्यों के बीच विवाद हो एक राज या दूसरे राज्य के बीच में विवाद हो तो यहाँ पर इस तरह के जो भी विवाद होंगे बच्चो इन विवादों की जो सुनवाई है के खेवल किसमें होगी इन विवादों की सुन्वाई केवल और केवल कहां पर होगी? उच्चितम नेलाई में होगी सुप्रीम कोट में होगी खोई भी हाईकोट जो है इसकी सुन्वाई हीरिंग नहीं कर सकता इसलिए इनको ओरिजनल जओर एडिक्षन कहा आ गया है और ऐसा आर्टिकल 131 बोल अधिकार शेत्री की अगर हम बात करें तो ये कौन सा आults कल है आटिकल 131 एक सो एक से टेजिडी कार शेत्री हो गया अधिकार शेत्री हो गया दूसरा में इसमें देखते हैं कि न्याय देश यानि enfin जो डिडिक्शन न्यायदेश चेत्र रिट जोरी डिक्षट ठीक है अच्छा देखो रिट का मतलब क्या होगा रिट का मतलब होता है एक ऐसा लिखे तादिश कुछ करने या कुछ ना करने का है ना रिट का मतलब होता है लीगल ओर्डर है लीगल ओर और तू डुडू और नौट डू सम्थिंग और को इस ना करने का आधेश ठीक है तो यहां पर यह होता है रिट जैसे कि हम रिट दायर करते तो पाच तरह की जो रिट है वैदायर की जाती है बंदी प्रत्यक्षी करण परमादेश उत्प्रेशन अधिकार अधिकार प्रक्षा और प्रतिशेद तो यह पाच तरह की जो रिट है वैदायर की जाती है तो यह क्या हो गय the rich juridiction हो ठूकर देरबthon अब नेक समथेंगे इसमें नेदेशचेत्र के बाद की अब यहूदि कार ना पील में टूनेकर और जो अपीले जूर दिक्शन हैं अपीले छेट्र अधिकर इसका मतलब क्या है कि आपको अगर brush माली जे किसी सब ओडिनिट कोट में गए हैं अधीनस्त नियालाई में अधीनस्त नियालाई के फैसले आपको मंजूर नहीं है ना अगर जो अधीनस्त नियालाई ने जो फैसला दिया बच्चो यह आपको निर्णाय मंजूर नहीं है तब आप हाई कोट में चले गए आप र सर्वोच रूप से ठीक है तो यहां पर अपिलेट सिस्टम में सबसे अपेक्स कोट कौन सा होगा आपका उच्टम न्याले आगे देखो सलाकार न्याले है मतलब सलाकार शेत्र को सलाकार शेत्र धीकार का मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि रास्टपती जिन विश्यों पर सलाह मांगे उन विश्यों पर उच्टम न्याले जो है वह सलाह देगा है ना हलाकि एक बात आपको याद रखना है कि ना तो सर्वुच न्याले कोई जो सलाह है वह देने के लिए बाद है और अगर कोई सलाह दे दी है तो रास्टपती उसे मानने के लिए बाद नहीं है तो यहाँ पर यह जो सलाकार शेत्र धीकार है यह भी आपको याद रखना है ठीक है आर्टिकल 143 है इसका जो आर्टिकल यान उच्छेद है आर्टिकल वो काँ सा है 143 यह तलाकार अभी लेख यह न्याले की शक्ती है यह नेक्स्ट है अभी लेख न्याले का मतलब यह होता है बच्चो कि जो उच्चतन न्याले के जो निड्नाए है ना जो डिसीजन है वह रेकॉर्ड की रूप में रखे जाएंगे और रिकॉर्ड की रूप में बाकी जो हाई कोट है न वह उसका यूज करेंगे कि इस जिड्नाए पर इस मामले पर सुप्रीम कोट के द्वारा यह डिसीजन दिया गया था तो यह डिसीजन हम यह डिसीजन दे रहा है इस केस में तो यहाँ पर क्या है कि अभी लेख न्याल को बानने के लिए बाद नहीं जो की सुप्रीम कोट के द्वारा दिये गए है यह फिर अधिनस्त्ति न्यालाई के मामले में हाई कोट ने जो निर्नाए दिया है ठीके तो यहाँ पर अभी लेक न्यालाई की जो शक्तिया वेक इसको प्राप्त सर्वोच नालाई को को बताने की तो दोबारा ज़रूरत है नहीं ना एक समिक्षा की शक्ति है अगर लगता है कि कोई ऐसा पॉइंट है जहां पर कारेपाली का और विधाई का की द्वारा किसी तरह का कोई रूल वाइलेट किया गया है समिधान का उलंगन किया गया है तो उसे नगोशे तो पहला हमने देखा ओरेशनल जूरिडिक्शन एरिया मोल अदिकार शेत दूसरा है रिट जूरिड हो गए तो यहां पर स्वातंतिता की भी बात कर लिए और शेत अधिकारों की भी बात कर लिए हमने ठीके चलिए अब आगे हम चलते हैं एक छोटा सा टॉपिक है जो दिया तो नहीं बटम पढ़ लेते हैं ना क्योंकि हो सकता है यहां से कुश्यन आ जाए बच्चों पहले जन हित क्या नाम है जन हित मतलब किसी का हित सारजनिक हित भी हो सकता है तो यहां पर क्या है कि किसी और की तरफ से कोई और व्यक्ति जो है वह जा रहा है सुप्रीम प्रोट ठीक है किसी और की तरफ से मतलब जरूरी नहीं कि वो पीडित व्यक्ति ही जाए किसी और की तरफ के द्वारा एक जन्हित याची का दायर के गई कि तेहार जेल में शमता से जादा जो बंदी है उस पर उठाए सवाल तो यह जो न्यूज है यह क्या बता रही है जन्हित याची का का ही तो उधारन आप इस तरक एक सेकड़ो न्यूज जो है अब तक अखवार में पढ़ इस शुरुवात में हम देखेंगे कि बहुत सारे चाहे मज़दूर बंदी हो उनको छुड़ाने के लिए समाज में और भी कूप रथाएं हैं उसको खतम करने के लिए तो कई और इस तरीके के जो इस तरह से सोचल वेलफिया टाइप के जो काम है वो इसमें किये गए तो यहां पर यह जन्हित याचिका हो गई आगे देखो कि पी आईल की अगर हम बात करें इसका मतलब क्या है कि जन्हित की सुरक्षा के लिए एक याचिका यह मुकदमा और जानते हैं कैसे हो सकता है पी जस्टिस जो पी एन भगवती है इनके द्वारा यह शुरू किया गया बच्चों और यहां पर हम देखेंगे कि शुरू में जो पहली जो जन्हित याचिका है शुरू में वो दायर की गई थी बहुत सारे जो कैदी थे 40,000 से जादा ऐसे कैदी थे जिनके मुकदमे ना पूरे नहीं हुए थे पर वो उससे कहीं जादा जो सजा है काट चुके थ तब भी वो 14 साल की सजा काट चुके थे तो यहां पर यह क्या है कि वो उनके खिलाफ मोई यह तो भी नयापाली को बाकी हमारे प्रसाशन साशन प्रसाशन प्रसाशन पुलिस ववस्ता इसकी डिलाई है तो अगर आपने किसी को पकड़ लिया तो उसके भी तो मानवधिका का जमाना आप तो सोशल मीडिया का जमाना है तो पहले भी क्या था कि अगर आपने माली जे कोई तार है कोई टेलिग्राम है कोई तार कोई पत्र कोई टेलिग्राम अगर आपने कुछ भेज दिया है अगर आपने कोट में तो उसी को जनहितियाचिका माना जाता था बस उस नहीं भई ये 80-90 की बात है, 50 की बात नहीं है, कोई भी व्यक्ति या संस्था केवल उन्ही की ओर से जन्हेतियाची का दायर कर सकती है, जिनके अधिकारों का हनन हो रहा हो, ठीक है, ये बात तो सही है, है न, तो यहाँ पर करेक्ट क्या हो गया, तो देखो, मूल अनिकार एक बार पढ़ ले न, रिड्जू डिक्शन और बाकी सारी चीज़ें, अपिलेट, एडवाईजरी, कोट अफ रिकॉर्ड, नयाएक समिक्षा, है न, तो यह सारी चीज़ें आपने समझ ली, ये होगे आपका नयाय पाली का कम्प्रीट, ठीक है, य आप सभी की जो स्टडी है अच्छी चल रही होगी, और इस्पेशली वो स्टुडेंट, जो इस बार का UPSC प्रिम्स देने वाले हैं, उन सभी की स्टडी तो कुछ जादा ही अच्छी चल रही होगी, साथी साथ आप सभी के लिए जो वन शॉट वीडियो दिये जा रहे है उन सभी वीडियो आपको PT के perspective से दिये जा रहे है ताकि आप सभी की एक help हो सके, आपको एक ही वीडियो में सारी जो चीजें है, पूरा जो concept रहे clear मिल सके, तो आपको करना क्या है कि वीडियो को देखना है, और उसके बाद आपको उसके short notes बना लेने हैं, और ये काफी 20H में का पिलिम्स देने जाएंगे, तो 2-4 दिन पहले आपने revise कर लिया, चुकि आपने पहले समझ लिया होता है, तो बहुत जादा फिर लास्ट में वीडियो देखने के जरूरत होती नहीं है, तो बच्चों अपनी जो तयारी है, वह बहतर तरीके से जारी रखें, मोग लगाते रहें, revision देते रहें, खुद को एक तरह से evaluate करते रहें, बहुत जरूरी है, एक तो confidence भी बहुत जरूरी है, कि last time आपको ये महसूस हो कि हां में crack कर सकता हूं, UPSC का exam, लेकिन उसके पीछे आपकी जो तयारी है, confidence आपका वही से आएगा, confidence हवा में नहीं आएगा, तो ये आपके लिए, आप सभी बच्चों के लिए कोशिश है, UPSC वाला की तरफ से, कि हम PT में किस तरीके से आपको UPSC वाला दोरो ही चैनल पर free जो material है, पिलिम्स के लिए वह available करा है, ताकि आपकी जो topics है, वह clear हो सके, तो आज की politics के पहले भी आपकाई topics देख चुके है जैसे कि हमने समविधान के इतहास की बात की, हमने मौलिक अधिकार की बात की, DPSP की बात की और आज हम बात करने वाले के ऐसे important topic, जो कि आपके नाकिवल PT मेंस मेंस मेंशन है, मेंस examination के लिए भी अलग से लिखा हुआ है, पंचायती ववस्थाय, स्थानिय सरकार, local government, अलग तो हम बात करेंगे, local government की और basically इसमें हम देखेंगे, बहुत सारे इसके अंदर जो है, वह हम topics चर्चा करेंगे, लेकिन मुख रूप से 33 और 74 वा सम्मिधान संशोधन था, उस पर हम बात करेंगे, ठीके, क्योंकि यही वो सम्मिधान संशोधन था, जिस वक्त स्थानिय सरक मतलब, इस थानिय सरकार मतलब गाउं और नगरों में जो local government है, जो local self government है, उनको constitutional body का दरजा एक तरीके से दिया गया, उनको status दिया गया है, उनको सम्मिधानिक दरजा एक तरीके से दिया गया, तो यही संशोधन है, और इन संशोधन की है कुछ विशेशता है, जिसे नग राचन आयोग, राजवित आयोग, तो सारी विशेशता है हमारी मोटा माटी कवर हो जाती है, आके जरूरत क्या थी, जब हमारा देश आजाद हुआ था, तब हमने तुरंत इसको सम्मिधानिक दरजा क्यों नहीं दे दिया, एक एक बड़ा विशह है, ना, अब मात्मागा अगर उसको बढ़ाना है, तब आपको क्या करना होगा, जो पंचायते हैं उसको जादा अधिकार देना होगा, तो गादे जी कहते हैं कि यदि हम पंचायती राज, यानी सच्चे लोकतंत्र को के अपने सपने को साकार होते देखेंगे, तो हम सबसे दीन और निम्नितम भा सबसे प्रभावशाली भारतिये के समान ही भारत के साशक के रूप में देखेंगे, इसका मतलब क्या है, कि अगर आपर दीन ही इनकी बात हो रही है, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास हो सकता है, एकोनोमिकली बहुत वो पावरफुल ना हो, बहुत एजुकिटिड ना ह हो, है ना बहुत जाद उसका पॉलिटिकल कोई सपोर्ट सिस्टम और बाकी सारी चीज़े ना हो, लेकिन उसके बाद भी पाटिसिपेट कर सके इस लोकतंत्र में, और यही क्या है, लोकतंत्रिक विकेंद्री करण, ठीक है, तो देखो हमें बेसिकली देखना क्या-क्या है, इमपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हम चर्चा करेंगे लोकल गवर्मेंट में, स्थानिय सरकार में, स्थानिय सरकार का मतलब क्या है, देखो, जैसे कि हम देखते हैं कि वह सेंटर लेवल पर है, केंद सरकार पर है, ठीक है, इस्थानिय सरकार का पहले कुछ मतलब बता देती हूँ आखिर इसका मतलब है क्या लोकल गवर्मेंट स्थानिय सरकार स्थानिय सरकार, स्थानिय सोसाशन काफी सारे शब्दा आप सभी सुनते हैं देखो शुरुवात में क्या हुआ था बच्चो अगर हम शुरुवाती समय देखे तो जब हमारा देश आजाद हुआ था उस वक्त हमने क्या किया था कि दो उस्थर पर हमने सरकारों की स्थापना की, ठीक है तो हमारा फर्स्ट लेवल था सेंटरल गवर्मेंट, केंदर सरकार केंदर सरकार ठीक है और दूसरा जो उस्तर था वह था राजसरकार दूसरा जो उस्तर था वह क्या था राजसरकार था ये दोनों ही केवल उस्तर हुआ करते थे लेकिन ऐसा नहीं है कि शुरवात से कहीं ग्राम सभा या फिर इस तरह की चीज़ा नहीं थी लोकल बोडिस थी ऐसा नहीं है कि वो का द्युत्तर्वा और चोहत्तर्वा सम्विध्राण संशोधन के द्वारा फाइनली संविधान में चोड़ दिया गया तहेत्तर और के पास जाएंगे अब जो योजना आयोग को नीती आयोग में बदल दिया गया क्या करेंगे आप है ना तो यहां पर इस्थानिय जो मुद्दे हैं उसको वही करने के लिए इस तरह की जो लोकल सेल्फ गोवर्मेंट है उसकी हमें जरौत होती है तो तीसरा अस्थार इस्थानिय सोसाशन इसकी आज हम बात कर रहे हैं समझ में आया ठीक है तो यह आपका अब देखो हमें पढ़ना क्या-क्या है तो इस्थानिय सरकार जब आप स्टेंड जो आपकी स्टेंडर्ड बुक है लाइक लक्षमी कांथ जो आपकी स्टेंडर्ड बुक है वहां से भी आपको सारे टॉपिक्स जो है कवर किये जा रहे है इस एक टॉपिक में तो इसके अलावा अगर आप इस पंचायती राज की पूरी वीडियो को देख लेते हैं कवर हो जाएगे अब दो पंचायती राज में हमें पढ़ना क्या है तो इस्थानिय सोसाशन दोनों सतर पर हो सकता है गाओ भी तो है इस्थान में है ना इस्थानिय सतर पर गाओ भी तो है और नगर भी है शहर भी है तो पंचायत के लेवल पर गाओ के इस तर पर हमने पं विकास कैसे हुआ और इसका जो विकास का एक क्रम था उस क्रम में कुछ समीतिया बनी जैसे की शुरवात में बनी बलवंत राय महता समीति फिर रशोक महता समीति आई ठीके थुंगन समीति की रिपोर्ट आती है गाडगिल समीति आती है जे बीपी राव समीति आती है तो ये सारे जो समीतिया वैं क्या क्या कह गई मतलब उनकी सिफारिश है उनकी अनुसंशाय क्या थी जिससे इसका डैवलपमेंट हुआ जिससे इसका विकास हुआ कुछ चर्चा हम यहाँ पर यह कर लेंगे जिस सेगेंड हम देखेंगे तेहित्तर वा समविधान संशोधन ठीक है त देखेंगे किसका वहतोर विशीष्ता है अखिर क्या है ग्यारवी अनुसची जो की 73rd अमेंड्मेट्मेंट के द्वारा जोड़ी गई थी ग्यारवी अनुसची यह क्या है ग्यारवी अनुसची में ऐसे कौन से विशाय लिखे गई है ठीके 1996 का पेसा एक्ट क्या है पंचायत अगर हम एक्स्टेंशन एक्ट की बात करें जिसे की विस्तार अधिनियम भी कहा जाता है 1990 क्या से भी UPSC ने कुछिन पूछा अनुच्छे 243 से लेके 243 ओ तक है ना 243 से लेके 243 ओ तक बच्चों बात की गई है पंचायती राज के अनुच्छेदों की और उसमें अलग लग विश्व की बात है इसको समझेंगे तो आर्टिकल गार्वियान उची 73 अमेंड मेंड मेंड और समीतिया ये चार चीज़े बहुत इंपोर्टेंट है ठीके लेकिन बाके चीज़ों को एक समझने के लिए मैं करने कीज़ का डैवलप्मेंट विकास कैसे होता है ए मात्या ना कॉरों और अधीने माया था अक एकुछ संविधास नेφी इमाया था जो कि 74 था 84 अलभा संविधास न्शों धिया ठीडिय ठीके इस की विशिश्धा है इसके दिवारा बाठीड कि जोड़ी गई वह क्या है इसमें कौन-कौन से विशय शामिल है और Article 243P से लेकर 243ZZ जो आर्टिकल से उन आर्टिकल में क्या लिखा हुआ है ठीक है इन इन आर्टिकल्स में क्या लिखा हुआ है जो कि सम्विधार सचुधन के माध्यम से तो यहाँ पर ये सारी चीजे हमें पढ़नी होती है लोकल सेल्फ गवर्मेंट में इस्थानिय सरकार में बहुत इंपॉर्टेंट है ये स्लाइड आपकी सो प्लीज का आप स्क्रीन शोट ल ठीके साफ सफाई की ववस्ता है उस लेवल पर इस्थानिय लेवल पर बाजार हाट की क्या समस्या है तो ये सारी समस्या ही तो होती है मुस्त हमारे नगरों में या फिर गाओं में तो उन मामलों का प्रबंधन है इन मामलों का प्रबंधन करने के लिए बहुत जरूरी होत तो सरकार में ये लोकल गवर्मेंट भी आएंगे, सरकार में इस थानिये जो सरकारे है ना वो भी शामिल होती है, जब आप राज्य की बात करेंगे, सरकार की बात करेंगे, तब उसमें लोकल गवर्मेंट भी आती है, ठीक है, तो यहाँ पर देखो, इस थानिये सोसाशन में ग्राव और शहर दोनों सरकारे आएंगी तभी तो हम पंचायत और नगरपाली का दोनों की बात करते हैं तो इस थारीय सरकार का मतलब 73 और 74 दोनों अमेंडमेंट की मुख मुख के विशेश्टाइक लिए यह सरकार का तीसरा अस्तर है हमने अभी देखा कि आपका केंदे सरक सरकार है और स्टारीय सरकार है तो घ्रामी शेत्रों में पंसायत और शहरी शेट्रों का यह ना कभी कभी क्या होता है कि हम चीजों को जान रहे होते हैं चीजों को समझ रहे होते हैं वह ठीक तरी किस एकस्प्लेंड नहीं कर पाते हैं उसके लिए जरूरत होती है हमें शब्दों की और शब्द कैसे आपकी अपने शब्दों देफिनेटली बट आपकी जो किताबी भाषा है ठीक एक जो बुक लेंग्वेज उसमें लिखना भी तो जरूरी होता है तो थोड़ा सा बुक लेंग्वेज की सरल भाषा में हम कुछ एक दो सेंटेस जो है मैं कर लेते हैं तो देखो इस्थानिय सरकार लोकल गवर्मेंट आ ऐसा तो है कि जिस्थ तेहित्तर वार्ड चोहत्तर जो सम्विधान थो नहीं वह वो गया और यहां से जो स्थानिय सरकार हैं यह इने जो समविधान में शामिल कर लिया इने Persimelt motive चालेग्म है ऐसा तो है तो प्राचीन काल में सभा समीतियां आपने सुनी ये इसी का रूप है प्राचीन काल में जब हम सभा समीतियों की बात करते हैं तो यही सभा आगे जाकर पंचायते बन गई यही सभा जो है वैं आगे जाकर इनको पंचायते कहा जाने लगा और इन पंचायतों ने कहीं कहीं राजस्व ठीक है और बाकी जो मामले है ना उन सब को अपने हाथ में ले लिए और फैसले करने लगी जब हमारा देश आजाद हुआ अच्छा आजाद बाद में करते हैं पहले हम एक बात यह देखते हैं कि अगर हम बिटिश काल में देखें बचों तो बिटिश काल में आध लाज रिपन को कहते हैं ठीक है तो यहाँ पर वच्चों जो लाज रिपन है ना जानते हैं उसने क्या किया था इसने एक लोकल बोड का गठन किया था जिसके की मुकामी बोड कहा गया लोकल बोड मुकामी बोड मुकामी बोड इस्थानिये इस्तर पर एक तरीके से जो कु मुद्दे हैं उसको सुल्जाए जा सके इस्थानिये जो मुद्दे है उसको सुल्जाए जा सके तब इसलिए लाज रिपन को क्या कहा जाता है फादर ओफ लोकल गवर्नेंस है ना इस्थानिये स्वासाशन का जनक इस्थानिये स्वासाशन का पिता इस्थानिय सुआशन का जनक कहा जाता है किसको Lord Rippan को clear Lord Rippan को इस्थानिय सुआशन का जनक कहा जाता है ये इसका थोड़ा सा इतेहास है अब देखो आगे कुछ और बाते अब हम थोड़ा सा देश को आजाद करें अच्छा उसके पहले ये देख लो 1919 का जो एक्ट आया था और 1935 का जो एक्ट आया था है ना भारासाशन अधिनियम जो थे इन दोनों ही एक्ट में कुछ-कुछ जो चर्चा है वह की गई थी हाँ पस्ट रूप से नहीं थी बट कुछ चर्चा इसमें की गई थी कि अगर हमें स्थानिय इस्तर पर सरकार की स्थापना करनी है तो उस मात्मा गादी के waara यह कहा गया था कि यहांस चर्चा को अगे बढ़ाते हैं तो थोड़ा से इतिहास समझते हैं तभी तो जbugा बो चीजों को कनेक्ट कर प्सक्रम की अगरurg को अर्थिक राजनेतिक अःद्धिक विकेंद्री करन करना है आर्थिक्वा, राजनेतिक, विकेंद्री करन करना है, तब आपको ये तभी पॉसीबल होगा, जब आप ग्रामेड़ पंचायतों को अधरी दोगे, जब आप ग्रामेंड जो पंचायते हैं ग्रामेंड पंचायत इनको आप अधिकार दोगे ठीक है तो यहाँ पर यह बहुत जरूरी है कि स्थानी इस्थर पर व्यक्ति है जिसके पास भले बाकी के पावर्स ना हो लेकिन उसको इस्थानी इस्थर के जो मुद्दे है उसमें भागिदारी उसमें पार्टिसिपीशन का जो अधिकार है वह मिले ठीक है अब देखो डीपीएसपी का हम प्रावधान करते हैं कि जब हमारा सम्विधान आया ठीक है तो हमने अपने सम्विधान का जो डीपीएसपी हम पढ़ चुके है ना डारेक्टिव प्रिंसपल आव अरे भाई इतनी इंग्लिश आपके लिए इंग्लिश का फिपर है ना इतनी इंग्लिश नहीं पढ़ोगे तो बहुत सारे ऐसे कॉंटेंट जो की इंग्लिश में अबलेबल है उससे आप दूर हो जाएंगे थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करना तो एक-दो शब्द इ करने भी लगते हैं कि मैं हिंदी की क्लास है इंग्लिश मत लिखो इतना तो देखो आपको सीखना चाहिए कि में में जो टम से उसको इंग्लिश में सीखो ठीक है तो यहाँ पर क्या बच्चों कि DPSP में आर्टिकल 40 में क्या लिखा हुआ है कि पंचायते जो है इनको अधि समविधान लागु हुआ एक प्रश्न बेसिकली प्रश्न होगा ये कि जब समविधान लागु हुआ तब हमने तबी पंचायतों को या स्坦श्छ सरकार लिख देते हैं जादा सही होगा तब हमने जो स्थानिय सरकार है इसको समविधान में क्यों नहीं लिग दिया है ना इसको हमने DPSP में बस एक जगा शामिल किया इसको हमने समविधानिक दरजा और शक्तियां क्यों प्रदान नहीं की एक ये प्रश्रिचिंध लगता है तो इसके बारे में जवाहरलाल नहरू और अमबेटकर के कुछ कथन है जो कि इस बात की तरफ इशारा करते है कि जब हमारा देश आजाद हुआ था तो उस वक्त ओलेटी देखो धर्म के आधार पर देश का विभाजन हो गया और ऐसे में देश में जब एक तरह से हम ये कहें कि केंड्री जो सत्ता है वह नहीं है और अल्डेडी जो है हमें अकर एकता और अखड़ता है हम उसकी चुनोती से जूज रहे है और ऐसे में हम बहुत ज़ादा स्थानियता की बात कर दे अम बिटकर कहते हैं कि जो गाओं है जिसमें जो की फूट का शिकार है जाते पाती में बटा हुआ है अगर हम उसको बेस बना कर हमने लोकतंतर का प्रथम इस्तर का दरजा दे दिया तब तो चीजे अगर बेसी गलत है आपके सोर्स ही गलत है तब सेलक्शन कैसे होगा चिक वही बात थी कि अगर उन्होंने अगर हमने गाओं को पहले ही समवेधार दे दिया तो उनकी हो सकता है कैसा निर्णाई करेगा किसी आयोग व्यक्ति से आप निर्णाई करवाओ या उसको ऐसी पोजीशन पर बिठाल दो कि वो खुद निर्णाई लेने में सक्षम नहीं वो तो सारे संगठन को बर्बाद कर देगा ठीक वैसी ही इस्तिती थी कि और लेडी हमारे जो गाओं है फूट के शिकार थे और भी कई तरीके की प्रॉब्लम्स थी तो ऐसे में पूरा जो देश एक तरीके से सब स्थानिय था और उनको दर्जा दिये जाने करने बर्बाद हो जाता तो इसलिए जरूरत नहीं थी और है इसलिए हमने उस वक्त आर्टिकल 40 में चुप चाप से ल जो स्थानिय सरकारे थी अयोग थी एक ही शब्द में ठीक है चलो तो यह कुछ यह इतिहास समझ में आया है ना तीसरा अस्तर स्थानिय सोसाशन आओ अब यहीं जो प्रस्ट भूम में है कुछ शब्दों में बताती हूं गादी जी कहते हैं कि सच्छा लोकनत्र जो है को पता है कि अब नीती आयोग से रिप्लेस कर दिया गया है तो यूजना आयोग की एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो समझ में आने लगी थी वह यह थी कि सारे फैसले अगर दिल्ली में बैट कर एक बंद कमरे में एक इसी कमरे में लिये जा रहे हैं वे भाग मंत्रालयों में अगर फैसले लिये जा रहे हैं आपको ग्राउंड लेवल पर जानकारी ही नहीं है कि वास्तव में उस जगा की समस्या क्या है वहाँ पर भिजले की समस्या थी आपने पानी उपलब्द करा दिया वहाँ पर खाले की समस्या थी आप सिक्षा की बात कर रहे हैं तो पहले में बैठकर जो है वे फैसले ना लिये जाए बल्कि गाउं के प्रतिक व्यक्ति के एक सहीयोग हो और भागीदारी और पार्टिसिपेशन की जो बात है गाधी जी करते हैं बारत में पंचायती राज का गठान और उसकी अब्धारना इसका एक अर्थ देखो लोगतांत्रिक विकेंदी करण के रूप में ही हमने स्थानिय जो साश है ने उसको संवेधानी दर्जा दिया लोगतांत्रिक विकेंदी करण का मतलब है साशन सत्ता को एक स्थान पर केंदित करने के वज़ाए उससे स्थानिय स्थरों पर विभाजि तो इसलिए बच्चों गाओं के जो लोग है ना ये मिलकर अपने हाँ कर ले और ना केवल एक किन्द पूरे देश के लिए कितने हैं हमारे अगर हमारे कई कहते हैं भारत गाओं का देश है ना अगर आपको भारत को जो है दो लाइन ऐसी बोलनी हो जो कि सबसे जादा इंपो लेंगे एक तो करशी प्रधान देश है और दूसरा गाओं का देश है तो यहां पर वैसे भी दोरों चीज़ा जूड़ी हुई है कि अगर हमारे कई लाख गाओं है तो ऐसे में वहां पर हमें स्थानिय सरकारों में विकेंद डी सेंट्रलाइजेशन जो है वे चीज़ों क कर देना चाहिए ना कि एक ही जगा से फैसले लेनी चाहिए ठीक है तो यहां पर एक जगा पर केंदित ना करके इस्थानिय स्तरों पर उसको विभाजित किया ताकि आम आदमी की जो सत्ता में भागीदारी है सुनिश्चित हो और जब लोगतंत्र का मतलब ही भागीदारी ह जो साशन है जो साशन कर रहा है जो सरकार है में लोगों के द्वारा चुली हुई हो तब ऐसे में स्थानिय स्तर पर क्यों नहीं है ना तो यहां पर पार्टिसिपेशन आम आदमी का भी हो सके वह अपने हितों आविशक्ताओं के अनुरूप ही वहां का जो साशन है संचाल ना बचो कुशन में है एक अभ्यास के रूप में स्थानिय स्वसाशन को सबसे अच्छी तरह से समझाया जा सकता है एक लाइन का कुशन था कैसे आप एक लाइन में समझाओगे मैं क्यों आखिर आप से कहते हूँ टम्स पकड़ो वर्ट्स पकड़ो क्यों कहते हूं उसके आप समझाओगे एक वर्ट उसके लिए क्या है सग्वाद आएगा कि इसके लिए नहीं लोग तांत्रे के विकेंद्री करण ये इसका मतलब होगा ये 17 ने पूछा गया कुश्यन था अभी हमने टॉपिक को ठीक से शुरू भी नहीं किया और जो कुश्यन है वह हमारा यही से सॉल्व हो गया ठीक है चलो आएक कुश्यन और लेखते हैं पंचायती राज ववस्था का मूल उद्देश आप पढ़ोगे आर्टिकल और कुश्यन पूचा जाएगा उसकी आत्मा से कुसका उद्देश क्या उसका महत्व क्या वर्तबार में उसकी कमिया क्या है तब आ आपको याद करा दिए एक बार बता दूँगी कि आप इसको ऐसे से करके कर सकते हो आपको यह ना सेल्स्टेडी की जगा कोई नहीं ले सकता है तो हमेशा सेल्स्टेडी में वही आर्स काउंट करो जो कि आपके क्लास के बाद के हो ना कि आपने 10 घंटे कोई वीडियो इसको भी पड़ो ठीक है चलो आपके करेंगे छोड़ देते इसको अभी कुछ बाते हैं तो हमारी पेस्ट भूमी की बात होगी लाज रिपन को स्थानी सुसाशन का जनक कहा जाता है ठीक है और 1882 में उन्होंने स्थानी सुसाशन के लिए प्रस्ताव दिया था मुकामी ब स्थानी सुसाशन को हस्तांदर्त विश्व की सूची में जो है रखा गया था ठीक है स्वादंतिता के बात क्या हुआ 1957 में योजना आयोग बना जो कि अमनीति आयोग है योजना आयोग के द्वारा लाया गया था सामूदा एक विकास कारेक्रम 1952 और बैसिकली बच्चों अग hour कारी टीकहे और इसके बाते को एक or का रहे कम आया रास्ति विसतार सेवा कारेकर मैं योजना आयोग ने क्या किया दो कारिक्रम लेके आता है लेकिन वहीं दोनों कारिक्रम जो फेल हो जाते हैं तो अब आती है एक पहली समीति जिसका की नाम था बल्वंत राय महता समीति और उसका में काम ही यही था बल्वंत राय महता समीति का कि आप सावोदाइक विकास कारिक्रम और जो रास्ट्री विस्तार सेवा थी आखिरी आसफल क्यों हो गए आप उसके लिए रिपोर्ट तयार गरो ठीके तो मेन इसका यही था और याद अखना कि बलवंत राय महता समीती ने जब अपनी रिपोर्ट सो अपी तो उसमें यह कहा क यहां पर यह तो बलवंत राय महता की सिपारिषों को समीतियत उसको स्विकार किया और दो अक्टूबर 1959 को देखो दो अक्टूबर अगर हम ये कहें कि आखिर देश का ऐसा पहला कौन सा राज था ऐसा पहला कौन सा गाउ था जहां पर पंचायतों की बात ओफिशिली की गई तो राजिस्थान के नागोर्जली में राज उस वक्त प्रधान बं और इसके माध्यम से समवेधानिक जो दर्जा है वह दिया गया पंचायती राजसंस्थाओं को समवेधानिक जो दर्जा है वह दिया गया 1993, 73, 74 ठीक है क्लियर है चलो तो ये कुछ ऐसी प्रस्ट भूमी थी अब देखो आगे विकास और समीतियों में बलवंतराय महता समीत तीकी तो बात हो गई आगे जाके कुछ और बात हैं हम करेंगे ठीक है 73 महत विशेष्टाइं ग्यार्वियर उसूची 96 का पेसा अधिनियम और 43 से 43 ओता के आर्टिकल्स तो देखो पहले हम कुछ बातों को लिख लेते हैं ठीक है कुछ थोड़े से जो शॉट नोट से बना लेते हैं ताकि आप इसली जो है वह चीजों को समझ पाएं तो हम पढ़ देए बचो 73 और 74 अधिनियम फिर इने विस्तार से भी मैंने आपको दिया हुआ है इस फाइल में तो जब आप सभी कोई PDF available होगी PW के application पर देन आप इसको रीडिंग कीजेगा तेहे तर्वा और 74 73 और 74 सम्विधान संशोधन सम्विधान संशोधन अधिनियम ठीक है चलो थोड़ सा टेबल फॉर में लिखते हैं तो जो 73 अमेंडमेंड मेंड था सबसे पहले तो यह देखो कि यह जुड़ा हुआ था गाओं के प्रसाशन से यानि ग्रामीड इस्थानिय स्वसाशन से ग्रामीड स्थानिय स्वसाशन ठीक है गाओं के इस तरपर जिस तरीके का स्वसाशन होगा लोकल गवर्मेंट में वो 73 अमेंडमेंड मेंडमेंड के द्वारा जुड़ा और 74 में एक शब्द लिखा उवा था नगरपाली गया ठीक है और यह अब देखो कुछ और important प्रावधान कि तेहतर्वा सम्विधान संचोधन इसके द्वारा सम्विधान में भाग 9 का जोड़ा गया भाग 9 जोड़ा गया basically ठीक है 9 ऐसे भी याद रख सकते हैं और 74 जो है सम्विधान में भाग ए जोड़ा गया ऐसे भी याद रख सकते हो क्योंकि दोरों तरीके से आपको लिखा मिल सकता है ठीक है तो यहाँ पर देखो कि ग्रामेड इस्थारी जो सुसाशन है इसके अंतरगत जो ग्यारवी अनुसूची शामिल की गई सम्विधान में भाग कौन सा जोड़ा गया कहा पर भांप लिखा तो इसके द्वारा क्या किया गया था समविधान में भाग नौजोड़ा था यह इसी विषियों Yo को शामिल किया गया था जिन पर की ग्राम पंचायतों को अधिकार दिया जाएगा 28 विश्यों को शामिल इसमें जो विशय लिख दिये गए ना बच्चों ये सारे विशय वो है जिसमें की गामीन इस तर पर जो सरकार होगी वो डिसेजन ले पाएगी अब देखो शहरी स्था विशय देख लेते तो 28 विश्यों को जोड़ा था अचा सौरी माफ की जगा बच्चों और इसकी अंतरगत हमने 29 विश्यों को शामिल किया गया था और जब हम बार्विय अनुसूचि की बात करेंगे तो बार्विय अनुसूचि में जोड़े गए थे 18 विश्य ये अठार विशा ऐसे थे जिस पर की जो नगरिये स्थानिये सोसाशन है ठीके वो अपने जो डिसिजन से महलेगी इसके अलाब हम आर्टिकल्स की बात करते कि कौन-कौन से जो आर्टिकल्स है जोड़े गए थे तो आर्टिकल देख लो आर्टिकल्स 243 से लेकर आर्टिकल्स मतलब A, B, C, T ऐसे करके आर्टिकल्स 243 O ठीके इन अनुछे दो मैं बात की कही थी पंचायतों की और जब हम बात करेंगे 74 की तो इसमें कौन-कौन से आर्टिकल्स के आगे क्या आर्टिकल्स जोड़े गए थे ठीके आर्टिकल्स 243 P से लेकर आर्टिकल्स 243 ZZ आर्टिकल्स 243 P से लेकर ZZ ठीके अब देखो कुछ important प्रावधान मैं बता देती हूँ कि जैसे कि जब हम ग्रामीर इस्थानिय सुसाशन की बात करेंगे ग्रामीर इस्थानिय सुसाशन या पंचायतों की इसमें हम पंचायते भी लिख सकते है और यहां पर आप नगर पाली का भी लिख सकते हो ठीके एक एक शब्द से याद कर लो इसको लिखी देती हूँ मैं आप भी लिख लीजे बचो 73 यहां पर मैंने पंचायते लिख दिया पंचायते कहां पर ग्राम के स्थार पर ठीके और 74 जो है यहां पर मिन्सिपालिटी अब आगे देखो कुछ इंपोर्टेंट विशिष्टाओं की बात करते हैं जैसे कि ग्रामी निस्थानिय सोसाशन के लिए कौनसी ऐसी विशिष्टाएं थी जो 73 अमेंडमेंड में जोड़ी गई और इन विशिष्टाओं में सबसे पहले तो शामिल है ग्राम सभा कि एक ग्राम सभा में 18 वर्श से अधिक एयू के ऐसे व्यक्ति जिनका की मतदातव सूची में नाम है वो सभी शामिल होगे एक ग्राम मनचायत के शेत्र में जो भी व्यक्ति 18 वर्श की इम्र प्राप्त कर चुका है ऐसा जिसन्था प्रणाली का मतलब क्या है इसका मतलब क्या है इस तरी प्रणाली का मतलब क्या है शौट में यहां बताती हूं आगे बाकी हम चर्चा करेंगे इसका रखा गया सबसे उपर लेवल पर होगी जिला पंचायत जो की नीतिया नियम बनाना और विकास की योजनाय बनाना ये जिला पंचायत का काम होगा ठीक है second हम देखेंगे कि ब्लॉक लेवल पर या मध्वर्ती स्तर पर जन्पत पंचयत तर्याल का लेवल पर होगी और गाउन के स्तर पर होगी ग्राम पंचयत ठीक है इसे ही 3 टायर्ड कहा गया तो इसकी संडचना कैसी यह बचो थी संडचना है यह वही संडचना है जो की ब जल्वंत राय महता समीती ने सिफारिश की थी और राजिस्थान के नाग और जिलों में जवाला नहरू ने उत्गाटन किया था वो यही त्री इस तरी सन्रचना थी ठीटायर ठीटायर स्ट्रक्चर ठीके अब देखो आगे कुछ और पॉइंट्स देखते हैं तो इनकी चुनाव के लिए एक राज निर्वाचन आयोग होगा ये भी इसकी बहुत बड़ी विशिष्टा है राज निर्वाचन आयोग ठीके राज निर्वाचन आयोग होगा और वित्य की ववस्था के लिए पैसे की ववस्था के लिए कि आखे ग्राम पंचायर जो डिसीजन्स लेगी जो नीतिया बनाएगी उसके पास उसको एज़िकीट करने के लिए उसके पास पैसा कहां से आएगा तो इसके लिए वित्य संसाधन वित्य संसाधन उपलब्ध हो इसके लिए राज वित्तायोग की जो बात है वेकी गई कि एक राज वित्तायोग होगा ठीक है ये इस सबी के आरक्षन की बात की गई और एस्पेशली महिलाओं के लिए एक तहाई आरक्षन है और यहां पर जो आरक्षन है वे ना केवल सदस्यों के लेवल पर है बलकि जो भी पंचायतों के अध्यक्ष हैं उनके लेवल पर भी एक तहाई आरक्षन के जो ववस्ता है वैसी ह堵 ön के लिए विभी है देखो बहिनाओं के लिए आरक्षन की विशिष्टा क्या होगी पंचायतों में साली स्थार पर कि एक तेहई आरक्षन है और उस एक तेहई आरक्षन में सामिल होगा नाकिवल सदस्यों के तर पर ये इसकी कुछ मुख्य विशिष्टाय है आप थोड़ा सा शहरी स्थालिये सोसाशन की बात करते नगर पालिका की देखो नगर पालिका के लिए भी सेम यहीं विशिष्टाय होगी कि कुछ-कुछ जगापर स्ट्रक्चर में डेफिनेटली अंतर आएगा लेकिन आप पंचायतों के लिए है यही ववस्थाएं आपके लिए शहरी इस्थानिये के लिए होगे तो शहरी इस्थानिये का थोड़ा सवर्ण कम रहेगा पंचायतों की जो बात है विश्थाद अविस्थार से हमारे सम्विधार में की गई है क्लिया क्लियर है बच्चों तो यही स पर लोगतंत्र को साकार करने के लिए समविधानिक दर्जा प्रदान किया गया और देश में ग्रामीड विकास का जोकार है वे इसको सौपा गया इस अधीनियम ने भारत में समविधान में एक नया भाग जोड़ा भाग 9 ठीक है भाग 9 जोड़ा और 243 से लेके 240 उत्रक जो इसको भी अड़किया इसके लावा एक नई 11 वी अनुसूची जोड़ी के और इसमें 29 ऐसी मदे जो है वे शामिल की गई तो यह इंपोर्टेंट बाते हैं क्योंकि सम्टाइम्स क्या होता है कि हो सकता है कुछ बच्चों को यह पॉइंट्स जो है वे आपस में कनेक्ट नह अलग-अलग संविधा, अलग-अलग संशोधन की बात की, अलग-अलग सिफारिश की ताकि पंचाइती राजवश्ताओं को बहुत स्टॉंक मनाया जा सके। शुरवात होती है बलवंत राय महता समीति की सिफारिशों से और देखो बलवंत राय महता समीति हम देखे कि 1957 के यौशना आयोग के द्वारा जो दो कारिक्रम चलाए गए थे उनका एक तरीके से अक्टूबर 1953 को शुरू की गी थी लेकिन दोरों ही आसफल रही आप इन दोरों के लिए आसफल होने के जो कारण थे सपर ठीके सामुदायक विकास कारेक्रब इनकी जाच करने के लिए बलवंत राय महता समीती 1957 में बनाई गई थी और एक तरीके से सहभागी एक जो लोकतंत है और त्री इस तरी पंचायतों की जो बात है वह बलवंत राय महता समीती की सिफारिशों के बाद ही शुरू हो पाया था इसके लावा देखो यह सारी बात है हमने कर ली और दो अक्टूबर 1959 को राजस्थान के नागर जिलों में जो प्रदान मंत्री जवाहलाल नहरू के द्वार उद्गाटन किया गया था वह यहीं त्री इस तरी पंचायत थी ठीक है तो यहां पर यह बलवंत राय महता समीती की बात हो गई अब इसके लावा देको अशोक महता समीती 1977 और देखो बच्चो इसका में काम था कि पंचायते तो चुकि काम कर रही थी सम्विधान को बहुत सारी कमिया थी लेकिन तो पंचायतों का पुनरुधार और पुनट जीवन प्रदान करने के लिए ठीक है पंचायतों का जो हम एक पुनट जीवित की बात करें को पुनट जीवन प्रदान करने के लिए इसका गठन किया गया एक एक शब्द हमेशा याद रखो त क्या करो अप दू इस तरी प्रिए की बात किया दो अभी तक थृता स्ट्रॉप्वेति एंक अब दोनों में तर और यह AnTo घूंतर्य प्रणाली की बाथ की थी तो इसने सब 這個ड़ किया था डूसर भू किया दू इंच रेत किसे फारश थिक है दू इवाए पर ये कहा गया कि एक तो जला स्टर पर हो दुसरा मध्धिवर्ती हो ठीके जला मंडलो और मंडल पंचायत हो जला मंडल और मंडल पंचायत दू जो पदति हैं दो इस तरी पढ़िटी की बात इन्हों라고 अश्योक महिता समीती ने आप जिला परशद भी लिख सकते हैं जिला मंडल नहीं जिला परशद था ठीक है तो ये क्या था ये दुए इस तरे पधिती की बात हो गई तो अशोक मैता और बलवंतराई इन दोनों के बीच में ये बहुत बड़ा डिफरेंस था इसके अलावा ये कहा गया कि अ बिना आर्थिक संसाधन के आप सशक्त हो सकते हैं और अगर आर्थिक संसाधन चाहिए तब आपको क्या करना होगा आपको कर लगाने का जो अधिकार है वे मिलना चाहिए आप चुकि बात तो हो रही इस साने सुसाशन की तो ओविसी बात है कि केंद्र और राज्य के जो कर नुहारों गोस्पत थीकार दिया नहीं जाएगा तो जो टुल टैक्स होते हैं याफ यो मारकिट में बाजार मंडी जो लगnies उससे जो टैक्स है अपिले सकते हैं याफिर आप लेगा ध postponality पर लगाने کی शक्ति इने दी जाए कराधान की शक्ति ठीक है कराधान की जो शक्ति है वह दी जाए और एक और important है इसमें कहा जा गया था कि social audit कराया जाए सामाजिक रूप से जो लेखा है ठीक है प्रिटिंग करी जाए इसके कामों की सामाजिक लेखा जो परिक्षन है वह हो सके ये भी इसमें एक विशिष्टा आप लेख लो ठीके साधी देखो देखो अशूक महता समीती की सिफारिश अच्छी थी लेकिन जनता पार्टी की सरकार आई थी तभी अशूक महता समीती का गठन किया था जनता पार्टी की सरकार ने 1977 में ठेकर हम देखें कि बच्चों की बहुत ही जल जनता पार्टी की जो सरकार जब भंब हो गई तो अशूक महता समीती की जो सिफारिश है ये लागू नहीं हो पाई अगला कूशन माली जे चार समीती आपको दे दी और उसमें लिख दिया कि ऐसी कौन सी समीती थी जिसकी सिफारिशें 20 तरिय पधिती की थी लेकिन जनता पार्टी जो जनता की जनता पार्टी की सरकार थी उसके विगचन होने के बाद सिफारिशें जो है लागू ना हो सकी अशूक महता समीती ठीक है अब हम बात करेंगे कुछ important points GVK राव समीती के बारे में देखो सबसे पहले तो यह देखो कि जो GVK राव समीती थी इसका मुख्य उद्धिश ही क्या था एक तो 1985 याद रख रको 1985 का गठन और इसका मेन उद्धिश ही था बच्चों कि जो गाव के गाव में जो गरीबी है ठीक है उसका विका का मुख उद्देश था ग्रामीन विकास ग्रामीन विकास वा गरीबी उन्मूलन ग्रामीन विकास वा गरीबी का उन्मूलन ठीके तो इसके लिए को सिफारिश देना और जो गरीबी उन्मूलन के लिए जो कारिक्रम चल रहे थो उनकी समीक्षा करना गरीबी उन्मूलन कारेक्रमों की समीक्षा करने, ठीक है, जनते उसने क्या पाया, कि समीक्षा, नौटा समीक्षन, समीक्षा, जिवी के राव समीति कहती है, कि पंचायते अगर अपना काम ठीक से नहीं कर पा रहे हैं, तो उसके पीछे कारण है, और इसके पीछे कारण है, नौकर शाही, एक त इतनी जादा है नौकर शाही के कारण पंचायते कमजोर हो रही है नौकर शाही के कारण जो पंचायते हैं वे कमजोर हो रही है तो इसलिए इनका हस्तक्षिप कम हो ठीक है कमजोर हो रही है यह इसका एक निशकर्ष था साथ ही इसमें यह भी कहा गया कि नियमत रूप से निर फोर अमेंडमेंड नहीं हुए थे ना तो जीवी के राव समीती का एक उदेश और एक हमने देख लिया तब माली जे प्रशना गया कि नौकर शाही के कारण पंचायतों का कमजोर होना नौकर शाही के दान पंचायतों का कमजोर होना ये किसकी नहीं नहीं कहाँ था तो यहां पर जी वीके राव समिती ठीक जब राजीव गाधी की सरकार थी, ठीक है, अब देखो, तो इसका मेन उद्दिश है क्या था, मेन उद्दिश है देखो, मेन उद्दिश है याद करना है ना हमें सभी के, लोकतंत्र वा विकास के लिए पंचायतों का पुनरुद्धार, लोकतंत्र के विकास के लिए, लोकत संद्र के विकास के लिए पंचायती राज का पुनर उद्धार ठीक है ये मेन उद्धिश था अब देखो बचो एलम सिंग वी समीतिया वो समय था जब मानता जब सम्विधाने कूप से मानता देने की जो बात है वह की जाने लगी थी क्या आप लाख सिफारिश कर लो कि ने म और शाही कम करो लेकन उसके बाद भी ठीक तरीके से जो काम है वह नहीं होगा तो एलम सिंग वी समीति के द्वारा क्या कहा गया था कि सम्विधाने क्रूप से जो मानता है मिल ली जाहिए पंचायतों को समवेधानिक मानिता जो है वै दी जाए नियमित वा निस्पक्ष चुनाव हो ये बात यहां पर भी कही गई कई सिफारेश यह ऐसी होंगी जो की एक से जादा समीती भी करेगी ठीके नियमित वा निस्पक्ष जो है वै चुनाव हो regular and नयाय पंचायतों की इस थापना की बात की गाहображ तो थीक है उसके सासाथ नयाय पंचायटे भी हो ताकि जो और भी नयायसे संबंदित काम है वै देख सके साथी इसमें यह कहा गया बच्चों कि अगर किसी तरह का कोई विवाद होता है ना तो उसके लिए अधीकरण बनाये जाए पंचायतों का अगर कोई विवाद है तो यहाँ पर अलग से जो ट्रिबुनल्स नहीं बना लेते हैं तो यहाँ पर इस तरीके के जो ट्रिबुनल्स से वह बनाये जाए तो यह कुछ ऐसी बात थी जो एलम सिंग वी समीथी के दौरा नाटी रेटी सिक्स में जिसकी स्थाप रहुए थी तब कहीं आगे देखो बच्चों आब आते है थूंगन समीथी और गाटगल समीथी ठीक ह तो अब देखो थुंगन एंड गाटगिल समीती चलिए कुछ पॉइंट्स और बता देती हूं देखो थुंगन समीती जो कि 1986 में आई थी 1988 नहीं 1988 ठीक है अब देखो तो यहां पर बच्विस में यह कहा गया कि जो पंचायते हैं उनके राजनीतिक वा प्रशास्निक जो धाचा है उसकी जाच की जाए राजनीतिक वा प्रशास्निक राजनीतिक वा प्रशास्निक धाचा की जाच की जाए और पता लगाया जाए कि आखिर जो प्रॉब्लम से वैं क्या है और किस तरीके से बंचायतों का एक तरीके से आर्थिक और बागी जो शक्ति करणेवे हो सकता है अब याद अच्छा बच्छों कि यहाँ पर यह कहा गया कुछ चार पॉइंट से जो कि जादे इंपोर्टेंट है तो यहाँ पर थुंगत समीति के द्वारा भी जो सिफारिश है दी गई उसमें एक तो कहा था कि भई आरक्षन का प्रावधानू महिलाओं के लिए भी से एस्टी के लिए भी जरुरत पड़े तो OBC के लिए भी मतलब जो सरकार सही समझे और इस्पेशली महिलाओं के लिए तो हो ही तो सभी को जनसंख्या के अनुपात में आरक्षन मिले इसके अलावा यहाँ पर कहा गया कि अब बात आ गई कि जो चुनाव है वैं पांच वर्ष की बात हो गई अभी तक चुनाव की नियमिद चुनाव की बात हो रही थी लेकिन यहाँ पर इस्पेशली पांच वर्ष की बात की कि पांच वर्ष में नियमित जो चुनाव है वे होने चाहिए ठीक है इसके अलावा नेक से फारिश इसमी की गई की समवेधानिक मानता दी जाए संवेधानिक मानिता जो है वैं प्रदान की जाए ठीक है और यहां पर भी त्री स्थरी पद्धिती की बात की गई ठीक है कोई भी शब्दाप के लिए ऐसा तो नहीं लग रहा कि त्री स्थरी का मतलब समझ में नहीं आ रहा है मैंने नो अप गॉल देखर बचों गाठगल समीति की बात करते हैं तो यहां पर 1988 में 1988 गाठग्ल समीति और यहां पर में यह था उदश बस इसक याद कर लो गाठग्ल समीति का में उद्देश था कि पंचायतों को प्राभावी कैसे बनाया जाए अब देख इसके लिए को सिफारश की तो यह गाडगल समीती हो गई तो यहाँ आखिर सम्वेधानी करन जो है वे आखिर हुआ कैसे था ठीक है सम्वेधानी करन कैसे हुआ था कुछ पॉइंस हम पढ़ लेते हैं कुछ पॉइंस में लिखवा दूंगी अब देखो बच्चो तो जिवी के राव समीती था यह हमारा हो चुका बाकिया पढ़ लिजेगा में चीजें हम देखों हम देखें कि राजीव गांधी की जब सरकार आई थी राजीव गांधी की सरकार में 64 सम्वेधान संशोदन आया था 1989 में लेकिन यह पारित नहीं हो सका क्यों कि विपक्ष यहां पर विपक्ष के द्वारा यह कहा गया कि देश की अखंडता के लिए तर 64 सम्वेधान संशोदन भी ऐसा नहीं है कि पहली बारी 73 और 74 अमेंड मेंड मेंड आया और वो पास हो गए इसके पहले भी 64 सम्वेधान संशोदन आ चुका था राजीव गांधी सरकार के समय में लेकिन लोग सबा में तो यह प्रास्तूत हो गया पारित हो गया लेकिन दूसरी बात यह बचो कि जब हम बात करेंगे वीपी सिंग की सरकारती 1989 अ कि वीपी सिंग ठीके वीपी सिंग सरकार और यहां पर देखो की जून 1990 में जून 1990 में एक जो विधियाक है पंचाहिती राजपर मैं विधियक लाया गया लेकिन याद रपना कि सेप्टेंबर में ही सेप्टेंबर 1990 में जो सरकार है वे गिर गई पीपी सिंग की जो सरकार है वे गिर गई ठीके और जब सरकार गिर गई बच्चों तो विधियक भी खतम हो गया विधियक क्या हुआ खतम हो गया इसके बाद आता है नरसिम्हाराव और यहाँ पर UPSC के द्वारा पूचा गया कि किसकी सरकार किसके प्रधार मंत्रित्व के काल में जो पंचायते हैं उसको सम्वेधानिक दरजा मिला तो नर्सिम्हराव सरकार. ठीक है तो यह वन होगया यह 2 हो गया और तीसरा क्या है नर्सिम्हाराव सरकार. नरसिंब्हार आवसरकार ठाटि के कॉंग्रिस के पी एम थे नरसिंब्हार आव और सम्रम्फम्फम्बर 1991 में दुनboy Chao स5 1 में विढूक को और सुन्वत्य सुन्वत्यत में संभ याग अदैली यह विधियास तर्वा सम्विधान संशूधन जो विधियक है ठीक है ये अधिनियम बन गया और 24 अप्रेल 24 अप्रेल सब्टेम्बर 1991 में लाया गया था तेतरवा सम्विधान संशोधन विधियक ठीक है याद अठना कि 1992 में ये पारित हुआ 1992 में पारित हुआ और इसके लागु होने किती थी आप जानते हैं बच्चो 24 अप्रेल ये पंचायतों की बात हो रही है 24 अप्रेल 1993 ये लागु ये प्रभावी होने किती थी ये समय तो कुछ रहता नहीं रास्पती जब हस्ताक्षर करेंगे तब इससे तो प्रभावी माना जाएगा ना 24 अप्रेल वह दिन था जब से ये है जो पंचायतों वाला है ये प्रभावी हो गया अब देखो एक और पॉइंट हम करंट अफेर से जोड़ लेते हैं और 24 अप्रेल की बात हो गई तो आपने रास्टी पंचायती राजदिवस सुना होगा रास्टी पंचायती राजदिवस कीओ strains अधविधाम जिन दुसका प्रतीक है तो 24 अप्रेल इस बार का जो 2022 की अगर हम बात करें भी तो अप्रेल आया नहीं है तो यहाँ पर जो पिछले बार की हम बात करें तो 2022 को जो मनाया गया था वो बारबार रास्टी पंचायती रास दिवस्ता क्योंकि 2010 से शुरू हुआ था कि गाओ के जो सबस्क्राइब की भूमी क्या जो सबसे बड़ा मुदघ जानती हो क्या है कि जो जमीन है उसको लेकर बहुत ज़ादा डिस्प्यूट्स होते हैं बहुत ज़ादा विवाद होते हैं किसकी कौन सी जमीन है किसकी ऑनर्शिप के जमीन पर यह पता ही नहीं है तो यहां पर प्रॉपर स्वामित्व यूजना के मतलब क्या है कि ड्रोन से आपने मैप कर लिया मैप के रास्ट्य पंचायती राज दिवस के दिए ठीक है क्लियर हुआ तो यह भी आपको जोड़ा हुआ है से देखो आया समझ में आप देखो कुछ विशिष्टाओं कि मैं आप से बात करते हूं क्लियर होगे बच्चों इतना कि यह 24 अप्रेल 1993 से यह प्रभावी हुआ और यह प्रभावी होने वाला जो दिन है हम इस दिन रास्ट्य पंचायती राज जो दिवस है वह हम मनाते हैं क्लियर चलो अब हम कुछ महत और विशिष्टाओं की बात करेंगे यह महत और विशिष्टा 73 की है तो सबसे पहला तो है बच्चों इसमें ग्राम सभा अब देखो ग्राम सभा क्या होगी? यूपीयस्थी यहां से कुछिन श hes Econom लगा देती हूँ? पहले लगाया नहीं, अपने आप ilगाते राना ठीक है? अब देखो बच्चों ग्राम सभा में ऐसा व्यक्ति जो इस 55 शित सब्सक्राइब करेंगी तो राजसरकार के द्वारा जो जवाब देही जो जिम्मेदारियां ताइक की जाएंगी वह काम सब्सक्राइब तो कुछ बता देती हूं मैं आपको तो यहां पर यह जो स्ट्रक्चर था रचों तो शब्से शुर्वाती सतर यहां पर किसका जिला पंचायत का मद्य वर्ती जो इस्तर है ठीक है यह जनपत्पंचायत जनपत्पंचायत और ग्राम पंचायत गाओं के इस्तर पर ठीक है अब देखो ग्राम पंचायत सदस्यों की हम थोड़ी सी कर लेते हैं कि तीनों ही इस्तर पर बच्चों तीनों ही इस्तर पर जो सदस्यों का चयान है ना जो सदस्यों का चुनाव ही प्रत्यक्ष होगा सदस्यों का चुनाव कैसे होगा डारेक्ष होगा प्रत्यक्ष रूप से होगा वहां के लोग करेंगे प्रत्यक्ष रूप से तो इसका तो चुनाव आपने प्रत्यक्ष रीती से कर लिया, लेकिन मद्यवर्ति और जिला पंचायत के जो अध्यक्ष होंगे, इनका चुनाव आप प्रत्यक्ष तरीके से होगा, आप प्रत्यक्ष विधी से, अध्यक्ष की बात हो रही, इस अध्यक्ष तो तीनों ही इस तर पर प्रत्यक्ष रूप से चुने जाएंगे, लेकिन जब हम अध्यक्ष की बात करेंगे, तो अध्यक्ष में क्या अंतर है, ग्राम पंचायत का जो अध्यक्ष होंगे प्रत्यक्ष रूप से, ग्राम सभागी सदस्यों के द्वारा चुना जाएगा पंचाय सदस्यों के द्वारा चुना जा रहा है लेकिन जब हम जिला पंचायत की बात करेंगे और जब हम मद्यवर्टी जनपत पंचायत की अध्यक्ष की बात करेंगे बच्चों तो यहाँ पर यह जो अध्यक्ष है उसे indirect method से आप प्रत्यक्ष्रीती से चुना जा रहा है clear clear हुआ अब next देखो अब हम बात करते हैं सदस्वाद देख्ष अच्छा हो गया ना यह तो साथ साथ हो गया ठीक है हो गया बच्चों यहां पर ही चलवाओ आगे देखते हैं और next सीटो का आरक्षन कि देखो सीटो का जो आरक्षन है आ रहा है न समझ में से भी सीटो के आरक्षन की जब हम बात करेंगे तो यहां पर सभी इस तरों पर सभी इस तरों पर सीएस्टी हो hani राज्ज शामिल करें तो वो भी इस थी सभी इस तरों पर आरक्षन का प्राबधान होगा और ये जो आरक्षन है वैं कैसे दिया जाएगा जनसंख्या के अनुपात में ठीक है आरक्षन का प्राबधान आरक्षन कैसे दिया जाएगा जनसंख्या के अकॉर्डिंग ली जनसंख्या के अनुपात में अच्छा आप एक चीज़ को देखेंगे अगर आप नोटिस करते हैं कि इस बार जो है वह सरपंच की या फिर जो भी है जो भी स्थाने इस तर पर सरकारे हैं आप देखेंगे उसमें किसी बार जो है वह स्टी की सीट आई उस बार किसी बार महिला की सीट आई इस तरी किसी सी अध्यक्ष्वा सदस्ट से सभी के लिए आरक्षन जो प्राब्दाने किया गया और एक और सब से जाधा इंपौर्टन्ट की एक तिहाई सीटे एक तिहाई सीटे महिलाओं के लिए यहां पर महिलाओं के लिए आरक्षन होगा ठीक है जानती एक सबसे बड़ी चुनोती क्या है जो अगर आपने पंचायत वेब सीरिश देखी होगी तो उस पंचायत वेब सीरिश में जो फुलेरा ग्राम पंचायत को दिखाया गया उसमें यह बताएगा कि वहां पर प्रधा जो है गाओं की वह है तो एक महिला लेकर उसके बाद भी उसका जो पती है न सरपंच पती के बड़ी प्रॉब्लम है तो जब कभी आपको ग्राम पंचायतों को लेकर यह सथानिये सो साशन में क्या एक समस्या है तो वहां पर महिलाओं का जो आरक्षन में दिखाने के अध्यक्ष के लिए भी और सदस्यों के स्थार पर भी सीटों का आरक्षन किया गया है लेकर उसके बाद भी सबसे बड़ी परिशानी क्या है कि डारेक्ट जो प्रतिंदेत वह नहीं है तब क्या फायदा है से आरक्षन का दूसरी बात यहां से जो मुद्दा होड़ता है क अगर हमने लोकल गुवर्मेंट पर अगर हमने स्थानिया सुसाशन के सथर पर हमने एक त्याए अरक्षन का प्रावधान कर लिया है तो अपनी वुमेंस नहीं है कि वह चा कुछ चीज को पारित करा ले तो यह कुछ ऐसे मुद्दे हैं शुक्त की आपको अलग से करंट अफेर के लिए बी तयार करना चाहिए है ना चलिए अब दिखो आगे हम बात करेंगे सीटों का आरक्षन हमाले लिए हो गया राज चुनाव आयोग है ना राज निर्वाचन आयोग है राज चुनाव आयोग बिसिकली देखो एक राज चुनाव आयोग की ववस्था भी यहाँ पर की गई है और यह जो राज निर्वाचन आयोग है इसका में काम होगा पंचायतों के चुनाव कराना में काम क्या होगा पंचायतों के चुनाव कराना है ना पंचायतों के चुनाव कराना याद रखना क राज निर्वाचन आयोग जो है और जो हमारा भारत निर्वाचन आयोग है ठीक है इसके अधीन नहीं है भारत का जो निर्वाचन आयोग है ना भारत का जो निर्वाचन आयोग है कि अधीन नहीं है याद रटने इस बात को अब UPSC ने जानती एक सेंटेस क्या पूछा था ये एक sentence पूछ लिया था और उसमें ये लिख दिया था, उस sentence में बच्चों ये लिख दिया था, कि जो राज का निर्वाचन आयोग है न, ये भारत ये निर्वाचन आयोग के अधीन है, मैंने यहां पर पस्ट रूप से बता दिया कि नहीं है, बस questions यहीं से आते हैं, clear, स्थान ये जो सरकार है, पंचायते भी नगरपाली का, क्यों को नगरपाली का की बात हम आगे करेंगे, तो यहां पर बच्चों पंचायतों को, जो वित आबंटन है, उसकी सिफारिश करने के लिए होगा, ठीके, जो करो का आबंटन है, उससे सिफारिश करने के लिए होग क्योंकि इसके लिए अलग से राजवित्तायोग है ऐसा कहा कॉंसेट ऐसा कही नहीं लिखा पस्ट रूप से वेंशन है कि केंद सरकार भी इस तरीके के सिफारिश करती है और आगे हम दूतिय प्रशास्तिक सुधार आयोग की एक रिपोर्ट की बात करते हैं दूतिय प्रशा केंद वितायोग की बात कर लें जो कि आपका आर्टीकल 280 में है वह भी इस बात का प्रावधान कर सकता है कि केंद सरकार से कौन से रुदान दिये जाएंगे ठीक है अब देखो संगे शेत्रों पर लागू होना अच्छा जो हमारे केंद साशित प्रदेश है वहाँ पर कि अगर हवेली उसका 2020 में मर्जर हो गए तब से आप सभी को जो पहले रटा हुआ था ना कितने राज यतने केंद वो सब मिक्स हो गए होगे अधे बच्चे जो है अभी गलास सोच रहे होंगे कि कितने यूटी और कितने राज है तो बच्चों जो आपके संग शेत्र है ना जो भी है उनके माध्यम से साशन करेंगे तो राष्टपती के द्वारा उन नियमों को एजट इस या उन नियमों में संशोधन करके संगी शेत्र उपर उसको लागू किया जा सकता है ठीक है अब एक और इंपोर्टेंट प्रावधान कुछ ऐसे राजजबी है बच्चों जिसे की 73rd जो आपका अमेंडमेंड है जादा उपर चला गया एरो यही पर कर देते हैं जो आपका स्तहेतरवा सम्विधास अंशोधन है कुछ राज्यों में लागू नहीं होता है एक तरह से उनने छूट प्राप्त है ठीक है अब इन राज्यों के बारे में क्या है इन र पेसा एक्ट आया था उसको पढ़ लेते हैं है कि अधिकर बिसिकली था क्या बच्छों पेसा एक्ट का मतलब यह था कि ऐसे राज जिने एक तरीके से पंचायतों की जो भी नियम बने जो 73 अमेंडमेंड था अधिनियम जो आया ठीक है उससे एक तरह से सुरक्षा है कि ठी इसको विस्तार अधिनियम भी कहा जाता है इसको पंचायतों का एक तरीकिसे एक्स्टेंशन हम कहते हैं तो बूरिय समीति की सिफारुषू के आधार पर आया था प्रोविजन आफ दा पंचायत एक्स्टेंशन टूदा शिजूल एरिया एक्ट ठीक है नाइटिक्स में पं पेसा एक्ट है ठीक है इसमें किया गया था कि पंचायत की जो नियम है ना उसको थोड़ा सा धीला करते हुए पंचायत की जो नियम है उन्हें उस जगह के accordingly थोड़ा सा change करते हुए, थोड़ा सा mold करते हुए, थोड़ा सा liberal करते हुए, लागू किया गया था, यह है पेसा act, तो basically देखो कि December 1996 में दोरो सदनों ने पारित किया और 24 December को रास्टपती के जो सहमती है वैं मिल गई 1996 में और जो पेसा विधियक था, वैं एक्ट बन गया, अधिनियम बन गया, अधिनियम कैसे बनेगा, जब दोरो सदनों के द्वारा कोई एक बिल या जो विधिया के उसको पारित कर दिया जाए और उसके बाद जब रास्पती के अनुमती के लिए भीजा जाता है, उनकी सहमती क्यां थी, उनके लिए हस्ताक्षर के लिए भीजा, जस दिन से हस्ताक्षर कर देंको, उस दुन से वहलाग हो गया, ठीक वैसे ही जसे कि 24 अप्रेल 1993 को जो आपका पंचायती, जो आधिनियमे वहलाग हो वहा था ठीक है, और हम उस दिन उनकी जो भी ऐसे शित्र है उनकी भागीदारी को जादा स्वायतता है उनकी भागीदारी बढ़ाना और उनको जादा स्वायतता देना ठीक है उनको क्या करना जादा जो स्वायतता है वैप्रदान करना ये इसका मेनुद्दिश था जैसे कि भूमी अधिगरण है पुनरवा में अनिवारपामर्ष काधीकार ठीक एगराम सभा मैं आप पॉपनको अपर पर प्राप्पत है जंत का प्राबधन का कारे 7 फॉपा गया एक पर्लाम आप अपरण थे लिएर रियायत देने के लिए अद्वारसस अनिवार यह नहीं कि माने जा रही है नहीं मारे बाइंडिंग होगी अनिवार इसे फारिश है ठीक है और मादक दव्यों की भिक्री खपत को वीनेमित करने का अधिकार लगु वनोपज का स्वामित्व प्रदान करना यह सारी चीज़े थोड़ा सा पढ़ ले ना बचो बार बार दो तीन बार तो एक्लिस प्रेंट्स आपको पढ़ना ही है ठीक है चलिए तो यह कुछ यह पेसा एक्ट है इसका मैत्व क्या था मैत्व यह था कि आदिवासी शेत्रों में अलगाव की जो भावनाय वह कम हो क्योंकि उन्हें लगेगा अच्छा यहां पर है हमारे यह एक्ट नहीं है एक्ट लागू हो गया कुछ हमने उसमें जादा सुविधाय देदी जादा स्वायतता देदी जादा धिकार दे दिए तो एक तरस एक जो अलगाव था उस चीज़ को कम किया जाए कि इनके हाँ पहले अपनी ववस्ता थी कि स्थानी स्था पर कैसे सारजनिक आबादी में जो गरीबी पलायन है वह भी कम होगा प्राक्रतिक संसादों का जो नियेंटर प्रबंदन है इससे आजीवीका में सुधार होगा जनजाती आबादी के सोशण में कमी आएगी अब देखना कैसे आएगा वह देखना ग्रामीन हट बाजारों का डॉन सन यह होते हैं कि हमारा कल्चर हमारी कल भी बौली सारे चीजें क्यों निब्र ढरा में शामिल नोपाते है ठीक अफ्याग ग्षाद देखते हैं क Prix त्षण को फेथ्ध कॉश्टे बूज़ा यह एक इस 2013 का कुश्यन है कि कुश्यन कह रहा है कि सरकार ने 1996 में जो अनुसुचि शेत्रों में पंचायत का जो विस्तार किया था यह जो अधिनियम बनाया कौन सा एक उद्देशिक रूप में आदेबच्व ने तो यह नहीं बढ़ा होगा कौन सा एक उद्देशिक रूप नहीं पहचाना गया है नहीं भी पढ़ लो आपके लिए लिखा हुआ है नहीं थार्टिंग का कुश्यन आप देखो स्वासाशन प्रदान करने का अधिकार पारंपरिक अधिकारों को माननता देना जंजातिये शेत्रों में स्वायत छेत्रों का निर्मान आदिवासी लोगों को सोशन से मुक्त करना अभी अपने जंजातिये पारंपरिक अधिकार हीती रिवाजों की बात कर ली आदिवासी लोगों में सोशन से मुक्ति की बात कर लिए अब हम फसगर जानते हो कहां है स्वासाशन हमें उन्हें प्रदान कर रहे हैं या फिर हम जनजाती शेत्रों में ऐसे स्वायत छेत्रों का निर्मान करना स्वायत छेत्रों का निर्मान करना तो उन्हें स्वासाशन प्रदान करना यह तो बात सही है लेकिन स्वायत शित्रों का निर्माट थोड़ा सा कैसा लग रहा है आपको सही लग रहा है या गलत बताओ जरा तो यहां पर देखो सम्टाइम्स क्या होता है कि हम दो चीज़ों तो आसानी से कर पाए मालीजे किसी बच्चे नहीं किया तो वह नहीं भी कर ठीक है चलो तो यहां पर ग्राम सबात रेस्तरिय पदिती सदस्य अद्यक्ष्यों का चुनाव सीटों का रक्षन राज निर्वा चरायों संगे शेत्र पर राज वित्तायों और छूट प्राप्त राज और पेसा एक्ट को समझ दिया क्यूशन भी देख लिया अब देखो सदस्यों की बात करें तो 2016 में एक कुश्यन जो है पूछा गया था यूप्यसी का कुश्यन थोड़ा से ध्यान से देखा करो यूप्यसी को पंचाय सदस्य बनने के लिए किसी भी व्यक्ति की नियुनित मायू 25 वर्ष होनी चाहिए 18 वर्ष के लिए आप वोटिंग के है नियुनित मायू 25 वर्ष नहीं है याद अपन्ज नियुनित मायू सदस्य बनने के लिए याँ पर 21 वर्ष्त ये वोटिंग की आउएfalड ड़पिनिटिल उठार वर्ष है और अगर यहां पर ग्राम सभा लिखा होता तम ग्राम सभा की सदस्य बनने के लिए तो 24 वर्ष ग्राम सभा का सदस्य है ना वोट 18 वर्ष लिखा है कोई भी व्यस्क व्यक्ति जो वोटिंग कर सकता है समय पूर्ण विगटन के बाद पुनल गचित पंचायत के वल सेश अब्धी के लिए बनी रहती है यह क्या कहा गया है इस बात में देखो पंचायतों का जो चुना एक वंचायतों की जो आवधी है ठीक है 5 वर्ष के लिए एसा थोड़ी ये लेकिन कि 5 वर्ष के लिए निर्धारथ कर दिये तो इससे पहले विगटन नहीं हो सकता है राज चाहे तो कर सकता है कोई प्राबलम है तो हो सकती है तो पाच वर्ष के पहले अगर डिजॉल्व हो गया तब ऐसी इस्तिती दोन होगा या धटना बच्चों ऐसी इस्तिती में तेम मां के अंदर केवल six month तक रुका जा सकता है इसके बाद दो बारा जो चुनाव है उसको कराना अनिवारे है अनिवारे शब्द लिखा हुआ है दियान रटना इसको कराना क्या है बच्चों अनिवारे है साथ ही दिखो मानीचे तीन साल के बाद विक्टण हुआ तो आगे क्या जो चना हुआ ना वो दो वर्श के लिए होगा तो यहां पर जो सी शब्दी लिखा हुआ है ना कि समय पूर्व अगर विगटन किया गया है तो जो पुनर गटित बंचायत वैं केवल शे शब्दी के लिए बनी रहेगी यह यह सही है यह सही है पहला गलत है आ लगना ग्यार्वी अनुसूची जो है जोड़ी गई हम यह देखते हैं कि आखे रिए जो ग्यार्वी अनुसूची है इसमें कौन-कौन से विशाय लिखे गए हैं यह इंप्रशी को लेकर जो दियम बराने का अधिकार है वे पंचायदों के बास है एधाय लगूसे चाहिँ जल प्रबंधन करना जल संच्य का विकास करना लगू धूऔक autonomous करण जो फून प्रासेसिंग जो भी विद्योंग है वो बहभी इसमें शामिल होंगे ग्राम आवास, पेजल की ववस्ता जल प्रबंधन भी और पेजल की ववस्ता भी ग्रामीन आवास भी sind हम पुलियां ग्रामीन विदुती करन गारीब उन्मूलहण का statute aku इर अग Тषियाग व्यादीन हुछा सिक्षा तो उच्ष इस्तर नहीं है प्रात्मिक और मादिमिक जोituation फाले 6 haft p यारवी अनुसूची में उन विश्यों को रखा गया है जिन पर नियम बनाने का जो अधिकार है वे पंचायतों को है ठीक है चलिए तकनीकिर प्रसिक्षन ववसायक सिक्षा देना सिक्षा अच्छा ये तो हो गया व्यस्क और अनवचारिक सिक्षा है पुस्तकाले की ववस् खासकर अनुसूचे जाती जाती चान जाती और सार्जन इक वदर चाहली तो यहां पर आपको प्रla Democrat को प्रेश प्राइस संग थिखल नहीं को को दोताएघ कॉन इंकत adolescent को Skills में तो आपको बता दिये आगे देखो बच्छो आर्टिकल 243 चका क्या कहता है यह इंपोर्टेंट है पंचायतों की शक्ति प्राधिकार और उत्तरदायत्व किसी प्रदेश की विधाई का कारून बनाकर ग्यार्वी अनुसूची में दर्ज मामलों में पंचायतों को ऐसी शक्ति यहाँ पर यहाँ जो लिस्ट असकी बनाई हुई है तो यहाँ पर यह जो लिस्ट बनाए है ने यहिस्ट किसकी म joka적 कारून बनाकर अपने अपने आकोर्दिंगली जो यहां पर यह विसाहते है उस पर कार करेगी और सब्सक्राइब उस में चाहितों की बात कि आखिर निश्य तो में लिखा है सारे आपको वच्छों याद करने यह ठीक है अच्छे से याद करने 243 में तो दी गई यह परिभाशा है परिभाशा है क्या होंगी ग्राम सबाकिया तो यहां पर नीचों कर लिए परिफिनेशन द यहां देख लिजगा क्यूंकि हिंदी यांग्निश दोनों में आपको पढ़ना होता है तो ग्रामसभा की बात करिए 243a में और में काओ ग्राम पंचाएत ऊक अगठन ठीक है 243 c में का गया पंचाइतो की संदचना तो फिर आरक्शन की बात की गई है D में और E में कहा गया है कारेकाल क्या होगा F में कहा गया है सदस्यों के लिए अयोगिता है ठीक है आप देखो याद करने का तरीका एक मैं बताती हूँ मैंने चार वर्ड याद कर लिए अब ये तो आपको पता है ना कि आर्टिकल 243 से लेका 243 ओ तक पंचायतों के लिए जो अनुच्छे दे उसमें वबस्थाई की गई है ठीक है आप इस चीज को समझ गए याद है आपको उसके बाद आपको यह ABCD वारा जो कॉंसेप्ट है कै कैसे याद करनां होगा कि ऐ ग्राम सभाए चल छोड देते हैं तरफका की बात की अक चाहर को प्र जाएंगे तो कंक कै सबसे बुदिकलाक पारक बात की वाहीं कि इस तरहीं करिए खे consistency दो जाएंगे तो कॉम कहिएएS चौर्णक initiative भी आपको चीज़े आपको आर्टीकल इनके सासा अपने आप याद होने लगेंगे ठीके तो इनका इकरम याद अपने आप हो जाएगा बीसी डीए ऐसे गर गे आधी चीज़े तो सही तरीके से पढ़ने से ही याद हो जाती है बस तरीका आपका सही ओपढ़ने का 243 F क्या कहता है सदस्य के लिए योगता है 243 G क्या कहता है कि पंचायतों की शक्तिया प्राधिकार और उतरदायत अभी हमने क्या पढ़ा 243 चाय या फिर G में पंचायतों की पास जो शक्ति जो अधिकार कहां से आएंगे जो की राज का विधान मंडल नियम बनाकर उनको प्रवाइट करेगा ठीक है 243 H क्या कहता है कि पंचायतों की द्वारा कर लगार आप देखो टेक्स की बात की गई इसमें 243 है आप जी बात कर रहा है 243 जो जी है यह बात कर रहा है कि भर जो ऐस्टेट गयोंड है वह राइट दे पंचायतों पंचायतों के लिएँ जी कि बात की गई ज Then weSte этот एक सी बात कि गईर 7 के बात की गई 225 वित्ते एस्थिती के आयोग की बात की गई आई में और के में बात की गई निर्वाचन की तो पहले विथ है बाद में चुनाव आयोग है राजियों के लिए M में बात की गई कि संगिराज השित्रो में कैसे लागू होगा, तो संगिराजशित्रो में राष्ठपती की सहमती, से राष्ठपती अगर चाहें, तो उसमें संशोधन करके, आपने अकपörung लीची चीज़ों को कर सकते, M में बात की गई कि इसमें कुछ शेत्रों में लागू ना होना अब जिन शेत्रों में लागू नहीं था उनके लिए पेसा एक्ष है ना पढ़ लिया हमने N में बात की गई कि जो विधियां है उसमें पंचायतों का विद्धमान विधियों और पंचायतों का बना रहना औ में शामिल निरुआचर संबंधी जो मामले है उसमें नियालय का हस्तक्शेप नहीं होगा याद रहा ब데्चों कि 243 जो है इसमें लास्ट में सबसे शुरू को आगला है ग्राम सभा सबसे लास्ट में कहा खया मैं कस्तक्शेप नहीं होगा तब अगर किसी तरह के मुद्दे हैं पंचायतों के तो वो कैसे सॉल वोंगे राम पंचायत का मुद्द न्यालाई में नहीं सुना जाएगा हाँ न्यालाई जो आप देखेंगे समय समय को डिसीजन से यह ऐसे दे सकती है लेकिर आप देखेंगे कि 243 में यह कहा गया है कि अगर निर्वाचन का कोई मुद्दा है तब राज सरकार राज विधान मंदल किसी अधिकारी की न्यूकती कर देगा कि भी आप जाओ चीज को ठीक कर दो यह फिर इस तरह की समीती बनाने का जो अधिकार है इस तरह की जो मुद्दि सुलजाने का अधिकार वह स्टेट कवर्में तो चार बात यहां याद कर ली वित और चुनाव पहले वित आई होगे फिर चुनाव वाली बात है ठीके तो आप ऐसे याद कर लो तो टेक्स की बात है च में की गई जी में बात की गई शक्तियां और अधिकारिंट के क्या होंगे राज्य ट्रांसफर करेगा और लास्ट किया क्या गया है कि 73 की जो विशेष्टा है अब तक हमने डिस्कस की है उसको दो भागों में बाटा गया है दो भागों में बाटा गया अब यूपेसी ने यहां से भी एक कुश्चन जो पूछा था उस वज़े से मुझे आपको एक्स्प्लेन करना होगा जनते यूपेसी न और राज निर्वाचन आयोगे इसकी ववस्था भी आप करो मतलब जो इंपोर्टेंट है ना जो अनिवार है वो तो सभी के लिए समान होगे सभी के लिए समान होगे ठीक है तो कुछ ऐसी ववस्था होगी जो कि सभी के लिए अनिवार है और कुछ ऐसी ववस्था है जो क मालीजे चार विशय लिख दिये और उसमें ये पूछ दिया कि इसमें कौन सा एक अनिवार प्रावधान नहीं है स्वेक्षिक है समझे तो यहाँ पर यह जो विशिषता है अब तक हम देख रहे थे ना दो भागों में बच्चों बढ़ दिया एक अनिवार दूसरा स्वेक् स्वेक्षिक की बात पहले कर लेते हैं केंद और राज विधान सभाव के सदस्यों को मतदान का अधिकार देना पंचायती राजसंस्थाओं को कर्शुल्क के संबंद में वित्ति अधिकार कितने देना है कितने नहीं देना है पंचायतों को स्वायत निकाय बनाने का प्रय ये सरकार है वो उतनी capable ही है tax collection को लेकर या फिर बाकि और नोमी को लेकर तो ठीक है बाद में देदे ना पर ये तो अनिवार है आप देखा निवारे में क्या क्या आएगा अनिवारे में आएगा कि ग्राम सभाएं आपको करनी ग्राम सभा की बार सबसे पहले आर्टिकल में क ग्राम सभाएं ठीक है 243 में परिभाश आए है 243 में ग्राम सभा की बात की गई आप लोग भी खुश हो दोंगे चलो मैडम भूल गई चलिए आए आगे लेकते हैं आप देखको ग्राम सभाओं का गठन है ना यह क्या है यह अनिवारे बात हो गई आओ मैं यहां पर चलिए और जब हम अधिक्ष की बात करेंगे तो ग्राम पंचायत में तो प्रतिक श्रीति होगा लेकिन मधिवर्ती यह जनपत पंचायत जपर जो अधिक्ष वर्ष होगी आप देखो निवनतमायों 21 वर्ष होगी आप ये नहीं कर सकता कि कोई राज जो है वो स्वेक्षिक में डला हुआ है ना कि आप 18 वर्ष में देदो या फिर आप 25 वर्ष तक रोको जिला एवन प्राखन इस्तर पर अध्यक्ष का पद आप प्रतिक्ष दिर्वा यही बात होती है कि आप बहुत ध्यान से पड़ो देखो बहुत ध्यान से पढ़ोगे पढ़ोगे आपकी राहे जादा रहें बचों आपको जिला और प्राखन इस्तर पर अध्यक्ष का पद आप प्रतिक्ष दिर्वाचन के द्वारा भरा जाना चाहिए ठीक है पंचायत के लिए एक तेहाई एक तेहाई पहले ही निर्धारे थे कि 33% साइड कर दो ठीक है पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव कराने के लिए राज में राज चुनावायोग होगा यह मेंडिटरी है ठीक है कारेकाल जो है पांच वर्ष का होगा लेकिन अगर इसके पहले भंग कर दिया जाए तो छे महीने के भीतार विदिन टीक है इसके पांच वर्ष में राजमीक राजवितायोग तो राजवित अई होगा चलिया चलियं अच्छी बात हो सुन लिया मैंने कुष्ण देख लेक 73rd अधिनियम 1992 जसका उद्देश देश में पंचायती रासंस्थाओं को बढ़ावा देना है निम्न में से किसके लिए प्रदान करता है क्या जिलाई यूजना समीतियों के गच्छन की बात करता है सभी पंचायत चुनाप के लिए राज निर्वाचन आयोग की बात करता है राज वित्त आयोग की स्थापना का प्रावधान करता है अभी तक हमने सब पढ़ ले कहीं पर आपने जिलाई यूजना समीति सुनी जिलाई यूजना समीति जैसा को सुना है अभी तक सबी पंचायत की राज चुनावाई एक वित्ता हुए तो अनिवारे प्राभधान में जिस्ट हम ने बढ़ा तब आंसर क्या होगा इसका बस इसी तरीके से हमें सारी चीज़े पढ़ने है ठीके चलो तो 73 हमारा कम्प्लीट हो गया भई अब 74 जो है बड़ा ही शौट है क्योंकि 73 की आधी बात जो है उस पर लग होंगी तो हमने विकास समीतियों की बात की 73 संशोधन जो था इसकी हमने मुख सारी जो विशेशता हैं वह भी हमने देख ली और यह जो महतर विशेशता हैं इसमे हमने ये भी देखा बच्चों कि से 2 तरीके से कुछ ऐसे प्राबधान है जो कि अनिवारे होंगे और कुछ ऐसे प्राबधान है जो की सिवक्षिक होंगे ठीक है क्लियर है, 11 वी अनुसूची, 11 वी अनुसूची के जो नतीस विशय है, इसकी हमने लिस्ट देख ली, जो नतीस विशय है, इसकी लिस्ट आपको याद करनी है, इसकी लिस्ट आपको याद करना है, मैं इसको हमवाक लिख देती हूँ, करोगे करना पड़ेगा है ना 96 का पेसा एक्ट हो गया पेसा एक्ट के साथ हमने एक UPSC का PYQ भी देखा कैसे question आया हुआ है और 243 से 24 ये भी आपका homework है ये भी आपको याद करना है है बाकी मैंने आपको थोड़ी सी कुछ ट्रिक बताई है ना कि आप देखो ट्रिक वे कुछ नहीं होता मुझे मतलब ऐसा लगता रही कि बहुत जादा परसनल लेवल पर भी कि कि ट्रिक कुछ काम करेगी मालो आपने कोई ट्रिक याद करें और मैं कई बार कुछ चीजों को याद कर चुकिए हो पिर ट्रिक ही भूल गए ट्रिक भूल गए तब उसका क्या मतलब अच्छा है चीजों को सीदह सीदह याद कर लो आप उसमें एक थोड़ा सा लोजिक बस ही लगा सकते हो कि मैंने खा कि आपने ABCD याद कर लिए आपने करम से चीजों को याद कर लिया कि आपने चार पॉइंट्स याद कर लिए और ट्रिक ही बाद में भूल गए तब उसका क्या ही मतलब है तो ट्रिक उतना काम नहीं करता याद रखना बहुत कम जगा काम कर सकता है बहुत कम जगा मुझे लगता है कि जब कोई 500 टॉपिक पड़ोगे तब जाके आपको कही एक या दो जगा कोई ऐसी ट्रिक मिल जाए जो कि आप ना भूल अधर्वाइस तो बच्चों ट्रिक का कोई वो नहीं है खर आपकी अपने एक्स्पीरियंस हो सकते हैं जरूरी नहीं है जो मैं कह रही हूं वहीं सच्छे आब हम चलते हैं 73rd के बाद 74 अमेंडमेंड मेंड ह नगरपालिकाओं के प्राध्धान की बात की गई है ठीक है कुछ विशेष्टाए है सारी विशेष्टाए हम देखेंगे कुछ चीजों को छोड़ दिया जाए तो 73rd की तरह ही है बार्वी अनुसूची देखनी है और यह आर्टिकल समय देखने है ठीक है बार्वी अनुस चलिए तो मैं पहले कुछ में पोईंस आपको लिखवाती हूं कुछ चीज़े लिखते हैं हम ज्यादा क्लियर हो जाता है लिखने से नगर निगम एक मिनिट मैंने यहाँ पर क्या लिग दिया नगर पाली का लिग दिया चले नगर निगम ही लिग देती हूं ज्यादा एक्जेक्ट हम है नगर निगम ठीक है चलो नगर निगम अब इस थानी इस तर पर केवल गाउं थोड़ी होंगे शैर भी तो होगे ना तो यहाँ पर नगर निगम लिखा हुआ है मुल्सी पैलिटी अब देखो बच्चो मेन इसके प्रोवीजन क्या उसको हम समझते हैं सबसे फस्स देखो कि इसमें यह जो 74 अमेंडमेंड है इसमें शहरी इस्थानिये निकाई की बात की गई गाउं की बात नहीं की गई गाउं की बात 73 में हो चुकिए अब गाउं को भूल जाओ शहरों को याद रखो शहरी इस्थानिये निकाई की बात की गई मतलब शहरों के स्थर पर एक ऐसी सरकार होगी जिससे हम लोकल गवर्मेंट कह सकते हैं जो कि शहर के लोगों के द्वारा ही चुनी गई होगी ठीक है तो शहर के जो अफेर्स है शहर के जो मुद्धे है उन सभी को देखने के लिए एक आपके पास क्या होगी एक तरीके से शहरी इस्थानिये साशन होगी तो यहाँ पर राज्यसरकार के द्वारा बिसेखली चीजों को निर्धारित किया जाएगा देखो बच्चो आठ प्रकार की जो शेरी स्थानिये तरीके हैं वह निरधारित किये गए हैं यह तरीके क्या उनको हम देख लेते हैं आठ प्रकार की शेरी स्थानिये निकारी तो हमने बूल दिया लेकिन देखो कुछ शेर बड़े भी हो सकते हैं कुछ शोटे भी हो सकते है कुछ हो सकते हैं जो कि गाव नहीं है है ना गाव नहीं है लेकर वो बड़ी शहर भी नहीं है तो उसमें भी एक तरीके हो सकते हैं कई कई तो यहाँ पर क्या है कि आठ तरीके के शहरी इस्थानी निकाईों की बात यहाँ पर की गई ठीक है आठ प्रकार के आठ प्रकार के अनुच्छे और ग्यार विया ने उसूचिया और बाकी सारे चीज़े पहले बता चुकी हूँ वो सारे चीज़े यहा लेक ले रहा आठ प्रकार के शेहरी निकायों की बात की गई ठीक है सबसे फर्स तो देखो नगरपाली का नगरपाली का परिशद है, नगरपाली का निगम है, थाज हम देखेंगे कि कुछ अधी सूचित छेतर समीती है, अधी सूचित छेतर समीती, कुछ शेहरी छेतर समीती है, पाचवाय की कुछ चावनी बोड है, जैसे सैनिक चावनी टाइप के हैं, इस सब के लिए अलग-अलग कुछ प्रावधान है, छटा है आपका कि शहरी छेत्र समीति यहां पर हो गया एक आपका होगा चावनी बोड हो गया पत्तन्यास पत्तन्यास का मतलब क्या है पत्तन्यास का मतलब है जैसे कि जो बंदरगाह के आसपास का जो शेत्र है बंदरगाह के आसपास का जो शेत्र है उस पर किस तरीके से जो काम है development है होगा उसके लिए काम करना है ना फिर बचों कुछ विशेश उद्देश के लिए भी होती है कि विशेश उद्देश के लिए कोई agency जो है गठित कर दी गई तो इस तरीके से हम देखेंगे कि आठ तरह के जो स्थानिय निकाय है उनकी ववस्था की गई है और साथी साथ एक बात और आप याद रख लो कि बिसिकली जो 74 अमेंडमेंट है ना बचों 1992 जिसमें संवेधानिक दरजा मिला स्थानिय शहरी इस्थानिय साशन को तो इसमें तीन मंत्रा लाए है एक तो आवास संगिय मामले में ग्रह मंत्राल है तो अगर संग शेत्र में जो संगिय मामलों में हमने देखा कि पंचायत की ववस्था रास्टपती की सहमति रास्टपती के बाद रास्टपती के अकॉर्डिंग ली होगी वैसे ही यहां पर भी अगर संगिय जो शेत्र है अगर वह नगर है अगर वहाँ पर मुंसिपालेटीज का प्रावधान लाग होगा तब वहाँ पर भी संगी शेत्रों में रास्पती जो है वह देखेंगे ठीके बाकी जगा पर बाकी जो सहर है वहाँ पर आवासों शहरी मामलों का जो मंत्राला है वह यहाँ पर डिसीजन लेगा अब हम कु के निन को उद्वाचन किया गया था अब ऐसे ही पहला नगर निगम कुछ CCP मैं आपको बताती हूं मद्रास में बैला जो निगम नगर निगम पहला नगर निगम और यह बहुत पहलों और 1688 की बात है 1688 में पहला नगर निगम जो उसकी स्थापना मदरास में की गई थी local affairs को देखने के लिए फिर इसके बाद 1726 में बंबई है कलकत्ता है 1726 में बंबई है ठीक है कलकत्ता है यहाँ पर निगम की बात की गई बिसिकली देखो 1870 में 1870 में जो लॉट मेयो थे इनों ने क्या किया इनों ने कुछ वित एक तरीके से कुछ ऐसे वित्तिय प्राभधान किये गए थे वित्य के स्तर पर कुछ ऐसे प्राध्धान किये गए ते जो कि एक तरीके से कुछ इस्थानी असोसाशन को बढ़ावा दे रहे हैं लेकर फाइनली जब हम 1882 में लॉड रिपन की बात करेंगे बच्छों इसके अलग तरीके से किया ठीके जिसे की मुकामी बोर्ड कहा गया तो यहां पर स्थानी सोसाशन की जनक रॉड रिपन को माना चाता है इसके अलावा भी 1919 का जो एक्ट था और 1935 का जो एक्ट था उन्नी सो इन्नी सो पैटिस का जो एक्ट था इसमें कुछ प्रांतों को स्वायत देनी की जो बात है वह कि गई थी जो कि स्थानी सोसाशन को बताता है ठीक है आप देखो कि जब हम 74 अमेंडमेंट की बात करेंगे चोहत्तर वा सम्वेधान संशोधन चाबनी बोर्ट और पत्तर न्यास यहाँ लिग देती हो इंपोर्टेंट है चाबनी बोर्ट के बारे में रक्षा मंताला डिसीजन लेगा है ना आपका पत्तर न्यास है बंदर का कह सकते हैं आप चलो अब यह दो को बच्चो 74 कब लागो हुआ था 74 चोहत्तर वा सम्वेधान संशोधन की अगर हम बात करें यह प्रभावी एक जून 1993 से हुआ था 24 अप्रेल को पहले पंचायत जो है वो प्रभावी हो चुका है ना एक जून 1993 से 1993 से 74 वा सम्वेधान संशोधन जो है वह पारित हुआ ठीके और इसमें भाग नौका को जोड़ा गया पढ़ चुके ना हम पहले भाग नौक इसको एड़ किया अनुसूची बारा या ग्यारा बारवी अनुसूची कितने विश है अठारा या उन्तीस अठारा विश है अठारा जो विश है इसको जोड़ा गया और यहां पर भागनों में जानते हो क्या लिख दिया था नगर पाली कि यह मैंने पहले बता दिया कि यहां पर सॉरी नगर निगम नगर निगम पाली करने नगर निगम लिखा हुआ ठीके अठारा विश है इनको दिये गए अब सुर्णा इसकी किया है संदचना में सीधे वही है कि इसकी जो संदचना है वहाँ पर डारेक्ट कुछ अन्य बातों की चर्चा मिहां पर कर ले कि बच्चो जो यह नगर पाली करें इनकी संदचना में हम देखेंगे कि जो सदस्य होंगे न वह प्रतिक्ष तरीके से चुने जाएंगे शेरों को वार्ज में डिवाइड किया जाएगा वार्ज में बाटा जाता है ठीक वैसे ही जैसे भारत में अगर लोकसभा की चुना के वुद्धिश इसे पद़ो कार अक्षन यहां पर भी किया गया है कारेकाल की बात करेंगे तो यहां का 5 वर्ष है कैसा है कि इसतानिय निकाईओं का कारेकाल पांच वर्ष विकटन हो जाए तो आपको विदिन सिक्सस मन्त चुनाफ कराना होगा इसके अलावा कुछ difficult 24 के अंतर का शैरी निकायों के लिए भी करेगा तो यह आपर बचों यह नगर निगम की बात हो गई समझ गए आप सब्सक्राइए अच्छा इसके दो और लिख लो पॉइंट्स एक तो सात्वा है जिसको का जाता है टाउंशिप ठीक है और आत्वा है विशेश उद्देश क गठित एजनसी विशेश उद्देश्यों होए तो गठित एजनसी देखो एक करेक्शन और कर देते हूं कि नगर पाली का परिशत ना लिखे हम पहला जो पॉइंट अवे नगर निगम लिख लेते हैं हैं आपके पास सुविधा नहीं होगी आप इसको कट करके साइट में लिख लेना इन दोरों में एक अंदर समझ दो देखो नगर निगम जो है बच्चों यह तो लात्मक रूप से बड़े शहरों के लिए होगा नगर पाली का तो लात्मक रूप से छोटे शहरों के लिए होगा ठिक है अगर कोई चेत्र ऐसा है जिसको एक तरीके से नोटीफाइए एरिया जो है वैश डिकलेर कर दिया गया तब इस तरीके के लिए अलग से इस तरह की समीतिया होगी ठीक है यादटना शाबनी वोट की हमने बात की थी कि अगर इस तरीके से कोई सेनेक छाबनी या फिर इस तरह का कोई टाउंशिप बगएरा प्लाद किया गया तो उन सब के लिए अलग अलग ववस्ताएं होंगी अब देखो अब मेन हमें क्या याद करना है इसके आर्टिकल्स कौन से और कौन-कौन से विशय दिये गए ठीक है पहले इसमें एक प्रावधान और आर्टिकल्स के पहले किसकी मुख्य विशिष्टा है उसमें अनिवार और स्वक्षिक कौन-कौनसी है कौन सी विशिश्टा ठीक वही जो 73 में day थ है वही 74 में भी है कुछ बाते हम देखेंगे कि अनिवार के लिए सेम होंगी है ना कुछ बाते स्ष्खशिक के लिए सेम होंगी अनिवार में वो विशखत शामिल होंगे जो की आपको करना ही कर रहा है यह सांस के लीए आप जो होंगि यहांपर जो छोटे शहर थे की गाउन नहीं है वहांपर नगर पन्चायत है, फिर नगर निगम बिल जाएंगे आपको ठीक है, जो बड़े शहर है, वहांपर नगर निगम और यह जो गठन है वो आनिवारे रूप से हैं ऐसी स्थी की बात करेंगे तो शेहरी स्थाने निकायों में सीटों का आरक्षन मोटे तोर पर आबादी के अकॉडिंग लिकिया जाएगा सेम वही प्रावदाने जो पहले था एक त्याई सीटे माहिलाओं के लिए आरक्षती वही प्रावदाने जो आम पहले पढ़ चुके पंचायती राज निकायों में चुनाव कराने के लिए राज निर्वाचन आई होगे ठीक है और वित्तिय मामलों से निपटने के लिए वित्ताई होगे शहरी स्थानिये स्वासाशी निकायों का कारेकाल पांच वर्ष का होगा और विगिटन इन निकायों में संक और राज विधान मंडल के सदस्यों को वही मद्दान वाली बात हो गई पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षन देना और महिलाओ के लिए आरक्षन देना अनिवार है लेकिन जब हम OBC की बात करेंगे तो यह यहां पर मेंडिटरी नहीं है OBC माली देक्लरेशन नहीं है कोई अधिसूचना ऐसी नहीं आई तब आप कैसे करोगे तो राज अगर चाहे तो OBC के लिए चीजों को स्वेक्षिक रूप से आरक्षन दे और ना दे तोल शुलक की बात हो गई स्वायत स्वायतता की बात हो गई ठीक है तो यह सारी बात है तो यह की पंचायतों के लिए बड़ी बारत में आठ प्रकार किया चलो यह तो हो गया छोड़ दो 1992 में शहरी स्थानी सरकार से संबंदि 74 अमेंडमेंट नरसिम्मा राफ सरकार एक जो 1993 से प्रभावी हुआ ठीक है आमने देख लिया भाग नौ ए जोड़ा अनुच्छे 243 पीसे जोड़ा गया ठीक है और यहां पर बार्वी अनुच्छी चोड़ी गई और नगर पाली कांसे संबंदित 18 विशय है ठीक है 18 जो विशय है वह इसमें जोड़े गए चली आईए अब हम देखते हैं आर्टिकल्स आर्टिकल्स देख लें फिर हम अनुच्छी देख लेंगे ठीक है कौन-कौन से विशय है 243 P से लेके ZZ क्या कहता है अब सबसे पहले 243 ता या फिर P में परभाशा है सबसे पहले परभाशा जो 243 में परभाशा पहले थी 243 P में परभाशा थी A से आपकी क्राम सभाई शुरू हो गई थी A से लेकर हमने देखा ठीक है A से लेकर O त गठन क्यों में का गया यह दोनों से में चले इसको काड़ देते हो ठीक है तो यहाँ पर नगर पालिकाओं के गठन की बात क्यों में की गई आर में नगर पालिकाओं की संद्चना है S में वाड समीतियों का गठन है 243 T में स्थानों का आरक्षन है U में नगर पालिकाओं की अब्धी है V में सदस्यों के लिए योगिता की बात की गई 243 W में नगर पालिका की शक्तिया प्राधिकार उत्तरदाईत आप देखो इसमें 243 जो यह बा है यह जबलू है इसमें नगर पालिकाओं को शक्ति प्राधिकार कौन देगा राजविध हनमेंडल है ना 243 X में कहा गया है कि कर और वित की बात Y में वितायों की बात लेखाओं की बात Z में की गई है कुछ कुछ आपको समझ में आ रहा कि ठीक क्रम वही है बस चीज़े बदल गई है जो हमने पंचायतों में टेक्स की बात की उसके बाद चुनाव की बात कि उसके बाद वही वही कुछ क्रम इसमें विवन रहा है तो आप ठीक वैसे ही याद करो इस उसमें बताया संग की राजशेत्रों में कैसे लाग होगा Z B में कहा गया Z C में कहा गया देखो अब इसके बात जब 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 हो गया तो फिर से ABC ना करके Z Z लिखा हुआ है Z के आगे ABCD कर दिया तो Z A में नगरपाली काओं का निरवाचन Z B में संग शेत्रों की बात Z C में इस भाग का कुछ शेत्रों में लागू ना होना है ना और फिर Z D में कहा गया जिला योजना के लिए समीती अब देखो हमने क्या देखा था UPSC ने क्या क्योंशन पूचा क 一 सेवंटी फ्री जोँडा जिला योजना समीति के नहीं कि गई क्योंकि ग्यूंक्ते गई 243 फें ज में गई ज जोड़ा गया था उसमें जिला योजना के लिए अंग। की बात की की तो 73 का option नहीं है 74 का option है समझें लिख दूँ यहाप इस्टार बना दू देखो तो डारेक्ट आपसे आर्टिकल नहीं पूछा आपसे इंडारेक्ट आर्टिकल पूछ लिया ना है ना बस यह नहीं लिखा हुआ था बाकी पर लिखा था ZE में महानगर के लिए समीती की बात की गई ZF में विदमान विदियों पर पालिकाओं का बना रहना और लास्ट जो है निर्वाचन के मामलों में नियालकास तक्षिप का वर्णा तो O में भी यहीं बात की गई थी और ZZ में भी यहीं बात की गई एक और तरीका हो सकता है जै पांचायते हो या नगरपाली काई उसमें न्याका अस्तक्षिप नहीं होगा बस उमेग्राम बंचायटों के का लिका घया जिमें इस तरीके से याद कर लो कि से जरूरत नहीं है कि सी ट्रिक के जरूरत नहीं सब्सक्राइब और पर लो इनफ है चलो कि योजना की बात की गई भूमीयों पयों की वीनमन भवनों का निर्मान आर्थिक सामाजिक विकास युजना सड़क फुल बनाना इंभाही सारे प्रावधान जोंकि पंचायतों करें कुछ चीदस जोगी जुगी बस्ती सुधार की बात के गई नगरी नर्धंता उन्मूलन की बात के गई नगरी सुक्स विधाओं की जैसे की पार्क है खेल के मैदान है पार्क की बात ग्राम बंचायतों में नहीं की शहरों में की गई है ना क्योंकि शहर होने का एक परामीटर है कि भी शहर आप पार्क भी आता है सांस्कृतिक सेक्षिक आयामों की व्रद्धी कब्रिस्तान है इन सबी चीजों की व्रद्धी मतलब इनकी में वस्ताइए करना है कांजी हाउस है जन्म और मत्यू का पंजी करन इसमें आएगा सार्वन एक सुक्सु विदाया आएगी बस्ट्रॉप है या फिर वैद शाला आया फिर चर्म शोदन जो शालाय है अब एक आता है यूप्यसी का मेंस का कुश्चिन जो कि 2020 में पूछा गया था आपका 73-74 कंप्लीट हो चुका है ठीक तरीके से इसको एक बार एक बार पढ़िएगा बच्चो यूप्यसी का मेंस 2022-2020 में जो वा तो उस निधियों के प्रारंभिक चरण से थोड़ा से इंग्लिश का हिंदी में ट्रांसलेशन है ना यूपसी यही तो करता है तभी तो हम समझ नहीं पाते कभी-कभी थोड़ा से इंग्लिश देख लिया करो देट्स वाइम आप से इंग्लिश पढ़ा करो बच्चों बच्च न करयात्मक से के समका जलिशन संस्थाओं कि कारिशमता के संदर में उनके सामने चैक्स को लगाने की शक्ति बह渗ी है तो भागी-दरी तो आज की क्लास हमारी यहीं खतम होती है तो यहां पर मैंने आपको गादी जी के जो कथा नहीं बीच में दो तीन बताई हुए है आपको जब कभी लिखना हो आप इनको जरूर यूज करें गादी जी ने कहा था कि भी लोकतां तो जो है केंड्र में बैट कर नहीं होगा लो क्या है यह भी हमने देख लिया ठीकर 17 में कुश्चन पूछा गया था जो हमने पड़ा है जिस्ट अधियां विकास में आमने देखा कौन कौन सी समीथी ने कौनसी सिफारिश की important सारे provisions देखे इसके अलावा हमने वल्वंत राय महता समीती की बात की प्रस्ट भो में देखी महत और विशिष्टाओं में हमने जाना कि किस तरी किसे ग्राम सभात की इस तरी है सीटो कारक्ष और अध्यक्ष राज जर्वा चनायोग संग्य शेत्रिय सारी बाते की गई पेस आसी ही विशिष्टा है हमने 74 अमेंड्मेंट में भी देखी तो 73 में बहुत कुछ ऐसा पढ़ लिए जो कि साथ हम कनेक्ट करते गए चीजों को तो आपको यह जो पीडिएफ जब एवलेबल हो जाएगी तब पढ़ लेना है पीडिएफ पीडिएफ और कॉमेंट में मत किया कर और मालों कोई बास समझ में नहीं आई या कुछ ऐसा था मालों किसी टीचर में पढ़ाने से छोड़ आप लिग दो उसमें कि यह वाला जो पॉइंट है चूड़ गया था यह लोग तो यह कुछ ऐसी बाते हो सकते हैं बच्चों कि कॉमेंट के वल कॉमेंट करने के लिए नाइस क्लास इस तरीके का कॉमेंट से किसी का भला नहीं हो रहा ठीक है अगर आपको समझ में आया नह ही आ रही है आपने अपने से क्या सुचा वीडियो देख कि हमें नहीं पता तो इसके लिए थोड़ा जरूरी हो जाता है कि अगर आपको कोई पॉइंट समझ में नहीं आया तो आप उसको लिख दें कि मैं यह नहीं समझ में आया तो नेक्स जब भी क्लास होगी आप अगर क्लास को कॉंटिनुटी के साथ देखेंगे कहीं न कहीं मैंने उस फ्रक्ट को जरूर कवर किया होता है ठीक है चीज बुनियाद बेच के अंदर भी की थी अचा बुनियाद बेच भी आपको वन शॉट में मिल रहे है वो सारी चीज़े भी आपके लिए इंपॉर्टेंट ह है आप बार-बार उसका रिवीजन करो कुई बहुत सारे कुशिंस वहां से आते हैं बचो ठीक है तो वन शॉट में जो आ रहा है एंसी आते उन सबको पढ़ लो शैरी स्थानी निकाय क्या है 74 की कुछ विशेशता है हमने देख ली इसके अलाव हमने आर्टिकल 243 पी से ज सब्सक्राइब कर दो चीजों को याद कर लो एक अपना साथाट पेशका दस पेशका जो भी आपका मैटर बन रहा है उसको एक बार बना लो करेंट फेर की कुछ चीजे बेसिकली आड होगी नहीं स्टाटिक तो वही रहेगा ना कहा आर्टिकल चेंज होए जा रहे हैं आर बता है कि एक बर आपने पड़ा आज आपने पंचाहिती राज पड़ा आपको दो घंटा लग गया वह भी तक जब खुद से नहीं पड़ा है ना कोई टीचर पहले सो शायद उस पर आट-10 घंटे की मैनत करके आया हुआ था उससे सारी चीज़ आपको दो घंटे में दे बट आपको चीज़ों को याद करना वह आपकी ड्यूटी आपकी रिस्पॉंसिबिटी है सो मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में बच्चों पढ़ते रही है है ना रिविजन करते रही है और जो सारी वीडियो से सभी आपके लिए इंपोर्टेंट से सारी वीडियो को द सारी समवेधानिक और गेर समवेधाने कॉस्टूशन और नॉन कॉस्टूशन बॉडिज ऐसी है जाज यूपे सी हर बार कुश्चिन पूछता है फॉर इग्जापल अगर हम बात करें निर्वाचन आयोग की ठीक है इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया की बात करें या फिर हम कोई संशोधन हुआ है तो वे संशोधन क्या है क्या न्यूकति कार इकाल किस चीज में आखिर वह परिवर्तन करता है कुछ पर ऐसे होगे जिनके न्यूकति राश्पति करेंगे बट हचाने का जो अधिकार है आप देखेगे कि अगर राजपाल भी नियूकति करता है तो रास्ष्पति कोई अधिकार होता है बहुत सारे से इसमें तो लगबग 20 ऐसे इंपोर्टेंट कॉंस्टूशनल और नॉन कॉंस्टूशनल बॉडी की बात आज हम इस वन शॉट वीडियो में करने वाले हैं तो चलिए हम शुरू करते हैं अच्छा शुरू करने के पहले मैं संस्थां का मतलब क्या है संवेधानिक और कॉंस्टूशनल इसका मतलब है जो समवेधान में लिखा हो फॉर एक्जामपल आपका वित्तायोग और इक्जामपल आपका जो finance commission है तो वित्तायोग की बात बच्चों कहां पर की गई है आप का article 280 और अर्टीकल 280 क्या कहता है कि रास्पति जब चाहे या फिर पाच वर्ष की अब्धी को पाच वर्ष की अब्धी पर एक वित आयूप अगठन करेगा जो केंद और राज्यों की बीच करका आबंटन और बाकी सारे राजस्वे इन सब के आबंटन की सिफारिश करेगा ठीक है तो यहाँ पर यह क्या हो गय सदही आपका शुष्यों बाट अब घंड है ना तो मटशं नहीं एक और आहाई करें हम नीती आयोग की बच्चों बात कर ले तो इसका जो वर्णन है वे समविधान में नहीं है योजना आयोग का भी नहीं था तो ये क्या हो गया जिसका वड़न सविधान में नहीं है आपका गेर सविधानिक हो गया इसके अलवा एक और शब्द आपको देखने को मिलेगा जिसे हम कहेंगे Statutory जिसे कि हम कहेंगे Statutory Bodies यानि वैधानिक संस्था हैं अब मालीजे हमने रेखा कि एने चारसी का जो गठन है ये एक अधीनियम लाकर किया गया है एक एक पारित किया गया उस एक्ट के अंतर गत ये जो बॉड़ी है वो अस्तित्व में आई तब हम इसको क्या कह देंगे कि ये वैधानिक संस्था है ठीके तो अब जब मैं कहूं समविधानिक गैर समविधानिक और वैधानिक आपको इन तीनों का जो अर्थ है वैं पता होना चाहिए ठीक है एक लियर चलिए सो शुरू करते हैं नेक्स्ट हम समविधानिक निकाय में हम बात करेंगे कंस्थुशनल बॉडी बे हम बात करेंगे निरवाचन आईयोग की संगलोक सेवा आयोग यूपी एससी राज लोक सेवा आयोग स्टेट जो पब्लिक सर्विस कमिश्यूनस है वित आयोग की बात करेंगे अनुसुच जातिओं के。 q आयोग है और अनुसुचे जन जाती हो के लिए ठीक है ये ऐस्टी ये ऐसी हो गया है ना अनुसुचे जाती के लिए और होगे शीडूल ट्राइब के लिए फिर रास्टी पिछना वरगायोग देखेंगे कि इन तीनों में कैसे एक एक अंतर आपका आर्टीकल का हो जाएगा सम्विधान अलग-अलग सम्विधान संशोधन होगे जिससे ये बॉडी अस्तित्व में आएगे तो ये सारे चीज़े किसी में ड्यूकती और हटाना इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि वहाँ पर उसमें कुछ ऐसे डिफरेंस होगा कि जहां पर स्टुडेंट गलती करते है ठीक है कही पर हम देखेंगे कि जाती जन जाती और रास्टी पिच्डवर गायोग इसमें सम्विधान संशोधनों के द्वारा तो यहां पर सम्विधान संशोधन इंपॉटेंट हो गए मतलब आप देखेंगे कि जरूरत जरूरी बिलकुल भी नहीं है कि हर एक आपका जो इसमें किवल न्यूकती ही पूछे जाएगी किसी के कार किसी को उद्धिश सबका सब पूछा जा सकता है ठीक है लेकिन हम देखेंगे इंपोर्टेंस कभी-कभी जादा और कम हो जाती है तो चुकि यह वीडियो बच्चों आपको मिल रहे हैं UPSC का PT जो 28 माई को आप देन करेंगे टापिक फिनिश होने के बाद UPSC नोस पर कैसे कुछन पूछा है हम उसको सॉल्व करेंगे पीटी का जो कुछन उससे जोड़ लेंगे हम मेंस के कुछन यार डिसकस नहीं करूंगे वरना वीडियो फाइवार्स का बनेगा तो लगबग देर धोगंटी में हम अप की बात करेंगे कंट्रोलर अडिटर जनरल ऑफ इंडिया के की बात करेंगे नियंत्रक और महालेखा परिक्षक क्या होता है बहा न्यायवादी और महाधी वक्ता ठीक है तो यह इंपोर्टेंट बोडी आपके ये सारे समविधानिक निकाह है याद रखना इसने मैंने इसम जो वर्डन है वह किया गया है ठीक है तो चलो देखो हम सभी को विस्तार से शुरू करें उसके पहले क्या किया है मैंने कि एक हम टेबल फॉर्म में समझ देते हैं जहां से कुश्यन आया है आ सकता है या फिर पूछा गया है और एक्जामपल कि जैसे भार्तिय दिरवाचन निरौटन आयोग संस्था बहुत इंपौर्टेट है अब यहाँ पर देखो सदस्यों कि निखती और ऊंको हटाना कौन करता है यह काम न्यूपति कौन करेगा हटाएगा कौन ठीक ही और इसके अलावा कारेकाल क्या है जिसमें कारेकाल हुस्त होगा गारेकाल वोत्रस को अवेर करने के लिए हम मद्दात्य दिवस मनाते हैं तुम मनाते हैं कियों निर्भाचन Geo verrph Esse यह 25 जनवरी को होती है कि संबे हुई थी वो आगे हम बात करेंगे यहाँ पर मैं आपको नियुक्ती की बता बात बता देती हूँ तो देखो राश्च्पती के द्वारा रास्टपती के द्वारा नियुक्त किया जाएगा ठीक है रास्टपती के द्वारा जो भारतिय निर्वाचन आयोक के सदस्य है जो अध्यक्ष है इनको नियुक्त किया जाएगा और आपको एक और important बात याद रखनी है बच्छों कि अगर हम इनके हटाने की प्रक्रिया की बात करें तो हटाने की प्रक्रिया कैसे होगी that is important UPSC की प्रसाद परियंत मतलब जब तक राश्पती चाहे तब तक कौनसा ऐसा पद है जो की उनके प्रसाद परियंत ये उनकी एक्षा पर निर्भर होता है तो क्या भारत दिर्वाचन आई होगे क्या उपिस का चेया परसन है तो यहां पर हटाने की प्रक्रिया हम देखेंग में एक प्रस्ताव लाया जाएगा जो की विशेश बहुमत से पारित होगा दोनों सद्नों में एक प्रस्ताव लाया जाएगा विशेश बहुमत मतलब दो तेहाई बहुमत है ना तो यह विशेश बहुमत के द्वारा यह जो प्रस्ताव है यह विशेष बहुमत से पारित होना अविशक है ऐसा इसलिए किया गया है ताकि हमारे जो important विशेष बहुमत द्वारा पारित भी हटा सकते हैं रास्टपती जब यह पारित हो जाए इस तरह की कठिन प्रोसीजर इसलिए किया गया है कि जो हमारे सववेधान एक पद है, वो कहीं मजाक ना बन जाए ना, कहीं हमारे ऐसा ना हो कि किसी गलती है, फिर किसी ऐसे चीज़ के चलते बता-चला कि सरकार बदली है, फिर कुछ भी एक तरीका हो सकता है, कि इनको बदल दिया गया तो ऐसे भी तो देश में चुनाओ की ववस्ता और सारे चीजों में आस्थिता हो जाएगी तो कुछ पदों को सुरक्षित किया गया है और सुरक्षित करने का एक तरीका यही है कि अगर हमने तफ प्रॉसीजर कर दियो उनको हटाये जाने का तब ड कावा देखो सेम यही कारेकाल UPSC के सदस्यों का होगा 6 वर्ष या 65 वर्ष यह 65 वर्ष का मतलग क्या है या तो 65 वर्ष की आयू हो या आपने टोटल जो काम किया हो वो आपका कारेकाल 6 वर्ष का हो गया हो एक किस से माली जे कोई पॉइंट हुआ और वह 26 तक काम किया पच पहले हो जाए यह कंडिशन सभी के लिए ठीक है तो देखो क्या होता है बच्चों जब हम चीजों को एकदम जैसे हमें पता है हमने टेबल फॉर्म में चीजों को याद कर लिया सारी जब हमने इंफॉर्मीशन पैरेग्राफ में पढ़ी तब हम याद ने हुई लेकिन हमन अलग से एक टेबल फॉर्म में चीजों को याद कर लिए जैसे की कुश्यन पूछा जाता है तब ऐसे में आपको चीजें जादा आसान होगा याद रखना अब आपने हापे ही कंपेरेजन के लिए चाहे निर्वाचन आयोगो और चाहे यूपेस्ट को दोनों के ही जो ताकि आपको याद रहें लिख लो जल्दी से से जो भी पहले हो हम इन सभी को विस्तार से पढ़ेंगे लेकिन इंपोर्टेंट पॉइट्स में पहले बता दूँ कुछ बच्चे ऐसे होते ना कि शुरवात में किवल चेक करने आते हैं देखिए क्या पढ़ाया जा रहा है तो कम से कम शुरवात के अगर 10 मिर्ट देख लोगे तो सारे कंप्लीट हो जाएंगे चलिए तो यह हो गया आपका UPSC का एड़ आपका भारते निर्वाचन आयोग का ठीक है चलो पहले UPSC का बता देती हूँ अब देखो बच्चो UPSC के अगर हम बात करें तो यहाँ पर इसके सदसे कितने होंगे सदसे कितने होंगे और इसकी संडचना क्या होगी है ना UPSC में संडचना क्या होगी इस बात का जो निर्धारण है यह रास्टपती के द्वारा किया जाएगा ठीक है रास्टपती के द्वारा जो निर्धारण है वै किया जाएगा सम्टाइम्स ह सुधा क्या है कि बहुत सारे ऐसे पध हैं जिनका वरणन spoken सम्विधार में इस्पस्ट रूप से नहीं किया गया तो वह पावर या तो संस्जट पास है या तो रास्टपति के पास है और ज्यादा तर मामलें अम देखेगे कि राष्टपती के पास ही है अब याद रखना कि इनको हटाने का जो पावर है यूपीसी रेकुशन पूछा कि यूपीसी के जो सदस से हटाए जाते हैं वो राष्टपती की या फिर किसी और आधार से कि सम्विधान में उसका वर्णन है या नहीं याद रखना क कि अगर ये सम्विधानिक निकाय है जरूरी नहीं कि सभी के हटाने का आधार हो बट यहाँ पर सदस्यों को हटाने का आधार सम्विधान में है सदस्यों को किस आधार पर हटाया जाएगा ऐसा सम्विधान में लिखा हुआ है कि कदाचारा समर्थता जो भी हो पागल वालिया ठीक है इन आधारों पर इनको हटाया जा सकता है अब हम आते राजलोक सेवायोग जो यूप्यसी करेगा केंद्र के स्तर पर वही स्टेट पीसियस करेंगे ठीक है तो यहां पर हम देखेंगे कि जो प्रमुख भरतियां है सिवे सवसिस की और उनकी प्रिपरेशन जि जो निखती है वह राजशुपाल करेंगे अब आप सुचेंगे कि इनको हटाएगा भी राजपाल तो मैं आपको बता दूं कि इनको हटाने का जो अधिकार है वो केवल UPSC के सदस्यों के लिए था अब यहाँ पर 6 वर्ष तो जो है वह समान है लेकिन यहाँ पर 65 नहीं बलकि 62 वर्ष की आयू है 62 वर्ष की या तो आयू पूरी कर ली हो या तो 6 वर्ष का कारेकाल पूरा कर लिया हो ठीके अब हम बात करेंगे वित्तायोग की अब हम बात करेंगे बच्चों वित्तायोग की ठीके आगे इन सभी की बारे में विस्तार से चर्चा है घबरानी के जरूरत नहीं है यह इंपॉर्टेंट था तो मैं आपको बता देती हूँ देखो वित्तायोग हर पाचवे वर्ष या पिर जब रास्टपती आविशक समझे तब उसका गठन कौन करता है रास्टपती करेंगे ठीके इसके अलावा देखो हम देखते है आर्टिकल 280 में वित्तायोग का जो वर्णन है वै किया गया है और आर्टिकल 324 में आपका नि पर नहीं बता सकती तो इसको अभी रुख जाएंगे ठीके अब देखो इसमें एक और इंपोर्ट इंफोर्मिशन में बता देती हूं कि जो पंद्रवा वित्तायोग है है ना यहां से कुश्यन आ सकता है क्योंकि तेरवे वित्तायोग और चौदवे वित्तायोग की सिफा फिश.ठा लेलो चलो आगे चलते हैं और बात करते हैं बाकी कि छह संस्थाओं की तो यहां पर देखो बच्रों हम बात करें सबसे पहले कि रास्ट एक रोख। अनुसके जातियों के लिए ठीके फिर अनुसके जन जातियों के लिए और फिर जो पिछडा वर्ग हम जो Ace एक साथ बढ़ते हैं अब देखो सबसे पहले मैं आपको जो आबकल समस्राई कंच व मैं एक आब तो 338 5 अनुसுचे जातीयों के लिए 338 ए आर्टिकल किसके लिए होगा अनुस उचे जन जातीयों के लिए और 338 आर्टिकल भी किसकə लिए होगा अन्य पिछडावर्ग के लिए ठीक है अब देखो सम्भिधान संछोधन भी बता रही हैं उसको बिध्यान से सुनना पहले आपको पता है कि पहले अलग से कोई राष्ट्री आयोग नहीं था बलकि अधिकारी के न्यूक्ति का प्रावधान हमारे मूल सम्विधान में किया गया था जो हमारा ओरेशनल कॉस्ट्यूशन बना हुआ था बच्चों तो मूल प्रावधान किया था कि वहां पर एक अधिकारी के न्यूक्ति होगा जो इस वर्ग के जो लोग है उनके कल्यान के लिए उनकी यूजनाओं के लिए काम करेगा तो फिर अनुसुचित जातियों के लिए राष्ट्री आयोगा अस्तित्व में कब आया देखो आर्टिकल 338 में पहले अधिकार लेकिन अब देखो यहां पर मैं आपको कारिकाल ना बताकर इंपोर्टेंट जो संशोधन है वह बता रही हूं इन तीनों के संविधान संशोधन अलग-अलग है तो 1990 में होता है 1990 में हुआ आपका 65 संविधान संशोधन और इस पैसट में संविधान संशोधन के द्वारा जो एक अधिकारी पहले होता था उसको बदल दिया गया एक बहु सदस्य निकाय, बहु सदस्य मतलब एक से जादा जहां पर सदस्य थे, ठीक है, तो एक से जादा जो सदस्य थे, बहु सदस्य निकाय के रूप में ये आयोग जो है वह आ गया, ठीक है, नेक्स देखो, नेक्स हम बात करेंगे कि STS के लिए कब आया आयोग 338 A के अंतरगत तो यहाँ पर बच्चों हुआ था 89 89 89 89 89 सम्विधान संशोधन हुआ था ठीके और उससे अस्तित्व में आया अनुसुचित जर जातियों के लिए रास्ट्री आयोग और जब हम रास्ट्री पिछला करेंगे पहले यह वैधानिक था बाद में इसको सम्वैधानिक दर्जा मिला आपके 102 सम्विधान संशोधन के अंतरगत 102 सम्विधान संशोधन के अंतरगत जो पिछला वर्ग आयोग था इसको सम्वैधानिक जो दर्जा है वह दिया गया कि सम्वैधानिक दर्जा दिया गया ठीक है clear है ये तीनों का अलग-अलग हो गया ये important था बताना अब याद रखना कि इन तीनों के ही जो कारिकाल सेवा शर्ते सदस्यों की नियुक्ति है इन तीनों के ही और नजदीक से खीच देती हूं आपको याद रहेगा कारिकाल सदस्य सेवा शर्ते तीक है ये सारे जो काम है किसके द्वारा किये जाएंगे रास्ट पती के द्वारा रास्ट पती के द्वारा clear हुआ clear हुआ इसका चलिए अब आगे हम देखेंगे अब आपका बचा कैग बहान्याइवादी और महादी वक्ता ठीक है अब देखो जिसको आप कैग के नाम से जानते है न वह एक Comptroller Editor Journal of India है भारत का नियंत्रक और महालिका परिक्षक इसको हम कैग कहते है ठीक है कैग या तो C.A.G. लिख लो या हिंदी में कैग लिख लो अब देखो कि यहाँ पर बच्चों जब हम नियुक्ती की बात करेंगे तो नियुक्ती तो की जाएगी रास्पती के द्वारा जादतर मामलों में आप देखेंगे कि नियुक्ती रास्पती ही कर रहे है ना रास्टपती ही कर रहे है फिर आभी बाद में हम और थोड़ा सम प्रस्यों को हटाया जाता है कि दोनों सदनों में बहुमत से इवन विशेश बहुमत से दोनों सदनों में विशेश बहुमत से पारित प्रस्ताव के द्वारा विशेश बहुमत से पारित प्रस्ताव के द्वारा ही इनको हटाया जा सकता है ठीक है यादटना और इसके च्छे वर्ष या 65 वर्ष या च्छे वर्ष का कारेकाल या फिर 65 वर्ष की आयू दोनों में से जो भी पहले हो अब एक और important point में आपको बता दो कि मालो कोई व्यक्ति कैग था ठीक है जैसे जैसे मैं आपको यह सारी चीज़े बता रहे हूं आपका एक काम होगा कि आप तुरंत जाकर करन्ट अफयर पर से अपडेट हो जाओ कि आखिर वर्ष बारमान में इसके कुछ ना सकता है वर्ष मैं अधिक्ष कौन है ना एक सेंटेंस में आपको मिल सकता है तो यहां प पद के छोड़ने के वाद बह किसी अन्य पद को ग्रहन नहीं कर सकता ठीक है कई जगा पर इस तरह की बाद है यह जैसे कि हम यूप्यस्टी के चिया परसन की बात करें है ना वो उनके साथ भी यह है प्रॉब्लम नहीं मतलब यह प्रापधान है अब आगे हम देखेंगे भा यहां पर देखो यूपेसी के द्वारा कुशियन पूचा गया था कि राष्टपती की प्रसाथ परियंत कैग होगा राष्टी पिछड़ा वर्ग आयोग का सदस्य होगा ठीक है कैग होगा निर्वाचन आयोग का अध्यक्ष होगा या फिर महानियाइवादी होगा यहां देखना बच्चों की जो भारत का महानियाइवादी होगा यह आपको या दखना है कि ये इनकी जो न्योक्ती है रास्टपती करेंगे और चुकि सम्विधान में द्योक्ती रास्टपती करेंगे सम्विधान में हटाने का आधार नहीं है तो ये पावर भी रास्टपती के पास है कि इनको हटाया कैसे जाएगा तो रास्टपती के एक्षा पर निर्भर है जिसे की कहा जाता है रास्टपती के प्रसाद परियंत राश्च पती के प्रसाद परियंत रहेंगे भारत के महानियावादी और इसके अब अलावा देखो कि जो इस्तिति महानियावादी की होगी केंडर में वही इस्तिति राज के महाधिवक्ता की होगी राज में तो यहां पर न्यूक्ति याद रखना कि न्यूक्ति जो है राजपाल ध्यान रखना न्यूक्ति जो है ये राजपाल कर रहे हैं और हटाएंगे भी कैसे कि ये राजपाल के ही प्रसाथ परियंत है प्रसाथ परियंत इनकी इक्षा पर ही निर्भर है समझ में आया तो इसलिए इनका जो कारेकाल है वो मैं ब्लैंक छोड़ देती हूँ कारेकाल हमने इनका नहीं किया क्यों क्योंकि कारेकाल इनका निश्चित नहीं है आप आर्टीकल और देख लेते हैं आर्टीकल देखो 148 में कैग का प्राभधान किया गया है कम्ट्रोल और लॉफ इंडिया का आर्टिकल 148 में बहा नियावादी की बात करेंगे तो आर्टिकल 76 और महाधी वक्ता की बात करेंगे तो आर्टिकल 165 है यह थी आपकी सारी लगभग 15 मिनिट में हमने इसको कवर कर लिया अब हम चलते हैं विस्तार से सब को थोड़ा थोड़ा सा देख लेते हैं है ना आप सभी को लगे कि मैंने बहुत ही ज्यादा शौट करा दिया चलिए तो यहाँ पर हमने निर्वाचन आयो की बात कर ली कहाँ पर कौन हटा सकता है कौन नहीं हटा सकता है जहाँ पर अंतर जादा हो कि न्युक्ति कोई और कर रहा है हटाने का जो पावर है किसी और को है ठीक है तो देखो एक कंडिशन ऐसी हो सकती कि रास्पती ने न्युक्त किया रास्ट पती के पास पावर है दूसरी एगधी ती पहली कंडीशन मेरास पती के परियानता था एक्जापल महान्याइवादी दूसरी कंडिशन ऐसी थी कि न्यूप्ती राजपती के द्वारा की गई लेकिन हटाया जब गया तो संसत का विशीश बहुमत उसमें लगा फॉर इग्जापल निर्वाचन आयो और UPSC के चेयर में ठीक है और कैक का भी सेम और तीसर कंडिशन यह था कि राजपाल ने नियुक्त किया लेकिन हटाने का जो प्रोविज बॉड़ी है जो कि निर्वाचन आयोग है जिसे कि चुनाव आयोग के नाम से भी जाना जाता है अच्छा देखो बच्चों कुछ चीजों को ना बहुत ही बारीकी से पढ़ा करो क्योंकि यूप से उसी इन्फोर्मिशन से पूछे जो आप देख रहे हैं पर आपने उसको ठीक तरीकी से उसको वर्गी करण नहीं किया आपने याद नहीं किया चीज़े आप स्किप कर जाते हूँ अच्छा चलो मैं यहाँ पर लिखती हूँ रास्पती यह वतलब राज निर्वाचन आयोग जो है वैं मुख रूप से चार चुनाव करवाता है ठीक है एक तो राज्य की विधाई काओं का भी कराएगा ठीक है तो मैं आप राज्य विधान सभा लिख देते हैं और इसके अलावा बच्चों रास्ट्पती और उप्रास्ट्पती अब देखो यह स्पेशली मैंने क्यों बताई आपको information क्योंकि UPSC ने यहाँ से question पूचा कि यह जो है निर्वाचन आयूग वह किस किस के चुनाव कराएगा इसमें कौन शामिल है कौन नहीं है तो रास्पती उप्रास्पती है संसद है मतलब लोगसभा राज्य सभा राज्यों की विधान सभा इन चारों के जो चुनाव है वह निर्वाचन आयूग के द्वारा कराया कि इस विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र में निस्पक्ष और स्वतंत्र रूप से जो चुनाव है वह कराए जाए ठीक है यह में काम होगा तो यहाँ पर देखो बच्चो एक पॉइंट और मैं आपको बता दू यूपेसी ने क्विशन का कि पंचायतों के जो चुनाव हो होते हैं उससे कोई संबंद नहीं होता है सही बात है क्योंकि उसके लिए राज निरवाचन आयोग है राज विट आयोग का इसनी इसलिए ही तो उनका गठन और अस्तित्व में आय थे कि नगर पालीका और पंचायतों के जो विट और चुनाव की विवस्त है उसको समाले तो यहाँ पर पंचायतों के और नगर पालिकाओं के जो चुनाव है उससे किसी भी तरह का कोई जो संबंद है वे इस चुनाव आयोक का नहीं है अच्छा देखो बच्चो यहाँ पर हमने कारेकाल पहले ही मैंने आपको बता दिया लेकिन कुछ पॉइंट्स यहाँ पर भी स स्पेशली में लिक देती हूँ कि इनके सदस्यों का जो कारेकाल है वे कितना होगा जादतर कंडिशन्स में आपने देखा है कि 6 वर्ष या 65 वर्ष ही है 6 वर्ष या 65 वर्ष की आयो या 65 वर्ष की आयो जो भी पहले हो ठीक है नियुक्ति और हटाने का जो प्रावधान है हमने पहले भी देख लिए बट यहां फिर से बता देती हूँ कि नियुक्ति और सेवा शर्तों की अगर हम बात करें तब यह कौन करेंगे रास्पती करेंगे नियुक्ति इसके अलावा सदस्यों की सेवा शर्ते क्या होंगी और बाकी सारे उनके भत्ते और सारी चीज है त कि दोनों सदनों में प्रस्ताव पारित होना चाहिए विशेश बहुमत के द्वारा इसको यहां नहीं लिख रही हूँ अब देखो हम अगर इसके पूरी क्लियर है इतना चलो बाकी चीज़े कुछ आगे बता देती हूँ अब देखो अब आपके लिए कुछ काम है आपको यह होमवक है एक तो करन्ट अफियर अपडेट करना आपका होमवर दूसरे इसका रट्टाफिकेशन करना आपका होमवक है एक दो बार सबचके पढ़ लेना पर काम सिर्फ पढ़ने से नहीं चलेगा आपको एक्जाम होल में चीज़े याद आजाए उसके लिए आपको रिविजन करना पड़ेगा याना याद करना पड़ेगा एकदम तो अब देखो हमने देखा कि यहाँ पर आर्टिकल जो आपका 324 से लेके 329 है इसमें वर्णन किया गया है ठीके 329 कहता है कि एक चुनाव आयोग होगा चुनाव का अधिक्षण करेगा निर्देशन करेगा नियंतन करेगा 325 कहता है कि धर्म जाती लिंग के आधार पर किसी भी व्यक्ति विशेश को मतदाता सूची में शामिल ना करने और इसके आधार पर मतदान के लिए उसको आयोग नहीं ठहराया जाएगा अधार इसमें तीन आधार है बचो धर्म जाती एडलिंग ठीके जन्मिस्थान और वंच को इसमें छोड़ दिया गया जो कि आर्टीकल 15 में शामिल है तो आर्टीकल 325 क्या कह रहा है कि इन तीनों आधार पर किसी भी व्यक्ति कोई व्यक्ति वोटर नहीं है मद्दा तो जो वोटिंग का राइट है योपेसी ने कुछण पूछा कि आपका जो वोटिंग राइट है ये कौन सा राइट है क्या ये आपका फंडामेंटल राइट है क्या ये आपका कॉंसा राइट है क्या ये आपका लीगल राइट है कौन सा राइट है आपका ठीक है तो यहाँ पर UPSC ने भी हाला कि आप देखें कि 16 ने 17 क्या पूछा गया था और उसमें UPSC ने भी question के answer जो final answer sheet दी थी answer की दी तो उसमें यहीं माना था कि जो voter है जो आपका मदाता मदान करने का जो आपका अधिकार है वो आपका constitution light ऐसा UPSC ने answer दिया था ठीक है लेकिर याद रखना कि लोगसभा 326 क्या कहता है कि लोगसभा और राज्यों की विधान सभाओ के जो चुनाव है वे वेस्क मताधिकार के आधार पर होंगे वेस्क मताधिकार में दो बात हैं नहीं थे वह बेसिक में हम पढ़ते हैं यहां छोड़ देते हैं 327 क्या कहता है कि विधान सभाओ के चुनाव के संबद में प्राभधान करने की संसत की शक्ति होगी संसत की शक्ति क्या होगी 327 से 328 में राजिकी क्या शक्ति होगी 329 कहता है कि चुनावी मामलों में आदालतों का जो हस्तक्षे पर उसको रोका जाई यह आर्टिकल 329 है ठीक है तो यह आपका हो गया 324 से लेके 329 निर्वाचन आयों complete अब देखो UPSC ने पीटी में कुष्ण पूछा वो मैं आपको बता देती हूं 17 में बच्चों कुष्ण पूछा गया था 2017 में जो कुष्ण ने में पूछा गया था ठीक है अब देखो हम देखते हैं कि क्या हमने जो पढ़ा उससे यह आ समाधान करेगा अगर राजनतिक दलों को मानता देने का काम राजनतिक दलों को जो उनके चुनाफचिंध है वह देने का काम है यह सारे चीज़े डेफिनेटली करेगा है ना इस कांसर ऑप्शन नमबर डी पहला भी रॉंग है ठीक है फास्ट जो है वह रॉंग है उसके पीछे कारण है और यह जो कारण है कि पांच नहीं बलकि यह तीन सदस्य है हम देखेंगे कि शुरवात में आपको पता है बच्चो किवल यह की चुनाव आयुक्त होता था ठीक है लेकिन हम देखेंगे कि इसे 1989 के बाद इससे बहुत सदस्य बनाया और यह मल्टी मेंबर बोडी कब बनाए यह यह यूपेसी ने भी कुशन पूछा 89 में बंत हो गया था है लेकिन थोड़ा सा समय लग गया इसको बहुत सद करें कि यह सब आपके काम है ध्यान रखना आपको देखना है मुख चुनाव आयुक्त राजीव कुमार तियर चलिए कारिकाल हम देखी चुके है इस तरह से हमारे एक टॉपिक कम्प्रीट हुआ अब हम चलते यूपेसी के तरफ ठीक है अब देखो बच्चो यूपेसी के जब हम बात करेंगे याद रखना कि सम्विधान के भाग 14 में सम्विधान के भाग 14 में और आर्टिकल हैस में 315 से लेके 315 से लेके 323 315 से लेके 323 तक प्रावधान है लेकिन 315 से 23 तक जो प्रावधान है केवल UPSC के लिए नहीं है वो राजलोग सेवा आयोग के लिए भी प्रावधान करता है ठीक है इसी में राजलोग सेवा आयोग के लिए भी है अध्यक्ष और अन्य सदस्यों की न्युक्ती की हमने बात कर ली कि न्युक्ती का जो मामला है वे रास्टपती देखेंगे और कारिकाल जो है इनके लिए 6 साल का या 65 वर्ष की आयू का होगा योगिता क्या होगी UPSC के सदस्यों की UPSC के जो सदस्य हैं इनकी योगिता की बात नहीं की गई है सम्विधान में ये सारी चीज़े रास्पती की ऊपर छोड़ दी गई है ना रास्पती भी हला कि सलाम अश्वाय और बाकी सारे चीज़े करके करते हैं इसके अलावा देखो हटाने का आधार, नयुक्ति की हमने बात कर लिए कि राजपती करेंगे और अगर हम हटाने की आधार की बात करेंगे तो उसके लिए प्रापर जो सम्विधार में ववस्टा रहें जो आधार हैं वह सारे दिये गए है कही कही हटाने की बात तो की गई लेकिन आधार नहीं दिये गए, लेकिन UPSC में सदस्यों को कैसे हटाया जाएगा, उसकी बात की गई है, ठीके, तो संगलोग सिवाय करता क्या है, भारत में केंद्री भरती एजिंसी है, केंद्री भरती अभिकरन है, जो की अखिल भारती सिवाय है, जिसकी IAS, IPS, IFS है न, और भी आप देखेंगे 28 तरह की जो और बाकी सिवाय है, ग्रूप A, B, N बाकी सारी, उनकी भरती करता है UPSC, तो यहाँ पर देखो, आर्टिकल 312 में आपको बता देती हूँ, आर्टिकल 312 यह कहता है बचो, कि यहाँ पर संग और राज के लिए, एक या एक से अधिक अधिक अखिल भारतिय सेवाय बनाने का अधिकार है, अच्छा यह बताओ, अखिल भारतिय सेवाय, नई अखिल भारतिय सेवाय के सजन का अधिकार किसे है, लोगसभा या राजसभा, डेफिनिटली राजसभा को है न, तो राजसभा के पास यह स्पेशल पावर है, ठीक वैसे ही जैसे कि लोग सभा के पास money bill के लिए special power है राजपाल लिख रही हूँ राजज सभा लिख दो ठीक है तो राजज सभा के पास यह special power है कि वह नई अखिल भारतिय सेवाओं का सरजन करें और इसका उप्योग भी किया राजज सभा ने जैसे कि नई अखिल भारतिय सेवाओं पर भी ऐसी बात चल रही थी कि एक medical के लिए भी जैसे कि I.S. होता इसे medical के लिए भी लाएं तो पहले केवल दो होते थे हैं ना Indian Administrative Service and Police Service बाद में हम देखेंगे कि जो आपका ये फॉरन नहीं है फॉरेस सर्वेस ये बन सेवाओं वाला है बन सेवाओं वाला है ना 1966 के आसपास आइधिक देख लेना इसको प्लीज करेक्ट कर लेना I think 96 ही है 1966 के आसपास राज सभा ने अपनी शक्ति का प्रयोग किया और एक और अखिल भारती सेवा को उसमें जोड़ दिया तो आटिकल 312 हम देखते हैं तो यहां पर देखो कुछ समविधानिक प्राभधावन हम पढ़ लेते हैं जैसे कि आर्टिकल 315 क्या कहता है कि संग और भारत के राज्यों के लिए लोग से वायोग भी होगे संग के लिए आपन लोग से वायों की बात करेंगे तब भी यही सारी चीज़ें आपके लिए इंपोर्टन हैं दोनों की चीज़ें सेम ही है जो काम UPSC करेगा केंदर के लिए वही काम स्टेट जो PCS करेंगे राज्यों के लिए एक और इंपोर्टेंट बात सुनो बच्चों हम देखते हैं कि जो आपकी स्टेट PCS है जो स्टेट PCS है न जैसे कि हम MPPSC की बात कर लें UPSC UPPSC की बात कर लें BPSC की बात कर लें राजिस्थान की बात कर लें तो इन सब की अपनी लोग से वाय हैं तो यह जो संस्था है यह तो सम्वेधानिक है क्योंकि सम्वेधान में इसका वर्णन है अच्छे ये बताओ, कभी-कभी क्या होता है, एक संयुक्त परिक्षा भी हो जाती है, संयुक्त लोकसिव आयोग, माली जो दो स्टेट के लिए हो गया, MP के लिए हो गया, यूपी के लिए हो गया, तो जब राज दो या दो से जादा राज मिलकर इस तरह का अग्रह करते हैं तो यहाँ पर अगर संयुक्त परिक्षा कायोजन होता है न, तो यह संवैधानिक नहीं है, बलकि यह वैधानिक है, कुछ अदिनियमों के द्वारा इस तरह के जो संयुक्त कमीशन है, वे बनाके काम किया जाता है, 315 हो गया, आप देगो 316 क्या कहता है, 316 कहता है, कि UPSC क और कारेकाल की बात कर ली फिर उनके हटाने और निलंबन की बात कर ली, ठीक है, 318 कहता है कि आयोक के सदस्यों के द्वारा सदस्यों के द्वारा सदस्यों ना रहने पर पद धारन करने का प्रतिशेद है, अगर मालो यह आयोक की जो, UPSC and State PCS के जो members और जो अध्यक्ष है, क्या वह इस पद पर अगर ना रहे, तब वे कहा का कौन सा पद धारन कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, उस प्रतिशेद की बात की गई, ठीक है, 320 कहता है, लोकसेवा आयोक के कारे क्या होंगे, 321 कहता है, आप देखो इस्पेशली लोकसेवा की बात ह करें, तो जो प्रसाशनिक सेवाएक केंद्र के लिए UPSC का काम था, वही राज्यों के लिए प्रसाशनिक सेवाओं की भरती करना ये आपका राज्यों का काम हो गया, ठीक है, इसका लावा देखो, केंद्र के UPSC के समनांतर ही है राज्यों में, और यहां पर हम देखेंग कि 315 से 333 बही बात हो गई जो आठीकल समने देखे ठीके अध्यक्ष और सदस्यों इन सब की बात हो गई एक इंपोर्टेंट पॉइंट जो मैं आपको यहां बता देती हूं कि अगर मालों इनको पुनर नियुक्ति की अगर हम बात करें कि जो अध्यक्ष सदस्य था क्या उस सदस्य राजपाल को लिखित में स्तीफा देकर जो रिजाइन है वह कर सकता है और 6 साल या 62 वर्ष का कारेकाल है यह हम पहले पढ़ चुके 6 वर्ष या 62 वर्ष का कारेकाल होगा ठीक है अच्छा कुछ पॉइंट्स और मैं आपको बता देती हूं बच्चो जैसे कि हम UPSC क अध्यक्ष की बाप करें देखो जो UPSC के अध्यक्ष और सदस्य से इनकी वेतन दी जाती है केंद्र की संचित निदी से केंद्र की जो संचित निदी है और आपको पता होना चाहिए कि जो संचित निदी इस पर मतदान नहीं होता चीके और यहीं पर जब हम स्टेट PSC की बात करते हैं तो स्टेट PSC के जो सदस्व रध्यक्ष इनके वेतन भत्त्य और सारी जो चीज़े हैं वह राज की संचित निदी से दिये जाते हैं तो एक तरह से किसी भी तरह का आलाभकारी परिवर्तन जो है इनको कारेकाल में नियुक्त होने के बाद ना किया जाए उसके लिए इस तरह की सुरक्षाय जो है वैं प्रदान की गई या दखना बच्चों कि यह जो संचित निदी होती है इन पर वोटिंग नहीं होती अगर मालों वोटिंग होनी होती तब परिशानी होती इन पर वोटिंग नहीं होती ठीक है तो यहां पर यह एक इंपोर्टेंट पॉइंट हो गया इसके अलावा देखो कि माल लिजे कोई एक व्यक्ति जो यूपीसी का अध्यक्ष है तो यूपीसी क नहीं है, ठीक है, पुना नियुक्त नहीं हो सकता किसी अन नोक्री में, इसके अलावा देखो, अगर हम यह तो UPSC के अधिक्ष की बात हो गई, अब UPSC के जो सदस्य हैं, इसके लिए प्राभ्धान क्या कहते है, UPSC के जो सदस्य हैं, वो अध्यक्ष की पदपर आ सकते हैं, अध्यक्ष पद पर अध्यक्ष पद पर नियुक्त हो सकता है अध्यक्ष पद पर जो नियुक्ती है वैं की जा सकती है लेकिन किसी अन्य नौकरी की पात्रता नहीं है पर एक बार सदस्य से हट जाने पर किसी अन्य नौकरी में जाने की पात्रता नहीं है किसी अन्य नौकरी में जाने की पात्रता नहीं है तियर आप देखो एक और पॉइंट कि माली जे यूपीसी के कोई अधिकार बढ़ाने है या फिर कम करने तब ये काम कौन करेगा तो यहाँ पर देखो यूपीसी की शक्तिया अधिकार चाहे बढ़ाने हो या फिर कम करने हो ये दोनों ही काम किये जाते हैं पार्लियमेंट के द्वारा ये दोनों ही काम कौन करेगा संसत के द्वारा इनके जो शक्तियां है उसको बढ़ाने और घटाने का जो काम है वै किया जा सकता है ठीके क्लियर है चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट आयोग की तरफ जो की है वित आयोग फाइनेंस कमिशन वर्तमान में आप सभी को पता होगा कि वर्तमान में जो पंद्रवा वित आयोग है पंद्रवा वित आयोग ठीक है जिसका की गठन नवंबर 2017 में किया गया था जिसके की अध्यक्ष है एनके सिंग और इनकी जो सिफारिश है 21 से लेके 25-26 पाच वर्ष की अबधीता के लिए मान होगी तो यहाँ पर हम देखते बच्चों की जो वित आयोग है एक समवेधारिक निकाय है समवेधारिक निकाय क्यों है आर्टिकल 280 यहां पर भी लिख देती हूं आर्टिकल आपको याद रहेगा लग से हैना अनुच्छे 280 आ रहा है समझ में सारी इंपोर्टन चीजों को नोट करते जाओ पीडिएफ की भरोसे हमेशा मत रहा करो पीडिएफ एवलेबल है कभी नहीं है आ मालो जहां पर दी जा रही यह वहाँ पर आप देख ने रहे ओ पीडियफ को तो ऐसे में काम तो किवल लोट सिरी आएंगे न तो यहां पर देखो कि अगर हम समवेधारिक निकायों की बात करेंगे समवैधारिक निकाई की बात करेंगे तो वितायोग आर्टिकल 280 में लिखा हुआ है रासपती जो है पाच वर्ष या फिर जब आभी शक्ता समझे तब इसका गठन कर सकते हैं इसका में काप क्या होगा वित्त से संबंदित है फाइनेंस से संबंदित है तब केंद औ आप उसको 41% कर दिया इसके पीछे क्या रीजन था कि एक परसेंट जो है जम्मू कश्मीर को दे दिया तो इस तरह की सिफारिश आपको याद रख नहीं है ठीक है अब देखों बच्चों कुछ इसके कारियों की बात करते हैं कारियों की बात इसलिए क्योंकि यूपीसी न और जो भी आगाम है उनका अबंटन कैसे हो 275 के तैस संचित निधी में से राज्यों का अनुदान या सहायता दी जानी चाहिए या फिर नहीं यूपीसी नहीं ये भी पूछा था कि क्या इस ये जो रिकमेंडेशन है ये सिफारिश क्या वित्तायों कर सकता है तो आर्टि केद्र से सहायता अनुदान के कहले या फिर बाकी तो ये सारी सिफारिश कौन करेगा यही फाइनेंस कमिशन तो करता है में कामी ही होता कि टेक्स को कैसे बाटना है और बाकी सारी चीज़े राजवित्तायों के द्वारा की गई सिफारिशों के आधार पर पंचायत और केद्र वित्तायों के लिए और पंचायतों के लिए उसके लिए अगर उन्हें सहायता चाहिए तो राज की जो संचित निधी है उससे सिफारिश कर सकता है कि वह यतना अनुदान दे दो राश्पती कोई काम अगर दे देश की वित्त ववस्ता को सुद्धन बनाने के करेंगे वह अपनी रिपोर्ट रास्पती को सम्मिट करेंगे और रास्पती आगे जाकर संसद में इनको रखता है ठीक है रास्पती संसद के दोनों सदनों के समक्ष जो है इनको प्रास्तूत करेंगे और यहाँ पर यह जो रिपोर्ट है किसको देगा भी तायोग था इसमें बच्चो याद रखना अच्छा एक पॉइंट और सुनो अगर हम इनके नियोक्ति और पुना नियोक्ति की बात करें नियोक्ति की बात हमने कर लिए कि चलो भई राष्टपती के द्वारा हो गई क्या इनकी पुना नियुक्ति हो सकती है क्या इनकी पुना नियुक्ति हो सकती है बिलकुल हो सकती है ठीक है पुना नियुक्ति हो सकती है और इनकी जो योगिता है वो संसद निर्धारन करता है योगिता का निर्धारन जो है वह संसद करेगा कि वित्तायों के अध्यक्ष और प्रवत्ती का होता है कि अ कि 2012 में कुपीशन पूछा और तेरा वित्वायों की सिफारिश जो है इससे पूछ लिए गई थी 2012 में ठीके पूछा था कि जो जी एस्टी है उसके लिए डिजाइन प्रस्तावित करना और उसके पालन से जुड़ा हुए जो एक शतिपूर्ट एक मुआज़ा पैकेज है वोस की सिफारिश बारत के जिन सांकी की लाभांश के नुरूप अके लिए 10 वर्षों में नौक्रियों के सजन की सिफारिश लाकों नौक्रियों राज निर्वाचन आयुक्त है ना राज की संचित निधी और स्थानिये जो कर से ओगाही ये सारे संसाधन है पंचायतों के पास तो यहां पर स्थानिये गलत हो गया रोजगार की कोई बात नहीं कहीं थी आंसर के वलो इसमें ऑप्शन नंबर A है कि GST के जो मुआबज़ तो आर्टीकल 338 जो आपका ये आर्टीकल है इसमें किसी आयोग की बात नहीं की गई है अनुच्छे दी लिख रही हो ठीक है ठीक है तो इसमें आट इस आर्टीकल में आधाना शुरुवात में एक विशेश अधिकारी की बात की गई थी कि एक विशेश अधिकारी के नियुक्ति होगी जो कि आगे जाकर चीजों को समा लेगा ठीके जो भी अनुसुचे जातियों से सब्मदित योजना हैं सरकार की या फिर इनके बेटरमेंट के लिए फिर सम्विधार में जो प्रावधान है वो लागू हो रहे हैं नहीं लागू हो रहे हैं उसको देखना उसके लिए सिफारि के लिए सिफारेश करना तो यह उनकी शिकारतों को सुनना और सारे चीज़ों तो बहुत सारे ऐसे काम थे जो अनुसे जाती हो के जो रास्ट्री आयोग है यह काम जो अभी कर रहा है एक विशेश अधिकारी की नियुकति इसके लिए की गई थी ठीके एक विशेश अधिकार में जो 65 वा सम्विधान संछोधन होता है 1990 में जो 65 वा सम्विधान संछोधन होता है इसके द्वारा विशेश अधिकारी के स्थान पर विशेश अधिकारी के स्थान पर एक बहु सदस्ये निकाए एक बहु सदस्ये निकाए खी बात की गई और यह जो आयोग है वैह आसित्व में आया इसका काम क्या है सम्वेधारी निकाए हम समी समझ गये आर्टिकल में है इसका वंडन अनुसुचित जातियों की रक्षा के लिए काम करेगा और 338 आर्टिकल से संबंदित है देखो नवासिवा संविधान संचोधन होता है 2003 में और यहाँ पर जो अनुसुचित जाती और अनुसुचित जाती के लिए पहले एक ही रास्ट्री आयो गलग और यह जो जन जाती आयों के वैं 2004 में आज सित्व में आया था ठीक है और इसके लिए आर्टिकल 338 जो ए है वैं जोड़ा गया क्लियर है तो यहाँ पर हमने देख लिया कि यह आपका अनुसुचित जाती आयों की बात हो गई ठीक है और यहाँ पर नियुक्ति और बाकी सारी चीज़े कौन करेंगे सदस्यों अध्यक्षों की नियुक्ति सब चीजों में आप रास्ट्रपती डालेंगे ठीक है यहाँ पर सम्विधानिक निकायों में जादा तर रास्पती नियुक्ती करेंगे अब देखो कि जो पहले एक ही था ऐसी स्टी आयोग फिर उसके बाद क्या किया गया कि 2004 में अस्तित्वाया नवासी वा सम्विधान संशोधन की अंतरगर 89 89 सम्विधान संशोधन ठीक है अलक से जोड़ा गया नवासी वा सम्विधान संशोधन से और अलक से एक जो आयोग व्यास्तित्व में आया सम्विधानिक निकाय है इसको आर्टिकल में लिखा गया देखो 36625 आर्टिकल यह केवाल अनुसुचे जंजातियों को परिभाशत करने की प्रक्रिया है अध्यक्ष होंगे उपाध्यक्ष होंगे और अन्य सदस्त जो है वैं तीन वर्ष की अब्धी के लिए पदधारन करेंगे कितने वर्ष की अब्धी के लिए तीन वर्ष की जो अब्धी है उसके लिए पदधारन करेंगे तो यहां की सेवा शर्ते हो कारेकाल हो यह सारी च पति करेंगे तो नवासिवा सम्मिधान संशोधन किस्ट जुड़ गया अनुसुचे जातियों के रास्ट्रिये आयोक से और 338 आर्टीकल एव बस यही इंपोर्टेंट पॉइंट से आधर लेना नवासिवा सम्मिधान संशोधन और 338 आर्टीकल एव काम वही होगा जो अनुसुचे जातियों को लेकर इस रास्ट्रिया आयोक का था कि जो भी संबंधित वर्ग है उसके बैटर्मेंट के लिए उपाय करना जो भी सम्मिधान में ववस्ता है उसको लागू कराना ठीक है जो भी योजनाय है उसका अच्छा बचों एक बात और सुनो एक और बात UPC के द्वारा पूछी गई थी एक और पॉइंट पूछा गया था कि एक आपको स्टेट्मेंट दे दिया और उसमें ये लिखा कि यह जो स्टेट्मेंट है इसका कारण बहीं किस के द्वारा किया चाहेगा और वह स्टेट् इसका में काम ही यही होगा कि जन्जातियों से संबंदित जो योजनाय है उनका समयवन करना ना नीतियां लेकर आना इनके बैटरमेंट के विकास के लिए उपाए करना तो एक जन्जातिय मंत्रालाय कि इस्थापना अलग से 1999 में की गई थी क्लिया चली अब हम चलेगे रास् सबके बैटरमेंट के लिए काम करेगा लेकर समय के साथ साथ वही अलग अलग आवाज जब उठने लगती है तो यहां पर देखो कि पहले रास्ट के पिछड़ा बर्ग आयोग जो था वैस समवैधानिक नहीं था ठीक है इसकी स्थापना हुई थी 1993 में स्थापना 1993 में हुई थी ठीक है लेकिन उस वक्त एक स्ट्रेटूटरी था एक वैधानिक था क्योंकि एक विधान के द्वारा स्थापनित हुई थी एक वैधानिक आयोग था इसकी इसका अब देखो 2018 में सामाजिक और सेक्षिरिक रूप से जो पिछड़ी वर्ग है सामाजिक और सेक्षिरिक रूपसे जो पिछड़ी वर्ग है उगता उधुश्काइश करना कदा उतरी पहले के पहले देखो कि जो सामाजिक नया और दिकारिता मंत्रालाय है Maagic सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालाई के अंतरगत पहले क्या था एक सामविधिक निकाय था तो बाद में संवेधानिक दर्जा इसको अलग दिया गया और जब संवेधानिक दर्जा दिया गया तब एक आर्टिकल जोड़ा और यह अनुच्छे था जी ठर्टियेट एः यह भी भी ना तो यह नया अनुच्छे जोड़ा और जब तक यह वैधानिक था तब तक यह सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालाई के अंतरगत पहले यह आता था अब यादर बच्चों की इनकी नियुक्ति है या फिर सारी चीजे है ये सब कौन करेगा नियुक्ति सेवा शर्ते इन सब का निर्धान रास्टपती के द्वारा किया जाएगा कारेकाल हो, क्या सेवा शर्ते होंगी क्या इनकी योगिता होगी ये सारे चीज़ें इन सभी का निर्धारन रास्टपती के द्वारा किया जाएगा क्लियर एक और आर्टिकल देख लो जब 102 वा सम्विधान संचोधन हुआ तब एक और आर्टिकल को जोड़ा गया था, जो की था 342A आर्टिकल 342A ये कहता है कि पिछड़ा वर्ग आप किसको कहोगे, इसे निर्धिस्ट कौन आखिर करेगा, तो सामाजिक वास सेक्षिन एक रूप से पिछड़े वर्गों को पिछड़े वर्गों को निर्धिस्ट कौन करेगा, तो यहाँ पर रास्टपती ठीक है, रास्टपती करेंगे, ये बात भी इसमें मैंशन कर दी गई, आर्टिकल 342A में, चलिए, अब हम चलते हैं, एक नेक्स और इंपोर्टेंट सम्विधानिक सलसा की तरफ जो की है कैग, कंट्रोलर, आउडिटर, जर्नल आफ इंडिया, ठीक है, कंट्रोलर और आउडिटर जर्नल आफ इंडिया तो देखो कैग का, सबसे पहले तो देखलो आर्टिकल 148, सम्विधान का अनुच्छे जो 148 से 148 है ये कैक की न्यूकती, शपत और सेवा शर्तों की बात करेगा कैक की न्यूकती, शपत और सेवा शर्तों की बात आर्टिकल 148 करेगा और जब हम इसके कारेकाल की बात करेंगे कारेकाल क्या होगा, 6 वर्ष है, 65 वर्ष की आयू तक होगा दोनों में से जो भी पहले हो जाए नियुक्ति की अगर हम बात करें तो यहां पर नियुक्ति किसके द्वारा की जा रही है रास्टपती के द्वारा नियुक्ति किसके द्वारा की जाएगी रास्ट्पति के द्वारा की जाएगी लेकिन हटाने की अगर हम Π्रक्रिया कहें तो ये समिधार में दर्ज है आप हटा नहीं सकते हटाने की जो से भी कुश्यन आजाता है कि सीधा आप से यह नहीं पूछा कि दोनों सद्नों में पारेत या प्रस्तावित जो दो तेहाई भूमत है विशेश भूमत है उसके द्वारा ही हटाया जाएगा बलकि यह पूछ लियागा कि जैसे सर्वोच न्याला कि न्याधिश को हटाया तो यहाँ पर आपको बच्चो इस बात को याद अटा है एक और बात सुनो बच्चो कि देखो कैग का में काम क्या होगा दियंत्रक और महालेखा परिक्षक है न एक स्वतंत्र प्राधी करण है और में काम क्या होगा कि जो भी भारती लेखा परिक्षक है लेखा विभाग कि जब ब्रिटेन के की तुल्ला करेंगे भारत में कि एक तरह से लोक विद्ध का संड़क्षर करता यह जो भी आपके सार्जनिक विद्ध है लेकिन उसमें अंतर यह हो जाता है बच्चों की कैक जो है बाद मरने के बाद पोस्ट मॉडम करेगा है ना और बिटेन में जो है कि वह मरने के पहले मतलब जब है जीवेत है तब ही चीजों को कंट्रूल करेगा मतलब बिटेन में ये पाद जादा शक्ति शाली है और जब सरकारी कोई भी पैसा निकाला जाता तो उसकी परमीशन के बिदा नहीं निकाला जाएगा लेकिन भारत में क्या है कि जब खर आर्टिकल 149 कहता है कि भारत के नियंत्रों को महाले का परिक्षक के कर्तव क्या होंगे 148 नियुक्ति की बात करेगा 49 में कर्तव होगा 50 कहेगा कि संग और राज्यों के खातों का जो विवरण है रास्पती के अनुसार रखना होगा जो रास्पती सला देंगे रास्पती जो का हिंग उसके अकॉर्डिंग और आर्टिकल 151 कहता है कि जो भी रिपोर्ट है रास्पती को सौपेंगे जो संसत के प्रतिक सदन के पचल पर रखी जाएगे तो यहां पर कैग जो रिपोर्ट है वैपनी किसी दे रहा है क्या सदन में सीधे प्रास्तूत कर रहा है नही वो रास्पती को दे रहा है रास्पती जो है वह उसे आगे रख रहे है ठीके तो यह आर्टिकल 151 की बात हो गई क्लियर है अच्छा एक बात और सूच लो एक बात और बचो आप सुलो जो की इंपोर्टेंट है कि अगर हम यह देखे कि क्या कैग की पुनार नियुक्ती हो सकती है छोड़ने के बाद कोई अन्य पद क्या ग्रहण कर सकता है केग पद छोड़ने के बाद कोई अन्य पद नहीं ग्रहण कर सकता है ठीक है फ्लियर है इंपोर्टेंट है यह नहीं ग्रहण कर सकता है इंपोर्टेंट मैं आपको बता देरी बच्छो अच्छे इसके ला लोकवित का संदक्षन कहा जाता है लेखा विभाग का मुखिया कहा जाता है एक पॉइंट मैं रिख देऊं लोकवित का संदक्षक कौन होगा लोकवित का संदक्षक कैग होगा ठीक है इसके अलावा देखो मैं कुछ निजी संस्थाएं कह लें सावजिनिक संस्थाओं में जिनकी निजी औरिटिंग होती है जैसे कि हम RBI या LIC RBI है LIC है SBI है अगर यह सरकार के उपक्रम है तो क्या कहगे के द्वारा इनकी समिक्षा कि इनकी इनकी लेखा परिक्षे इनकी अकाउंट अकाउंटिंग की जा सकती है या रखना बच्चों कि अगर इनकी निजी लेखा परिक्षा है और जिसे RBI के पास अपना पूरा एक system है निजी लेखा परिक्षा का और यही system LIC और बाकी सब के पास भी है तो RBI, LIC और SBI यहाँ पर CAG के कोई अधिकार नहीं है CAG यहाँ पर जो इसकी report इसकी जो auditing है वैं नहीं करेंगे क्यों क्योंकि इनकी अलग से निजी लेखा परिक्षा होती है तो यहाँ पर CAG की कोई भी भूमी का नहीं होगी CAG हो गया अब हम चलते हैं एक कोईशन की तरफ जो की 2012 में पूछा था इसके बाद 17 में भी कोईशन आया हुआ है देख लेना उसको तो भारत में यह सुरेश्चित करने के अलावा कि सावजनिक धन का कुशलता पूर्ववा एक्षित उद्देशों के लिए उपियों को CAG का कारेले का महत्व क्या है देखो अच्छा कासा कुश्च्च है काफी सारी information देदी तो यहाँ पर पस देखो पस्टी आपातकाल और वित्ती आपातकाल की घुश्चना करते हैं तो ठीक है तो क्या है सब कोई प्रावधान किया गया है सेकंड हम देखेंगे कि मंत्याले और परियोजनाओं के कारिक्रम के निश्पादन पर CAG जो रिपोर्ट है लोक लेखा समीती के द्वारा चर्चा की जाएगी अच्छे देखो यह वालो जो कुश्चन दूसरे तरीके से भी पूछा गया है कि CAG की जो रिपोर्ट है उसकी भी आर्टिंग की जासकती उसकी भी जाच की जासकती किसके द्वारा तो जो पॉब्लिक अकाउंट कमेटी है जो PAC किस आर्टिकल में है बताओ जरा जो लोक लेखा समीती है उसके द्वारा क्यागी कि जो ऑडिटिंग रिपोर्ट है उसके उसको भी जाचा जा सकता है ठीक है तो लोग लेका समीती यहाँ पर इंपॉर्टेंट है याद रखना थर देखो पहले फोर देख लो कैक के पास कानून का उलंगन करने के लिए नायक शक्तिया है कानून का उलंगन अगर कोई कर रहा उसको दंड देने के प्रावदान के नायक शक्तिया असा नहीं है सीएजी की रिपोर्ट की जानकारी का उपयोग एजिंसियों के द्वारा सार्जनिक वित्त का प्रबंधन करते समय और कानून को उलंगन करने वालों के खिलाफ आरोप लगाने के लिए किया जाता है हाँ ये बात तो सही है कि आरोप प्यत्ति से खुब लगाया जा सकते है कि कैक के द्वारा जब ये रिपोर्ट आई थी तब उसमें ये कमिया थी या फिर इस तरीके से जो वित्त है उसका दुरूपयोग किया गया था ठीक है चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट कुश्चन की तरफ जो की है महानयवादी जो की है महानयवादी अब महानयवादी महानयवादी न्यावदी महानयवादी मतलब तो सर्वोचु कानून अधिकारी होगा ठीक है भारा स्रकार के लिए जो case होगा या फिर और भी सर्कार की तरफ से सारे सर्लक्शन और case से संमद्ध जो काम है वह महाने वादी ही करेगा हूं अब नियुक्ती कौन वह भारत का नागरेक हो और उच्छ नियालाई के नयाइधीश के रूप में या तो पांच वर्ष नयाइधीश रहा हो या पर वकालत उसने दस वर्ष की हो तो ऐसी योगता जो व्यक्ति रखता है उसे चुना जा सकता है तो रास्टपती के में चीज़ एकि रास्टपती को यह लगे रास्टपती के विवेक अनुसार रास्टपती के मता अनुसार वह जो व्यक्ति है वह सक्षम होना चाहिए वह योग होना चाहिए ठीक है चलिए तो कुछ पॉइंस मैं आपको यहां पर बता देती हूँ लिखवा देती हूँ जो की इंपोर्टेंट है तो सबसे रास्टपती करेंगे चुकि सम्विधान में कारेकाल और बाकी सुरक्षाएं दी नहीं है तो अगर न्यूकती रास्टपती करेंगे तो याद रखना कि हटाया जाना भी रास्टपती के ही प्रसाद परियंद है रास्टपती के प्रसाद परियंद पद्धारण करेगा मतलब हटाया जा सकता है रास्टपती के ही प्रसाद परियंद है ना कारेकाल याद रखना सम्विधान में निश्चित नहीं है वितन भत्ती भी रास्पती तय करेंगे कारेकाल एगर होता तो हटाय कैसे जाता? कारेकाल समविधान में निश्चित नहीं है एक और पॉइंट सुनो बच्चों UPSC तेने कोईशन पुछा की ऐसा कौनसा अधिकारी है जो की संसद में बोले का अधिकार रगता है संसद के किसी भी सदन में बोलने का अधिकार रखता है ऐसा कौन सा अधिकारी है वो अधिकारी महानयवादी है ठीके वो अधिकारी कौन है महानयवादी है तो संसद के दोनों सदनों की कारवाही में भाग ले सकता है ये अभी तक किसी के बारे में हमने नहीं पड़ा अब सर्वोच कानूनी अधिकारी है तो भाई क्यों नहीं कौन रुकेगा तो संसत के दोनों सदनों में कारवाही में भाग ले सकता है है न भाग लेने का पावर है इसके पास से इसकी शक्ति हो गई यह मान्यायवादी की क्या हो गई बच्चों शक्ति हो गई साती एक बात और याद रखो बच्चों की यहां पर अगर यह निजी कोई विदेक कारवाही करना चाहे तो इस पर कोई कारवाही करना चाहे तो इस पर जो है रोक नहीं लगाई गई है कर सकते हैं शार पोईंच लिए सकते हैं तो यहाँ पर समीथि के सदसे भी हो सकते हैं लोग और लोग समा में मतदान करने का अच्छा याद रखो कि कारवाही में भाग लेना बोलना समीती का सदस सोना इस डिफरेंट लेकिन अगर हम मतदान की बात करें तो याद रखना कि वोटिंग राइट नहीं है अगर हम मद्दान की बात करें तो यहाँ पर जो वोटिंग राइट है बच्चों यह नहीं दिया गया है तो कौनसा आंसर सही होगा जिसमें 1,2,3 होगे 1,2,3 किसमें है C में चीक है तो option number C आंसर होगा और अब हम चलते हैं महाधी वक्ता की तरफ तो ठीक वैसी ही जैसी इस सिती केंद्र में महानयवादी की थी वैसे ही राज का सर्वोच जो कानूनी अधिकारी होगा वैं 165 के अंतरगत तो आर्टिकल कौनसा है 165 कुछ चीजे तो क्लास में ही याद हो गई होंगी आपको आर्टिकल 165 है न तो वहाँ वो भारत सरकार का सर्वोच कानूनी अधिकारी ते हैं यहां पर ही राज का तो जो भी कानूनी मामले है राज सरकार की सहायता के लिए जिम्मेदार है ठीक वैसे ही जैसे की जो महान्य अधिवादी है भारत सरकार के लिए जिम्मेदार है कानूनी कारवाई राज सरकार के ही वह अधिकर करेगा राज पाल जो है वह नियुक्त करेगा राज पाल को लगेगा कि नजरों में जो होगा उसको नियुक्ति किया जा सकता है बशारते ठीक वही स्थिती अच्छा देखो बच्चों की क्या ये राजपाल के प्रसाद परियंत होगा ती जो है राजपाल करेंगे और अगर नियुक्ति राजपाल कर रहे हैं सम्विधान में वर्णन ही नहीं है इस बात का की कारिकाल निश्चित होगा या नहीं तो कोई निश्चित कारिकाल है नहीं और अगर निश्चित कारिकाल नहीं है तब हटाने का प्रावधान क्या होगा निश्चित कारिकाल नहीं है और ऐसे में बच्चों राजपाल के प्रसाद परियंत मतलब राजपाल की इक्षापर है ना यही वर्ड यूज होता है तो राजपाल के प्रसाद परियंत यह जो अपना पद है वैधारण कर सकता है तो यह थी हमारे अब देखो कॉंस्टिशनल बोडि दिम्नें बात की निर्वाचन आयोग की संग लोकसिव राजपा योग वित्तायोग अनुश्य जाती जाती रास्टी पिछड़ावर गायोग की बात की कैक की बात हो गई महानयावादी और महाधी वक्ता की बात हो constitutional body है सीधी बात non constitutional body का मतलब क्या है कि जिसका वर्णन सम्मिधान में नहीं किया गया है ठीक है अब यह आपको याद रखना कि किसका वर्णन है किसका वर्णन यहां पर हम सबसे पहले बात करेंगे नीती आयों की आप सभी को बता हुआ कि पहले जो काम योजना आयों कर रहा था 1950 से 2015 के बाद से वही काम नीती आयों कर रहा है राश्ट्री एमानवधिकार आयोग, केंडिये सूचना आयोग, राज्य सूचना आयोग, आपको चीज़े एक सी रहेंगी जिसे केंडिये सूचना आयोग, सेम वही होगा जिसे की राज्य सूचना आयोग, ठीक है, दोनों की जो ववस्थाएं हैं वैं RTI Act जो आपका आया थ सुचना काधिका रदेनियम 2005 उसके अंदर इसके स्थापना की गई थी के इंदिये सतरकता आयोग सेंट्रल विजलर्स कमिशन एंड हम लोग पाल और लोग आयोग की बात करेंगे तो यह होंगे प्रमुक्र चलो एक एक करके समझते हैं लेकिन उसके पहले देखते हैं यूप और शेती परिशाद हैं ठीक है अच्छा देखो बचो एंडी सी है ना तो जो नैशनल डेवलप्मेंट जो काउंसल है इसका वर्णन भी सम्विधान में नहीं है योजना आयोग याद रखना योजना आयोग इतनी बार एक कुश्चन पूछा गया इतनी बारोश है सब सार अगर तो यहां पर यह जो संस्था है वह एधम देखेंगे कि भारस सरकार के आदेश के द्वारा अस्तित्व में आय थी ठीक वैसे ही जैसे कि अब नीति आयोगा स्तित्व में आया था शेत्री परिसदे में नहीं है जो जूनल काउंसल है तो इस तरीके से सकांसर यह था अब शनमर्णी सभी जो संस्ताय किसी का उलेक संविधार में नहीं किया ठीक है चलो अब हम बात करेंगे नीति आयोगी नीति आयोगी बात करते हैं देखो बच्चों एक जनवरी 2015 1950 में बना था योजनाायोग का में काम क्या था प्लानिंग कमीशन पांच वर्ष की जो योजनाय है वह बनाना योजनायोग पंच वर्षी योजनाय बनाता था रास्टी विकास परिशद लागू कराने और बाकी सारे काम किया करता था योजना आयोग का नीतिया बनाने का और सारे चीज़ों का और अब इस तरीकों को थोड़ा सा रिप्लेस किया जाना चाहिए और इसलिए बच्चों एक जन्वरी 2015 से एक जन्वरी 2015 से नीति आयोग जो है वा आस्तित्व में आया नैशनल इंस्ट्यूशन नैशनल इंस्ट्यूशन फॉर ट्रांस्फॉर्मिंग इंडिया फॉल्फॉर्म पॉर ट्रांस्फॉर्मिंग इंडिया ठीक है यह अस्तित्यों में आया यादटना अब देखो योजना आयोग के बाद आया इसलिए नीती आयोग को योजना आयोग की उत्राधिकारी संस्था कहा जाता है उत्राधिकारी संस्ता है ना मतलत जिसने उसके बाद में उत्राधिकार जो है वकी है जैसे कि एक राजा के बाद उसका बेटा उत्राधिकार हो गए ठीक वैसे ही तो योजदा आयोग क्यों उत्राधिकारी संस्ता हो गई याद रखना बच्चों की ना तो समवैधानिक है न और ना वैधानिक है तब कैसे अस्तित्व में आ गया भई वैधानिक वह होती है कि किसी एक्ट के माध्यम से आप उसको लिया आओ तो वैधानिक भी नहीं है तब याद रखना बच्चों की भारस सरकार के एक आदेश के द्वारा अस्तित्व में आई मंत्री मंडल के एक सरकार के लिए एक रण नीतिक एक ठिंग टेंक के रूप में कार करेगा कि आखिर हमें दीघ्रकाल किस तरह की जो नीतिया है अपनानी है जैसे कि सब्सक्राइब इस तरह कि जो है नीतिया यूग के द्वारा नीतिया बहुत एक्टिव आप देखें बहुत सारी ऐसी रिप संकवाद की भावना सेह तरह का मतलब क्या होता है कि किसी एक विशय पर संग और राज और इस्थानी है सभी जो हमें वी वापस में मिल जूलकर एक एक साथ आकर उसका जो समधाने वे कर रहे हैं तो संगबात की भावना पर उसके अलावा अधिक्तम साशन नियुनितम सरकार अधिक्तम साशन नियुनितम सरकार आप देखेंगे कि दमंदीप और दादर नागर हविली का जो विलय हुआ इसी अधिक्तम साशन जादा हो सरकार कम हो और उनका जो व्याय है मैं कम हो बाली जी दमांदी पर दादर नागर हवली छोटे-चोटे दो यूटी इस थे उनको बार्ज कर दिया गया कि वही तीस-पैस क्लो मीटर की दोरी पर है और दो यूटी से तो उनका अलग अलग सचवाल और सारे जो प्रोटोकॉल से अलग अलग यूटी के अकॉर्डिंगली मेंटेन करो कितना खर्चा आएगा उसमें बहुत जाएगा तो इसलिए वह भी एक इसका उधारन है ठीक है अच्छा देखो संदचना बड़ी इंपोर्टेंट है यूपेसी ने कुछ इन होते हैं मतलब जो प्रधान मंत्री होगा वो नीतियायों का अध्यक्ष होगा ठीक वैसे ही जैसे कि जो उप्रास्ट पती होगा वैं राजसभा का सभापती होगा ठीक है जो आर्बी आई गवर्नर होगा वैं मॉनिट्री पॉलिसी कमेटी का अध्यक्ष होगा तो यह क्या प्रधान मंत्री के द्वारे एक निश्चित कारेकाल के लिए नियुक्त किया जाएगा तो यहां पर प्रधान मंत्री के द्वारा नामित होते हैं कुछ-कुछ शेत्रों से तो यहां पर दिखो अध्यक्ष हो गया उपाद्यक्ष हो गया मुख्यकार कारी अधिकारी हो गया तो बिसिकली इस तरह से हम देखेंगे कि आठ इसमें संदचना में आपको आठ याद रखने हैं संचालन परिशद होगी सभी राज्यों के मुख्य मंत्री है प्रदेश के जो उपराज जिपाल है वो इसमें शामिल होगी संचालन परिशद होगी नीतियायोग की बिसक्राल मानवादिकार इसको प्रकाश में लाना और अगर कोई शिकायत नहों होगी तरह की मिली है उनका निवारण करने का दिकार मानवादिकार का होगा विसिकली याद रखना मच्चों कि यह जो है समवैधानिक निकाए नहीं है समवैधान में वढ़नन नहीं है अलग से इसलिए लिख रही हूं क्योंकि मान लीजे जिस बच्चे रेके वल पीडियाफी और बच्चों यह अस्तित्व में आता है 12 अक्टूबर 1993 को प्रावधानों को लागू किया था ठीक है तो रास्टी मानवादिकार मुख्याले दिल्ली में ठीक है बैसिकली क्या क्या करेगा तो जो आपका जीवन का अधिकार है स्वातनता है सारे जो आपके अधिकार है उ हो सभी की रह DJI की रूप में यह काम करेगा या ठाब अब तो कि यहां पर जो है बहुत आविशक है है कि जो इसमें से 7 सबस्थ उस्सक् zou, उसमें अब कारेकाल इसमें बदलेगा कारेकाल क्या बदला तीन वर्ष या तो सत्तर वर्ष या तो तीन वर्ष का कारेकाल हो गया हो यह सत्तर वर्ष की आयू हो ठीक है तो तीन वर्ष का कारेकाल और सत्तर वर्ष की आयू जो भी पहले हो जाए वह उस आधार पर यहां पर कारेकाल पूरा हो जाता है हटायर के वल तभी जा सकता जब सुप्रीम कोट के नयाधीश की जाच उन पर दुराचार या समर्थता का आरोब जो है लगाया गया हो तो सुप्रीम कोट की जाच की आधार पर जो है वह हटाया जाता है अब हम अध्यक्ष वगेरा की बात कर लेते कि अध चोधन हुआ था और इसमें जो कारेकाल और जो अबदी है पहले शायद आप पांच वर्ष पढ़ेंगे या कुछ इसमें चेंजेस थे पहले फिर बाद में चेंजेस आप देखेंगे कि तीन वर्ष जो है वह किया गया ठीक है तो आप इसको ध्यान में रखना कि कहीं कहीं आ कौन होंगे तो आपका जो सुप्रीम कोट है हमारे देश का सुप्रीम कोट है उच्चतम न्यालाय है सुप्रीम कोट के मुख्य न्याइदिश रेटार्ड मुख्य न्याइदिश रेटार्ड या सेवा निवत्र लिख लेते हैं सेवानिवत्र मुख्यनायदीश समिए इस थिक है करिया नियुकरनायदीश आपको पता है कि पहले केवल यही हो सकते थे लेकिन अब तो आप जो नाया एक शोzdरान वहां इसके दौरे यह भी है कि सेवा निवत्र मुख्र न्यायदीश या अन्य कारेरत कोई न्यायदीश भी या अन्य न्यायदीश भी हो सकते हैं या अन्य न्यायदीश भी हो सकते हैं ठीके ट्रियार है इसके अलावर देखो जो नियुक्ति है रास्ट्पति करेंगे लेकिन एक समीति के द्वारा नियुक्ति जो है बच्चों रास्टि ये मानवाधिकार आयोग नियुक्ति रास्ट्पति करेंगे लेकिन एक समीति होगी अब यहाँ पर क्योश्यर पूछाई यूपयसी कि भाई जो न्यूक्ति होगे उस समीति में कौन-कौन लोग होंगे ठीक है रास्पति करेंगे एक समीति की सला पर और इस समीति में देखो PM के नित्रत्व में इस समीती के अध्यक्ष मतलब PM होंगे और बचो PM के नित्रत्व में 6 सदस्य समीती बनेगी और इसकी सिफारिश के आधार पर ही जो निकती है रासपती के द्वारा की जाएगी कारेकाल हमने देख लिया यह important है अलग से भी लिख देती हूँ तीन वर्ष कारेकाल कारे करते करते तीन वर्ष हो जाए या तो फिर आयू जो है यह 70 वर्ष हो जाए ठीक है जो भी पहले होगी अब नेक्स देखेंगे हम केंद्रिय सुचना आयोग के पहले रास्टी मानवाधिकार आयोग और राज मानवाधिकार आयोग बता देते हूं ठीक है चलो अच्छा देखो बच्चों जब रास्ट के इस्तर पर मानवाधिकार आयोग की ववस्था क की गई राज मानवादिकार आयोग और आपको याद अठना है कि यह जो स्टेट हुमन राइट कमीशन है स्टेट हुमन राइट कमीशन एस एच आरसी वही प्रावधान है जो केंद्र के स्तर पर है बस वहां रास्ट पती थे तो यहां पर राज जपाल हो जाएंगे ठीक है तो 1993 का जो मानवादिकार स्टरक्षण अधिनियम था उन्स सोते रानवे का जो अधिनियम था इस अधिनियम के तहट ववस्था केंद्र के स्थार पर भीं की गई थी और राज्यों के स्थार प्रह суहिं चक्प नहां एक मानवाथिकार आयोक्त की बात करेंगे अच्या इक बात और सुनों यह राज किस तरह के जो डिसेस तन से ले § आपको याद रखना है कि राज के जो अधिकार खेत्र है राज मानवा धिकार का जो अधिकार खेत्र है वैं केवल उनी विशयों पर हो सकता है या केवल उनी विशयों पर हो सकता है विशयों पर जो की राजसूची की विशय हो या समवर्ती सूची भी राजसूची और समवर्ती सूची राजसूची और समवर्थी सूची तो इन में जो विशाय हैं उसी पर अधिकार होगा ध्यान रखना आपको इस पर ही अधिकार होगा आप देखो नियुक्ति राजपाल करेंगे लेकि ठीक वही होगा वहाँ पर PM की अध्यक्षता में एक समीती बनी थी यहाँ पर CM की अध्यक्षता में समीत लेकिन राजपाल एक समीती के आधार पर करेंगे एक समीती से सलाह लेके हैना और यहाँ पर यह जो समीती है जो चीफ मिनिस्टर जो CM होगा CM की अध्यक्षता में बनेगी अना CM की अध्यक्षता में एक समीती बनेगी जिसमें की CM होगा विधान सभा का अध्यक्ष होगा नेता विपक्ष होगा और ग्रहमंत्री होगा फिर उम्र वही होगी तीन वर्ष या सत्तर वर्ष कारेकाल समझ में आ रहा ना ये तीन वर्ष मतलब कारेकाल और सत्तर वर्ष मतलब उसकी जो आयू है वह कंप्लीट कर सका हो कर चुका हो वेतन बधत्ते याद रखना राजसरकार के द्वारा निर्धारत किये जाएंगे और यहां पर इसको जो शक्तिया है सिविल कोट की होंगी ना कि आप राधे किसी को फासी पेड़ी चड़ा सकता दीवानी नियालाई की शक्तियां जो है प्राप्त होंगी चलियर अब हम चलते केंद्य सूचना आयोग और राज्य सूचना आयोग की तरफ देखो इन दोनों का में एक साथ भी बढ़ सकते हैं ज वैधानिक निकाय नहीं है लेकिन अधिनियम के तहत यह जो आयोग है वास्तित्यों में आए तब इनको हम वैधानिक कह देते हैं हम इसको बैधानिक निकाय कहेंगे ठीक है स्टाटूटरी देखो इसमें एक मुख्य सूचना आयोग्त होगा और दस से अधिक सूचना आयोग्त नहीं होंगे मतलब दस तक तो हो ही सकते हैं रास्पति नियुक्ति करेंगे एक समीती बनाएंगे समीती की सिफारिश के आध कैबिनेट मंतरी को शामिल कर ले प्रधान मंतरी के द्वारा नामेत वो कैबिनेट मंतरी जो है केंद्रिये सूचना आयोग के सदस्यों को चुनने के लिए जो समीती बनेगी उसमें शामिल होंगे आयोक अधिकार शेत्र होगा सभी केंदिये लोग प्राधिकरन जो भी केंदिये लोग प्राधिकरन उनसे संबंदित सूचना और सारी चीज़े इसमें आएंगे कारेकाल होगा देखो बच्चो कि केंद सरकार जो नियुक्त कर दे वो कारेकाल और लेकिन आयू पैसेट वर्ष की है आयू और जो केंद सरकार ही नियुक्त करेगा मतलब केंद सरकार ताई करेगा वो कारेकाल होगा और पुनर नियुक्ति के ये पात्र नहीं होगे ध्यान रखना अगर पुनर नियुक्ति के पात्र केंद्य सूचना आयोक के सदस्य और अद्यक्ष नहीं है तो राज़ा और सूचना आयोक के अद्यक्ष भी रही होगे बशरते जब तक कीव है इसमें अद्यक्ष सदस्य के पतपर नहों तो यहां पर देखो बचो इसका में काम क्या होगा कि जो भी इस तरह के लोग प्राथिकरन इंसे सम्मंदे शिकायत की जाज करना जो सूचैना मिलेगी शिकायत की जाच करना उनका निराकरन कर न सि colleges करना ठीक है, इनका निराकरण करना, इसके अलावा देखो, केद्र हो, यूटीज हो, वित्य संस्थान हो, सार्जुनिक्षेत के उपकराम हो, उससे संबंदिश शिकायते हो, वो सारे चीज़ हैं. अब हम बात करेंगे राजसूचनायोग की, तो देखो बच्चों, जब RTI Act के द्वारा, 2005 में केंद्रिय सूचनायोग की बात होई, तब ही राजसूचनायोग, ठीक है, तो इसका अगठन राजसरकार के द्वारा किया जाएगा, राज मुख्य सूचनायोग, मुख्य मंत्री कि अध्यक्षता वाली एक समीती में, समीती की सिफारिश के आधर पर राजपल के द्वारा नियुक्ति की जाएगी, और यह जो समीती है, आच्छा, यहाँ पर 10, सेम वही है कि अधिक्तम जो है, 10 राजसूचनायोग ठोंगे, जैसे कि अधिक्तम 10 केंदे सूचनायोग ठो कारेकाल बाकी निर्धारित करेगा राजी सरकाँ ठीक है 65 वर्ष की आयो पूरा करने तक वेतन भत्ते केंदे निर्धारित करेगा अच्छा एक और मैं इसमें आपको करन्ट अफेयर का वो बता रही हूं इससे अपडेट कर ले ना बच्चो करन्ट अफेयर ठीक है 2019 में साथ साथ बढ़ा दोंगे ठीक है अब हम पढ़ते हैं हमारी जो लास्ट एक आयोग है जो किये केंदे सतरकता आयोग सेंटल विजलेंस कमिशन ज्यादतर आप सेंटल विजलेंस कमिशन को सी वी सी पढ़ते होंगे सी वी सी सेंटल विजलेंस कमिशन से कमिशन सतरकता जो आ युक्त होगा और अधिक्तम दो सतरकता होंगे मतलब 1 & 2 ठीक है CBC को सरकार के द्वारा 1964 में देखो बच्चों एक संथानम समीती बनी थी जो कि भेस्टाचार को रोकने के लिए उसकी जो सिफारिश करनी थी और यह संथानम समीती ने यह सिफारिश की थी कि कोई एक ऐसी संस ने क्या किया केंदिय सतरकता आयुक अधिनियम 2003 तो अधिनियम के द्वारा चुकि एस्थापित तो इसको दर्जा क्या है सामविदिक स्टाटूटली एग बीदिक है ना सामविदिक कह सकते हैं विदिक कहलो CBC किसी मंद्राल है विभाग के अधिन नहीं है यहाँ पर सतरक्ता आयुक्त की न्यूक्ति राश्च्पति के द्वारे एक समीति की सिफारिश पर की जाएगी जिसमें प्रधान मंत्री होगे अब देखो जिसमें हमने समीतियों की बात किसमें की है मानवधिकारों में हमने समीति की बात की थी मानवधिकार आयुक्त के सदस्स की जादा तर हमने देखा के भी तक PM की अध्यक्षता में ही बन रही थी ग्रामंत्री होगे लोगसभा का विपक्ष का जुनीता है वह होगा केंदी सतरकता आयूक और इनकी जो अब यहां पर देखो अब तक हम 6 वर्ष पढ़ा तीन वर्ष पढ़ा अब यहां पर कारिकाल में थोड़ा सा चेंज होने वाला है कारिकाल जो है बच्चों में चार वर्ष ठीक हो में रहेगी कारिकाल चार वर्ष और जो आयू है वह 65 वर्ष जो भी पहले हो जाए ठीक है जो भी पहले हो जाए यह उनकी अबदी होगी चार वर्ष या 65 वर्ष जव भी पहले हो एक और बात सुल लो ये कारिकाल के बाद जो के इंद्य सदर्क्टार आयूक्त होंगे कर ले अपने कारेकाल के बाद किसी अन पद पर नहीं जा सकते क्फि कि अन पद पर नियौक्त नहीं हो सकते अधिकर याद अटना किसी अन्यपत पर नियुक्त नहीं हो सकते इसके अलावा देखो एक विसल ब्रोवर प्रोटेक्शन एक्ट आया था 2014 में और आपको ये बात भी याद रखना बच्चों की रासपती जो है वैस की नियुक्ति और बाकी सब के लिए काम करेंगे सितंबर 2003 में ठीक है सितंबर 2003 म इसे यह जो सामविदिक दरजा है वैं दिया गया था एक्ट के अंतरगत ठीक है तो भस्ताचार रोकने की एक प्रमुक संस्था है अगर भस्ताचार की शिकायत प्राप्थ होती है तो उससे यह एक्षन लेता है शिकायत का निवारण करने का जो प्राप्धानवे करता है तो यहां पर हमने यह मुखिसंस्थाओं की बात की केंद्रिये सतर्कता आयोग, राज्य और केंद्र सूचन आयोग, रास्ट्री और राजमानवदिकार आयोग और नीती आयोग और कुछ हमने कुश्चन्स देखे तो इस तरीके से हमारा जो यह आज का लेक्चर है इसके अलावा और भी कुश्चन्स आई हुए थे, वो सारे कुश्चन्स आपको देखने हैं, जो भी देखो हमेशा एक सही तरीका यह हो सकता है कि जब आपने किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक को तयार कर लिया है, तो उस टॉपिक से रिलेटर जो भी कुश्चन्स अब त जाता है, nature of question क्या है, कितनी depth में question पूछा जाता है, ठीके, current affairs update करके कहा कहा question पूछा गया है, माली जो मानवा दिकार को लेकर नए संचोधन आए हैं, वहां से questions आएगा, आरक्षन के प्राभधान को लेकर नए संचोधन आए हैं, वहां से question आएगा, तो हमेशा static को current affairs से ल आ रही हूँ, इसमें करवाओ, इसके पहले भी आपको कई important topics available है, बच्चों topics को देखिए, आपकी जो quality है, जो राजववस्ता है, जो समविधान है, वहें काफी अच्छा होगा, sharp होगा, PYQ समझ में आएंगे, mains answer writing समझ में आएगी, ठीके, mains पे तो कम focus किया, because of PT के लिए special है, चारी तो हम अब अपनी मिलते हैं अपनी next class में, thank you, thank you so much.